करल देखो स्टूइट्स आज हम फिसिकलर केमिस्ट्री गा इक बहुत इंपोर्टन चप्टर इसका नाम है थर्मोडैणिक्स एक्चुल यह दो चप्टर्स हैं Thermodynamics and Thermo Chemistry जो NCIT में दोनों एक साथ क्लब्ड हैं लेकिन हम दोनों को अलग-अलग करके बढ़ते हैं क्योंकि Thermodynamics इटसेल्फ आपको बहुत बड़ा चेप्टर है इसमें आप बहुत सा चीजी सीखने वाले हो Physical Chemistry के सबसे Important chapters के अंदर है Thermodynamics अगर आप Physical Chemistry में Important chapters का नाम लो तो उसमें आता है आईनीक इकिलिब्रियम, Thermodynamics, Electrochemistry Important का Significance क्या होता है इंपोर्टन का Significance यहाँ पर यह है ऐसा नहीं है कि सिर्फ इन तीनी चेप्टर से Question आते हैं लेकिन these are the most logical chapters of Physical Chemistry और अगर आपकी पॉइंट वे से Important के बात करो तो Maxim students को यह chapter बहुत difficult लगते हैं यह chapter difficult नहीं है इन chapter के अंदर क्या होते हैं छोड़ी चीज़े mix होते जाती हैं छोड़ी चोड़ी topics होते हैं वो club होते जाते हैं इस आपसे chapter बड़ा हो जाता है और होता है कि जब इसके question आते हैं उसमें दो तीन concept एक साथ हमेशा apply होते हैं इस वज़े से लोगों को इसके questions क्या करते हैं difficult लगते हैं लेकिन बहुत simple सी चीज़े देखो अगर आप thermodynamics को बिल्कुल basic level से पढ़ो हर एक चीज़ को समझने के कोशिश करो और time to time अपने questions करते रहो तो आपको इस chapter में कोई दिक्कत नहीं आने वाली है तो start करते हैं वज़ा chapter thermodynamics सबसे पहले इसका introduction नाम से पता लग रहा है thermo मतलब heat energy हीट नहीं बोलके energy बोलते हैं basically हम तो thermo मतलब energy और dynamics मतलब move कर रही है तो यहां पर क्या होता है इस chapter के अंदर हम लोग क्या पढ़ेंगे कि किसी भी process के अंदर कहां पर किस process में कितनी energy जा रही है कितनी energy आ रही है वो सारी चीज़े हम लोग कहां पर deal करेंगे thermo dynamics के अंदर deal करेंगे जैसे आप देखो कि petrol का combustion होता है याप एक लकड़ी को जला आते हो तो हीट रिलीज होती है तो कितनी लकड़ी को जलाने पर कितनी हीट रिलीज हुई उस हीट के रिलीज होने पर क्या होता है system में expansion हो सकता है compression हो सकता है अलब जो surrounding environment आस पास का वहां पर gases expand हो सकती है वर्क हो सकता है तो बहुत सब्सक्राइब हम यहां पर सीखेंगे energy अगर मैं आपसे introduction की बात करूँ इस chapter में simple सा पढ़ने वाल है कि thermodynamics is the branch of chemistry that deals with energy changes occurring during various physical and chemical processes it also deals with transformation between different forms of energy transformation का मतलब क्या है जिसे आपने heat दी तो उससे work हुआ या अपने work किया तो उससे heat release हुई या absorb हुई that is called transformation of different forms of energies अब चलो जैको basic सी बात है किसी भी चीज़ को सीखने से पहले किसी भी subject को सीखने से पहले for example आपको English सीखने के लिए सबसे basic requirement क्या होती है alphabets आपको यह पता होना चीज़ कि alphabets क्या होते है एक का मतलब क्या होता एक फोर apple होता और भी फोर boy होता यह हमें बच्पन से सिखाया जाता है ना तब हम English सीखते है सेम चीज़ यहाँ पर है क्या है यह चीज क्या होती है इसका मतलब क्या है इसको अगर आप नॉर्मल वे में लोगे तो आपको इनको रटना नहीं पड़ेगा समझो कि हम किस चीज़ को क्यों डिफाइन कर रहे हैं और फिर वह कैसे यूज आए कि बहुत इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं कभी-कभी ड क्या होता है आप देखो जैसे मैने आपसे कहा की इस रस्टर को जलाना है उच्चक मेश को तो मैंने इस दस्टर को जलाया और जलाकर ये देखा कि इस दस्टर को जलाने पर कितनी रिलीज हो रही है तो वे सिक्लिमाइस, grab क्या बूलते है नहीं है सिस्टम, तो बहुत सिम्पल सी डाफिनिशन एक system की universe का वो part जिसे हम study करना चाहते हैं उसे हम लोग क्या बोलेंगे एक system अब बताओ यहां से जो भी heat relief भी वो कहा गई room के अंदर environment के अंदर तो universe system को छोड़ कर universe में जो भी कुछ बच गया उसको हम लोग क्या बोलते हैं उसकी surroundings बोलते हैं तो आपने बर पास basic दो टर्म्स आते हैं एक system और एक surrounding मैं अगर इस marker को इस holder को study करना चाता हूं तो यह क्या हो जाएगा system उसके बाद आप मैं यह room यह जो भी कुछ यहां पर रखा हुआ है जो भी इस दुनिया में बचा है वो सब का सब किसकी तरह काम करेगा इसके surrounding के तरह तो यह ना इसकी बोलने के लिए definition होती है बोलने के लिए जैसे आप बात करो मैं अगर यहाँ पर इस duster को जलाओं तो क्या हीट आप तक पहुँच जाएगी नहीं पहुचेगी ना उसकी हीट कहा तक रहेगी यहीं कहीं आ सपास तक रहेगी तो जो चीज इस प्रोसेस है वो contained limitation के अंदर होता है लेकिन हम define क्या कर देते हैं पूरी दुनिया को surrounding define कर देते हैं तो एक system को छोड़ कर जो भी कुछ बच गया वो सब का सब क्या होगा उसका surrounding होगा बोले चीज समझ में आती है तो उन्हें दो चीज define की एक system और एक surrounding अब ऐसी कोई न कोई चीज तो होगी जो system surrounding को separate कर रही है जिसके बात को डूस्टर सिस्टम है इसके बाद यह जो हवा है यह सब क्या इसकी surrounding तो हम एक और टम define करते हैं that is called boundary क्या बोलता है मुसे boundary या फिर wall पताव boundary और wall क्या होगी boundary और wall ऐसी कोई भी चीज हो सकती है जो system और surrounding को क्या कर दे separate करे तो ऐसी कोई भी चीज जो system और surrounding को separate करें उसे हम लोग क्या बोलेंगे boundary boundaries के बहुत सारे types हो सकते boundary real भी हो सकती है और imaginary भी हो सकती है जिसे डस्टर नमारा system है इसके जस्ट बाद हमने क्या बोला क्या start हो गई है surrounding तो यहां पर जो boundary वो imaginary है समझ रहा बात को यह इसका यह रस्टर नहीं न पूरा यहां रस्टर खत्मा और उसके बाद क्या शुरू हो गया है environment शुरू हो गया यह पर ऐसे हीट क्या होगी रिलीज होगी एक दूसरा केस में क्या करता हूं कि एक container लेता हूं इस container में इस वुड के काम करेगी surroundings की तरह अब इसको समझ सकते हो जैसे एक सिलेंडर है इस सिलेंडर मैंने गैस फिल कर दी और यहां पर एक पिस्टन लगा दिया तो यह गैस क्या है मेरा सिस्टम बाहर का सब कुछ क्या है मेरा surroundings और यह जो container बचा बताओ यह सब क्या कह लाएंगी इसकी boundary स्वामिज में आ रही है खुला environment है वहाँ पर आपने गैस को छोड़ दिया तो गैस expand हो रही है तो open environment में गैस content तो ही नहीं वह तो खुले environment में क्या और यह expand हो रही है तो जिस गैस को आप study कर रहे हो वो तो क्या हो आपका system बाकी जो सब कुछ बच गया बताओ वो क्या हो जाएगा आपका surrounding तो बताओ यहां सिस्टम और surrounding की बीच में कोई real या फिर physical boundary है नहीं न ऐसी boundary आपकी कैसी boundary होगी imaginary boundary होगी तो boundaries real हो सकती है या फिर imaginary हो सकती है उसके लावा boundaries fixed या फिर rigid हो सकती है और non-rigid हो सकती है जैसी यह मैंने गैस को एक container के अंदर बंद कर दिया तो गैस क्या हो गई मेरा system यह क्या हो गई boundary और यह क्या हो गई soundly तो रिजिट का मतलब क्या है boundaries move नहीं कर सकती फ्लेक्सिवल नहीं है fixed है fixed boundaries और जब boundaries fixed होंगी तो बताओ वाल्यूम क्या होगा constant एना fixed boundaries rigid अगर walls है इसका मतलब वाल्यूम क्या हो चुका होगा container का fix देखो यह piston अगर यह movable piston है तो piston भार या फिर अंदर मूव कर सकता है इस case में हम boundary को कैसे बोलेंगे non-rigid boundary जो क्या हो कर सकती है move कर सकती ना flexible walls भी बोल सकते हो तो boundaries real हो सकती विजरी हो सकती rigid हो सकती और non-rigid हो सकती उसके अलावा सबसे important boundaries boundaries आपकी डाय थर्मिक हो सकती है और कैसी हो सकती है adiabatic हो सकती इस दो टर्म का मतलब आपको ध्यान रखना है adiabatic तो आप जानते होंगे physics में पढ़ा होगा 11th class में क्या होती हो तो adiabatic जिसमें से heat पास नहीं कर सकती है उन्हें कौन सी walls बोलते है adiabatic walls इन walls से heat cannot pass through और डाय थर्मिक वाल्स कौन सी होती है जिनके थ्रू heat पास हो सकती है यह आप ध्यान रखना कभी कभी questions में term अभी लिखवा दूँगा मैं सब आपको ठीक है सब आपको लिखवा में जागा चंता आपको समझ लो चीज़ों को तो वाल्स यहा जिनके थ्रूँ heat पास करसके आप तो इसी वाल्स जो हीट को कंड़क्ट करते यह दब्याइब्धरमिक बोलेंगे और जो हीट को कंड़क्ट नहीं करते हैं उन्ने क्या बोलेंगे तो जिसको हम पढ़ना चाहते हैं उसे तो हम क्या बूलते हैं system next is problem आगई ये उच्छ चलो आप ये तो लिखो problem दूर करते हैं फिर देखो system के बाद हम बात करते हैं surroundings की surroundings हम डिसकस किया universe को छोड़ने के बाद आप दुनिया की जो भी चीज़ बच गई उन सब को हम किसके अंदर count करते हैं surrounding के अंदर count करते हैं system हो गया surrounding हो गया यह आपको देखी रहा है जो total universe होगा that will be including system plus surrounding system plus surrounding को आप add कर दो हमें क्या मिल जाएगा पूरा का पूरा universe ठीक है तो यह चीज़ आपके आगे काम में आएगी कि universe is composed of both system and surrounding sorry ठीक है चलो तो अब यह लिखो फिर इसके बाद हम बढ़ते हैं आगे और फिर किसको define करेंगे हम लोग boundary को चले चलो देखो next is boundary या फिर walls जैसे हमने देखा कैसी कोई भी चीज जो system और surrounding को separate करती हो उसे हम लोग क्या बूलते हैं boundary पहली चीज दूसरा मैं आग बताया boundary क्या हो सकती है या फिर imaginary हो सकती है next boundary rigid हो सकती है या फिर non rigid हो सकती है and third boundaries can be adiabatic और diathermic तो आपको adiabatic का मतलब पता होना चीए non conductor of heat अगर किसी container की walls adiabatic है तो उस case में system और surrounding के बीच में कोई भी heat exchange possible नहीं होगा वहाँ heat exchange नहीं होता है diathermic which is conductor of heat तो अगर अपके अस diathermic है तो फिर क्या होता है system और surrounding के बीच में heat का transfer हो सकता है तीक है तो यह चीज़े अपने काम में आएगी आप इसको ध्यान लगें clear चलो system बता दिया क्या होता है surrounding बता दिया क्या होता है boundaries बता दी क्या होती है इसकी system और surrounding जब है साथ में तो अब यसी बात है उनकी बीच में क्या होगा interaction होगा तो सपोज यह आपका system है तो इधर क्या है आपकी surroundings इन दोनों की बीच में क्या होगा interaction होगा interaction कैसे होगा चलो example लेकर discuss करते हैं ऐसे बात नहीं करते हैं मैं अपर समने एक दो example लिख रहा हूं आप देखना यह container है इस container में पानी भरा हुआ है आप क्या करो आप इसकी नीचे आग लगा दो मतलब आप पानी को heat करो ठीक है फिर इसका लिड़ नहीं है आप यह ओपने प्रैसे आप दूसरा गेंटेनर लो उस पर एक लिड़ लगा दो और इसको heat करो ठीक बताओ दोनों के अंदर क्या difference है यहाँ पर भी वही पानी भरा होगा है कोई अलग चीज नहीं भरी हमने देखकर बताओ दोनों की heating process में क्या difference होगा बताओ यहाँ पानी गर्म होगा या नहीं यहाँ गर्म होगा या नहीं होगा यहाँ मैं कुछ नहीं बोला है डाइथर्मिक वॉल से मान कर चलना वॉल्स एडियाबेटिक नहीं है तो यहां पानी गर्म होगा यहां पानी गर्म होगा यहां जो पानी गर्म होगा वो कहां जाएगा उड़ेगा उपर उपर उड़के कहां चला जाएगा बहार एंवार्मेंट के इंदर जो इसको हम हीट क कर रहे हैं यह तो मेरा क्या हो गया सिस्टम बाकी दुनिया की बाहर की सारी चीज क्या हो गई सराउंडी बताव बर्नर किसमें काउंट होगा सिस्टम में सराउंडिंग में सिस्टम तो सिर्फ कौन है वाटर जिसे आप क्या कर रहे हो हीट कर रहे हो जो एनरजी लेगा देग एनर्जी ट्रांसफर के एनर्जी कितने तरीके से ट्रांसफर हो सकती है कन्वेंशन कंडक्शन और रेडियेशन वह तो हीट ट्रांसफर के मोड होते हैं हीट कंडक्शन के थूँ जा सकती है जो दिन बर जाती है रेडियेशन के थूँ जा सकती है जो सूरत से आती है convection के through भी जा सकती है तो heat transfer के mood में तो बात कराओ energy के transfer moods कितने है पढ़ा है आपने बच्छपन में पढ़ा है 11th के physics में पढ़ा है work and heat energy दो तरह से transfer हो सकती है या तो work की form में या फिर heat की form में तो यहाँ पर आप देखो heat transfer हो रही है अगर पानी की vapors यहाँ से surrounding में जाएंगी तो पानी का amount उतना ही रहेगा या कम होगा कम होगा इसका मतलब water molecules यहाँ से surrounding में transfer हो रहे हैं इसको हम बोलता है matter transfer तो देखो यहाँ पर क्या है system और surrounding की बीच में energy भी transfer हो रही है और matter भी transfer हो रहा है अगर आप यहाँ पर आओ बताओ यहाँ पर energy transfer होगी या नहीं होगी बताओ matter transfer होगा या नहीं तो यहाँ पर सिर्फ energy का transfer हो रहा है matter का transfer नहीं हो रहा है चलो एक और case बनाते हैं although यह practically possible नहीं है but हम on paper दो बनाई सकते हैं यह मेरे पास एक perfect adiabatic walls वाला container है perfect adiabatic खरी एक्जामपल वैसे भी गलती है तो चलो मैं इसको discuss ही नहीं करता हूँ इसमें किया बहुत सारे loopholes हैं उनकी वैसे concept में problem create करेगा अपन तो इन दोनों की बात कर लेते हैं simple तो देखो पहला system आपने देखा जिसमें energy और matter दोनों का transfer हो रहा है यह system जो बना ऐसे system को हम लोग बोलते हैं open system क्या बोलते हैं open system which is open वो energy ले भी सकता है दे भी सकता है matter ले भी सकता है दे भी सकता है तो उसे हम क्या बोलेंगे open system तो बताओ second system को हम लोग क्या बोलेंगे closed तो ये हो गया आपका closed system तो difference क्या है? open system, energy और matter दोनों का transfer कर सकता है लेकिन closed system सिर्फ और सिर्फ किसका transfer कर सकता है? energy का closed system में, system और surrounding के बीच में कभी भी matter का transfer नहीं हो सकता है इसी series में आपका third system भी आता है that is isolated system isolated system isolated system में क्या होगा? आप बता सकते होगा? खुदी बता दो क्या पतो आप? energy तो पर energy transfer होगी बाद आप सिर्फ नहीं होगी काँ जाएगी? isolated isolated? isolated मतलब क्या तोसका? isolated होने का क्या फरक नहीं पढ़एगा? क्या फरक नहीं पढ़एगा? क्या फरक पढ़एगा है? simple है नहीं यार? open वह वह जो दोनों transfer कर रहा है close वह वह जो एक transfer कर रहा है isolated क्या होगा? जो ना energy transfer करे isolated का मतलब क्या है? secluded बिल्कुल अलग सबसे अलग इसका किसी से कोई interaction ही नहीं है isolated क्या होगा? जो ना तो energy transfer करे ना ही आपका mass transfer करे although देखो practical life में आपको isolated system का कोई example नहीं मिलेगा as such लेकिन अभी अभी आपने सीखा universe बताव universe किस किस से मिलकर बना है? सिस्टम और surrounding को हम universe बोलते हैं तो अगर सोच ना थोड़ा सा imagination वाला part है अगर मैं पूरे universe को ही system मान लूँ तो युनिवर्स के बाद क्या है? कुछ भी नहीं तो क्या इससे interact करने के लिए इसके कोई surrounding है? समझे ना पुरे बात को अगर मैंने पूरे universe को ही system मान लिया पेपर पतम कुछ भी मान सकता ना बैटके तो अगर मैंने पूरे universe को ही system मान लिया तो बताओ उसके बाद क्या कुछ और बचेगा? नहीं बचेगा ना तो अगर universe system है तो उसकी interaction के लिए कोई surrounding नहीं है तो फिर बताओ यह किसकी तरह काम कर रहा होगा एक isolated system की तरह काम कर रहा होगा क्योंकि ना तो यह किसी से energy transfer कर सकता है नहीं यह किसी से matter transfer कर सकता है तो बात समझ में आती है तो यह तीन तरह के आपके system होता है आओ एक-एक करके हम इन सबको define करते हैं so depending on exchange of energy and matter between system and surroundings system can be classified as first open system system which can exchange both energy and matter with its surroundings second is closed system system which can exchange only energy with its surroundings और आप चाहोते हैं आप एक चीज़ और लिख देना no exchange of matter is possible सभी है फिर बात करते हैं third हमारे किस की isolated system की जो ना तो energy transfer कर सकता है और ना ही matter transfer कर सकता है तो यह definitions भी आपको पता होनी चाहिए open system क्या होता है, closed system क्या होता है, isolated system क्या होता है और जो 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 मैं आप से last minute discuss की अगर आप universe कोई system बना लो तो वो किस की तरह काम करेगा एक isolated system की तरह काम करेगा चला, समाज में आते हैं आपको definitions, कोई doubt? नहीं चला, मैं एक statement लिख रहा हूँ, आप मुझे बताना कि यह statement सही है या फिर गलत है अगर है आपको बताना है कि ये स्टेटमेंट सही है या फिर करते हैं बहुत आराम से पढ़ो हाँ जी बताओ स्टेटमेंट सही है या फिर गलत गलत है क्यों अगर परफेक्ट टेडिया वैट है कि मानलो परफेक्ट टेडिया वैट है हंडेट परसेंट प्रोटेक्शन ऑफ हीट हीट ना आ सकती ना जा सकती है है मान दिया ना अबने थेरिटिकल ही मान रहे है तो ले लेगा तो आइसोलेडिट नहीं होगा ना तो लोड़ा सा और क्लारिफाई करते हैं अब ठीक है एक्सचेंज में देना जेना दोनों आ जाता ना हाँ जी अब बताओ आइसोलेड है सही है कोई दिक्कत नहीं है देख बहुत मैंने थोड़े पहले डिसकस भी केता है हिंट इसली दिया था मैंने आप से मैंने आप सभी पूछा था बताओ एनर्जी ट्रांसफर की कितने मोड्स हो सकते हैं दो हीट और वर्क दोनों एनर्जी की फार्म से हैं यहां पर सिर्फ क्या लिखा हुआ है हीट एक सिस्टम अगर सराउंडिंग से हीट ले रहा है और ले रहा दे रहा नहीं है और मैटर भी नहीं ले रहा दे रहा है तो वो आईसलेट सिस्टम नहीं होगा उसके साथ-साथ, भई heat नहीं बोलते हैं, हम क्या बोलते हैं, energy अगर यहाँ पर energy लिखा हुआ होता, लेको यहाँ पर confuse करने के लिए बहुत है इसमें mistake आप आराम से करके होगे अगर मैं यह energy लिखता तो यह statement बिल्कुल सही था और यह system कैसा होता, isolated system होता लेकिन इसने सरफ क्या लिखा है, heat ठीक है, heat नहीं ले दे सकता, लेकिन work तो कर सकता है तो अगर system work करेगा, जैसे मान लो मैं आपको example दूँ यह एक perfect adiabatic cylinder है, perfect adiabatic एक percent भी leakage नहीं हीट का, इसके अंदर इसमें एक perfect adiabatic piston भी लगा हुआ है और यहाँ पर एक gas रखी हुई है अब आप देखो, ना तो हम इस gas को heat दे सकते ना ही यह gas surrounding को heat दे सकते heat का exchange तो zero है, लेकिन आप मुझे बताओ अगर मैं इस piston को अंदर compress करूँ तो क्या इस gas के उपर work होगा आप gas को compress कर रहे हो, तो आप gas पर work कर रहे हो तो energy क्या हो रही है, transfer हो रही है और अगर energy transfer हो रही है तो फिर वो system isolated system नहीं होगा वो कैसा system कहलाएगा इस condition में closed system कहलाएगा तो यह आप ध्यान रखना, इसमें आप mistake करोगे ही करोगे जैसे भी आपने की तो कभी भी ऐसा statement मिल जाए पहले पढ़ लेना, energy transfer बोल रहा है या फिर heat transfer बोल रहा है तो आप इसका answer भी लिख दें साथ में answer is no system is not isolated as heat transfer heat exchange is not possible but energy can be exchanged in terms of दो किसके टर्मस में आप heat exchange, energy exchange कर सकते हो work so the system is closed system इस तरह के system को हम isolated system नहीं बोलेंगे इसको हम कौन सा system बोलेंगे closed system बोलेंगे ठीक है तो छोटी चीज़ है open system, closed system और isolated system के बारे में जो आप लोगों को सीखनी चाहिए चलो जी तो हमने अपने पहले basic terms define कर दी है system क्या होता है, surrounding क्या होता है, boundary क्या होती है और system को हम कितने types में classify कर सकते है अब हम move करते हैं एक और बहुत important property के उपर ये properties में भी generally आपको बहुत दिक्कत आती है दिक्कत इसलिए आती है क्योंकि आप इनकी definitions को रट लेते हो रटो मत समझो, फिर उसी के हिसाब से हिसाब लगाओ कि जो property आपके सामने लिखी हुई है आप उसको कैसे identify कर सकते हैं these properties are extensive and intensive properties तो हमें discuss करना है कि extensive properties क्या होती है किन-किन properties को हम extensive की category में रख सकते हैं फिर हम बात करेंगे intensive properties की कि किन properties को हम intensive properties की category में रख सकते हैं और क्यों चलो देखो बहुत आसान होता है ध्यान देना हम extensive और intensive properties को define कैसे करते हैं अगर मुझे कभी भी कोई extensive या intensive property define करनी है उसके लिए हम सबसे पहले एक closed system लेते हैं क्या लेते हैं closed system लेते हैं और फिर इस closed system को 2 या 2 से ज्यादा parts के अंदर आप divide करते हो तो देखो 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 ये closed system है इसका mass है कुछ M इसका volume है कुछ V और इसका temperature है कुछ T मैंने क्या किया मैंने system को 3 equal parts में divide कर दिया कितने parts में divide कर दिया 3 1, 2 and 3 कि मान लो 3 equal parts है तो 3 equal parts में divide करने पर आप मुझे बताओ मैंने आप समने 3 चीज़े लिखी थी एक लिखाता mass एक लिखाता volume एक लिखाता temperature बताओ इस हिस्से का mass कितना होगा M by 3 very good इस हिस्से का कितना होगा M by 3 इसका भी कितना होगा M by 3 अच्छा बताओ इस हिस्से का volume कितना होगा V by 3 V by 3 V by 3 होगा अच्छा बताओ इस हिस्से का temperature कितना होगा T by 3 नहीं कितना T इसका T इसका P होगा अच्छा लेका और property defining डरताओ मान लिख में gas भरी हुई थी उसका pressure था P ठीक बताओ हर डबे में या हर पार्ट में प्रैसर चलोब प्रैसर को बात में डिसका सरे अलग से प्वाइंट बनाएंगे आप confused होगा चोड़ो अभी यहीं बात करते हैं तो mass, volume, temperature हमने एक close system को तीन equal parts में divide किया बताओ कौन कौन सी properties की values change हुई mass और volume temperature की value change नहीं ही तो बस इस तरह हम define करते हैं किसी भी close system को 2 या 2 से ज़्यादा parts में divide करने पर वो properties जिनकी value change हो जाती है उन्हें तो हम बोलते हैं extensive और जिनकी value change नहीं होती है उन्हें हम लोग क्या बोलते हैं intensive properties बोलते हैं mass और volume कौन सी property हुई extensive और temperature कौन सी property हुई intensive बोल बात समझ में आती है तो सबसे पहले चीज जो आपको ध्यान रखनी है वो है यह कि हम कैसे define करते हैं extensive और intensive properties को extensive और intensive properties को define करने के लिए are defined by dividing a close system into two or more parts the properties which change are extensive and the properties which do not change are called intensive properties समझ मैं है चलब अब इसके बाद हम इनकी exact definition लिख सकते हैं अलग-अलग और यह बात भी कर सकते हैं कौन-कौनसी properties extensive होंगी और कौन-कौनसी properties intensive होंगी ससलम बात करते हैं extensive properties की समझ मैं आपको बताया वो properties जो change नहीं हो लिए अब आप देखो मास वन थर्ड क्यों हो गया क्यापस को तीन इक्वल पार्ट में डिवाइड किया था तो उसमें जितना भी matter होगा वो भी कितने पार्ट में डिवाइड हो चुका होगा मतलब extensive properties वो होती है जो amount of matter present in the system और size of system पे depend करती है system में matter जितना जादा होगा extensive property की value भी क्या होगी उतनी ही जादा system का size जितना बड़ा होगा extensive property की value भी क्या होगी उतनी ही जादा extensive properties को हम कैसे define करते हैं देखो the properties of system which depend on the amount of substance present in the system and size of the system are called extensive properties तैसी कोई भी property जो size of system और उसमें present amount that is mass of system या matter के mass के उपर depend करती है उन्हें हम कौन सी properties बोलते हैं extensive अब चलो examples discuss करना शुरू करते हैं आप मुझे बताओ कौन कौन सी properties extensive हो सकती है दो तो आपके सामने एक mass एक volume और कोई सोच सकते हो आप खुद से सोचो length length भी size of system पर depend करेगी area system जितना बड़ा होगा उसका area भी क्या होगा उतना ही ज्यादा होगा और बोलो और सोचो surface area area की चीज़े होगे है मॉल्स मॉल्स बताओ extensive होंगे या नहीं मॉल्स अगर amount of matter मतलब मैं 5 gram iron लूँ और मैं 500 gram iron लूँ बताओ किस में मॉल्स ज्यादा होंगे 500 gram iron में ज्यादा होंगे मतलब मॉल्स भी कैसी property हो गई extensive system के size पर depend कर रही है resistance resistance होगा नहीं होगा resistance length of conductor भी depend करता है ना है अगर एक conductor इतना सा है और एक conductor इतना बड़ा है होगा resistance कैसी property होगी extensive property हीट के बैसी जानता है अब हीट capacity क्या होती हीट के पैसिटी बताओ भाई हीट के पैसिटी कम हो जाएगी क्यों है कम जारा तो बात नहीं कर रहे ना बंदर पूज़रे है हीट के पैसिटी मलब सिस्टम की साथ बढ़ेगी या नहीं इतना सा पूचा है मलब चेंज होगी या नहीं होगी बढ़ भी सकती है कम भी हो सकती है होगी change क्यों हीट के पैसिटी नाम से बता लग रहा है हीट के पैसिटी हीट को स्टोर करने की के पैसिटी अब बहुत सिंपल तर्मस में बात करो एक्चली तो यह physics के टर्मस हैं भी हम इनको भी define करेंगे आगे चलकर बट सिंपल देखो आप heat capacity heat capacity क्या होती ही किसी भी चीज़ की heat को स्टोर करने की capacity मिरे पास एक यह iron का block है और मिरे पास एक यह iron का block है ना मैं इसके technical definition के बात बात करता है हम तो normal terms में बात करता है बताओ इन दोनों में से किसकी heat को स्टोर करने की capacity ज़्यादा होगी बड़े वाले क्यों? ठीक इसका लोगे कैसी property है extensive अच्छा एक और नाम होता है specific heat capacity यह तो आप जानते होंगे शायद इसको हम सी से लिखते हैं इसको हम क्या होती है specific heat capacity नहीं पताओ पताओ कैसी property होगी आपकी intensive property होगी वो system की size पर या फिर amount of matter पर depend नहीं करती क्यों तो defined ही कितने के लिए 1 gram अब आप चाहे 500 gram iron लो चाहे 5 gram iron लो दोनों की specific heat capacity तो क्या होगी same समझ मारी बात आपको तो इस तरह से हम terms को judge करेंगे कभी भी इन पर कई बार question मिलते हैं तो आप रटने की कोशिश ना करें example भी बहुत सारे आएंगे पर आप समझो चीज को कि जो term आपके सामने लिखा हुआ है क्या वो system को break करने पर बदल रहा है अगर बदल रहा है तो वो extensive है नहीं बदल रहा है तो वो कैसा होगा intensive होगा तो आपके कुछ examples है of extensive properties mass मैं आपको बता चुका हूँ volume देखे लिए है heat capacity अभी वे ना आपको बताया बाकी जो terms है वो आप अभी उनसे मिले वे नहीं हो हम इसी chapter में इनको discuss करेंगे internal energy इसको हम capital U से denote करते है entropy इसको हम capital S से denote करते है Gibbs free energy हम इसको capital G से denote करते है surface area हो गया बने आपसे बात की resistance तो resistance हो गया है सब कैसी properties है आपकी extensive properties है बोलो समझ में आता है चलो एक और चीज़ जो extensive properties के रहे हैं आपको ध्यान रखनी है थोड़ी से प्रॉप्र मेलें का आप characters से देख लेता है these properties will change with the change in the amount of matter present in the system ठीक it is important to note that the total value of an extensive property of a system is equal to the sum of values of different parts into which the system is divided Hindi में बात करें Hindi में मतलब यह है m by 3 m by 3 m by 3 अगर मैं इन तीनों को add कर दूँ बता उसकी property किसके equal होगी कहने का मतलब अगर आपकी पास एक system के बहुत सारे parts है तो उसमें जितनी भी extensive properties है अगर आप उनको add करो तो आपको system की overall extensive property मिल जाएगी यानि important चीज अप जो आपको ध्यान रखनी है वो यह है कि extensive properties are additive मतलब अगर आप system के दो parts को combine कर रहे हो तो आप extensive properties को directly क्या कर सकते हो add कर सकते हो extensive properties are additive अगर मैं इन तीनों को add करूं तो m by 3 plus m by 3 plus m by 3 कितना मिल जाएगा आपको m मिल जाएगा यह बहुत important है यह चीज हम आगे काम में लेंगे तो मैं आपको रिकॉल करवाँगा वापस से कि हम extensive properties को add कर सकते हैं intensive को कर सकते हैं नहीं वो अभी हम discuss करते हैं पहले आप फी properties इसकी लिख लें और इनका आप ध्यान रखें extensive properties की बाद हम बात करते हैं intensive properties की और उनकी definition की तो जो system की size और amount of matter पर depend कर रही थी वो तो कैसे थी extensive और जो depend नहीं करेंगी वो कैसे होगी intensive जो definition आपने लिखी है बस उसमें आप क्या लिख दो dependent की जगा independent properties which are independent of the amount of substance and size of system are called intensive properties ठीक फिर से बात करते हैं कौन कौन सी properties intensive हो सकती हैं पहली चीज़ आपने देख लिए थी क्या चीज़ टेंपरेचर चलो दूसी चीज़ मैं आपसे पूछता हूं बताओ pressure pressure intensive होगा या नहीं होगा क्यों आज चलो मैं लिखता हूं है ना आप फिर मुझे बताना ये gas है इस के अंदर उसका pressure है P मैंने इस container के दो टुकड़े कर दिये हैं कि इस हिस्से का pressure P by 2 नहीं होगा और इस हिस्से का pressure P by 2 होगा या नहीं होगा आँ आराम से दिमाग लगा आराम से कोई जल्दी नहीं है मैं इसे ही सीखोगे आप मैं अगर example लिखा लेता तो आप रटने बैड़ जाते रटना हमको ही नहीं आप समझोगे कि property हो सकती है नहीं उसी सबसे आप काम करोगे नहीं होगा intensive नहीं होगा extensive होगा मतलब चेंज नहीं होगा P by 2 नहीं होगा P ही रहेगा क्यों इरिया हाफ हो गया फोर्स हाफ हो गया कैसे इस वाल पे लग रहा है इस वाल पे लग रहा है तो यहां का एरिया तो सहीं ही है ना बै कोई भी गैस प्रेशर क्यों लगाती है इसके molecules container की वाल से continuously collide करते रहते हैं तो वाल्स तो आदी नहीं होगी ना खैर बोल सकते हो ऐसे भी और exact वो इसका explanation नहीं लग रहा है मुझे कि force half अपन दिखाएंगे कैसे कि force half हो गया area भी half हो गया overall area तो half होई गया है सही कह रहा हो यह भी सही है कि force half हो गया area half हो गया यह और अच्छ तरी के समझने कोशिश करें बताओ किसी भी gas के लिए आप pressure जब calculate करते हो तो उसका formula क्या होता है nrt upon v होगा पताओ temperature तो change होगा ही नहीं आपको पता ही आधा कर दूँगा तो अब आप देखो अगर मैंने इस डबड़े को आधा डब़े के दो टुगड़े कर दिये तो इसके moles भी कितने हो जाएंगे half और पताओ volume भी कितना हो गया half two say two cancel पताओ pressure फिर से क्या आगया same आपने जो बलो है बिल्कुल सही है कि pressure is equal to force upon area है इसको ना हम अभी थोड़ी दिर बाद define करेंगे उससे आपको ज्यादा अच्छा clear होगा हम एक property पढ़ेंगे उसके बाद वहां से भी हम इसको define कर सकते हैं ठीक क्योंकि यहां सब को नहीं दिखेगा कि pressure और force और area दोनों half ह हो चुके हैं तो आपको overall देखना पड़े को आधा कर दिया तो जितना force लग रहा था वो भी आधा हो चुका होगा और total area वो भी क्या हो चुका है आपका half हो चुका है चलो जी आगे बढ़ते हैं और बताओ आप मुझे density अगर मैं गैस के दो टुकड़े कर दू तो क्या इस पार्ट की density d by 2 और इसकी भी d by 2 होगी density तो क्या रहेगी से बहुत सिंपल है आप देखो पानी ले लो एक container में उसके दो टुकड़े कर दो तो कैसा कि उपर वाले इससे की density बदल जाएगी नीचे बदल जाएगी नहीं temperature सेम है तो density भी क्या रहेगी से आप इसका समझ सकते हो density का formula क्या होता है mass upon volume दो टुकड़े की है तो mass भी आदा volume भी आदा फिर से density क्या रहेगी सेम मतलब density भी कैसी property हो गई intensive property हो गई molarity concentration extensive होगी या intensive intensive क्यों again moles upon volume moles आदे volume आदा फिर से कुछ चेंज नहीं होगा molarity यानी concentration भी कैसी property हो गई intensive specific heat capacity intensive अभी हमने discuss किया था चाया पांच ग्राम iron का piece लो चाया पांच सो ग्राम iron का piece लो दोनों की specific heat capacity क्या होगी से क्यों क्यों कि वो तो कितने के लिए defined होती है one gram के लिए defined होती है अभी इसको एक और तरीके से discuss करेंगे जो हम intensive properties की कुछ important properties को discuss करेंगे तो यह आपके सामने क्या यह property system का size बदलने पर बदलेगी अगर बदली तो extensive नहीं बदली तो यह कैसी property होगी इंटेंसिव तो यह आपके सामने कुछ examples हैं इंटेंसिव properties के pressure, density, temperature, viscosity आप शहद के एक container के दो टुकड़े कर दो दोनों के विसकोसिटी क्या रहेगी same, surface tension same, refractive index में इस बोड़ के 50 टुकड़े भी कर दूँ तो भी 50 के 50 टुकड़ों का refractive index के आने वाला है, same आने वाला है, EMF यह आप ध्यान रखना, this is called electromotive force, क्या बोलता हम इसको electromotive force, ठीक है, यह आपके electro chemistry chapter में बहुत काम में आएगी, तो इसको तो आप रटी लेना, electromotive force, EMF of a cell, हमेशा कैसी property होती है, एक intensive property होती है, chemical potential यह भी इसी के तरह है, मलब EMF के तरह ही है, next is specific heat लिख दिया है, this is specific heat capacity, वो भी कैसी होगी आपकी intensive property, list खत्म नहीं होती है, list बहुत बढ़ी है, बहुत सारी properties को आप intensive properties के terms में लिख सकते हो, आगे बढ़े, चलो, वो तो फिर मैं आप से आगे discuss करूँगा, अभी हम लोग कुछ important properties discuss कर लेते हैं, extensive और intensive properties, क्योंदा important characteristics, तो यह characteristics आपको help करेंगी, जही में दो बार इंसे questions प हैं, तो दुबारा भी पूछे जा सकते हैं, कोई time gap आप चुका है, जहते हैं, मुझे रहाद है, 2003 या 5 की बीच में question पूछा गया था, extensive intensive properties पे, तो दुबारा भी आप से पूछा जा सकता है, तो देखो, सबसे पहली property, if A and B are two extensive properties, then A upon B and DA upon DB will be intensive, तो एक साथ सब कुछ ही आ तो ध्यान देना, अगर A और B दो extensive properties है, A भी extensive है, और B भी extensive है, यह बहुत important है, बहुत काम में हैगा आपके, तो आप चाहे A upon B लिख लो, या फिर आप DA upon DB लिख लो, दोनों ही कैसी property होंगी, intensive, तो दो extensive properties का ratio मेंशा क्या होती है, intensive property होती है, for example, बताओ density कैसी property थी, intensive, density का formula क्या होता है, mass upon volume, तो देखो यह extensive, यह extensive, दोनों का ratio क्या आचुका है, intensive, आएगा, आपने discuss किया था pressure, बताओ pressure का formula क्या होता है, या तो आप force upon area लिख लो, या फिर आप moles upon volume लिख लो, तो moles upon volume into RT, तो यह तो constant है, moles extensive, volume extensive, तो बताओ pressure कैसी property होगी, intensive, ठीक, या फिर force upon area से बात कर लो, force भी extensive है, area भी extensive है, तो बताओ pressure कैसा हो जाएगा, आपका intensive property हो जाएगा, ठीक, इसी तरह और आप example देखो, मैं आपको बताओ, concentration, molarity, molarity का formula, moles upon volume, extensive, extensive, बताओ यह कैसी property होगी, आपकी intensive, होगा न, तो इस तरह से आप क्या कर सकते हो, properties को extensive और intensive की category के अंदर divide करते हो, और दो extensive properties का ratio हमेशा कैसी property आएगी, intensive, ठीक है, अब यह नहीं बला, force, actually आप force को categorize नहीं करते हो, extensive, intensive properties के अंदर, ठीक है, तो आप उसको count भी मत करना, तो आप pressure को, simple हम gas के pressure की बात कर रहे हैं, तो moles upon volume से हम उसको count कर सकते हैं, force को actually intensive, extensive में डालना ही सही नहीं है, क्योंकि उसका reason होता है, अभी आप discuss करेंगे, अपर आगे तब बताऊंगा हम उस चीज को, next property बढ़ते हैं, देखो आगे हम, if an extensive property is represented as per unit mass, और per unit mole, और per unit volume, it will become an intensive property, तो यह भी एक बहुत important चीज है, जिसको आपको ध्यान रखना है, volume लिख दो, तो वो कैसी property बन जाती है, intensive, examples आपके सामने लिखे हो है, concentration होती है, mole पर volume, तो देखो, mole एक extensive property है, अगर आप उसको पर unit volume लिख दिया, तो वो कैसी property बन जाएगी, intensive, density, density क्या होती, mass per unit volume, तो mass per unit volume आपने लिखा, तो यह भी कैसी property बन गई, intensive, या फिर, सबसे important, specific heat capacity, इसे मैं आप से बात की, specific heat capacity क्या होती है, इसको हम डिफाइन करते है, heat capacity per unit mass, तो देखो, heat capacity कैसी property थी, extensive, उसको अगर आपने per unit mass लिख दिया, तो बताओ, यह property कैसी बन जाएगी, intensive, तो कभी भी किसी extensive property को, अगर आप per unit mass, per unit volume, या per unit mole, के लिए represent करो, तो वो property कैसी property बन जाती है, intensive, तो इसकी यह वाले example important नहीं है, यह तो आपको पता है, इसको important example है, वो मैं आप से discuss करता हूँ, देखो, आप चाहो तो अपना page पलट कर देख सकते हो, बताओ, internal energy कैसी property थी, extensive, बताओ, gifts free energy कैसी property है, कौन सी है, extensive, है ना, अच्छा, अब मैं क्या लिखता हूँ, intensity के लिखता हूँ, मैं molar internal energy, तो molar energy का मतलब क्या होगा, बताओ, internal energy per mole, क्या होगा, internal energy per mole, तो बताओ, ये कैसी property होगी, intensive, होगी ना, अगर आप एक extensive property को, per unit mole के लिए define करो, तो वो किस में convert हो जाएगी, intensive property में convert जाएगी, सही है, Gibbs free energy, इसको हम G से denote करता है, ये extensive है, बताओ, molar Gibbs free energy क्या होगी, intensive property, इसे एक और टर्म आता है, enthalpy, वो भी हम पढ़ेंगे इसी chapter में आगे, enthalpy को हम लिखता है, H, बताओ, enthalpy extensive होती है, अगर enthalpy extensive है, तो बताओ, molar enthalpy क्या होगी, intensive property, तो कई बार यहाँ पर आपसे खेल जाता है, आपको option देगा, which of the following is an extensive property, ये intensive property, बोलेगा enthalpy, molar enthalpy, entropy, molar entropy, तो ध्यान रखना, molar लग गया time आगे, तो property क्या बन जाएगी, intensive, अगर सर्फ enthalpy अगरा लिखावा है, तो वो property कैसी हो गया, आपकी extensive, समझ में आता है, तो ये दो properties आप आपको extensive, intensive properties कारे में ध्यान रखनी चुछिए, और फिर एक तीसरी property जो मैंने आपसे discuss की अभी भी थोड़े दिर पहले, कि अगर आप एक system की सारी extensive properties को add करो, तो आपको overall value of extensive property मिलती है, तो हमने देखा था, m by 3, m by 3, m by 3, तीनो को add करो, तो आपको system का total mass मिल जाएगा, which is an extensive property, अज़ बताओ, तीनो कमपार्टमेंट का temperature है, इसका है T1, इसका है T2, इसका है T3, बताओ, इस system का overall temperature क्या T1 प्लस T2 प्लस T3 होगा, होगा या नहीं होगा, नहीं होगा ना, क्यों, क्योंकि temperature कैसी property है, intensive, तो यहां से क्या सीखा, हमने में सीखा, क्यों extensive properties तो addition law को follow करती हैं, लेकिन intensive properties, addition law को follow नहीं करती है, intensive properties are non additive in nature, whereas extensive properties are additive in nature, वहलो समझ में आता है, तो यह भी आप ध्यान रखें और यही अपना अगला और important point है, जो यहां से गायब है, कोई बाद नहीं, आप लिख लो, मैंने add तो किया था, शायद misplace हो गया होगा, तो अपने आप एक point डा देना, एक और point बना कर next, की intensive properties are non additive, और इस चीज का भी use आएगा आपका electro chemistry, वहां भी होगा, यहां पर भी होगा, अभी इस चप्टर में भी, लेकिन यह वहां पर भी बहुत काम में आता है, जो आप, खिर वो पढ़ोगे जब आपको समझ में आएगा, भी अपन कुछ नह additive होती है, जबकि intensive properties additive नहीं होती है, और यह कुछ आपके सामने examples है, intensive और extensive properties के, देखावाँ आपको, यह सारे अपने discuss करी लिए थे, और एक छोटी से list है, जिटको आप heat capacities के terms में बात करते हैं, clear? चल, तो आज की lecture को हम यहीं पर समाप्त करते हैं, आज हमने बहुत ज़्यादा कुछ तो नहीं पढ़ा है, लिकिने में आपके कुछ basic terms सिखाए हैं, जिनमें हमने बात की system surrounding क्या होते हैं, type of system क्या होते हैं, extensive intensive properties क्या होती हैं, next class हम यहीं से आगे बढ़ेंगे, और अभी मैं आप से बोला, 2-3 lecture में सिर्फ terms चलेंगे, next class हम बात करेंगे state functions, state function, path function और state of system की, state of system क्या होती है, कैसे हम state function, path function को define करते हैं, फिर उसके बाद हम processes की बात करेंगे, हम लोग heat और work को define करेंगे, ठीक है, तो मिलते है next lecture, यहाँ से आगे continue करते हैं, तब तक आप in terms से एक बार खेल लो, ठीक से देख लो, फिर हम कुछ questions करेंगे, और उसके आगे move करेंगे, हम लोग with state functions and path functions. हमारे चप्टर थ्रमडा रेमिक्स के अंदर, हम लोग ने last class बहुत बेसिक से terms को discuss किया, हमने बात किती system क्या होता है, system कि इतने type होता है, हमने mainly define किया था extensive और intensive properties को, तो extensive properties क्या होती है, वो properties होती है, जो time के साथ चीज़ आती है, किसका mass size चीज़ दाता है, system का, ठंक से बोलो ना यार, properties क्या होती है, जो size of system और amount of matter पर क्या करती है, हमने depend करती है, उनको हम कौन से properties बोलते है, extensive और जो depend नहीं करती होने हम क्या बोलते है, intensive properties बोलते है, कुछ important चीज़ मैंने आपको सहका है थे extensive और intensive properties के बारे में, पर यह आप लोगे मनमें doubt भी रहा होगा, कि अगर A upon B intensive है, तो बताओ A into B क्या होगा, ठीक, A into B कुछ भी हो सकता है, हम नहीं बता सकते हैं, A into B extensive भी हो सकता है, intensive भी हो सकता है, A plus B, A minus B, हाँ, A और B अगर extensive है, तो A plus B, B क्या होगा, extensive, और A minus B, B क्या होगा, आपका extensive होगा, ठीक, तो main चीज़ यह होती है, यहां आप नहीं बता सकते हैं, लेकिन यहां हम हमिशा बता सकते हैं, कि दो extensive properties का ratio, हमिशा कौन सी property होगी, एक intensive property होगी, फर्दर मैं आप एक और चीज़ सिखाई थी, कि अगर आप किसी extensive property को per unit mole, per unit mass, या पर unit volume denote करोगे तो वो कौनसी property नियागी, intensive property बेंच एक गाएगी, एक्ज那我們 पर एक्सिटेंसी ऑ करने के कंगोड है, लाव लेका उसे खेफ знать लोग और बिया, वो कौनसी परपर गश्रोकरटी बन जाएगी आपकी, इंटेंसिव पॉपर्टी बन जाएगी चलो जी यह बेसिक चीज़े डिसकस करने के बाद लेकर इनको आप ढंक से याद रखो यह आपके काम में आएंगे सब यह बेसिक्स हैं जो आपको पता होने चाहिए आज हम आगे मूव कर रहे हैं और बात करने जा रहे हैं state of system की तो स्टेट का मतलब क्या होता है किसी चीज़ की state को define करने के लिए हमें कुछ variables की जरूरत होती हैं जिने हम state variables बूलते हैं क्या बोलता है state variables जैसे मैं अपनी बात करता हूँ हम humans है हमारी state को दो वैसे बहुत सारे parameters define कर सकते हैं लेकिन अगर मैं अभी बात करूँ मेरी state की में बात करूँ तो अभी मैं इस time पर एक fix time ए t उस पर यहां खड़ा हूँ तो मेरी state को कौन define कर रहा है time और position अब time तो continuously change हो रहा है तो तो हर system के लिए हमेशा change हो गई होगा हम time को control नहीं कर सकते हैं लेकिन position अभी मैं यहां खड़ा हूँ तो मैं एक state पर हूँ मैं यहां आ गया तो मैं कहां पर आ चुका हूँ अपनी दूसरी state पर क्यों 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 मेरी position क्या हो चुकी है बदल चुकी है तो basically हमारे लिए हमारे respect में time और position दो state variable है जब एक fix time पर एक position की fix value हो गई तो मैं एक given state पर हूँ अगर मैं अपनी position बदल लेता हूँ तो मैं क्या हूँ अपनी दूसरी state पर हूँ तो हमारे लिए position एक state variable की तरह काम कर रहा है जैसे से position vary करेगी वैसे सहमारी state भी क्या करेगी vary करेगी सेम उसी तरह एक thermodynamic system को define करने के लिए हमें किस की जरुत होती है सुरी एक thermodynamic system की state को define करने के लिए हमें कुछ variables की जरुत होते हैं state variables पूलते हैं तो state variables क्या होते हैं पर example देखो suppose मेरे पास एक gas है एक idle gas है नॉर्मल एक gas मानलो आप तो इस gas के लिए अगर मुझे state variables define करने हैं तो देखो इस gas की state को define करने के लिए मुझे mainly main चार variables के जरुत होती है उनके लावा और भी variables होते हैं पर अगर मुझे चार मिल गए तो मैं system की state को define कर सकता हूं तो एक gas के लिए main variable होता है एक pressure एक आपका आएगा volume एक आएगा temperature और एक के आएगा amount of gas amount of gas से मतलब आप gas का mass पता सकते हो या फिर मोल्स पता सकते हो जो आपके चार उससे काम ले सकते हो तो अगर आपका एक gas का pressure पता है volume पता है temperature पता है और मोल्स पता है तो आप उस gas की एक state को define कर सकते हो जैसे मैं बोलू आपसे कि यह gas है इस gas का मालों यहां पर ले लेता मैं example एक कि यह gas sample है उसका pressure है 180 इसका temperature है 27 डिग्री सल्सियस वाल्यूम है 10 लीटर और इसके मोल्स है मान लो 5 आर्बिटरी वैल्यूस दे रहा हूं रिलेट करने कोशिश मत करो तब यहां पर क्या है pressure temperature volume मोल्स सबकी एक fix value है तो यहां पर सारे state variables ने एक fixed value को attain कर लिया है मतलब system एक particular state में आ चुका है इसको हम क्या बोलेंगे इसकी state वान तो हमारे पास यह 4 state variables थे अगर किसी system के सारे state variables एक fixed value को attain कर ले तो वहां पर हम system की state को define कर सकते हैं कि system एक particular state में है अब अब इन में से किसी भी एक की value बदल जाए जरुरीन सबके वेदले सिर्फ प्रैशर बदल जाए बागी सब सीम रहे प्रैशर वालिम बदल जाए बागी सब सीम रहे तो कोई भी एक भी बदल गया या एक से ज्यादा भी बदल जाए तब क्या होगा हम बोल देगे system की state क्या हो चुकिए बदल चुकिए for example मान लो next case में pressure हो चुका है temperature उतना ही रहा 27 degree Celsius volume हो गया 5 liter और moles उतने ही रहे 5 बताओ system उसी state में है या उसकी state बदल चुकी है state बदल चुकी क्यों बदली है state क्योंकि state variables की value बदल चुकी है तो जब अभी देखो value बदल चुकी है लेकिन है तो एक fixed value नहीं नहीं fixed value है तो क्या define हो गई system की नहीं state define हो चुकी है तो state variables basically system की state को define करने के काम में आते हैं जब सारे state variables एक fixed value को attain कर लेते हैं तो system एक particular state में होता है और जब और जब वो state variable में से किसी भी की किसी की भी value बदल जाएगी तो system की state भी क्या हो जाएगी change हो जाएगी बोलो बात समझ में आती है कोई doubt है हर तक तो बेसिक सी चीज़ है कि state variables क्या होते है और इनकी definitions वगड़ा लिख लेते हैं पहले चीज़ तो जो एक system की state को define करने के काम में आते है उन्हें हम लोग क्या बूलते है state variables second for a system consisting of a gas जैसना आपको बताया pressure, volume, temperature and amount of gas etc. are used to define its state main 4 तो यह है उसके लबा enthalpy, entropy यह सब आगे चलकर पढ़ोगे इसलिए उनका नाम नहीं ले रहा हूँ अगर आपके पास system में gas है तो आपको उसका pressure पता है उसका volume पता है उसका temperature पता है और उसमें कितनी gas है moles या mass पता है उससे आप उस system की state को define कर सकते हो मतलब इस system के लिए state variables कौन कौन है pressure है, volume है, temperature है और moles है समझ मैं इस बात आपको next जी चीज़ अपको ध्यान रखनी है कि जब सारे state variables एक fixed value को attain कर लेते है तो हम क्या बोलता है system एक particular state के अंदर आ चुका है तो देखो यहाँ पर सारे state variables को एक fixed value मिल गई यह एक particular state है यहाँ भी सारे state variables की एक fixed value है यह भी एक particular state है और जब इन में से किसी भी variable की value बदलती है when the value of any of the state variable changes the system is set to have undergone the change in state जब एक की भी value बदल गई तो system की state क्या हो जाती है बदल जाती है आई बास समझ में तो यह है state of system और उसको define कौन करता है state variables यह copy करो फिर हम लोग आगे move करते है तो चलो state variables को define करने के बाद हम बात करते है state functions की देखो actually लग रहा है ऐसा आपको मैंने अलग पढ़ा रहा हूँ state variables और state function तो दोना अलग चीज़े होंगी पर ऐसा नहीं है state variables और state function दोनों सेम है आपको दोनों को ही same लेकर चलना है दोनों में कोई difference नहीं है बस हम definitionally बोल देते हैं कि state variable system की state को define करते है और state function क्या होते हैं वो तो आप अभी सीखी लोग है ठीक लेकिन आप ध्यान रखना में पहले बता रहा हूं आपको state variable और state function दोनों क्या होते हैं आप उनमें कोई difference नहीं करोगे तो देखो state functions या state variables बोलो क्या होते हैं आपको छोड़ा एक्जामपल देता हूं physics से आपको जारा अच्छतर समझ में आएगा 11th class में physics में आप सबसे पहले काइनेमेटिक्स पढ़ते हो काइनेमेटिक्स में आप लोग दो टर्म पढ़ते हो वो दो टर्म कौन-कौन से होते हैं एक होता है distance और दूसरा मुझे बताने जरूरत नहीं आप खुद ही बता दोगे दूसरा कौन होता है displacement इन दोनों के बीच में क्या difference है ना यह मुझे आपको बताने की जरूरत है मुझे अच्छी तरह पता है कि वह आपको पहले से ही पता है तो अपन तो सीधी मुद्दे की बात पर आते हैं मेरे पास ये एक point है A ये दूसरा point है B असे करते हैं सीधा बनाते हैं पहले दुनि सलता है नहीं कोटा को तो पानी खराब है तो सब उल्टा ही बोलते हैं चंबल का पानी जिसको लग गया वो कभी सीधा नहीं बोल सकता चलो तो देखो मैं A से B आ रहा हूं एक तो इस रास्ते से ये भी सीधी नहीं मुझे लग गया एक A रास्ता इसको हम बोलता है path 1 एक A स इसी भी मैं आता हूं ऐसे जले भी की तरह सीधा और इसको हम बाद बोल देता है path number 3 तो मेरे पास तीन path है first, second, third अब आज तरह जानते हो अगर मैं distance की बात करूं तो बताओ कौन से path की distance सबसे ज्यादा होगी third, third, second और फिर Q क्यों कि क्यों कि distance क्या होती है distance is the path length of path covered आप एक point से दूसरे point पर जाने में जो path cover कर रहे हो उसकी length को हम लोग क्या बोलता है distance लेकिन अका मैं displacement की बात करूं बताओ तीन पात का displacement क्या होगा same होगा क्यों कि displacement क्या होता it is the shortest distance between the initial and the final point किस रास्ते से गए कोई मतलब नहीं है आप तो मुझे initial point बता दो final point बता दो मैं आपको क्या बता दूँगा displacement लेकिन अगर आप मुझे सरफ initial point बता दो और final point बता दो तो क्या मैं distance बता सकता हूँ नहीं बता सकते हैं हम वहाँ पर क्या बता सकते हैं सरफ और सफ displacement क्यों हम सरफ initial और final point से distance क्यों नहीं बता सकते हैं इसका मतलब distance किस पर depend करती है उस path पर जिसको آپ cover कर रहे है ठेक जबकि displacement सरफ और सरफ डिबेंड कर रहा है initial position पर और final position पे तो यह जो आपका displacement है यह यहाँ पर काम कर रहा है as state function state function same इसी तरह काम करते हैं state function वो होते हैं जो system की initial और final state पर depend करते हैं उनको इससे कोई फरक नहीं पड़ता कि आप system को कौन से path से लेकर आए हो तो those thermodynamic functions which depend only on initial and final state of system and are independent of the path followed to change the state of system are called state function हिंदी में बोलो जो सरफ इनिशल और final state पर depend करते हैं पात से उनका कोई लिए ना देना नहीं है उन्हें हम कौन से function बोलते हैं state functions बोला बात समझ में आती है सबसे पहली इनकी definition की state functions क्या है so these are the thermodynamic functions whose value depends only on the state of system and is independent of the path followed to change the state of system ठीक है पहली चीज़ तो यह हुई दूसरी चीज़ state function की कुछ properties है जो आपको ध्यान रखने है पहली property मैंने आपको बता ही दी कि state function और state variable दोनों ही क्या होते हैं same होते हैं चाहिए आप state function बोल लो state variable बोल लो हम दोनों क्या लेकर चलेंगे same next जब आप एक state से दूसरी state पर जाते हो तो मैंने आपको क्या बोला state function सिर्फ और स्रक्रिस्ट पर depend करेगा initial state पर और final state पर in general हम इसकी value में change calculate करते हैं change in value of state function change को हम delta से denote करते हैं तो अगर आपको किसी state function की value में change निकालना है तो आपको कुछ नहीं करना होगा उसकी final state की value minus आप क्या करोगे initial state की value तो अगर आपको कभी भी किसी state function में change calculate करना है जैसे a एक state function है तो delta a क्या हो जाएगा change in value of state function तो उसको हम क्या लिखेंगे a final minus a initial तो बहुत important property है most of the times maximum state functions के लिए हम हमेशा change ही calculate किया करेंगे इस chapter में हम लोग mainly चार state function से deal करेंगे और भी है pressure, volume, temperature यह भी आपके state functions ही है लेकिन हम जिन से यहाँ deal करेंगे वह है आपका internal energy है तो आप इसकी जस्ट बात अपने notes में लिखना शुरू कर देंगे यही पर internal energy इसको हम you से denote करते हैं आप हमेशा देख लेना इस chapter में आगे चलके मैं आपको बताऊंगा भी आप कभी इंटर energy को यू लिखकर बात नहीं करोगे हम सब्सक्राइब कर पाएंगे चेंज आपको बताऊंगा आगे कि हम एंटर नेर्जी की absolute value पता नहीं कर सकते हैं पतला हम यू नहीं पता कर सकते हैं आप एच से जरूर मिले होंगे लेकिन आपने कभी भी एच नहीं पड़ा होगा हमेशा क्या पड़ा होगा आपने डेल्टा एच पड़ा होगा तो डेल्टा एच क्या होगा चेंज इन एन्थेल्पी डेल्टा एच और इसकी value की इसकी equality बताओ एच फाइनल माइनस एच की इन सारे टर्म से हम एक-एक करके मिलेंगे और इनकी सारी properties को साथ में discuss भी करेंगे ठीक चाल एक चीज़ तो हुई यह कि हम state function की value के अंदर change calculate करते हैं कैसे final value minus initial value से ठीक नेक्स एक और बहुत important चीज़ differential of a state function integrated over a cyclic path returns 0 that is overall change in state function in a cyclic process is equal to 0 इस line का मतलब समझो आप यह क्या कहना चाहरा है यह state function की property होती है क्या property होती है ध्यान से देखना कि सब्सक्राइब एक state function है तो dx क्या होगा dx will be the small change in the state function तो अब आप क्या हो एक cyclic path पर हो cyclic path का मतलब क्या होता है आप a से शुरू है और घोम फिर कर वापस कहां पर आ गए a पर ही आ गए ज़रुनी circle हो यह कुछ भी हो सकता है triangle हो सकता है या फिर यह एक rectangle हो सकता है कुछ भी हो सकता है वो आपको tension नहीं लेनी है पर है cyclic cyclic का मतलब क्या है system घोम फिर कर वापस कहां चुका है अपनी initial state पर आ चुका है तो बताओ state function सिर्फ और सिर्फ किस पर depend करता है initial state पर करता है तो अगर system initial state पर वापस आ रहा है इसका मतलब initial state और final state क्या हो चुकी है same हो चुकी है बताओ state function किस पर depend करता है सरफ state के उपर since initial और final state same हो चुकी है तो इसकी initial state पर और final state पर value भी क्या होगी same अगर दोनों values same है तो बताओ change in value of state function कितना मिलेगा आपको कहने का मतलब जब आप एक cyclic path को follow कर रहे हो तो state function की overall value में change आपको हमेशा कितना मिलेगा 0 यही इस line का मतलब है जिसको mathematical form में लिख दिया गया है जिसमें आपसे बोला dx क्या है small change in the state function अगर मुझे निकालना है यहाँ पर overall change ओवर ओल चेंज दियूरिंग दसाइक्लिक पाथ ठीक तो मुझे क्या करना पड़ेगा इंटिग्रेशन करना पड़ेगा ओवरॉल बैली निकालने के लिए हम हमेशा क्या करेंगे इंटिग्रेट करें एक्चली क्या होता है यहां से यहां गए इतना चेंज दियेक्स का फिर यहां से आ गए फिर यहां से यहां यहां से यहां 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 से तो सारे changes को हम add करते हैं तो यह अपने physics में सीख लिया होगा और आप मैट्स में integration पड़ते हो वहां सीखते हो integration का मतलब होता है sum add करना तो छोटी-छोटी values को add करने के लिए हम integration का सहारा लेते हैं तो हम जीता small change अगर आपको overall change निकालना है तो आप इस dx को integrate करोगे किस पर cyclic path पर तो cyclic path के लिए हम यह sign लगाते हैं इसको हम बोलते हैं closed cycle integration क्या बोलते हैं closed cycle integration समझो भूल जाओ याद यह जरूत नहीं है तो जब एक cyclic process पर आप इसको integrate कर रहे हो बताओ जब इसको overall integrate करोगे तो इसके value में net change कितना मिलने माला आपको 0 तो यह हो गया 0 तो यह state function की property होती है कि एक state function के लिए जो close cycle integration होता है उसकी value हमेशा कितनी आती है तो यह आपके scope के beyond है लेकिन ही property ते किसे state function को mathematically पहचानने का यही तरीका होता है उसको differentiate करेंगे फिर उसको एक close cycle के उपर integrate करेंगे अगर वो value 0 आ गई तो वो function कौन सा function कहलाएगा state function लेकिन इसी को अगर मैं simple terms में बात करूं तो सर्फ इतना सा है कि जब भी system की initial और final state same हो रही है मतलब system घूम फिरकर अपनी initial state पर आ रहा है तो एक state function की overall value में change हमेशा कितना मिलेगा आपको 0 ठीक है यह point आप ध्यान रखना इस point को हम आगे भी use करेंगे जब हम enthalpy, entropy इन सबसे बात किया करेंगे चलो तो जो मैं आप से discuss किया य ही है इसका मतलब x क्या है आपका state function है इसके बाद अभी हमने state functions को discuss कर लिया है उनकी properties को discuss कर लिया state function के बदल हां प्रेशर चेंज इन प्रेशर जीरो गाड़ डेल्टा पी जीरो गाड़ पी जीरो नी होगा हां सारे state function जीरो नी होगा सारे state function के अंदर change 0 लैंगेज का बहुत इस चप्टर में language बहुत important है अब आपको सिखाऊंगा आगे इससे मैं आपसे बात करूँ इंथेल्पी क्या है एक state function है चेंज इंथेल्पी क्या है यह state function है यह state function नहीं है इस चप्टर में language बहुत important है थोड़ा साब अपनी language के उपर ध्यान रखें वन्ना mistake हो जाएगी इसके इसके इंथे चलो और कोई डाउट है आगे बड़े चलो तो हमने भी define कर लिया state function जो सर्फ और सर्फ सिस्टम की state पर डिपैंड करता है ते अगर state function है फिस दूसरे तरह के function भी बनेंगे लिए दो चीज़ सीकि एक चीज तो state पर तिनों पाथ का दिस्टेंस अलग अलग था तो बताव डिस्टेंस वहाँ पर किस तरह के फंक्शन की तरह काम कर रहा होगा पाथ फंक्शन की तरह काम कर रहा होगा फंक्शन की तरह काम कर रहा होगा तो यह मरे पास second functions है दोजार पाथ functions and these are the thermodynamic functions whose value depend on the path followed to change the state of system इसको समझते दे को थोड़ा सा क्या कहना चाहरा यह कि system ता state 1 पर और system आगया state 2 पर अब क्या होगा आप एक तो आए इस पाथ से पाथ 1 एक आप आए इस पाथ से पाथ 2 अब देखो जब हम real world में move करते हैं तब तो मैं पाथ समझ में आता है कि मैं इस point से point देगे आ तो straight line से आया घूम घूम कर आया है न यह thermodynamic से पाथ का मतलब क्या है है मतलब मालो मैं जब इधर से इधर आया तो मैंने यह प्रेशर कॉंस्टेंट रखा जब प्रेशर कॉंस्टेंट होता है तो हम उसको बोलते हैं अब जब आप इस पाथ को फॉलो करोगे और इस पाथ को फॉलो करोगे तो ध्यान देना चाहे आप इस पाथ से जाओ चाहे इस पाथ से जाओ अलग होगी तो बहुत इंपॉर्टेंट है ध्यान रखना पाथ फंक्शन्स वह होते हैं जो उस पाथ पर डिपेंड करते हैं जिसको सस्टम ने फॉलो किया है तो चेंज इट्स स्टेट आइसो बारिक पाथ पे वैल्यू अलग आएगी आईसो थर्मल पाथ पर वैल्यू क आएगी अलग आएगी बहुत समझ में आता है फिर ठीक है चलो पाथ फंक्शन यह होते हैं लेकिन पाथ फंक्शन होते कौन हैं जिससे आपने बोला कि एंटेल्पी है इंटर्नल एनरजी है एंट्रॉपी यह सब स्टेट फंक्शन्स हैं तो पाथ फंक्शन्स कौन है तो अब आपको एक्जाम्पल में मिल जाएगा कुछ और चीज़े डिसकस करते हैं पहले हम पाथ फंक्शन के बारे देखो जिसे आप यहां पर हो आप यहां से यहां तक आए और एक आप यहां से यहां तक आए तो यह पॉइंट को यह बूल देता हूं एक आप एसे बी आए और एक आप एसे सी आए बताओ दोनों पॉइंट पे एबी और एसी रास्ते तक हीट सेम होगी या नहीं एसे बी आया और एसे सी आया दोनों की हीट सेम होगी या नहीं नहीं वर्क सेम होगा या नहीं बिल्कुल ऐसे मैं यहां से यहां गया और मैं यहां से बहुत दूर गया बताओ दोनों में वर्क सेम होगा या नहीं नहीं होगा ना तो बेसिकली क्या है अगर मैं इस पात प यहां पर हीट क्या होगी अलग होगी मतलब पूरे रास्ते हीट की वैल्यू सेम नहीं रहेगी वो क्या होती रहेगी बदलती रहेगी समझ मेरी बात आपको वर्क यहां से यहां का वर्क अलग होगा यहां से यहां का वर्क अलग होगा यहां से यहां का वर्क मतलब एसे लेक में अगर आपने इनिशल फाइल स्टेट डिफाइन कर दिये इन दोनों के बीच के लिए पूरी वैल्यू फिक्स होगी कि बहुत सो जूल वर्क हुआ लेकिन वह पाथ सो जूल बीच में क्या तरहेगा बदलता रहेगा बीच के सारे रास्तों का सम कितना होगा पाथ सो जूल होगा तो आप ध्यान रखना यह भी इंपॉर्टेंट है थेरिटिकल क्वेशन पूछ लेते हैं कि देर केन भी इंफाइनाइट वैल्यूस ऑफ पाथ फंक्शन बिट्वीन टू स्टेट्स डिपेंडिंग अपॉन पाथ और प्रोसेस जैसाना आप से बोला कि यहां पर पाथ फंक्शन की वैल्यू क्या हो रही होगी चेंज हो रही होगी इसलिए हम बोलते हैं कि पाथ फंक्शन आर अर अल्सों कॉल्ड इंडेफिनेट कॉंटिडीज सिंस बिट्वेइन टू फिक्स टेट वैल्यू ऑफ पाथ फंक्शन इस नौट फिक्स एट कंटिनियसली चेंजिस ठीक वही कुछ पॉपर्टीज हैं जो आपको यहां पर ध् इसकास करते हैं about state functions and path functions चलो देखो इनकी theoretical बाते हैं कि state function क्या होते हैं क्या उनकी प्रॉपर्टीज होती है अब जो सबसे important चीज़ आपको इनके वारे में ध्यान रखने हैं उसकी बात करते हैं देखो इसा आपको याद रहे बढ़िया नहीं रहे तो थोड़ी problem हो सकती है अगर theoretical question आगए लेकिन जिनका सबसे important user वो है numericals के अदर अब ध्यान से देखना तो चीज में आपसे आपर discuss करने जा रहा हूं देखोले बात कर रहा हूं if suppose a is a state function ठीक तो आपके पास a कोई state function है ठीक है तो बताओ d a क्या होगा हम state function में क्या करते है चेंज तो d a क्या होगा small change in value of a that is your state function वही सपोज बी मेरे पास एक पास फंक्शन है ना बहुत ध्यान समझ करना यह टॉम समझ में आगा आपको स्टेट आप सिग्निपिकेंस होता है तो बहुत आसान हो जाएगा आपके लिए आगे चलकर अब बताओ अगर मैं लिकों यहां पर डीबी तो डीबी क्या होगा घ्राओ कि स्माल चेंज़ इन पाथ फंक्शन नहीं यह नहीं होता है यह आपको समझना है देखो मैं आप से क्या बोला कि जब यहां से यहां जा रहे हो point1 से point2 आप state function की value में cirpass को क्या करते हो change तो आक ने स्माल चीज़ेंगा बीचपर इंटरूइज़ेट ले ली और इसका small change है d अथि और आपको ओवराल op चलिछेंज क्लिट करना है जब आप path function पर हो तो path function किस पर Depend करता है तो system के path पर गी दीबी लिख रहे हो तो डीबी क्या है चेंज नहीं है डीबी क्या है किसी इंटरमीडियर लगवार छोटे से चेंज के लिए बी की स्मॉल वैल्यू है जिसे आपको समझाओं फॉर्स एफ लिखता है फॉर्स तो आपने फिर्स में डीएफ भी यूज किया हुआ कई बार बताओ डीएफ का आप क्या लिखते हो चेंज इन फॉर्स लिखते होगा नहीं लिखते हैं इसको मुलता है स्मॉल जो किसी चीज़ पर स्मॉल फॉर्स डीएफ काम कर रहा है ठीक यह डीएफ नहीं लिखते हो आप वहाँ पर भी आप डिस्प्लेस्मेंट यूज करते हो अगर आप डिस्टेंस यूज करोगे तो अलग बात आएगी कहां से मैं को पर आपने यूज नहीं किया है नै इसलिए ड़ो वर्क डवलू आप बोलते हैं तो टो डबलू है वर्क प्ताप बाताब आक मेश्यक्स फिज्वी उसको बोलते हो डवू को भ Utah बोथ सिंगेट कीidents हा डिट मुण को एमक्या बोलते हैं स्मॉल वर्क वर्क डंड अपने कभी भी यह नियुन्हीं कभी यूज नहीं करता आप यह लेकिन नहीं भी पढ़ा है तो भी आपको ध्यान रखना है जब हम कभी डी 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 डॉड यूज करते हैं आपने वर्क पार एजी पढ़ा होगा वहां पर स्टम को इसको बहुत आता है स्माल वर्क डन इसको आप कभी भी ऐसा नहीं लिखते हो स्माल चेंज इन वर्क डन कहीं लिखाओ आपको यह नहीं मिलेगा तो यह बीसिक कंसेप्ट है यह आपको ध्यान रखना है जब हम स्टेट फंक्शन ले रहे हैं तो डी यह उसकी वैल्यू में स्माल चेंज को दिखा रहा होगा डी बी दिखा रहा होगा स्माल वैल्यू आफ पाथ फंक्शन यह न मैं आपका बेस क्रियेट कर रहा हूं इनको हम यूज करेंगे के लिए फिर आपके मुस्ते पूछो दिने कि यह कैसे आया इसलिए चलो तो यह चीज़ा ध्यान रखना अगर एक स्टेट फंक लीट करना है ओवराल चेंज यह सगरलो हम क्या करते हैं डॉनों को इंटीग्रेट करते हैं डि एको भी स्टेट 1 से स्टेट 2 में और यहाँ पर हम डीवी को भी इंटीग्रेट कर रहे हैं है आप स्टेट वन टो स्टेट 2 समझना है आपको तो पहुत काम की चीज़ जब आप d a को integrate करोगे बताओ d a क्या है small change तो जब आप d a को integrate करोगे तो आपको क्या मिलेगा delta a that is overall change in value of state function वही वही जब आप d b को integrate करोगे तो आपको क्या मिलेगी overall value of path function बस इतनी सी चीज़ आपको समझनी है हम state function को integrate करेंगे state function की change value को हम d a को integrate करेंगे तो आपको state function की value में overall change delta a मिलेगा for example क्या आप मुझे कुछ state function के example दोगे अपने लिखेते देख कर दे दो अभी लिखेते हमने प्रेशर वाल्यू को छोड़ दो enthalpy energy आप देखना आप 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 चीज़ को यूज करोगे ध्यान रखना यहीं देखी लेट आप दिसक्त कर लिए अगर मैं लिको इंटिग्रेशन आफ दी एच from H1 to H2 बताओ यह आपको क्या देगी डेल्टा H और डेल्टा H की वैल्यू किसके इक पलोगी H2 minus H1 अगर मैं आपसे बोलो integration of D U internal energy तो बताओ दी यू के integration आपको क्या मिलेगा हमेशा डेल्टा U क्यों क्यों कि डेल्टा डबलू नहीं मिलेगा डेल्टा डबलू का कोई significance नहीं होता है जब आप एक path function को integrate करते हो तो आपको work की overall value मिलेगी अगर आप लेको D Q Q क्या है path function है path function है तो इसको integrate करने बताओ आपको delta Q मिलेगा या Q मिलेगा सिर्फ क्या मिलेगा Q that is उस रास्ते की overall heat मिलेगी आई बास समझ में तो इसको आप ध्यान रखो यह बहुत important है इसको अभी हम आगे calculations में काम मिलेंगे तब मैं इसको बार-बार revise भी करता हूँ ठीक Q क्या होता है path function क्या होता है डिसकस कर लिया example discuss कर लिये extensive intensive properties discuss कर लिये अब मेरा एक छोड़ा सा question है आपसे दिमाग लगाना सोच समझ के answer देने की कोशिश करना ठीक वैसे मुझे पता है आप इस cancer नहीं दे पाओगे but still ऐसी पूछ रहा हूँ थोड़ा imagine करने कोशिश करना बिना ऐसे मैं सोच नहीं मन में feel are easily बोल दिया है ना सोच समझ के बोलना आपने भी सीखा कि आपके आज दो path function है heat and work ठीक अपने extensive-intensive property सीखिए क्या होती extensive depend करती है और जो नहीं करते हैं हम क्या बोलते हैं intensive अभी सीखा था अभी सीखा अपने पता इंटेल्पी कैसी property है intensive ये extensive देखो पेच पलट के देखो अब एक आप्शन बचता ना इंटेंसिव में पेच पलटना है तो फिर extensive होगी एना energy कैसी property है extensive entropy कैसी property हीट और वर्क ये extensive होंगे इंटेंसिव होंगे या दोनों में से एक extensive होगा और दूसरा intensive होगा कौन दोनों क्यों देल्टा ये इक्टेंसिव होगा फिर तो तो क्यों में तो क्यों डबलू की बात करा हूं अलाग अलाग यू extensive है ना सरफ यू is extensive डेल्टा यू किया रहे हों नहीं बोल सकते भी कुछ भी कैसे अच्छे जड़ा ठीक है क्या एक्षाम्पल दो मैं आपके सामने यह एक बॉक्स है यह दूसरा बॉक्स है दोने में सेम गैसे इसमें पांच मोल है इसमें पच्छे स्प्स्व प्रिक पताओ किस गैस का वर्क जादा होगा किस गैस में वर्क जादा होगा इस गैस में वर्क जादा होगा इस गैस में वर्क जादा होगा इस में कैसे बताएं इसमें कितना वर्क होगा बोउभा कि मैं बच्छ रहा हुआ है कि इस गैस के अंदर वर्क होगा कोई साक्ष विकितना वर्क कि अदर कितना वर्क है पांच जूल पचाश जूल सो जूल आप कैसे पता करो पता सकते हो मेरे में कितनी हीट है बता सकता है कोई नहीं नहीं न देखो होता गया है यह छोटा सा वी क्यों सब्या Can you say मैं वर्क का क्या मतलब को मतलब जब कि क्या करे यह उसने कर दिया तो मेरे दॉडňना शुरू करने से मेरे मरने तक जितने work मैंने किया, that is work, वो work अपियर हुआ, कब जब मैंने काम गरना शुरू किया, work किसी भी system की, heat और work किसी system की properties नहीं है, जिसे इस gas के 5 मोले इसकी property है, इस gas की कुछ enthalpy है, वो इसकी property हो इसके अंदर stored है, इस gas की कुछ ना कुछ internal energy है, वो इसकी property है, लेकिन work इसकी property न जब यह एक state से गूषरी state में जायेगा तब क्या करेगा यह work करेगा तब क्या करेगा यह heat release करेगा इस नहीं हैं तो हम उनको extensive और intensive में classify नहीं कर सकते हैं heat और work सिर्फ और सिर्फ तब appear होता है जब system काम करता है یا footprint system पर काम होता है जैसे मैं आपसे बाद करूँ कि यह एक सिलिंडर है के और इस पिस्तन इसके उन्दर लगा हुआ है है यहाँ पर एक गैस हैं अभी ऐसे क्या ऐसे पिस्तन मुव नहीं कर रहा है बताू गैस पर कितना वंपर हो रहा है कि पुछ नहीं कोई वर्क नहीं है अब मैंने स्पिस्टन को अंदर मूव कर दिया अंदर मूव करते ही बताओ क्या गैस कम्प्रेस होगी तो गैस के ओपर वर्क हुआ है उस वर्क की वैसे हो सकता है गैस फिट्रीलेज करे फिर अभर करें जब यह गैस हीट रिलीज करेगी तो गैस यहां से कहां पर जाएगी बताओ सराउंडिंग के अंदर यह तो गया मेरा सिस्टम यह क्या वह बताओ सराउंडिंग और यह चीज क्या ऑगई बाउंटरी इसका मतलब heat और work एक process के दौरान arise होते हैं process हो रही है उसके बीच में उस process की वज़े से heat और work generate हुए और वो appear हमेशा कहां पर होंगे boundary पर work हो रहा है तो वो आपको boundary पर दिखाई देगा heat release हो रही है या absorb हो रही है तो वो भी किसके थ्रू हो रही होगी boundary के उपर हो रही है तो आप ध्यान रखना दोनों ही point important है heat और work को आप extensive intensive नहीं बोल सकते हो दूसरा heat और work हमेशा कहां पर appear होता है सिस्टम और surrounding की बीच में boundary पर appear होते हैं तो यह आप point लिखें दिस वेरी important और इसको आप जरूर ध्यान रखना कभी भी heat और work को extensive intensive में define मत करते हैं आप कर दिखेंट है इसको आप जरूर ध्यान रखना कभी भी हीट और वर्क को extensive intensive में हो गया चलो तो यह बात हो गई हमारी कि अब बहुते जिए में फिर डिसकस कर लिए path function state function और यह important जीज हीट वर्क आपकी properties नहीं है अब हम मूव कर रहे हैं थोड़ा अलग topic पर चल रहे हैं वह ज़रूरी है वह आपने physics में बढ़ा हुआ होगा हो सकते आपको आता भी हो लेकिन मैं थोड़ा basic से पूरा लेकर चलता हूं इसलिए मुस्टापिक को भी कवर करूंगा अब हम बात करने वाले heat capacities के बारे में heat capacities के बारे में तीन तरह की heat capacity हम define करेंगे heat capacity एक specific heat capacity और एक molar heat capacity तो पहले तीनों को define करते हैं डिसकस करते हैं और फिर जो में चीज़ हमको discuss करनी है उसके उपर हम लोग आते हैं तो देखो heat capacity यह मैं आप से पहले भी डिसकस किया था इसका सिंबल नहीं लिखा गया यहां पर सिरफ heat capacity को हम C से डिनोट करते हैं तो देखो define कैसे करते हैं amount of heat required to raise temperature of a substance by 1 degree ज़र नहीं 1 degree Celsius or 1 Kelvin भी हो सकता है यह चेंज है चेंज चाहिए डिगरी Celsius में लो चाहिए Kelvin में लो हमेशा क्या मिलेगा आपको से तो definition क्या कहना चाहिए आप वो समझने की कोशिश करना सपोज मेरे पास यह ब्लॉक है या गैस है कुछ भी मानलो इसका temperature मुझे DT amount से change करना है मानलो बढ़ाना है इसका temperature T था तो मुझे DT amount कौन से इसका temperature बढ़ाना है बताँ इसका temperature बढ़ाऊंगा कैसे इसको heat देकर तो मानलो डीटी टेंप्चर से temperature बढ़ाने के लिए मैंने इसको DQ heat supply की लोड़ा लेंग्विज फाम में लेग लेता है लेट डीक्यू या DQ led to to increase temperature by DT heat required is DQ तो DT amounts का temperature बढ़ाने के लिए मैं इसको तो कितनी heat supply करनी पड़ी DQ तो अगर DT amount से बढ़ाने के लिए DQ heat दी है तो to increase temperature by 1 degree बताओ heat required कितनी होगी DQ upon DT और जो heat 1 degree से बढ़ाने के लिए चाहिए होती है उसे तो हम लोग क्या बोलते हैं heat capacity बोलते हैं यही आज के याद आपके लिए heat capacity का formula है कि C की value कि इसके इक बोलते ही DQ upon DT के और यह important है यह अपने काम में भी आएगा अगर आपको heat capacity पता है तो आप उससे heat calculate कर सकते हो कि एक process के दोरान जब temperature T1 से T2 change हुआ होगा तो system ने कितनी heat ली होगी या पिर कितनी heat दी होगी कैसे अगर C is equal to DQ by DT है तो बताओ DQ किसके equal होगा? C into DT बताओ Q path function है state function heat path function है state function? path function तो अगर मुझे मैं इन दोनों को integrate करूँ इसको integrate करूँगा T1 से T2 बताओ path function को integrate करूँगा तो क्या मिलेगा? उसकी overall value तो बताओ DQ को integrate करूँगा तो क्या मिलेगा मुझे Q और Q is equal to क्या बन जाएगा? integration of C into DT from temperature T1 to T2 समझना रहा है? अब क्या हम इस equation को integrate कर सकते हैं? इसको integrate करने के लिए इसको integrate करने के लिए आपको एक चीज देखनी होगी यहाँ पर दो case बनाएंगे हम अब देखाओ इनको रटो मत आप समझते वे चलो यह सारी चीज हम वापस से काम करते चलेंगे है ना? तो अभी हम यहाँ तक पहुँच गये हैं एगर आपको heat capacity पता है तो आप उससे overall heat exchange निकाल सकते हो अब मनाते है case 1 if c that is heat capacity is independent of temperature तो अगर यह temperature पर depend नहीं कर रहे थे एक constant value होगी c को बाहर निकाल लो बताओ dt का integration क्या बनता है? t उसकी limit लगाओगे t2 minus t1 बनेगा तो बताओ उस case में heat का formula क्या बन जाएगा? c delta t या फिर c into t2 minus t समझ में आ रहा है? तो अगर आपको heat capacity पता है तो उसको temperature change से multiply करके आप यह निकाल सकते हो कि system ने कितनी heat ली होगी या फिर कितनी heat दी होगी लेकिन अगर c temperature पर depend करता है if c is dependent on temperature तो बताओ क्या आप इस c को integration से बहार निकालोगे? तो फिर आप heat अगर calculate करनी है तो वह कैसे करेंगे हम? t1 से t2 integration of c dt तो जो c की dependency है वो यहाँ पर रखो equation को integrate करो और आपको क्या मिल जाएगी? heat मिल जाएगे तो आप इसको यादवाद मत रखो मैंने बताया ऐसा होता है अप इसको as it is ध्यान रखो तो यह formula आपने पढ़ा हुआ होगा अगर heat capacity आपके पास है तो उसको direct temperature change से multiply कर दो आपको heat exchange मिल जाएगा तो बात ही heat capacity क्या होती है? अब आप मुझे बताओ यह heat capacity extensive होगी एंटेंसिव रटेवे मत सोचना याद है नहीं मुझे नहीं पता मुझे तो सोचकर बताओ मुझे आपको आपको मुझे explain भी करना है कि heat capacity extensive होगी intensive क्यों जाइब कर देंगा है माज जाधा कर देंगे है तो heat कम क्यों ने ने पड़ेगी आदा कर देंगे तो अच्छा है सिप्ल स्पी बात है मैंने example भी दिया था पहले आपको यहांप भी आप देख लो यह एक object है इसके temperature को 1 degree से बढ़ाना है यह दूसरा object है same material का इसके temperature को भी 1 degree से बढ़ाना है बताओ कहा ज्यादा heat देनी पड़ेगी इसका अतलो इसकी heat capacity क्या होगी ज्यादा heat capacity size of system पर depend करती है तो यह आपके कैसी property होगी extensive property होगी हीट capacity के बाद हम move करते हैं अपने अगले term पर जिसका नाम है specific heat capacity यह भी आपको मिलवा चुका हूँ इससे नहीं इसको नहीं कर सकते है यह तो एक fixed value रहीगी ना system के लिए और temperature पर डिपेंट कर रही है तो temperature के साथ vary करेगी अधरवाइस तो fixed value ना उसकी value नहीं change होगी चलो specific heat capacity बताओ specific heat capacity क्या होती है इसको आप smallest से denote करते हो पहली चीज़ यह आपके physics में बहुत ज़्यादा काम में आती है और इसको हम simple बोल सकते है heat capacity हाँ यह simply बोल दो per unit mass अगर आप heat capacity को एक gram के लिए define कर दो तो उसे हम लोग क्या बोल देंगे specific heat capacity अगर आप इसकी technical definition सुनना चाहते हो it is the amount of heat required to raise the temperature of one gram of a substance by one degree ठीक तो ऐसे नहीं करके हम तो इसको ऐसे लिखते हैं देखो specific heat capacity c divided by m heat capacity per unit mass होगा अभी आपने बढ़ा बताओ जो heat capacity c होती है वो किसकी equal होती है dq by dt के समझे हो बताओ क्या आप यहां से dq के लिए निकाल सकते हो m s dt और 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 निकालने के लिए इसको integrate करोगे बताओ q की value किसके equal हो जाएगी m s delta t समझे रहे बात को अब difference क्या था इस से पहले आपने कौन से टाम पढ़ा था heat capacity बताओ हम heat capacity निकाल रहे तो formula क्या बन रहा था c delta t बताओ यहां formula क्या बन रहा है m s delta t अब ध्यान से देखो जब ध्यान कर रखना है याद कर रखना है जब heat capacity दी है तो आपको mass की ज़रत नहीं है आप direct delta t से multiply कर आपको heat मिल जाएगी जो आपको specific heat capacity दी है तो आपको mass से भी multiply करना होगा सही बात है सेम ऐसे अपना third term बनता है molar heat capacity यह आप physics में use करते हो maximum times यहाँ पर भी हम use करेंगे जब आगे जाके topic पढ़ेंगे कैलोरी मिल्ट्री थर्मो केमिस्ट्री के अंदर वहां उसको use करेंगे तब मैं आपको दुबरा recall भी करवाओंगा next हम बात करें molar heat capacity cm इसको हम यहाँ पर सबस्यादा काम मिलेंगे इसी के चक्कर में बाकी दो को define किया है तो molar heat capacity बताँ नाम से पता लग रहा है ठीक है या फिर आपसार बोल सकते हो heat capacity of one mole substance उसे हम क्या बोलेंगे उसकी molar heat capacity बताओ molar heat capacity cm का फरमला क्या बन जाएगा heat capacity को आप किस से divide कर दो total number of moles से कर सकते हैं बताओ C का फरमला क्या बना था dq by dt तो यह क्या बन जाएगा dq upon ndt बताओ क्या हम यहाँ से dq के लिए निकाल सकते हैं तो dq किसके लिए बन जाएगा n c dt फिर से integrate करो बताओ dq के क्या मिलेगा आपको क्यों और सकेंटिशन का मिल जाएगा n c delta t n cm लिखो रादर इनको आप कि सी एम स्टैंट्स फर मोलर n cm डेल्टा थी कि यही आपका सबसे इंपॉर्टेंट फरमला है क्यों इस इक्वल स्टू n cm डेल्टा थी जब आपको molar heat capacity दी हुई है तो सिस्टम में कितनी हीट एब्जॉब किया रिलीज की उसको कल्कुलेट करने के लिए आपको नंबर ओफ मोल्स से मल्टिप्लाइ करना होगा तो तीन टर्म्स आइडेंटिफाई करने आने चाहिए अभी हमारे सबसे आदा यही काम में आएगा इसलिए हम इसी पर फोकस कर रहे है इनकॉम आगे जब यूज करेंगे तो मैं आपको दुबारा से रिकॉल करवाँगा त एक इसकी पासिटी परता है फाइफ जूल पर केल्विन पर मूर मैंने बोला कि मैंने इस गैस का टमपरेचर बीस गैस के दो मोल का टेंपरेचर बीस दिग्री से बढ़ा दिया मैंने कितनी हीट सप्लाइड की होगी तो क्यों का फर्मिला क्या बनेगा गा एंसी एम टी कितना 20 कितना होगा आंसर 200 जूल इतनी हीट क्या कियोगी मैंने इस गैस को सप्लाइए कि अधिने ना बात तो जब भी हमें हीट निकालनी होगी हम मोलर हीट केपैसिटी को यूज करेंगे समझ में आता है कोई डाउट अब बताओ मोलर हीट केपैसिटी कैसी प्रॉपरटी है सरी हीट केपैसिटी कैसी प्रॉपरटी थी एक्स्टेंसिफ थी बताओ स्पैसिटी कैसी होगी इंटेंसिफ मोलर हीट केपैसिटी भी क्या होगी इंटेंसिफ बात समझ में आती है तो यह तो भी बात की हीट केपैसिटी क्या होती है और कैसे अलग-अलग हीट के पैसिटी इसको यूज करके हम सिस्टम को प्रोवाइड की गई हीट कैलकुलेट कर सकते हैं अब इसके बाद एक और इंपॉर्टेंट चीज है वह है यह कि हम मोलर हीट के पैसिटी को भी हाँ पर पढ़ेंगे यह आपको दिखना ना सी एम इस मोलर हीट के पैसिटी को हम दो और पार्ट्स में क्लासिफाई करते हैं जबकि मोलर हीट के पैसिटी होती है सी एम इसको हम दो पार्ट्स में क्लासिफाई करते हैं एक हम लिखते हैं नोलर हीट के पैसिटी आट कॉंस्टेंट प्रेशर अब आपको सब्सक्राइब आद याद आगए होगा नाम इसका आया कुछ मोलर हीट के पैसिटार कंस elder इसको बोलते सी पी सी पी बोलो या सी पी अब उलो sound का उता होता है मूलर सी कि बला करूं जबा हो दूसरी कान से होगी मोलर हीट के पैसिटी at constant volume और बता उससे हम किस से denote करेंगे cp तो दो तरह के हमारे पास heat capacity होती है एक at constant pressure और दूसरी कहां पर होती है at constant volume तो cp cv क्या होती है cp cv हम कैसे calculate करते हैं यह सब मैं आपको सिखाऊंगा next lecture में और फिर हम cp cv में relation निकालेंगे और हम एक term define करेंगे इसको हम बोलता है gamma पढ़ाए gamma physics में पढ़ा होगा gamma gamma की value किसके equal होती है cp upon c तो इस सब क्या होता है कैसे हम किसी gas के लिए cp cv calculate करते हैं वो सब हम cover करेंगे next class तो आज के lecture में हमने वापस दे कुछ theoretical points cover किये जिस हमने आपको बताया था अभी तो हम basic terms को define कर रहे है तो आज हमने क्या के define किया आज हमने state function और path functions की बात की कि state functions क्या होता है path functions क्या होता है क्या उनकी properties होती है ठीक है state function सरफ state पर depend करता है हम generally उसकी value में क्या calculate करते है change path function कर हम बात करें तो path function path पर depend करते हैं ये भी हमने सीखा कि दो point की बीच में एक path function की वेले हमेशा बदलती रहती है ठीक वो कभी भी fixed नहीं होती है दूसरा हमारे दो important path function कौन थे heat and work ठीक तो heat and work के बारे हम detail में हम आगे और बात करेंगे अभी तो मैंने सिर्फ नाम सुना है जैसे मैं बहुत important चीज़ सिखाई heat और work को हम extensive या intensity category में नहीं डाल सकते हैं क्यों क्योंकि वो system की property नहीं है वो एक process के दौरान arise होते है और उसी के दौरान क्या होते हैं खत्म हो जाते हैं मल्टिप्लाय करके heat निकाल सकते हो आपको specific heat capacity दी है तो आप mass से multiply करोगे ms delta t अगर आपको molar heat capacity दी है तो heat calculate करने लिए formula का यूज करोगे ncm delta t बाकि हम लोग cover करेंगे next class अगर अगर हमारे चप्टर थर्मोडेरमिक्स के अंदर लास्ट क्लास हम लोगों ने बात की थी state functions क्या होते है पाथ functions क्या होते है हम मिले भी थे state functions पाथ functions है और उनकी properties भी discuss की तिर कुछ बहुत important चीज़े हमने डिसकस की थी तो सबसे important चीज़ यह थी कि अगर आपके पास A कोई state function है और आप उसको integrate करो तो उससे आपको क्या मिलेगा उसकी value में overall change वही पर अगर B कोई path function है और आप उसे integrate करो तो आपको क्या मिलेगी उसकी overall value यह सारी चीज़े भी हम जब आगे अपने terms को define करेंगे यूज़ करेंगे वहाँ पर अपने काम मैने वाली further हमने फिर बात की थी दो important path functions को और जिनका नाम था heat and work दोनों ही mode of transfer of energy है इनको भी हमने define नहीं किया है अभी आगे चलके define करेंगे यह हमने एक बहुत important चीज़ सीखी कि heat और work home extensive intensive में categorize नहीं करते हैं और यह कहाँ पर appear होता है system और surrounding की बीच में जो boundary होती है वहाँ पर हमेशा आपको दिखाई देते हैं next हमने बात की थी heat capacities के आरे में तीन तरह की heat capacities मैंने आपको बताई थी कौन-कौन सी एक normal heat capacity एक specific heat capacity और एक molar heat capacity सबसेदा हमारे यहाँ पर यह काम में आने वाली है इसी को हम अभी discuss भी करेंगे बट मैंने इन तीनों के बेसिस पर आपको heat calculate करने का formula सिखाया था बताव जब मुझे heat capacity पता है तो मैं heat कैसे calculate करूँगा c delta t मुझे आपर mass वास की ज़रत नहीं है यह specific heat capacity जब यहाँ से heat calculate करूँगा तो formula क्या बनेगा ms delta t और similarly जब मैं यहाँ से heat पता करूँगा उसका formula क्या बनेगा n cm delta t यह बात हम ने कीती और उसका अभी ने बात कीती कि आपकी molar heat capacity है इसको फिर से हम कितने parts में डिवाइड कर सकते हैं दो parts में डिवाइड कर सकते हैं आओ बात करते हैं कैसे हम इसको classify करते हैं और क्या क्या चीज़े हमें molar heat capacity की बारे में सीख लिए तो देखो जब की molar heat capacity है cm इसको हम basically दो parts में डिवाइड कर रहे हैं एक क्या लिखाता हमने cp that is molar heat capacity at constant pressure ठीक तो इसको हम बोलते हैं cp सेमी तरह second क्या थी अपनी molar heat capacity at constant volume सब्सक्राइड इसका हम लोग क्या बोलते हैं cp अगे काम की चीज़ा मुझे बताओ जब को molar heat capacity पता होती है है तो हीट हम कैसे कल्कुलेट करते हैं उसको हम काल्कुलेट कर सकते हैं cp के थिरू बताओ qv बताओ उसकी value कितने आ जाएगी n c की जाए के उसकरोगे cv और साथ में क्या जाएगा delta t इस तरह से आप cp cv को यूज करोगे अगर आप इसी गैस की constant pressure पर heat exchange पता करने तो आप n cp delta t यूज करोगे और constant volume पर करने तो हम क्या यूज करेंगे n cv delta t यूज करेंगे बात समझ में आती है अब हमें सीखना है कि हम cp cv को कैसे कल्कुलेट करते हैं तो आपको पता होंगे नहीं पता होंगे तो आपको ध्यान होती होती है वह कितनी होती है आर होता है वन मूल गैस के लिए कितनी मूल गैस के लिए वन मूल गैस के लिए अगर आपके पास n moles of gas हो तो बताओ फिर cp minus cv की value कितनी बन जाएगी n into r कितनी बनेगी n into r ठीक तो this is for n mole gas next हम एक और term define करते हैं that is called gamma जो gamma होता है उसकी value किसकी equal होती है cp upon cv के ठीक फदर देखो आप cp जाए कह लिख सकते हो cv plus r तो cv upon cv तो gamma equal to 1 plus r upon cv भी लिख सकते हो ठीक या फिर आप gamma और cv को direct relate कर लो इस equation को use करके तो आप इसको use करके cv और gamma को relate करोगे तो मैं इस relation को यहां लिख देता हूं उपर cv is equals to बनता है r upon gamma minus तो छोटी होड़ रिलेशन हैं जो आपको याद रखने होंगे यह आप physics में भी thermodynamics में पढ़ते हो और यहां chemistry में मारे पास same वह relation है यह आपको थोड़ा याद रखना होगा काम में कहीं ने गहीं घूम फिर के आ ही जाएगा यह सब तो use करते करते याद हो जाएंगे आप इनकी टेंशन मत करो अब बस फटावर से इने कॉपी करो फिर हम बात करते हैं कि हम कैसे cp और cv किसी गिवन गैस के लिए चलो जी तो आप नेक्स एंडालें calculation of cp and cv कैसे गिवन गैस के लिए cp और cv कल्कुलेट करते हैं अब आप देखो cp cv कल्कुलेट करने के लिए आपको एक नए टाम से मिलना होगा जिसे हम बोलते हैं degree of freedom क्या बोलते हैं degree of freedom f तो degree of freedom को यूज करके हम लोग क्या करेंगे cp और cv को calculate करेंगे कैसे calculate करेंगे भी बात करते हैं लेकिन पहले हम क्या कर लेते हैं degree of freedom कल्कुलेट करना सीख लेते हैं अब यह अपके लिए बिल्कुल नए आटाम है fresh term है अगर आपने physics में तरमदाने मिक्स पढ़ ली है त जोड़ा है क्या होती है degree of freedom हां कुछ भी जो याद हुई 1 प्लस 2 अपन एफ बस और कुछ याद है degree of freedom क्या रहे है क्या है degree of freedom का मतलब degree of freedom को कैसे define करते है degree of freedom को मैं सब बोलते हैं कि these are the number of independent ways यह वो independent तरीके हैं जिनसे एक system energy exchange कर सकता है energy दे सकता है energy ले सकता है energy spend कर सकता है energy store कर सकता है तो जैसे आप बात करो यह चौक है मेरे पस यह चौक अभी रखा हुआ है जब यह मूव करेगा तो मूव करेगा पास कौन से energy होगी kinetic energy तब यह कहीं ना कहीं से करेगा तो जो रूटेट कर रहा है तो इसके पास कौन से energy आ रही है rotational kinetic energy आ रही है तो इस तरह से क्या होता है कई तरीके होता है जिस से system क्या कर सकता है energy exchange कर सकता है तो वो जो independent तरीके होते हैं अब translation का rotation से कोई लिए नजरा नहीं है कैसा जरूरी है कि जहां ट्रांसलेशन हो रहा हुआ rotation भी हो नहीं कैसा जरूरी ही कि जहां पर rotation हो रहा हुआ translation भी हो दोनों independent तरीके हैं ऐसी और भी जो independent तरीके होंगे जहां पर एक motion दूसरे motion को affect नहीं करेगा उन तरीकों को हम लोग क्या बुलते हैं डिग्री ओफ्रीडम बूलते हैं सबसे बेलम डिग्री ओफ्रीडम की डैफिनेशन लिखते हैं इस इविए नमबर ओफ देपेंड देपिनेटिडिंट वेज थ्रू विच और सिस्टम कें एक्सचेंज एनरजी उन्हें का हम लोग क्या बोलते हैं डिग्री ओफ फ्रेडम बोलते हैं तो में गे मारे पास तीन तरह की डिग्रीज ओफ फ्रेडम होती है एक होती है ट्रांसलेशनल दूसरी होती है रोटेशनल और तीसरी क्या होती है वाइपरेशनल एक्सटम के एक्सचेंज कर रहा है तो काइनरजी की फॉर्म में कर रहा है और उसी के बेसिस पर हम डिग्री ओफ फ्रेडम को डिफाइन करता हैं अगर हम degree of freedom को बोल रहे हैं F, तो इसको हम तीन पार्ट्स में classify कर सकते हैं, एक translational degree of freedom, जिसे हम Ft लिखा करेंगे, second is rotational degree of freedom, जिसे हम Fr लिखा करेंगे, और third होती है आपकी vibrational degree of freedom, जिसे हम Fv लिख सकते हैं, तो यह overall तीन तरह की degree of freedom होती है, तीनों को हम अलग-अलग calculate करेंगे, और जिसे हम तीनों को add कर देंगे, तो आपको क्या मिल जाएगी, total degree of freedom मिल जाएगी, बोलो समझे में आती है चीज़, अब यहापर एक बहुत important जिसे आपको ध्यान रखनी है, कि जो vibrational degree of freedom होती है, इसको हम हमेशा active नहीं मानते हैं, यह हम सिर्फ और सिर्फ high temperature पर active मानते हैं, नोर्मल के सिस के अंदर हम लोग vibrational degree of freedom को consider नहीं करेंगे, तो इसको आप ध्यान रखना, इसको आप यहाँ नोट डाल के लिख देना, कि vibrational degree of freedom, degree of freedom is not considered to be active at low temperatures, इसको हम सिर्फ और सिर्फ कौन से टम्स पर active मान कर चलते हैं, हाई temperature पर हम इसको active मान कर चलते हैं, तो कभी भी आपको मलब कहने का सिंपल सा अदला है कि आपको vibrational degree of freedom को चिंता करनी ही नहीं है, जब तक वो question में आप से नहीं बोलते कि vibrational degree of freedom को भी active मानना है, तब तक आप उसमें दिमाग लगाओगे यह नहीं, जई इस लेबस में तो वैसा ऐसा ही नहीं कि vibrational degree of freedom को consider करें, लेकिन आप फिर भी कुछ books में, materials के नदे आप question करते हो, तो वहाँ पर हो vibrational degree of freedom को active मानकर करवा सकता है, जी में भी करवा सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है, मैं आपको सिखाऊंगा कि जब vibration degree of freedom active होती है, तो फिर हम अपनी calculations में कैसे change करते हैं, लेकिन पहले हम लोग बात करेंगे about translational और rotational degree of freedom की कैसे हम इनकी calculation करते हैं, बहुत आसान है, यह पर आपको किना कुछ भी रेटना नहीं पड़ेगा, बड़ी आसानी से आप seconds के अंदर बता सकते हो, बहुत थोड़े टाइन की बात ता बिलकुँ देखके बता द नहीं है, अभी हमारी cases में हम vibrational degree of freedom को consider नहीं करेंगे, ठीक, जो, तो move करते हैं और calculate करते हैं degree of freedoms को, जो, तो सबसे पहले हमारी पास gas है, that is monotomic gas, सबसे पहले हमें एक monotomic gas के लिए CP और CV calculate करना सीख रहे हैं, देखो, मैं आपको relation दिखा दो, फिर अभी हम आगे चलकर एक law पढ़ेंगे, उसके बिशिस पर मैं आपको बताऊंगा, अगर आपको CV gas की degree of freedom पता है, CV प्लस R के, भई CP माहिने CV क्या होता है, R होता है, तो हम वन मूल gas के लिए बात करके चल रहे हैं यहाँ पर, तो CV के लिए दो जाएगी FR by 2 और CP हो जाएगा, CV प्लस R से आप calculate कर लोगे, चलो, अब कैसे calculate करें, एक monotomic, क्या, यह तो सारी gases के लिए valid है, यह सारी gases के लिए valid है, अब हम monotomic gas के लिए calculate करते हैं, देखो, monotomic gases का example दो हुझे आप, helium हो गया, neon हो गया, इन जेनरल जो भी आपकी noble gases हैं, वो सबके सब किस के अंदर आती है, monotomic gas के अंदर आती है, तो एक monotomic gas है, सबोस हमारे पास यह है, मोनेटम में यह उसमें एक ही atom होगा, ठीक है, अब आप मझे बताओ, यह जो आपका एक atom है, पहले हम count करते हैं, translational degree of freedom, ठीक, तो पहले बात करते हैं, translational degree of freedom की, बढ़ाओ, इस molecule के independently translate करने के लिए कितनी directions possible हैं, infinite, नहीं, तीन ही direction possible, बढ़ाओ, translation तीन axis के अबाउट होता है, यह y यह z, वह ध्यान से देखना, आपका सोचना बिल्कुल सही है कि infinite हो सकते हैं, लेकिन आप ध्यान से देखो, यह x axis है, यह y axis है, और यह आपकी z axis है, एक तो यह x axis के along चले, एक तरीका, एक यह y axis के तरफ चले, दूसरा तरीका, एक यह z axis के तरफ चले, तीसरा तरीका, तो टीन तरीके हैं, तीन इंडिपेंडेंट तरीके हैं, क्यों भई? आपके दिमाग में एक ग्वेशन आ रहा होगा, यह ऐसे चले तो क्या दिख़त है? तो x, y पे चले तो क्या होगा? है तो अलगी ना रास्ता, एक तो x पे चले, एक y पे चले, जर पे लिए, है एक स्वाइज में चला त्रास्ता तरह था लेकिने यह कि रास्ता इंडइपेंडेंड नहीं है डेखो जब यह एक से लॉंग चलरा है तो बताः क्या है क्या सका मोशन लेख इसका मोशन पर में डिबाइड करना नहीं दिख साथ एक साथ युझे ने डिफाइन ऐसे किया दे नंबर ओफ इंडिपेंटेंट वेज वो जिदर चल रहा है वो चीज किसी और पर डिपेंड नहीं करनी चाहिए इसलिए हमारे पास टोटल तीन ही डिरेक्शन होती है जिसके अंदर आपका कोई भी मॉलेक्यूल कोई भी सिस्ट्रम इंडिपेंड को चाहिए कितना ही अतॉमिक और डाइंडिपेंडेंट तो सरफ कतने तरीके होंगे आपके पास समझ में आता है चलो जी स्वरी को दाट शूरी नेक्स्टम बात करते हैं रो्टेशनल डिग्री ऑफ यह किस की रोटेशनल डिग्री ओफ फ्रीटप भ्लाट इस एक आर्ग की फिसी यह मॉलेक्वल ले लो आपका सिंगल बता उसके रोटेट करने की कि दिनी डिरेक्शन अच्छ दो कौन कोन सी लॉकवाई और यह रूटेट कैसे करेगा इससे के बाउट से पाइब रूटेट करेगा तो यह तो यह रोटेट कर सकता है प्रिदम आगे गलत है बताओ क्यों पाथ के इंडिपेंड़ने कौन से पाथ के इंडिपेंड़ने यूभी और यूभी अपसाइड डाउन अपसाइड डाउन वह एमोशन हो गाव तो क्या उसको अभी यू हमारे हो उसको यू कर दिया हूँ उस्टे को चीज सोड़े ना आ इसके रोटेशन लिगरे फ्रिडम जीरो होगी चलो आप बोलो जो खुमें गई नहीं रोटेशन क्या होता है वाट इस रोटेशन किसी एक्सिस के अबाउट घूमना स्पिन का नाम सुना स्पिन क्या था स्पिन अपने एक्सिस के बाउट घूमना अर्थ संक्राइए अपने एक्सिस पर किया करती है उसके दिन और रात होता है रोटेट करते इसके विए से क्या होता है चाहिए पूम इसके परिए हैं लिकिन उस मोशन को हम लोग बोलेंगे spin हम उसको rotation नहीं बोलेंगे rotation होता है external axis के about अगर कोई चीज external axis के about घूम रही है तो उसको हम लोग क्या बोलता है rotation अगर कोई चीज अपनी ही axis के about घूम रही है तो उसे हम लोग क्या बोलता है spin बताओ क्या हम यहाँ पर spin degree of freedom calculate कर रहे हैं नहीं कर रहा है न हम कौन से degree of freedom calculate कर रहे है rotational degree of freedom calculate कर रहे है तो यहाँ पर rotation तो हो इनी रहा है अगर rotation नहीं हो रहा है तो बता हो rotational degree of freedom कितनी होगी 0 समझा रहा है तो जब तक ध्यान रखना इस चीज़ को जब तक आप एक axis ढून सकते हो जो पूरे molecule के through pass हो रही है through का मतलब उसमें जितना item से सबको include कर रही है तब तक उस molecule का उस axis के बाउट rotation possible नहीं है और वहाँ पर हम rotational degree of freedom कितनी लेकर चलेंगे हैं मेशा 0 समझ में आ रहा है को doubt है चलो, vibrational consider करनी नहीं है translational हो गई rotational हो गई दोनों को आप add कर दो तो बताओ total degree of freedom कितनी हो गई 3 होगे न 3 प्लस 0 कितनी हो गई 3, बताओ CV की वाल्यू कितनी होगी 3R by 2 बताओ CP की वाल्यू कितनी होगी 3R by 2 plus R that is 5R by 2 होगा CP पता है, CV पता है बताओ क्या आप यहां से gamma calculate कर सकते हो तो gamma किसके को लोता है CP upon CV और CP upon CV के वाल्यू कितनी आगई 5 by 3 तो किसी भी monotomic gas के लिए आप CP निकाल सकते हो CV निकाल सकते हो और उन दोने से आप gamma की वाल्यू तो यह वाल्यू सबको थोड़ी याद रखनी होंगी ताकि calculation में आप फास्ट होगा हो monotomic gas के लिए CV कितना होगा 3R by 2 CP कितना होगा 5R by 2 और gamma कितना होगा 5 by 3 copy करो, फिर move करते हैं diatomic gas के उपर अब डिसक्रस करते हैं spin और rotation में क्या difference है बढ़ी डाउट पूछा गया कि अपने को यह वाला part समझने है अब आप बोलो क्या बोल रहो मैं बोल रहा हूंगा यह motion spin है यह rotation नहीं है यह एक्चुली physics वाला part है यह बहुत debatable सा part है लेकिन हम debate कर सकते हैं अब बोलो मैं बढ़ा रहा हूंगा एक्चुली क्या होता है revolution बोलते हैं हम एक term revolution क्या होता है revolution भी एक kind of motion rotation और revolution actually same से ही है होता है rotation को हम कैसे define करते हैं कि जब किसी external axis के about कोई चीज घूम रही है जैसे आप यह मानों earth है वो sun के around घूम रही है ठीक तो sun के around घूम रहा है तो क्या है इस axis के about earth rotate कर रही है आपने कभी ऐसा नहीं बोला होगा कि इस axis के about earth spin कर रही है rotation का हतलब भी होता है जब आप किसी external axis के about घूमते हो तो उसको हम लोग क्या बोलता है rotation बोलता है जिसने आप simple से बात करो आपके घर में चट पे जो पंका लगा हुआ है बताव वो spin करता है रोटेट करता है अज़ पंका उस axis के about घूमता है वो उसकी खुद की axis है या बाहर की axis है आपके आती है या सब्सके अब वह साथ में चलया थो सामाना जनूंस सब्सकी और चैसे पंके की बीच क्लाइब हलता है अपको आपको 1 फांस की बीच काहिस चलेगा एक्छिली का है वह किंज्ड है कुछ पॉल बेरींग लगाओ है तो एक्सरेनल एक्ससा अब एक्स अब आपका फ़यन गूमता है आपको पनके की एक्सल को पनके के साथ वेल्ड करक्ड़ोगे में इस थो अच्यून करना से लिगिन UP अब अब पूरा पंका घूमेगा बहुत रोटेट कर रहा है या नहीं पंका स्पिन कर रहा है रोटेट निगर अब उसके खुद की एक्सेस हो चुकी है ना मेरे हाथ में आपने प्लास्टिक उसको पर से घुमाते हैं लट्टू की ज़रा जमीन पर रखके खुमाया तो उसमें उसके होता है जब बीजyy पंक्रओ आपने एक्सट को वैल्ड कर दिया उसके साथ वापने पंक्र को घुमाया तो अब पंका कि रोटेट नहीं करा जब वह एक्सलिक त्थी और पंका घूम रहा था तो या उसके एक्सेस थी अर उसके अब आऊट एंपाउट भूम रहा था सब्सक्राइब कर दिया और फिर गुमाया तो अपनी ही एक्सिस के अबाउट घूम रहा है और उस केस में उसका पूटेशन नहीं बोलते हो क्या बोलते हो सब्सक्राइब करता है और इंडिया तो क्रिकेट वाला देश है यहां तो क्रिकेट को रिलिजिन माना जाता है क्या आपने कभी सुना कि हरवजन सिंग आफ रोटेट करता है कि अरवे दिन कौन सी बॉलिंग करता है आफ स्पिन और परिकेट करता है नहीं सुना ना क्यूं नहीं सुना यह एक बाल को थो करते हो तो बाल घूमती यह जब वह बहूंगरी तो किसके बाउट घुम रही है अपनी एकस को जो क्या बोलता है बचुबन आपनी सीखा होगा अर्थ अपनी एकसे के बाउट सपिन करती है जब कि संगे राऊंड को क्या करती है रोटेट करती तो बहुत में हाइनूट सा डिफरेंस है और इस पर हन happily परसेंट सही हूं लेकिन मैंने इसे बहुत डिबेट किया है और रोटेशन हमेशा पहां होता है external axis के about होता है तो since यहाँ पर हम rotation को observe नहीं कर सकते हैं यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ spin हो रहा है और हम spin को degree of freedom में count नहीं करते हैं rotational kinetic energy होती है हम spin kinetic energy की बात नहीं करते हैं इसलिए हम यहाँ पर rotation degree of freedom को कितना लेकर चल रहे हैं zero लेकर चल रहे हैं बोलो और कोई doubt पूछ सकते हैं अगर आपको कोई भी तरह का doubt हो हम doubt के लिए बिलकुल open है अपने लोग आराम से discuss कर सकते हैं चले हैं क्या लट्टू हो स्पिनी करता है लट्टू हो गया बहुत सबस्पिन में करें जब भी अपने एक्सिस के बाउट होगा उसे हम लोग स्पिन ही बोलेंगे उसको रूटेशन वालब चलती लेंगज में आप रूटेशन बूल सकते हो बोलते हैं कि ब लट्टों जो बोलते हैं उसको किस नाम होता है गाइस भूल गया मैं आपको पता होगा ठोड़ो हमरे तो अंग्रेजी कम जोड़ है तो खेर अपना difference clear हो गया है spin और rotation के बीच में तो अब हम आगे move करते हैं और बात करते हैं die atomic gas की कि die atomic gas के लिए हम कितनी degree of freedom define कर सकते हैं और क्यों second is die atomic gas die atomic gas के लिए बहुत सार एक्जामपर है से hydrogen हो गई oxygen हो गई c2 ना डबल बॉंड टिपल बॉंड से कोई फरक नी पड़ता उसमें मतलगा ना कि o double bond O है एच सिंगल बॉंड एच्चे यह एं ट्रिपल बॉंड न है वो सब यहां पर सब्सक्राइब कर सकता है आपका मॉलेक्यूल ट्रांसलेट कर सकता है अब हम बात करते हैं रूटेशनल डिग्री ओफ रिडम की कि वह कितनी आएगी तो इसकी लिए क्या करते हैं वापस से अपना यहां पर भी आप रूटेशन एक्सिस के अबाउट ही देखोगे कौन से एक्सिस के अबाउट एक्स वाई और जेड आप ध्यान से देखना किसी भी एक मॉलेक्यूल के अराउंड आप एक्सिस ड्रॉ कर लो इसको मैं पॉइंट माननेता हूं तो देखो यह तो हो गई मेर नहीं करेंगे और इसके अबाउट करेंगे इस वाली एक्सिस के बाउट ये करेंगे तो दोनों मॉलेक्यूल घूमेंगे और इस वाली एक्सिस के बाउट ही एक single molecule का कर रहा होगा rotate कर रहा हो गा एक rotation इसकी तरफ से होगा और एक rotation इस axis के about होगा बताऊँ टोटल rotation degree of freedom कितनी होगी आपके पास होगई? Translational 3, Rotational 2, बताऊँ टोटल degree of freedom कितनी होगी? 5 अगर टोटल degree of freedom 5 होगई तो बताऊ cb की वैल्यू कितनी होगी? 5 r by 2 CP की value कितनी होगी 7R by 2 तो बताओ गामा की value कितनी हो जाएगी 5 by 7 by 5 तो एक diatomic gas के लिए CP कितना होता है 5R by 2 CP कितना होता है 7R by 2 और गामा कितना होगा आपका 5 by 7 होगा बोलो कर सकते हैं चलोजी dryatomic gas के बाद हम लोग बात करते हैं किसकी? triatomic gas की तो दोको triatomic gas के अंदर आपके दो cases बनेंगे triatomic gas या तो linear हो सकती है या फिर वो कैसी हो सकती है non-linear हो सकती है तो दोको third case that is triatomic linear gas तो दो triatomic linear gas का example दो क्या होगी? CO2, आपने chemical bonding में पढ़ी लिया है इस चीज़ को CO2 की structure कैसी होती है? CO2 की structure होती है कुछ आइसी C double bond O double bond O होगा? चलो जी, पताओ translational degree of freedom कितनी है? 3, वो तो fix डै अब हम count करते है rotational degree of freedom जब rotational degree of freedom बनाओगे count करोगे फिर से आप क्या count करो? axis count करो तो आपकी मर्जी हो जहां से आप axis बना लो जैसे आपकी इच्छा हो मेरा उस पर कोई मलब restriction नहीं है आप चाहो तो axis को oxygen के थूरू बना लो आप चाहो carbon के थूरू बना लो बताओ कैसे बनाओ carbon के थूरू बना लो चलब कार्बन को center मान लेता हूँ अगर मैं carbon को center मान रहा हूँ तो ये तो वही मेरी x axis ये कौन सी होगई मेरी y axis और ये कौन सी होगई z axis पताओ x axis के बाउट rotation हो गया या नहीं नहीं होगा ये तो तरीका है discard हो गया इसके अबाथ सी दोनों गुम्हेंगे इसके अबाँट भी क्या होंगे दोनों गुम्हेंगे लेकिन अलग अलग है गाइस्ट्री और किसी क्त्नी मिलेंगी आपको के इंग रोलतेने को सुनपोत साफने के आपके एम यह सेम ही होगा देखो मतलब डाइटामिक गैस और ट्राइटामिक लीनियर दोनों का जो डिग्रियो फ्रीडम आएगा वो हमेशा क्या आएगा सेम अगर डिग्रियो फ्रीडम सेम है तो बताओ सेम ही और ट्राइटामिक लीनियर दौनों के लिए ठाइटामिक लीनियर खाइए कौपी गरो पिर हम ट्राय ऐटामिक नॉन लिनियर के बाद करते हैं कि देखुँ अपना फोर्थ केस डायटल ट्राय ऐटामिक नॉन लीनियर ट्राय दामिक नॉन लिनियर गयास का एस डबल बॉंड ओ डबल बॉंड इस टाइप किसकी स्ट्रक्चर होती है न तो हो गया एच्टो गैस भी अगर हो तो वो भी आपके ट्राइटामिक नॉन लीनियर के अंदर ही आएगी तो अगें यह तो पक्का है कि ट्रांस्लेशन डिग्री फिर्टम तो कितनी होगी यहां दूंड लिटा हूं देखो यह तो कान सी एक्सेस मेरी एक्सेस टीक है या आप चाहोता ऐसा कर लो ना को थोड़ा और अच्छा तरीक हो तो उससे भी आ जाएगा कोई इसुनी के एक्सेस तो तीनी पॉसिल है इसके अराव लो तो इसके अराव डिये तो क्या होगी आपकी X axis ठीक इसके perpendicular ये कौन से हो जाएगी आपकी Y axis और इसके पर perpendicular ये कौन से हो जाएगी Z axis ठीक है सुझना रहा है यह चाहो तो sulfur से बना ले चलो जारा ठीक से दिखेगा सुन्दर दिखेगा थोड़ा है तो sulfur लिलो S double bond O double bond O ठीक है तो इधर तो हो गई आपकी ये X axis इधर हो गई Y axis ठीक इनके perpendicular ही हो गई Z axis अब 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 क्या कोई भी एक्सेस पुरे molecule को contain कर रही है पुरे molecule को contain नहीं करें न को इसके बाउट भी rotation होगा इसके बाउट भी rotation होगा और इसके बाउट भी rotation होगा बताओ अब आपके पास total rotation degree of freedom कितनी हो गई तो टोटल लिए फ्रीडम कितनी हो गई शिक्स टोटल लिए फ्रीडम शिक्स हो गई तो बताओ सीवी की वैली कितनी होगी 6R by 2 that is 3R और सीपी की वैली कितनी होगी 4R by 2 7R by 2 सीवी के वैली 4R होगी क्या दिमार है ना तो सीवी की वैली होगी 6R by 2 3R सीपी के वैली कितनी होगी 4R सीपी सीपी पताओ गामा की वैली कितनी होगी 4R । समझ में न रहा है तो मोना इटमिक होगी डायक में नॉनिनियर होगी कि अकैर सिर्फ केस को फिफ्थ पॉली अटामिक गैस एक्जाम्पल एस आपके बाद सी एच फॉर हो गया एसो थी हो गए और कोई सी भी गैस ले लो वह सब पॉली अटामिक के अंदर काउंट कर लो तो पॉली अटामिक में क्या होगा ट्रांसलेशनल डिग्री फ्रीडम तब भी आपको कित स्टुक्चर बना लो सेंटर मान लेते हैं और एक्सेस ड्राउ कर लेते हैं ना यह कार्वन अपना सेंटर यह कौंसे एक्सेस हो गई एक्स यह कौंसे हो जाएंगी व्ये एक आपकेन परूल पॉरे मॉलेक्टीन कर रही इसमें सारे अटम से एक सब लाइन में आ गएं की तक मैक्स तो मैक्स ऑपर तो जाएगी यह उससे बहुत सब सब के लिए रोटेशन flyChat Chief Q 2013 2 आने वाली है निक र Run uniqueness करेंगे तब उसकी बात करेंगे अबूतम किसकी बात कर रहे हैं ट्रंसलेशनल और रोटेशनल डिग्री उफ्रीडम की तो यह आगी अब बताओ टोटल डिग्री उफ्रीडम कितनी ओजाएगी फिर से 6 तो cv की वैल्यू कितनी आगई 6r by 2 cp की वैल्यू कितनी आगई 4r और गामा की वैल्यू कितनी आजाएगी cp by cv that is 4 by 3 इस तरह से आप अलग-अलग gases के लिए cp और cv कल्कुलेट कर सकते हो और फिर अब हम क्या करेंगे अभी तुम vibrational consider नहीं करेंगे वह भी हम करेंगे लेकिन अभी क्या करते हैं सब को एक tabular form के अंदर ले आता है ताकि हम इनको आसानी से याद रख पाएं तो आप इसे copy करो फिर हम इसके लिए एक tabular form बनाता है जिसके अंदर हम सब की cp cv लिखेंगे और वो टेबल आपको थोड़ा याद रखनी होगी रटने ज़रत नहीं है आपने सब कल्कुलेट करना सीख लिया है आप इनसे भी आसानी से बता सकते हो ठीकिन थोड़ा यूज करते करते हो आपको अपने आप याद हो जाएगे तो कॉपी करो फिरम लोग आगे बढ़ते हैं तो देखो अब इनको याद रखना आपके लिए कितना असान होगा टीबल भी आप ही बनाओगे मैं तो बस फॉर्मेट बनाओं टीबल का फिल तो आप ही को करनी है इधर हम लेकर चल रहे हैं क्यायस इधर हम लेंगे सीवी इधर हम लेंगे सीपी और यहां पर हम लेंगे गामा ठीक गैस से पहलिए आपकी मॉनधर्म हाँ जी बताओ hmm.. मोनेटर्मिक गैस के लिए डिएज ओव्रीडेज ओफ सीडाउंत ग्योडी महोंती है त्री क्तैस्ल कितनी होती है जीरो मोनेटाम है ना तो ट्रांसलेशनल 3 रोटेशनल जीरो टोटल लिगरो फिटम कितनी हो गई 3 यह ना तो मैं F के फॉरम में लिख रहा हूं टोटल लिगरो फिटम हो गई 3 दाव सीवी के वाल्यू कितनी 3R by 2 सीपी की वाल्यू कितनी 5R by 2 गामा की वाल्यू कितनी 5 by 3 यह 5 by 3 देखना कितना होता है 1.66 के असपास है ना 1.67 लिख लो चाहाँ तो आप उसको मैं 1.67 लिख देता हूं चला हूं सही है सेकेंड बताव सेकेंड गैस कौनसी डाइटामिक बताव डाइटामिक गैस के लिए टूटल डिगरो फ्रीडम टीन ट्रांसलेशनल और दो क्या आपकी पास रूटेशनल बताव टूटल हो गया 5 तो सीवी कितना हो जाएगा 5R by 2 सीवी सीपी कितना हो जाएगा 7R by 2 गामा क वेली कितनी आजाएगी 7 by 5 7 by 5 कितना होता है 1.4 होगा थर्ड थर्ड गैस कौनसी थी आपकी ट्राइटामिक लीनियर तो ट्राइटामिक लीनियर और डाइटामिक एग्जैक्ली सेम होते हैं तो f is equal to 5S अगर लो और का साइन लगा तो टेबल और चोटी कर लेते हैं चाहे और डाइटामिक ओ चाहे ट्राइटामिक लीनियर हो दोनों के लिए सेम चलेगा बता थर्ड कौनसी होती है अपने थर्ड होती है ट्राइटामिक नों लिनियर हां और polyatomic क्योंकि सबका सेम यह आने वाला है तो अब triatomic non-ilion ले लो या उसके लाद कितने भी atoms वाली gas ले लो बताओ total degree of freedom कितनी आएंगी 6 3 translational और 3 rotational उसके लाद बताओ CV के value कितनी बनेगी 3R 6R by 2 CP कितना बनेगा 4R gamma कितना बनेगा 4 by 3 1.33 छोटी सी टेबल यह हो गई आपकी complete और इससे आप किसी भी gas के लिए CP-CV लिख सकते हो यह आपके बहुत काम में आने वाली है अभी हम enthalpy, internal energy यह सब calculate करना सीखेंगे तो वहाँ पर आप इसको बहुत जादा use करने वाले हो इसलिए बहुत important है दूसरी चीज आप आगे चलकर adiabatic process पढ़ोगे वहाँ पर भी आपके CP-CV और gamma बहुत जादा काम में आएंगे तो इसलिए यह important है आप ध्यान रखें टेबलोर फर्म के अंदर बहुत important चीज जो आपका नजर आ रही होगी शायद monatomic gas के लिए gamma था 1.67 diatomic के लिए कितना है 1.4 और triatomic gas उपर के लिए कितना है 1.33 मतलब हम यहाँ से बोल सकते हैं कि जैसे जैसे gas पे number of items बढ़ते हैं इसको हम बोलते हैं gas की atomicity क्या बोलता है atomicity तो जैसे atomicity बढ़ती है वैसे बताओ gamma की value क्या होगी decrease तो आप यहाँ पर एक सुन्दा सा note डाल के लिख दें कि as the atomicity of a gas increases its the value of gamma will decrease ठीक तो उस gas के लिए gamma की value क्या होगी वापस से decrease होगी तो बहुत important है ध्यान रखें copy करें फिर हम बात करते हैं तो देखो अभी हमने जो cp cv calculate किया उसमें हमने vibrational degree of freedom को active नहीं माना है आपको consider भी यही करना है आपके syllabus पे यही है आपके use भी यही आएगा फिर भी थोगा advanced level पे cover करने के लिए मैं आपको यह बताता हूँ कि जब vibrational degree of freedom active होगी तो आप degree of freedom कैसे calculate कर सकते हो तो आज मैं आपको तो हिंट देता हूँ आप उसके अंदर अपना दिमाग लगाओ next class हम क्या करेंगे उसको भी cover करेंगे कि जब vibrational degree of freedom active होती है तो हम कैसे degree of freedom निकालते हैं और क्या cp cv के अंदर change होता है तो देखो छोटे चीज़ बताता हूँ मैं आपको एक बार आप इससे कोशिश करना नहीं होगा तो फिर next class हम इसको cover करेंगे तो देखो हम क्या करते हैं एक formula होता है formula को use करते है formula क्या है कि अगर आप किसी gas के लिए total degree of freedom की बात करो total degree of freedom तो वो होती है 3N कितनी होती है 3N यहाँ पर N किसको रिप्रेजेंट कर रहा है N रिप्रेजेंट करता है number of atoms को कि उस गैस के अंदर कितने atoms है जैसे मालों monatomic gas है total degree of freedom कितनी आएगी 3 diatomic है तो total degree of freedom कितनी आने चाहिए 6 triatomic कितनी आने चाहिए 9 tetraatomic कितनी आने चाहिए 12 ठीक है अब इस टोटल degree of freedom में किस किसका contribution होता है कि two-deeptones का भी होता है और किसका होता है तो ट्रांस्लेशन से calculate करने आती है कि रोटेशनल भी हमको calculate करने आती है यह होती है उसमें से ट्रांस्लेशनल प्लस वाइबेश्नल को joyful वाइबुक्त गाइब कर दो अपको किया मिल जाएगी वाइब। बैडिसेरीदी मिल गई तो आप उससे क्या ज़सकते वो CP निकाल सकते हो, cv निकाल सकते हो, गामा कैलकुलेट कर सकते हो ठीक है एक बार आप इसे ट्राइ त्राइ करना और देखना कि आप vibration degree of freedom actually calculate कर पाते हो या फिर नहीं और उससे ही फिर हम CP, CV और बाकी चीज़े भी calculate कर पाएंगे तो आप इस पर कोशिश करें next class हम इसको cover करेंगे इसके table बना लेंगे एक और बना कर values के साथ बाकि assess को ज़रूरत नहीं पड़ेगी बट फिर भी सिंस हम पढ़ रहे हैं तो हम वो काम भी कर लेंगे और यहां से आगी continue करते हैं Hello students देखो हमारे chapter thermodynamics के अंदर हम लोग ने last class बात की थे degree of freedom के बारे में हमने mainly दो तरह के degree of freedom discuss की थी एक translational degree of freedom और एक rotational degree of freedom degree of freedom से cp cv कैसे calculate करते हैं यह भी हम लोगों ने सीखा था और last class मैंने आपको एक table बनाई थी ता एक बाद च्छोटा सा बोट जो table था उसको revise कर लेते हैं देखते हैं आपको values याद हैं या फिर नहीं हमने cv देखा था cp देखा था गामा देखा था और यहां देखेंगे total degree of freedom मोन अटमिक गैस के लिए total degree of freedom 3 cv की value 3r by 2 cp की value 5r by 2 और गामा कितना था 5 by 3 that is 1.66 या 1.67 भी आप इसको बोल सकते हो repeating number है diatomic diatomic के साथ और हम किसको include कर सकते हैं कौन सी linear triatomic linear gas को बताओ इसके लिए total degree of freedom कितनी आई थी 5 cv की value 5r by 2 7r by 2 gamma की value 7 by 5 that is 1.4 similarly third column किसका होने गाता हो triatomic non-linear और polyatomic gas का तो देखो यहां पर total degree of freedom कितनी आई थी 6 तीन rotational और तीन translational cv cp 4a और gamma कितना था अपना 4 by 3 that is 1.33 हमने देख लिया था कि जैसे सा atomicity बढ़ रही है गामा की value क्या हो रही है degrees हो रही है फिर मैंने आपको एक काम जरत छोड़ा सा आपको बता था कि total degree of freedom होती है वह 3N के equal होती है महाँ पर N क्या होती है number of atoms that is atomicity of gas और उसके basis पर हम क्या कर सकते हैं vibrational degree of freedom calculate कर सकते हैं तो अब consider करते हैं vibrational degree of freedom को उसके साब से calculation करते हैं पॉइंट डाल लिख देना कि when vibrational mode is considered to be active ठीक है तो देखो vibrational mode को active मानने के बाद जब आप CPCV calculate करते हैं तो आपको बहुत important चीज़ के उपर ध्यान देना होगा बहुत ध्यान से आप सीखना इस चीज़ को आप लोगों ने पहले भी सुना हुआ होगा यहाँ पर एक law होता है उस law का हम बोलते है law of equipartition of energy क्या होता है equipartition of energy यह आप लोगोंने physics में भी सुना होगा chemistry भी आज आप सुन ही रहे हो तेको क्या होता है law of equipartition of energy यह कहता है कि आपके पास कोई भी एक gas molecule है या gas sample है तो उस gas sample की जो total kinetic energy होगी कौन सी इनर्जी होगी टोटल kinetic energy होगी वो उसकी अलग अलग degrees of freedom के अंदर क्या होती है distributed होती है मतलब जो translational degree of freedom है जो vibrational degree of freedom है और जो rotational degree of freedom है उन तीनों के अंदर वो क्या होती है equally distribute होती है कैसे distribute होती है equally distribute होती है इसलिए हमने इस law का नाम क्या रखा है law of equipartition of energy according to this law हर degree of freedom kT का या फिर आप ऐसा बोल सकते हो अगर n वो जलिए तो अपन तो half kT ले लेते हैं भी तो kinetic energy में half kT का contribution करती है कितने contribution करती है half kT का जिसे अगर आप translation kinetic energy की बात कर रहे हो तो बताओ ट्रांसलेशनल degree of freedom कितनी होती है 3 हर degree of freedom half kT contribute कर रही है tip half kT एक half kT दूसरी degree of freedom का और half kt तीसरी degree of freedom का तो अगर आप किसी gas की average translational kinetic energy निकालना चाहते हो कौन से energy average translational kinetic energy उसकी value किसके equal होगी 3 by 2 kt के यह कभी पढ़ाया अपने gaseous state के अंदर gaseous state में आपने एक फार्मुलार बढ़ाता kinetic energy of gas 3 by 2 kt या फिर n moles के लिए आप उसे 3 by 2 nrt बोलते हो यह होती है kinetic energy per molecule क्या होती है kinetic energy per molecule तो बस यही law of equipartition of energy है कि किसी भी gas की kinetic energy उसकी अलग-अलग degrees of freedom के अंदर क्या होती है equally distributed होती है हर degree of freedom कितना contribute करती है half kt contribute करती है quit out चलो तो हम इसका statement लिखते है सब से पहले कि law of equipartition of energy में क्या सिखाता है फिर जो main चीज समझनी है वो आप देखना अब सेंपल हैं पर बूल सकते हैं according to this law according to this law एसे लिख लो the kinetic energy of gas is equally distributed between each इच डिग्री ओफ फ्रीडम तेकर सिंपल टर्म्स में आप इस लोग ऐसा है बोल सकते हो कि जो kinetic energy of gas है वो किया हर डिग्री ओफ फ्रीडम में equally distributed होती है अब आप बेसिकली इसका concept समझने के इकोशिश करो देखो अगला point आपको ध्यान रखना है वो यह है कि each degree of freedom each degree of freedom contributes half kt to kinetic energy and r by 2 to cv यह मैंने अपने आप से बना है ताकि हम बेसिकली इसकाइब को cv से रिलेट करना है partition का lot तो सरीफ ही तक है लेकिन यह चीज मैंने आपके लिए extra add के ताकि आप इस चीज को समझ सको कि आप हर degree of freedom का kinetic energy में तो कितना contribution लोगे half kt और cv में आप उसका कितना contribution लेकर चलोगे r by 2 का contribution लेकर चलोगे तो देखो कैसे है आप समझने की कोशिश करना मैं यहां पर बात करता हूँ इदर degree of freedom की तो मैं इसको d of लिख रहा हूँ समझ बल यहां पर मैं इसका contribution देख रहा हूँ केई में और सबसे important आपको यहां पर देखना है contribution to cv वो ही हम लोग use किया करेंगे तो आप देखो आपके पास कितने तरह की degree of freedom थी कौन कौन सी translational second कौन सी है rotational तो देखो हम translational की बात करते हैं हम rotational degree of freedom की बात करते हैं और हम vibrational degree of freedom की बात करते हैं तो इस तरह से आपकी तीन तरह की degrees of freedom होती है translational, rotational एक rotational और एक कौन सी होती है vibrational है जिसके मैं आपको बताया हर degree of freedom का का kinetic energy में कितना contribution है half की ती तो आप हर degree of freedom का लेकर अब देखो सिंगल सिंगल की बात कर रहा हूं कि हर translational degree of freedom कितना contribute करेगी हाफ केटी हर rotational degree of freedom भी कितना contribute करेगी हाफ केटी लेकिन जो आपकी vibrational degree of freedom है वो contribute करेगी केटी कितना contribute करेगी केटी सेम इस तरह जो आपकी हर translational degree of freedom होगी वो CV में कितना contribute करेगी R by 2 तो total कितना हो जाए contribution 3 R by 2 3 degrees of freedom होगी अगर rotational similarly हर rotational degree of freedom कितना contribute करेगी R by 2, लेकिन जो vibrational degree of freedom होती है, वो हमेशा कितना contribute करती है R, कितना contribute करती है R, अब ये दिमाग में आ रहा होगा, ऐसा क्यों, आ रहा है न, तो देख़ों, ऐसा क्यों है, आप मुझे बताओ, जो vibrational motion होता है, वो कैसे होता है, ऐसे-ऐसे, ऐसे-ऐसे बूलेते हैं, ऐसे-चैन, होता गया, यह mean position है, बताओ एक vibration का आप complete कब मानकर चलोगे, जो इधर गया, इधर आया, हो गया complete? नहीं, फिर इधर गया, फिर यहाँ पर आया, मतलब वो mean position की about, ऐसे move करता है, पऺभ आप योग फिसक के इंदर, जो वो mean position से इधर move कर रहा होता है तो इसकी kinetic energy किस में convert हो रही है और तब यह वापस आ रहा है तो में एक आधे हिस्से का contribution कितना होगा और बाय टू या हाफ केटी तो पूरे motion का contribution कितना होगा केटी या फिर आपकी ध्यान रखना कि जब भी आप vibrational degree of motion को active मान कर चल रहे हो उसका contribution कितना लेकर चलना है आपको तो मैंने जो आपको formula सिखाया था cv is equals to fr by 2 यह सिर्फ और जब आप सिर्फ translational और rotational degree of freedom को consider कर रहे हो अगर आप vibrational degree of freedom को consider कर रहे हो आपको उसका contribution r लेकर चलना होगा मतलब आप अब formula को fv plus into r लेको कोई doubt है तो by chance अगर वो आपसे vibrational mode of motion को active मान ले तो आपको यह चीज़ ध्यान रखने है translation का contribution r by 2, rotational का contribution r by 2 जबकि vibration का contribution आप कितना लेकर चलोगे r लेकर चलोगे और अब इस basis पर हम दुबारा से monotomic, diatomic, triatomic सारी कैसे इसके लिए vibration degree of freedom दुबारा से calculate कर साथ तो कैसे करेंगे अब हम लोग discuss करते है तब देखो दुबारा से calculate करते है cp cv पहले हम बात करते है monotomic gas की, बताओ monotomic gas के लिए total degree of freedom कितनी होगी 3N यानि 3 into 1, है ना, formula अपना 3N है यहाँ पर N की value कितनी आ गई, तो 3 में 3 parts होते हैं, कौन-कौन से translational, rotational, vibrational, ठीक तो बताओ, translational degree of freedom तो कितनी होती है 3, अब देखो total 3 है, उसमें translational 3 होगी, तो बताओ, rotational और vibrational कितनी होगी तो बताओ, इसका CV कितना रहेगा, 3R by 2, CP कितना रहेगा, 5R by 2, और गामा के value कितनी आ जाएगी, 5 by 3, तो यहाँ तो आपको कोई भी change नजर नहीं आएगा, बताओ, आ रहा है कि कोई change नजर, नहीं आ रहा है ना, अच्छा चलो, ठीक है, इसका नजर भी बोल सकता है, कि ए low molecule होने चाहिए, at least, तो mean portion के बाउट vibrate करेंगे, single molecule का vibration नहीं होगा, मतलब, वो although, दूसरी तरे का vibration हो, दोसमें, molecule टकराते हैं, आपस में, लेकिन, यहाँ साफ साफ देख रहा है कि हम यहाँ पर vibration degree freedom active मान भी लें, तो भी वो कितनी आ रही है, 0, मतलब, यहाँ vibrational mode नहीं हो रहा है, चलो, आगे move करता है, second वाले पर, second कौन सी gas होगी बताओ अपनी, diatomic gas, बताओ, diatomic gas के लिए n की value कितनी आ जाएगी, 2, जो से n की value 2 आएगी, फिर से 3 degrees of freedom हो गई आपकी, कौन कौन सी, translational, rotational and vibrational, अब बताओ, n equal to 2 है, तो total degree of freedom कितनी आएगी, 6, आएगी, बताओ, diatomic के लिए 6 में से, translational कितनी, 3, rotational कितनी, 2, और vibrational कितनी, 3 plus 2 plus 1 कितना हो गया, 5, समझ में आ रहा है, अब आप देखो, cv की value, बताओ, इसका contribution कितना, r by 2, तो ये कितना होगा, 3 r by 2, प्लस, बताओ, इसका contribution कितना, rotational का, r by 2, रोटिन का 2 r by 2 है न, तो फिर से कितना जाएगा, 2 into r by 2, अब बताओ, vibrational degree of freedom का contribution कितना, r, तो बस यहाँ पर हम लिखेंगे, 1 into r, आप इसे solve करो, 3 plus 2, 5 plus 2, 7, अब cv की value हो गई, 7 r by 2, बताओ, cv 7 r by 2, तो cp कितना होगा, 9 r by 2, और अगर ये 9 r by 2, तो बताओ, गामा की value कि नहीं आ जाएगी, 9 by 7, समझ में आ रहा है, बताओ, क्या tritum एक linear के लिए भी यहीं होगा, नहीं, very good, क्यों, n k value change हो गई, तो total degree of freedom के आएगी, उसकी अलग आएगी, क्या, इसलिवार एक आएग आता है, क्योंकि vibrational freedom active नहीं था न, अभी vibrational degree of freedom active है, तो इसका number बदलेगा, देखो कैसे बदलेगा, थर्ड हम लेते हैं, triatomic gas, अब triatomic पहले बात करते हैं, linear की, बताओ, n की value कितनी हो जाएगी, 3, बताओ, या total degree of freedom कितनी मिलने वाली है, आपक तीन पार्ट करो, कौन-कौन से, translational, rotational और vibrational, बताओ, translational degree of freedom कितनी, 3, बताओ, triatomic non-linear के लिए, rotational degree of freedom कितनी, linear, sorry, non-linear बोला गया मैंने, linear, triatomic linear बोलाता मैंने, चलो, ठीक है, तो, 2R by 2, क्या 2R by 2, अच्छा, ठीक है, नहीं, मतलब सिर्फ degree of freedom पूछ रहा हूँ, कितनी होती है, 2, है न, तो, 2, अब बताओ, 90 total, 3 plus 2, 5 हो गई, तो बाकी जो बची वो कौन से होगी, vibrational degree of freedom कितनी हो गई, 4, जब आप इसके लिए CV लिखोगे, तो अब ब प्लस 2R by 2, प्लस 2R by 2, प्लस 4R, तो फोर प्लस 5, तो इतना है नी शायद 13R by 2 बन जाएगा, देखना एक बर, आएगा, बताओ, CP कितना बन जाएगा, 15R by 2, बताओ, गामा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 15 divided by 13, क्या सेम आप इसी तरह triatomic non-linear के लिए कर सकते हो, तो यहां कुछ रटना नहीं है, आपको इन में से एक भी वैल्यू याद नहीं रखनी है, आपको जी चीज याद रखनी हैं सिर्फ इतनी सी है कि जब भी कभी भी vibrational mode of freedom active होगा, या vibrational mode of motion active होगा, उस case में आप CV में उसका contribution कितना लेकर चलोगे, r की equal लेकर चलोगे, बस इतना याद रखना है, बाकी normal तरीका है, और आप इससे क्या कर सकते हो, अपनी vibrational degree of freedom को include करके, total degree of freedom निकाल सकते हो, उससे आप CP, CV, gamma किसी की भी value calculate कर सकते हो, तो यह था आपका एक छोटा सा term, degree of freedom, जो आपको हमेशा help करेग किस चीज के लिए, CP, CV और gamma की value calculate करने के लिए, अगर आप by chance, जिसे आप भी तो क्या आपने freshly पढ़ाई है, आज की चार लेक्चर वाद, छे लेक्चर वाद आप भूल जाओगे, कि CV मोनिटो में के लिए कि इतना होता है, CP कितना होता है, तो फिर वहाँ पे आपके पास क नाम में की degree of freedom, फटाफ़ट से आप imagine करके या बना कर देख सकते हो कि इसके degree of freedom कितनी होगी, उससे direct आजाएगा, कि अगर आप से CV पूचा है, तो FR by 2, क्योंकि वाइवरेशन तो consider होता ही नहीं है, CP पूचा है, तो CV प्लस R और gamma, आपको याद मैं गामा का एक formula सिखा है थ आपको 1 plus 2 by F, आप मेरे साब से ना मेरे एकर recommendation हो, तो gamma आप इस form में आद रोखो, बहुत अच्छा होता है, क्योंकि को सोचने नहीं पड़ेगा, आपको गामा चीए, monoatomic, बताओ degree of freedom कितनी, 3, आगया 5 by 3, बोला diatomic, बताओ degree of freedom कितनी, 5, आगया 7 by 5, बोला triatomic non-linear, degree of freedom कित रखना, बहीं, vibrational एक special case है, जब तक question में नहीं लिखा होगा, मैं उसकी बात ही नहीं करें, मैं आपसे शुरू में बोल दियाता, vibrational आपके slaves में नहीं है, वो कभी active नहीं करेगा, पर जबस्ति करवा दे, तो वो चैंपन ने उस चीज को safe mode में ले लिया है, पहले से, कि करने हैं, CV, CP, degree of freedom, अब हम लोग move करेंगा, अपने एक बहुत अगले, बहुत ही important term है, जो इस chapter की backbone कह सकते हैं, spine है, backbone नहीं है, spine है, बहुत सारे joint होते हैं, तो उनमें से एक joint है ही है, the next term is internal energy, तो फिर copy करो, फिर हम बात करते हैं कि internal energy क्या होती है, कैसे मुसे define करते हैं, और क्यों वो इतनी important है, जो अब हम move करते हैं, बहुत important term है, जिसका नाम है internal energy, तो इंटरनल जी क्या होती है, नाम से बता लग रहा है, अंदर की energy, अंदर की आग, अंदर उनी, खेर, simple सी बात देखो, हम दिन बर कुछ नहीं कुछ काम करते हैं, मैं काम कर रहा हूं, मैं आपको जो पढ़ा रहा हूं, बता है कौन से energy यूज कर रहा हूं, internal energy, heat energy, basically heat energy, हाँ बोल सकते energy कि बहुत सारे forms होते हैं, ठीक है, तो basic सा बंडा क्या है कि नाम से लग रहा है, एक system की खुद की अपनी energy, जब मैं कोई काम कर रहा हूं, तो एस तो नहीं कोई मेरे wire लगा रखा है, से मैं कोई supply हो रही है, और मैं फिर काम कर रहा हूं, machine तो है नहीं अपना, तो होता क्या है, एक system के पास अपनी खुद की कुछ energy होती है, वो जो अपनी खुद की कुछ energy होती है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, उसकी internal energy बोलते हैं, तो simple words है, ऐसे ही आपको समझना है, कि system के अंदर जो energy stored है, जो भरी हुए energy है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, उसकी internal energy बोलते हैं, अब हम आगे चले के laws of third ranks पढ़ेंगे, हम सीखेंगे, कि जब हम कोई काम करते हैं, जहां हम heat लेते हैं या देते हैं, तो basically change किसके अंदर होता है हमारी internal energy के अंदर, simple सी बात, अ मतलब मैं energy ले रहा हूँ, heat is the mode of energy, तो अगर मैं energy ले रहा हूँ, तो मेरी खुद की energy बढ़ेगी, मतलब मेरी internal energy बढ़ेगी, अगर मैं कुछ काम कर रहा हूँ, तो उसमेरे को अपने energy use करनी पढ़ेगी, तो फिर मेरी energy क्या होगी, कम होगी, तो यह सब हम सीखेंगे कि लगलग काम, बहुत ध्यान से देखना, हम जिस तरह से इसको define करेंगे, उस तरह से हम इसको calculate नहीं कर सकते, क्या कह रहा हूँ, कि हम जिस तरह से energy को define करेंगे, उस तरह से हम calculate नहीं कर सकते, तो आप कभी उस रास्ते जाना भी मत, मैं define करता हूँ, आप देखो, हमने define किया ह तो देखो, इंटर एनरजी को डिफाइन करने के लिए हम क्या करते हैं एक सिस्टम बनाते हैं ये लाइन पता नहीं कब सीधी बनेगी घोर तपस्या करने पड़ेगी बगवान से बरदान लेना पड़े हैं लाइन सीधी बन जाए कभी नहीं बनती कहां परफेक्ट है मिड़ी लाइन के भी सीधी नहीं जाती है खेर छोड़ो, यह हमारे पास एक कंटेनर है जिसके अंदर गैस मॉलेक्यूल्स बढ़े है मतलब बेसिकली जो गैस मॉलेक्यूल्स है यही मेरा सिस्टम है एक त्येक सिस्टम है जब हम सिस्टम के इंटर नेजी को डिफाइन करने चलता है आप एक्स्टरनल फेक्टर्स को निल कर देते हो एक सिस्टम की जो मेंली इंटर नेजी होती है उसमें काइनेटिक एनरजी प्लस पोटेशर गी दोनों का हम कॉन्टूशन मान कर चलते है अब काइनेटिक एनरजी अपने आप में बहुत सारे तरह की हो सकती है ट्रांसलेशनल हो सकती है पढ़ाई आपने भी रोटेशनल हो सकती है वाइबरेशनल हो सकती है पोटेंशनल जी पोटेंशनल जी बहुत तरह की हो सकती है Potential G अगर मान लो, gas molecule के अंदर charge है, तो electrostatic Potential G हो सकती है, nuclear particle के अंदर nuclear energy काम कर सकती है, mass की वाज़े से gravitational potential energy काम कर सकती है, तो यह बहुत सारी की form of Potential G है, लेकिन हां, broad category में सारी kinetic energy, plus सारी Potential G को अगर आप मिला दो, तो जो energy बनती है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं internal energy बोलते हैं लेकिन ध्यान रखना हम internal energy में अगर देखे मान वज़े सिस्टम move कर रहा है तो बता है system move कर रहा होगा तो उसके पास कौन से energy होगी kinetic energy होगी हम system के movement को नहीं मान कर चलते हैं मतलब हम जब internet energy को define करेंगे तो हम क्या बोलेंगे कि system कहाँ पर होना चाहिए system must be at rest मतलब उसकी जो external kinetic energy है वो कितने होनी चाहिए zero मैं जस kinetic energy की बात कर रहा हूँ वो अंदर के molecules के kinetic energy है यह molecule translate कर रहा है उसकी kinetic energy यह rotate कर रहा है उसकी kinetic energy यह vibrate कर रहा है उसकी kinetic energy, मैं उस kinetic energy को consider नहीं करूँगा, जिसमें system move कर रहा है, तो जब हम internal energy को define करते हैं, तो सबसे पहली चीज़ हम system को कहाँ पर मान कर चलेंगे, rest पर, दूसरा, दूसरा हम बोलेंगे, कि यहाँ पर कोई भी external force नहीं होना चाहिए, एक्स्टरनल फील्ड नहीं होना चाहिए, मतलब इस पर कोई force नहीं लग रहा है, बहार से कोई pressure नहीं लग रहा है, system है ना, जैसे मान लो, यहाँ पर है, यहाँ पर gravitational field है, यह electric field है, इसके molecules electric field से interact कर सकते हैं, magnetic field है, मान लो, molecules, paramagnetic हैं, तो हम magnetic field से क्या कर सकते हैं, interact कर सकते हैं, तो उससे क्या होगा, system को बाहर से energy मिलेगी, अब जब system को बाहर से energy मिल रही है, तो क्या आप कभी system की खुद की energy major कर पाऊगे, नहीं कर पाऊगे ना, उसमेंशा क्या आएगी, error आएगी, टिक, तो इन इन दोनों चीज़ों को हम क्या करकर चलते हैं, restrict करकर चलते हैं, जब हम किसी system की internal energy define कर रहे हैं, तो पहली चीज, system move नहीं करना चाहिए, मतलब system rest पर होना चाहिए, और दूसरा, system पर कोई external force या field भी काम नहीं करना चाहिए, इन दोनों conditions के बाद, अब बताओ, इस system को क्या कई बाहर से energy मिल सकती है, नहीं मिल सकती है, तो अभी system के अंदर जो energy stored होगी, उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, इसकी internal energy बोलेंगे, बोलो बात समझ में आती है या फिर नहीं, ठीक है अब इससा आपको याद लिए रखना, अब समझो, मैं आपको basic logic सिखा रहा हूँ, कि हम energy को जब define करते हैं, तो हम किस चीज को measure कर रहे हैं, तो basically हम सिर्फ और सिस्टम के अंदर कितने energy stored है, उसको देखना चाह रहे हैं, हमें बाहर के energy से मतलब नहीं, अब इस condition में, system के अंदर, जितने भी possible types of energies होगे, जितने भी possible types, उन सबको आप add कर दो, तो आपको क्या मिल ज energy, जब मैं energy को U से denote करता हूँ, U या capital E, दोनों से इनको हम denote करता है, मैं generally U ही use करता हूँ, आपको books के अंदर exam में E भी लिखावा मिल सकता है, तो confused मोतो ना, तो देखो, अब U किसके एकोलोगी, U kinetic, मतलब जो भी molecules के पास kinetic energy होगी, plus U rotational kinetic energy, plus U vibrational kinetic energy, या फिर electrostatic, या फिर nuclear, और और भी जितने possible types हो सकते हैं, कुछ हमें पता है, और कुछ तो हमें पता ही नहीं होगा शायद, जो पता है, जो नहीं पता है, सब को add कर दो, उन सब को add करने पर अब इस system के पास जो खुद की energy होगी, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, उसकी internal energy बोलते हैं, त आपको definition रटनी बटनी नहीं है, आप सिंपल सा इसको define कर सकते हो, कि वैं, the system is at rest, and in absence of any external field, the sum of all possible kinds, all possible kinds of energies in the system is called its internal energy, और इस definition की बाद आप इसे लिख सकते हो, U kinetic plus U rotational plus U vibrational, electrostatic, nuclear, सारी के सारी को आप add कर दो, तो आपको system की overall internal energy मिल जाएगे, तेक, sorry, हाँ, आप बोलो क्या बोल रहो, सारी external field का है, वो होने चाहिए, वो ही न, खुद की जो energy, बस वो counter, अब देक, आप खुद समझे रो, definitions है, ये सब को calculate करके add करना possible नहीं, क्योंकि इनको तो हम जानते हैं, चलो, हो सकता कुछ energy forms ऐसे हो, जुनको हम जानते ही नहीं, और भी तो बहुत सरे type of interactions हो सकते हैं, तो क्या होता है, ये सिर्फ define करने के लिए है, हमने define कर दिया, ठीक है, अब इसको calculate अलग तरीके से करेंगे, कैसे करेंगे, वो भी मैं आपसे बात करता हूँ, लेकिन देखो पहले, अब ये सब definition मलगा आपको रटने ज़रूत नहीं है, simple, system के पास अपनी खुद की जो energy होती है, उसी को हम क्या बोलते हैं, उसकी internal energy बोलते हैं, क्या नहीं कर सकते हैं, हम internal energy की absolute value पता नहीं कर भाएंगे, क्यों मैं आपसे बोला, क्यों हम इन सब चीजों को count करके add नहीं कर सकते हैं, इसमें से कुछ हमें पता है, हो सकता है कुछ ऐसी forms जो हमें नहीं पता हो, तो हम आप मुझसे बोलो, इस chalk की internal energy बताओ, तो मैं आपको नहीं बता सकता हूँ, समझ में आरी बात आपको भी बोले, कि hydrogen gas की 5 degree Celsius पर internal energy बताओ, मैं नहीं बता सकता हूँ, तो मैं क्या बता सकता हूँ, वो भी मैं आपसे बात करता हूँ, तो हम discuss करते हैं इसके बाद properties of internal energy की, एक इंटरेनजी की कुछ characteristics होते हैं, जो हमें एक-एक करके discuss करते हैं, और discuss करते हैं, यह को characteristics of internal energy, तो बहुत important कुछ characteristics हैं, आप मुझे खुदी बताओगे, बताओ, भूल जाना आपको कुछ याद है पुराना, logic से बात करना, बताओ, इंटरेनजी एक extensive property होनी चाहिए है, intensive, क्यों? हाँ, simple है, देखो, यह एक system है, इसमें यह इतने gas of molecules हैं, चार, यह दूसरा system है, जुसमें इतने सारे gas molecules हैं, बताओ किस system के energy जादा होगी, क्यों? उसमें number of molecules क्या है, मतलब यह property amount of matter पे क्या करेंगे, depend करेंगे, अगर यह amount of matter पे depend करेंगे, तो बताओ यह कौन सी property होगी, extensive, तो पहली चीज़ जो आप लिखने वाले हो, तो यह दो, यह दो, फिर हम भूव करते हैं, आगे अपने second point पर, it is a state function, यह आपने सीखा था, state function आपने डिफाइन किये थे, तो आपने पहले state function से मिनने वाले है, internal energy हमारा एक state function है, और हम इस internal energy के, बेसिक मैं आप बता हूँ, आप यहाँ पे चार main state function बढ़ोगे, internal energy, entropy, gift energy और enthalpy, आप इन चारों में से किसी की भी absolute value पता नहीं कर सकते हो, तो आप दिखान रखना, इस चेप्टर में यह जीस काम मिलेंगे, कि हमारे पास जब भी कोई state function आएगा, हम उसकी absolute value पता नहीं कर पाएंगे, तो हम सिर्फ और सिर्फ क्या पता कर पाएंगे, उसके अंदर change, तिक, तो अगर हम देखें, change in internal energy, change in internal energy, बता हूँ किसे डिनोट करता है, डेल्टा यू से, और डेल्टा यू की value किसके एकोलोगी, यू final, minus u initial, अब देखो, आपने लिखा delta equal to u final minus u initial, तो यह जो delta u है, इसका sign positive भी आ सकता है, और negative भी आ सकता है, तो अगर delta u आया negative, less than 0, इसका मतलब क्या होगा, इसका मतलब होगा, internal energy of system, उस process में क्या हो रही है, decrease हो रही है, अगर delta u की value positive आ गई, तो बताओ, इसका मतलब क्या होगा, कि internal energy of system उस process के अंदर क्या हो रही है increase हो रही है यह भी आप बहुत important दिखान रखना कि यह एक state function है और हम internal energy के अंदर सिर्फ और सिर्फ क्या calculate कर सकते है change calculate कर सकते है बोले यहाँ तक कोई doubt समझ में आता है आपको चलब आप यह दो properties copy करो ऐसे को बहुत सारी properties नहीं दो ही main properties है उसके बाद हम यह देखेंगे कि हम internal energy को calculate कैसे करते है चलब तब सीखते हैं कि हम कैसे internal energy को calculate करते है समझने कोशिश करना थोड़ा सा पहले तो आपको थोड़ी सी यहाँ पर maths आनी चीए जो कि अभी आप लोगों ने इंटेक्शन डिफेरेंशन शाहिद पढ़ लिए और शाहिद नहीं पढ़ा हूँ तो आपको सिखाता हूँ कैसे होता है कैसे नहीं होता है देखो हमारे पास एक quantity है एक function है एक property कोई भी function है एक को हम अगर represent कर सकता है function of x and y क्या कर रहा है हम एक हमारे पास कोई quantity उसको हम एक function of x और y के terms में represent कर रहे हैं तो अगर हमने calculate करना है change in a change in value of a that is d a की value में हाँ calculate कर रहा हूँ तो देखो यह calculate करने के लिए हम थोड़ा partial differentiation का सहारा लेते हैं आपको याद है अपने differentiation में u into v वाला formula पढ़ा है क्या करते हैं एक बार हम u को constant लेते हैं और v का differentiation करते हैं और फिर हम v को constant लेते हैं और u का differentiation करते हैं करते हैं तो सेम उसी टाइप का formula है लेकिन partial differentiation की form में partial differentiation को denote कर लिए हम del sign use करते हैं तो देखो मैं क्या लिख रहा हूँ ध्यान से देखना आप मैं बोलूँगा कि अगर मुझे a की value में change निकालना है तो मैं बोलूँगा कि मैं पहले calculate करूँगा small very small change in a with respect to very small change in x at constant y समझ में रहा है यह अपने सीखा होगा यह बड़े change को दिखाता है यह उससे चोटे change को दिखाता और यह सबसे चोटे change को दिखाता है बहुत चोटा बहुत minute सा जो change होता है तो partial differentiation का सहारा हम ले रहे हैं आप language देखना है मैं जो दिख रहा हूँ अगर मुझे बड़ा change निकालना है या overall change निकालना है तो उसके लिए मैं इसको dx से multiply कर दूँगा कि गर x की value में छोटा change इतना है तो पूरी जब x की value change होगी तो उसका change कितना होगा इस से multiply कर दूँगा यह तो बताओ किस के respect में change आया x के respect में फिर जब मैं y के respect में change निकालूंगा तब मैं क्या लिखूंगा change in value of a with respect to change in value of y at constant x तो बहुत छोटा change आया तो जब value की value change dy से होगी तो बताओ total change कितना हो जाएगा into dy यह अपको याद नहीं रखना है यह अपको लिखना सीखना है ठीक है तो समझ में आगए चीज कैसे लिखी मैंने अभी अपने एक दो बार और लिखेंगे यूज करते हैं तो आपको और अच्छी तरह समझ में आ जाएगा तो अगर मेरे पास एक कोई x और y का function है तो मैं उसको इस तरह से use करते वे क्या कर सकता हूँ उसकी value के अंदर छोटा change d a calculate कर सकता हूँ सेम चीज मैं करने वाला हूँ internal energy के साथ किसके साथ internal energy के साथ अगर हम किसी गैस के लिए इंटर इनर्जी की बात करें किसी भी system के लिए इंटर्नल एनर्जी अब यह आपके लिए informative एक्सपरिमेंटल है इंटर्नल एनर्जी जो होती है this can be expressed as a function of function of volume and temperature आप इंटर्नल एनर्जी को volume और temperature के function की form में represent कर सकते हो कहने का अतलों जो मैंने यह उपर लिखा बता आप एक ही जाए क्या लिख सकते हो यू this you can be represented as a function of volume and temperature कर सकते हैं अगर हम यह कर सकते हैं तो हम यह भी कर सकते हैं बता हुने आप से क्या बोला इंटर्नल जी कैसा function होता है state function कैसा function होता है state function और हम इसके absolute value पता तो हम यहाँ पर भी क्या calculate करेंगे change तो अगर मुझे change calculate करना है change in internal energy that is du तो बताओ क्या लिखूँगा एक पर लिखूँगा change in value of u नहीं इसको रटने कुश्य मत करो language में बोल के लिखो change in value of u with respect to change in value of volume at constant temperature यह तो बहुत छोटा change आया तो overall change जब dv होगा तो इसमें change भी कितना हो जाएगा into dv और में आ रहा है plus plus दूसरा क्या लिखेंगे अब हम किसको constant मानके चलेंगे volume को तो क्या लिखेंगे change in value of internal energy with respect to change in temperature at constant volume into क्या लिखूँगा dv यह एक बहुत important equation जबको समझना है रटना नहीं है अब इसको बहुत simplified form के अंदर ले आएंगे लेकिन यह basic है देखो बहुत सारे लोग energy के direct formula लिखवा रहते हैं मैं भी लिखवा सकता था लेकिन फिर हम उससे पूछते की कहां से आया तो मैं आपसे बोलता कि याद कर लो तो मैं आपको origin से लेके चल रहा हूँ कि यह formula हम बना रहा है जो final formula है को बहुत बहुत simple है बस आप मेरे साथ चलते रहो यह equation आपको समझ में आता है चलो हम इस equation से internal energy calculate करना सीखेंगे अलग-अलग systems के लिए पहले हम बात करेंगे एक idle gas की फिर हम बात करेंगे solid liquid की और फिर हम बात करेंगे real gas के लिए हम कैसे internal energy वगरा calculate कर सकते हैं तब इसे copy करो और इसको हम और इसका operation करते है और देखते हैं कैसे अलग-अलग systems के लिए हम internal energy calculate करेंगे ठीक है चला हम copy करो है तो देखो केस मना रहे हैं सबसे बहुत हम calculate करने जा रहे है for an idle gas चलो जी एक बार हम दुबारा से उसी equation को लिखते हैं आपकी copy में लिखा है पर उसमें देखो मत कोशिश करो दुबारा से लिखने की तो आपसे क्या आगा कि change in energy हम calculate करना चाहते हैं du तो du का form क्या पना है हमने बुला u a function of volume and temperature तो इब गार हम लिखेंगे change in value of u with respect to v at constant temperature into dv plus दूसरा क्या लिखो गया बताओ change in value of u at constant temperature sorry with respect to temperature at constant v into dt ये अपना energy का basic partial differential की form में formula हो चुका है अब आप ध्यान दो एक idle gas के लिए किसके लिए एक idle gas के लिए ये वाला जो term होता है ना ये वाला क्या term है ये ये कितना होता है जीरो होता है बहुत important चीज जो आपको है पर ध्यान रखनी होगी that is for an idle gas क्यों होता है मैं अभी आ रहा हूं चिंता मत करो तिक कुछ भी अपना ऐसे बात नहीं करेंगे for an idle gas जब तुम आपको technical reason बता दूँ the internal energy is a function of temperature only इसका मतलब that is it depends on temperature only एक idle gas के लिए जो internal energy होती है वो सिर्फ और सिर्फ किसका function होती है temperature का function होती है और temperature पर depend करती है और volume पर depend नहीं करती है और इसी लिए and therefore del u by del v at constant t की value हम कितने लेकर चलते हैं 0 बात समझ में आ रही है समझ में क्या आ रही है दिख रहा है आपको कि हम नहीं लिख लिया है कि del u by del v at constant t कितना होता है 0 इसका technical reason तो है यह experiment reason क्योंकि experiment यह observe किया गया है कि किसी भी idle gas की energy सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ किस पर depend करती है temperature पर depend करती है पर मैं आपको इसको on paper भी explain कर सकता हूँ आप लोगों ने गैसी स्टेट पड़ी लिया है आप real gas idle gas कारे में जानते ही हो तो अगर मैं idle gas की बात करूँ तो बताओ idle gas की क्या property हो भी किस gas को आप idle gas बोल सकते हो ठीक है which follows pv कोलटो नाटी उसके लाब idle gas की और property बताओ जो बिलकुल आइडियल मतलब जो भगवान हो है कुछ भी मैं जरे जवाब मांगरी है जवाब दो idle gas की प्रॉपर्टी है जो आपको याद रखनी चाहिए हमेशा सबसे इंप्रॉइन प्रॉपर्टी वह ही होती है उसी के बैसे हम बात करते है idle gas के molecules के बीच में ना तो कोई attraction होता है और ना ही कोई repulsion होता है there is no interaction between the molecules of an idle gas तो अगर मेरे पास सपोज ही एक idle gas है ठीक तिश के molecules हैं बताओ इन molecules के बीच में ना तो कोई attraction है और ना ही कोई repulsion है इस gas की volume का मतलब क्या है? इस gas की volume का मतलब है इसके molecules की बीच में खाली space जो खाली जगे होते हैं molecules की बीच में उसी को हम क्या बोलते हैं इस gas का volume अब आप देखो, इस term का मतलब है इस term का मतलब है change in value of internal energy with respect to change in volume at constant temperature आपने अगर यहाँ पर temperature को constant कर दिया है तो बताओ gas का volume कैसे बदल सकता है गैस का volume बदलने के लिए क्या या तो molecules पास आएं या फिर molecules क्या जाएं दूर जाएं अब ना तो इनके बीच में कोई attraction है तो यह पास तो आने से रहे नहीं के बीच में कोई repulsion है यह दूर भी जाने से रहे तो इनका volume चेंज करने का तरीका जो था वो था temperature अगर आप temperature बढ़ाते तो molecules का integrity बढ़ती है और वो दूर भागते उनके बीच में spacing बढ़ती अगर आप temperature कम करते तो spacing क्या होती कम होती तो यहाँ हमने temperature constant रखा है अल्दो यहाँ volume constant नहीं तो अभी piston लगा सकते हो गर यह gas expand होगी तो piston बहार move करेगा compress करोगी तो अंदर move करेगा ठीक है तो temperature में ने constant रखा हुआ है और नहीं लगा रहे ना अपन external energy पिस्टल लागे छोड़ दिया है प्रेशर नहीं लगा रहे है अपन बहार से को इसके ऊपर जो प्रेशर है वो maintained इतना बस अपन आगे से प्रेशर नहीं लगाएंगे हम तो सरफ temperature का effect देखा है temperature यहाँ पर constant है अब अगर आप बोलते हो कि आपने pressure बढ़ाया तो यह तो external field आ गया है ना हम external की तो बात ही नहीं कर रहे है खुद से होना चाहिए internal की बात करें बहुत अच्छा आप लोग ने खुद ही अपने question का जवाब दे दिया है यह external एक्स्टन नहीं लगाया अपने pistol लागे छोड़ दिया है frictionless piston है यह maintained है यहाँ पर अभी मनलब दोनों साइट का pressure बराबर है उसके बाद हम इसको नहीं छेड रहे है बढ़ना आप फिर मैं अगर यह लिखता ना भी तो आप बोलते कि डबा क्लोज है volume कैसे बढ़ेगा उसलिए मैंने piston लगाया था खेर छोड़ो हटा देते हैं इसे नॉर्मल बात कर लें ठीक है तो बताओ क्या इस gas का volume constant temperature पर change हो सकता है तो जब volume change नहीं होगा तो बताओ इंटरनल जी कैसे change होगी इस term का मतलब क्या है change in internal energy with respect to change in volume तो जब volume change हो ही नहीं रहा है तो इसके energy भी change नहीं होगी और अगर energy change नहीं होगी तो इस term का मतलब कितना हो जाएगा 0 बुलाई बात समझ में तो किसी भी idle gas के लिए आपकी equation में ये जो term है del u upon del v at constant t इसको हम लोग कितना लिख सकते हैं 0 और अब आप देखो जैसी मैं इस term को 0 लिख रहा हूँ कितना लिख रहा हूँ? 0 लिख रहा हूँ तो क्या change बनेगा? अब मेरे पास formula बन जाएगा du is equal to del u upon del v, sorry यह अला term to 0 होई गया, क्या बनेगा? del u upon del t at constant v into dt बना? यह जो हम सारी correction कर रहे हैं यह भी 1 mol gas के लिए कर रहे हैं यह formula जो आया, यह भी कितने mol gas के लिए आया है? 1 mol gas के लिए आया है अब क्या करते हैं? यह जो term है, इस term को मैं एक नाम दे रहा हूँ वो नाम क्यों दे रहा हूँ? वो मैं आपको अब इस इन्फोर्मेशन लेना है आगे चल कर मैं आपको बताऊंगा जो हम first law के आस पास पहुँचेंगे क्यों मैंने इस term को यही नाम दिया? इस term को मैं नाम देता हूँ cv नाम दिया है, that is molar heat capacity at constant volume तो अब बताऊ, du की value कितनी हो गई? cv into dt कितने mol के लिए? 1 mol gas के लिए तो बताऊ, अगर आपके पास n mol of gas है बताऊ, du की value कितनी बन जाएगी? n cv into dt यह वो formula है, जो आपको याद रखना है कि cv idle gas के लिए change in energy का सिर्फ एक ही formula है that is n cv dt, बोला लिख सकते हो? कोई doubt है? समझ में आ रहा है हैं तक? चलो, अभी मैं इस term पे दुबारा हूँगा, पहले इसको अपन पूरा ख़तम कर लेते हैं यह तो क्या है? small change है dt change in temperature के लिए energy में change कितना है? du अगर मैं temperature को t1 से t2 ले जाओं, तो बताओ overall change कैसे calculate करूँगा? integrate करके, तो अब हमें अगर overall change in energy निकालना है तो इस equation को integrate करना होगा यहां से आप लिख सकते हो, कि the overall change in internal energy, that is delta u तो बताओ delta u के लिए किसके इको लोगी? integration of du integration of du किसके इको लोगा? integration of n cv dt बताओ limits कहां से का जाएगी? t1 से t2 अगर आप इसके limit लिखना चाहो, तो u1 से u2 लिख सकते हो तो इसे calculate करोगे, बताओ delta u is equals to क्या बनेगा? एक तो आप लिख सकते हो, u2 minus u1 तो इसको छोड़ दो के ज़रत नहीं है, equal अब बताओ, इसको integrate करूँगा मैं तो क्या n cv बहार आ जाएगा? depend करेगा मानलों, अगर cv temperature पर depend कर रहा है, तो क्या मैं उसे बहार निकाल सकता हो? नहीं निकाल सकता है न cv अगर temperature independent है, तो ही मैं उसे बहार निकाल सकता हो, तो एक idle gas के लिए तो आप निकाल सकते हो, idle gas के लिए cv temperature से dependent नहीं होता है, तो क्योंकि हम भी idle gas की बात कर रहे हैं, इसलिए मैं इसको temperature, मैं इसको बहार निकाला हो, integration से, n और cv बहार आ गया, बताओ formula क्या बनेगा? तो किसी भी idle gas के लिए, अगर आप उसका temperature बदल रहे हो, t1 से t2, बढ़ा भी सकते हो, कम भी कर सकते हो, वो अलग चीज है, अगर आप उसका temperature बदल रहे हो, तो बताओ उसके लिए change in energy का formula क्या होगा? n cv into t2 minus t1 होगा, कोई डाउट? समझ में आता है? जहांसे एक और क्यों, अगर आप देखना चाहों तो, if delta u is positive, बताओ delta u positive होगा, तो इसका मतलब क्या होगा? t2 will be greater than t1 होगा, यानि एक idle gas का temperature बढ़ाने पर उसके energy क्या होगी? बढ़ेगी, if delta u is less than 0, तो बताओ क्या होगा? t2 less than t1 होगा, और उस idle gas का temperature क्या हो रहा होगा? decrease हो रहा होगा, तो बहुत simple सी बात है, अगर आप idle gas का temperature बढ़ाते हो, तो उसके energy बढ़ेगी, या उल्टा बोल दो, अगर उसके energy बढ़ रही है, मतलब उसका temperature क्या हो रहा होगा? बढ़ र होगा, समझी माई बात, आपको सिर्फ यह formula रखना है, अब हम बाकी के लिए बनाएंगे, solid के liquid के, मैं पहले ही बता दू, उनके लिए भी यही formula एगा, 99% टाइम्स आप delta u का यही formula यूज़ करोगे, सिर्फ एक परसेंट केसे में integration वाला formula यूज़ करना करेगा, पढ़ेग है, क्योंकि यही में कभी वो पूछा नहीं गया है, इसी साल ऐसा हुआ, मैंने class में बहुत चलने चला के बताता है, एक topic और हो आया means के अंदर, तो इस पर भी question बनता है, जो आज तक कभी नहीं पूछा गया, लेकिन वो कभी भी पूछा जा सकता है, तो इसलिए तयार रह मैंने cv लिखा है, del u upon del t add constantly, उल्टा लिखे है, हाँ ठीक है, इसी को दर cv लिखा है, तो यह term कैसे आया हूँ भी मैं आपको आगे सिखाऊंगा, मुझे बस first लोग बता दूँ, उसके और मैं आपको इस चीज़ जरूर बताऊंगा, अभी आप देखो, इसका mathematical form समझने की कोशिस करो, ज्यान से देखना, रटना नहीं है, समझना है सिर्फ आपको इसको, मैं एक graph बना रहा हूँ between x and y, ठीक है, होगा कोई भी graph, ऐसा कुछ graph है, बता कर मुझे किसी भी point पर slope लिखनी है, तो slope का formula क्या होता है, उल्टा बना दे मैंने, यह x है, और यह y है, slope का formula क्य क्या होगा, dy by dx, होगा, या अगर मैं partial formula लिखना चाहूँ तो मैं इसको del y by del x लिख सकता हूँ, सही है, अब उदर देखो दुबारा, very good, क्या हो सकता है, एक graph का slope और ग्राफ किसके बीच मैंना चाहिए, यू और ट के बीच मैं, यानि, internal energy versus temperature graph की जो slope होगी, वो किसके बराबर होगी, cv के बराबर होगी, यानि, हम इस term को लिख सकते हैं, this term can be equal to slope of ut curve, तो जब आप, हाँ, जब आप internal energy और temperature के लिए graph बनाओगे, एक idle gas के लिए, तो cv किस चीज को denote कर रहा होगा, उस graph की slope को denote कर रहा होगा, और आपसे बोल दूँ, कि ये एक internal energy versus t का graph है, कुछ मानलो, ऐसा graph बना, और मैं आपसे बोलूँ कि t temperature पर इस gas की cv की value बताओ, तो आप क्या गरो, जिस point पर आपको cv बताना है, आप क्या गरो, ये कभी सीधी नहीं बनी, तो यहाँ से आप क्या गरो, एक line कीचो, आप कीच लेना, अरे वाँ, यहाँ से थोड़ी सी bend, इस line की slope निकाल लो, आपको क्या मिल जाएगी, cv की value मिल जाएगी, ठीक तो किसी given temperature पर आप cv की value calculate कर सकते हो, जिस temperature पर आपको cv के लिए निकाल ली है, उस point पर आप graph की क्या निकाल लो slope, उस से आपको उस gas के लिए cv की value मिल जाएगी, तो यह बहुत, बहुत, बहुत important है, आज तक जहीं में नहीं पूछा गया, और बहुत छोटी सी चीज है, mains में तो बड़ी प्यार से पूछा ज सकता है, कि graph बना दूँगा, ऐसे line खीज़ दूगा, और बोलूगा, बता उसकी slope किसको represent करती है, तो ut graph की जो slope है, वो किसको represent करती है, cv को represent करती है, को दिखकत, समझ में आते हैं आपको बात हैं तक, तो यह थी अपनी पहली term, internal energy, और हमने इसको किसके लिए calculate करना सिखा, एक idle gas के लिए calculate करना सिखा, सिंस मैंने आपको इसका formula बता दिया है, तो अब मैं आपको इसकी unit भी बता दूँ, वो भी बहुत important है, तो देखो, idle gas के लिए delta U का formula क्या बना बताओ, ncv delta T, और जो इसकी unit है, unit of internal energy, वो हम generally use करते है, किलो जूल पर मोल, यह इन्टर जी का हमे तो इसकी unit है, जो हम लोगो कभी कभी काम में लेनी पड़ेगी, अभी unit conversion मैं आपको आगे सिखाऊंगा, अब हम इसके पर numericals नहीं कर रहे हैं, अब हम सरफ formally derive कर रहे हैं, numericals हम एक साथ करेंगे, जब हम first law पढ़ लेंगे, कौन सा law पढ़ लेंगे, first law है न, तब numericals की बात क रहे हैं, तो यह तुछी सिर्फ किस के लिए, idle gas के लिए, अगर second case, for solids and liquids, तुरे को solids, liquids के लिए कैसे define करते हैं, ध्यान देना, अगर कोई process हो, जैसे बात करो, gas, liquid, solid, बताओ, सबसे आदा compressible कौन होता है, gas, expendable भी कौन होता है, gas, तो जब किसी process में solid or liquid होते हैं, उनके volume में change almost क्या होता है, negligible, क्योंकि solids और liquids क्या होता है, almost incompressible होता है, तो अगर वो almost incompressible है, तो आप उसको किसी भी process में डाल दो, उसके volume में आपको कोई significant chain नजर नहीं है, इसी चीज़ का हम फाइदा उठाते हैं, और अपने formula को वापस से transform करते हैं, बताओ, net change in internal energy का formula क्या था, du is equal to del u upon del v at constant t into dv plus del u upon del t at constant v into dt, यह पर लिख सकते हो, कि since solids and liquids are almost incompressible, तो आप इनको किसी भी process में डाल दो, इनके लिए volume almost क्या रहेगा, constant, बताओ अगर volume constant रहेगा, इसका मतलब dv की value कितनी हो जाएगा, जीज़ वह दीवी क्या होता, change in volume, अगर volume constant है, तो change in volume कितना आएगा, बताओ जैसे ही यह आपने value डाली, तो यह term 0, यह term 0 होते है, फिर से वाला term गायब हो गया, बताओ जैसे यह term गायब हुआ, अब इंटरेल जी का formula क्या बना, फिर से घ्यूम फिल के वही formula बन गया, कि du के value किसके को बन गई, del u upon del t at constant v into dt, बस यह कहाँ पर है valid, पर हमने condition कौन से लिए constant volume, तो solid liquid के लिए, since volume हमेशा constant होता है, तो du के value किसके को लोगई, del u upon del t at constant v into dt, बहुता समझ में आ रहा है, बताओ इस term को मैं क्या लिख सकता हूँ, फिर से cv, cp cv सिर्फ gases के लिए define नहीं होती, वो solids के लिए define होती और liquids के लिए define होती, तो du की value आप फिर से क्या लिख दोगे, cv into dt, लिखोगे, बताओ, overall change के लिए क्या करना पड़ेगा इसको, ये 1 mole के लिए, तो अगर हम n moles के लिए बात कर लें, वो भी लिख लो, तो du का formula क्या बन जाएगा, n cv into dt, और अब अगर आपको overall change निकालना है, तो आप delta u लिखोगे, क्या integration of n cv into dt, from temperature t1 to t2, अब मैं देखो, cv को integration से बाहर नहीं निकाल रहा हूँ, क्यों? क्योंकि generally solids और liquids का cv किस पर depend करता है, temperature पर depend करता है, अब ऐसा हो सकता है, कि वो temperature पर depend ना करें, जब नहीं करेंगा, तो बता हूँ क्या करेंगे? बाहर निकाल लेंगे, तो ऐसा करते हैं, दो case बना लेते हैं, और क्या है? आपना case बना के, discuss कर लेते हैं, if cv is independent of temperature, बताओ, जैसी independent होगा, आप ncv को बाहर निकाल लोगे, देको delta u का फिर से वही formula बन जाएगा, क्या ncv into t2 minus t, आपसे बोला, चाए गैस हो, चाए solid हो, चाए liquid हो, 99% cases में आप यही formula यूज करोगे, लेकिन अगर cv temperature पर depend कर रहा है, तो तब आप क्या करोगे, फिर आपको और कुछ नहीं कर सकते, फिर तो आपको integration ही करना होगा, cv dt का, cv की जो भी value होगी, आप यहाँ पर रखोगे, मालों मैंने आपसे बोल दिया, कि एक solid के लिए cv के value है 5t, है ना, अब देखो cv temperature पर depend कर रहा है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, cv के लिए यहाँ रखनी पड़ेगी, तो आप लिखोगे n 5 into t dt, तो मालों मोल्स हैं 2, तो 2 को तो आपने बाहर निकाल लिया, 5 को बाहर निकाल लिया, 10, t1 से t2 limit लगा दो, बताओ, t का integration क्या बनेगा, t2 by 2, यहाँ limits रखते हमको क्या करना पड़ेगा, solve करना पड़ेगा, तो इनमें calculation बहुत जादा होती है, इसलिए जेई में आपसे most of the times, मतलब chances ही नहीं होते हैं कि इससे question पूछा जाए, पूछेगा तो यहीं से पूछेगा, पूछेगा तो छोटी सी value देकर ही पूछेगा, तो आप उसको integrate कर सकते हो, और तब तक तो आप maths में इतना integration पड़ चुके होंगे, कि यह आपके लिए लल्लू सी चीज़ होगी, कौन सी चीज़ होगी, लल्लू सी चीज़ होगी, तो इसके आपको चिंता ही नहीं करनी है, focus आपको भी करना है इस formula के पूपर, तो चाहिए idle gas हो, चाहिए solid liquid हो, सबके लिए internal is change कर लिए की formula है, du is equal to n cv dt, और इसको integrate करके लिए खोगे तो n cv delta t, आई बास समझ में, अब कौन बचा, idle gas होगी, solid liquid होगी, अब कौन सी gas बची, real gas, real gas के लिए formula क्या होगा, real gas के लिए formula हम direct derive नहीं कर सकते हैं, वो अपने को calculations करनी पड़ेगी, तो वो अपने syllabus में नहीं है, लेकिन वो जो हमने equation पड़ा, ये वाला, इसको हम real gas के लिए analyze जरूर करेंगे, लेकिन हम आज नहीं करेंगे, वो हम लोग करेंगे, अपने next lecture में, वहाँ पर आपको चीज सीखने हैं, आपको real gas के लारे में, वो मैं बताऊंगा, बस वो ही आपको ध्यान रखना है, तो आज का lecture बहुत important है, आद में आपको एक बहुत important term सिखा है, internal energy, यह आपको सब कुछ याद नहीं रखना है, ठीक, जो याद रखना है, वो सिर्फ इतना सा है, यू एक extensive property है, internal energy, एक state function है, और delta U का formula क्या होता है, N, C, V, delta T होता है, बाकी सब चीज़ आपको समझ नहीं थी, समझते जाओ, भूलते जाओ, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, काम में आपको सिर्फ यही चीज आएगी, मिलते हैं next class, बात करते हैं real gas की, और इसके वाद हम मिलेंगे अपने दो और नए functions है, जिनका नाम है heat and work, कैसा हम heat and work को define करते हैं, कैसा इनको calculate करते हैं, और इसके वाद हम बात करेंगे first law of thermodynamics की, तो मिलते हैं next lecture और यहाँ से आगे continue करते हैं, लो students, देखो हमारे chapter thermodynamics के अंदर, हम लोगों ने अभी तक internal energy को cover किया था, last class मैंने बात कीती कि internal energy क्या होती है, कैसे हम से define करते हैं, तो मैं दो चीसी कीती है कि define करने का तरीक अलग होता है, और calculate करने का तरीक अलग है, तो मैं लोगों ने इंटर जी के अंदर change calculate करना सीखा था, यह ने सीखा था कि internal energy कैसे property एक, extensive property और साथ ए साथ यह कैसा function है, state function, very good, बहुत बड़े है, path function है, state function हम इसके अंदर क्या calculate कर सकते हैं, change, delta u, तो मैं लोगों ने delta u का formula पी सीखा था, आपको पताया था कि किसी भी system के लिए में इंटर जी को किस फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं, as a function of volume and temperature, तो आपको से बहुती अजीब सा फामला पी से खाया था, that was using partial differentiation, क्या था बताओ, small change in u with respect to small change in v at constant t into dv plus, very good, t at constant volume into dt, फिर इसको हमने transform किया था, हमने तीन चीजों के लिए बात किती, एक तो हमने बात किती किस के लिए, idle gas के लिए, तो आइडल gas के लिए हमने क्या कहा था, तो volume constant थोड़ी होता है, idle gas के लिए क्या होता है, ये वाला term क्या हो जाता है, जीरो, क्यों? क्योंकि idle gas के लिए, internal energy सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ किस पर depend करती है, temperature पर, वो volume का function होती नहीं, तो अगर volume change नहीं होगा, तो ये term क्या होगा, आपका zero, और फिर हम इसे आडराइव किया था, हमने बोला था, कि du का जो formula बनता है, अगर आपको overall change निकालना है, तो आप इस equation को integrate करोगे, और ये किसके एक वलाएगा, एन CV into delta T, ये फिर आप delta D के लिए लेख सकते हो, T2 minus T1, फर्दर, जब हमने solids और liquids के लिए बात की थी, तो हमने क्या बोला था, कि वह जब आपका solids और liquids है, सिंस ये almost incompressible होते हैं, तो किसी भी process में इनका volume almost क्या रहेगा, constant, तो इनके उपर हमेशा constant volume की condition valid होती है, और उस case में हम DV को कितना लिख सकते हैं, जैसे हम DV को 0 लिखेंगे, पताव फिर से DU का formula क्या बन जाता है, integration of nCVTT, जैसे कि मैं आपको बताया, idle gas के लिए तो CV temperature पर depend नहीं करता है, लेकिन solids or liquids के लिए CV temperature पर depend कर सकता है, अब आपको question के इसाब से चलना होगा, अगर CV independent है, तो हम इसे बाहर निकाल लेंगे, और अगर CV temperature पर depend करता है, तो उस पहली को यहां रखके, फिर हमें क्या करना पड़ेगा, इंटेग्रेट करना पड़ेगा, तो ultimate जो चीज हुई, जो conclusion था हो सिर्फ इतना सदा, कि यही delta U का formula है, 90% cases में आप इस formula को यूज करोगे, 99 गुला था last class वैसे मैंने, बढ़ा, अब दोनों को include करने, तो 90% cases में दोनों के लिए ही ये formula काम में आएगा, बाकि 10% cases में आपको integrate करना पड़ सकते हैं, तो हम आगे चलेंगे, निमेरिकल पार्ट में इंटर करेंगे, तो ये चीज़ें भी मैं आपको use करके सिखांगा, ठीक, next आज हमें बात करने ही किस के बारे में, real gas के बारे में, आडल के लिए कर लिया, अब बात करते हैं, real gas के बारे में, real gas के लिए हम कैसे change in energy calculate कर सकते हैं, तो यहां में formally discuss नहीं करने हैं, वो आपके slayvus में नहीं है, और आपको सिर्फ अभी एक चीज़ का sign discuss करना है, तो देखो, heading डालो अपने शायद ये third part होगा, that is for a real gas, ठीक है, तो चाहिए कोई साभी system हो, चाहिए idle gas हो, चाहिए real हो, चाहिए solid हो, चाहिए liquid हो, जो change in energy का formula है du, वो किसके equal है, del u by del v at constant t into dv, plus del u by del t at constant v into t, बनेगा, हमें basically discuss करना है इस time को, पर यह जो आपका term है, यह क्या है, del u upon del v at constant t, इस term का real gas के लिए, अलग-अलग conditions में sign क्या होता है, अलग-अलग होता है, तो वो sign क्या होगा, बस आपको यह पताना, यार रटना नहीं पड़ेगा आपको, जो यार रखने चीज़ों बहुत आसान है, पर आप पहले समझो, इस term का sign आपको पता होना चाहिए, अलग-अलग conditions में, तो हम इसके sign को discuss करने, इसके sign को discuss करने से पहले, आपसे बहुत छोटी चीज़ डिसकस करता हूँ, इशाद आप लोगों को आती होगी, नहीं आती हो तो कोई बात में, आप इसे ध्यान रखना, देखो, जब भी कभी किसी system में, attraction forces exist कर रहे हैं, attraction forces dominate कर रहे हैं, तो बताओ, system के energy पर क्या effect पड़ेगा, उसके energy बढ़ेगी या फिर कम होगी, ऐसे नहीं बात कर रहे हैं, आपन ऐसे बात कर रहे हैं कि, जिसे चार पार्टिकल हैं मेरे पास, इनके बीच में attraction forces dominate कर रहे हैं, repulsions के उपर, तो बताओ, इस system की energy पर आप क्या comment कर सकते हैं, increase होगी, क्यों? तो हम यह बात तो नहीं कर रहे हैं, कि हमें अलग करने के लिए नहीं चाहिए, हम तो system की energy की बात कर रहे हैं, बढ़ेगी कम होगी, क्यों? हाँ, very good, बढ़ेगी सिंपल जी बात है, जैसे ये पांच molecules में attractions हैं, और यही पर ये पांच molecules हैं, जिनके बीच में repulsive forces हैं, बताओ, कौन सा system ज़्यादा stable होगा? कौन सा system ज़्यादा stable होगा? जहां attractions हैं, तो जहां attractions हैं, वो system ज़्यादा stable होगी, उसके energy क्या होती है, उतनी ही कम? जो system जितना कम stable होगा, उसके energy क्या होगी, उतनी ही ज़्यादा. यह चीज़ आप ऐसे physics में सीखते हैं, आपने work power energy पढ़ लिया है, वहाँ पर आपने सीखा होगा, कि जब भी attraction forces, attraction forces की वज़ए, system के energy कम होती है, और repulsive forces की वज़ए हमेशा क्या होती है, system के energy क्या होती ही, increase होती है. तो सबसे पहले आप कोई चीज़ ध्यान रखनी है, कि attraction decreases the energy of system, और जो repulsions होते हैं, वह क्या करते हैं, increases the energy of system. पहली चीज़ तो अब ध्यान रखने, जहां पर भी attraction forces होंगे, वहाँ system के energy क्या हो रही होगी, decrease हो रही होगी, और जहां पर भी repulsive forces काम कर रहे होंगे, वहाँ पर system के energy क्या हो रही होगी, increase हो रही होगी. बोले हाथ तक कोई डाउट है? यह समझ में आता है अपने को. अब हम बात करते हैं, रियल गैस की. बताब रियल गैस और इडल गैस में क्या डिफरेंस होता है? उसके अलावा प्रॉपर्टी के रेक्टरिस्टी, अब कंडिशन ही होती है कि अब कंडिशन ही होती कि अट्राक्शन्स डॉमिनेट कर रहे हैं या फिर रिपल्शन्स डॉमिनेट कर रहे हैं. अब हमको केस बना के डिस्कस करना पड़ेगा. तो इसमें हम केस वन बना रहे हैं. केस वन. वेन अट्राक्शन्स डॉमिनेट. तो हम एक रियल गैस की बात कर रहे हैं, में देख रहे हैं कि जब attractions dominate करते हैं तो क्या होगा ठीक है अब attractions dominate करने के बाद भी हम यहाँ पर दो cases और बनाएंगे ठीक एक या तो अपकी gas expand हो रही हो या फिर अपकी gas क्या हो रही हो compress हो ठीक है अभी कर चलता हूं वापस से case number first expansion gas का क्या हो रहा है expansion हो रहा है तो अपने एक छोड़ा सा diagram बना लेते हैं expansion को denote करने के लिए यह अपके परस एक cylinder है इस cylinder में हम क्या करते हैं piston fit कर लेते हैं और यहाँ पर gas fill कर देते हैं तो यह आपने gas fill कर देते हैं अब बहुत ध्यान से समझ रही कोशिश करना आप समझो के तो अब कुछ भी रटना नहीं पड़ेगा यह जो gas आपने यहाँ पर fill की है बताओ इस gas में कौन से forces dominate कर रहे है attraction forces dominate कर अब मैं करता हूँ जब गैस को expand कर रहा हूं तो प्रिस्टन किदर मूव करेगा बाहर की तरफ ठीक है तो मानले आपका प्रिस्टन मूव करके यहां कर यहां आगया इस तरह से आगया बताओ जैसे पिस्टन बहार आएगा बताओ द्यूरिंग expansion gas के molecules के विच में space बढ़ेगा या कम होगा बढ़ेगा ठीक तमसिपल जाद बोल सकते हैं कि जब expansion होगा बताओ गैस के volume पर क्या effect बढ़ेगा इंक्रीज होगा बताओ गैस का volume बढ़ेगा तो gas के molecules के बिच में space भी क्या होगा मतलब यह मतलब जो space है यह distance बोल लेता हूं रादर में distance between molecules this also increases but the distance between molecules बढ़ेगी तो क्या होगा attractions पर क्या effect बढ़ेगा बढ़ेगे या कम होंगे सोच समझ के answer देना बढ़ाओ यह molecule यहां आता है और अब यहां पहुंच गया attraction force बढ़ेगा या कम होगा obviously कम ही होगा तो आपने सीखा यह मतलब है इसमें मैं ऐसे बोल दो कि सोच समझ के answer देना वह मैं आपको फासाता हूं ऐसे ही तो molecules के जो distance बढ़ रही है तो obviously बात है attraction क्या हो रहा होगा कम हो रहा होगा तो में चीज़ है कि attraction decrease हो रहा है बोले हाँ तक कोई doubt अब आप मुझे बताओ एक system में अगर attraction कम हो रहा है तो उसकी energy पर क्या effect पढ़ेगा क्या हो रही होगी बढ़ रही होगी क्यों बढ़ रही होगी हमने बोला कि जब attraction dominate करता है तो system के energy यह होती है decrease होती है तो जब attraction खुद कम हो रहा होगा तो मताओ system के energy पर क्या effect पर रहा होगा वह बढ़ रही होगी बोला समझ में आरी बात इस चीज़ में doubt गया आपको सिंपल्स आफ अंडाइक एक अट्राक्शन फोर्स डिक्रीज हो रहा है इसका मतलब एनर्जी ओफ सिस्टम विल बी इंक्रीजी होगा और बताओ अगर एनर्जी इंक्रीज हो रही है तो डी यू का साइन पॉजिटिव आएगा या नेगेटिव आएगा डी यू के जगर डेल यू लिख लेता हूँ पॉजिटिव आएगा बढ़ रही है ना एनर्जी अगर बढ़ रही है तो डेल यू का साइन क्या आएगा पॉजिटिव अच्छ एक और चीज़ डेल यू बाइड डेल वी अट कॉंस्टेंट टी तो देखो जब अट्रेक्शन फोर्स डॉमिनेट कर रहे हैं और आप एक्स्पेंशन करवा रहे हो तो डेल यू भी पॉजिटिव है बताओ डेल वी भी पॉजिटिव है इसका मतलब यहां से बोल सकते हैं देर्फोर डेल यू अपोन डेल वी अट कॉंस्टेंट टी विल बी पॉजिटिव दूरिंग एक्सपेंशन समझना रहा है एक्सपेंशन के टाइम पर डेल यू अपोन डेल वी का साइन कैसा होगा पॉजिटिव जब जब कॉंसे फोर डॉमिनेट कर रहे हैं attractive forces डॉमिनेट कर रहे हैं छापें फिर बात करते हैं second case की जब क्या हो रहा होगा compression हो रहा हो चलो फिर देखते हैं second case that is compression की compression में क्या होगा वैसे तो आप साइन खुदी प्रेडिट कर सकते हो लेकिन फिर भी हम डिस्कस करते हैं तो कंप्रेशन के लिए फिर से हम सिलिंडर बनाता है उसमें पिस्टन लगाते हैं और गैस फिल करते हैं सारे काम से भी में करने पड़ेंगे यह लग गया पिस्टन और यह घर गया आपकी गया अब बताओ जब केस तो ही कि अट्रैक्शन फॉर्स ही डॉमिनेट कर रहे हैं तो यहां पर अभी भी कौन से फॉर्स काम कर रहे हैं अट्रैक्शन ही काम कर रहे हैं अब बताओ जब अट्रैक्शन होगा तो पिस्टन अंदर के तरफ मूव करेगा बताओ गैस के वॉल्यूम पर क्या एफेक्ट पड़ेगा सिंपल सी बात बूल सकते हैं कि बाई ड्यूरिंग कंप्रेशन वॉल्यूम डिक्रीजेस बताओ वॉल्यूम डिक्रीजेस होगा तो डेल वी का साइन कैसा हो जाएगा डेलिन डिक्रीजेस होगा तो इनेर्जी का क्या होगा सब्सक्राइन गेले अध्यक्रणियूं एक क्वेह कर रहना है। अभी इतने डिस्टेंस helping डिस만 अर्पर लिटीन क्या çुगे और बरें घ्रॉत्व रीदियन अनुद सकते हैं पार्पार्फिоз अब जो गार जो कपता है तो सिस्टेम के अनरज तो हम क्या बोल सकते हैं कि energy will decrease, अब बता जो energy decrease होगी तो del u का sign कैसा आएगा, negative आएगा, कैसा आएगा, negative आएगा, ठीक, तो बस अब आपने क्या कर लिया है, ये देख ले, compression के टाइम पर del v negative है, del u negative है, बता फिर से del u upon del v का sign कैसा आजाएगा, positive, ये term negative, ये term भी negative, negative upon negative कैसा हो गया, positive, इसका मतलब del u upon del v will be positive during compression also, तो काम की बाद, छोटी सी, आपको हमेशे के लिए याद रहेगा, अगर आप सब्सक्राइब, सर्फिस सर्फिस से चलोगे, हाँ मैंने बता दिया, आपने देख लिया, तो फिससे आपको फाइदा नहीं होने वाला है, मैं जी इतनी चीज़ें आपको elaborate करके बता रहा हूँ, एक एक point समझा रहा हूँ, उसका मतलब यही कि एक बार आपको उसकी feel आजाए, तो आप उसक सकते हूँ, अगर attraction के लिए चीज हमेशा positive आ रही है, तो repulsion के लिए हमेशा कैसे आने चाहिए, negative, क्या जरूरी है, चलो देखते है, negative आती है, या फिर नहीं आती है, तो देखो case two, when repulsions dominate, जो repulsive forces dominate करते हैं, तब क्या होता है, वो हम लोग discuss करते हैं, तो फिर से दो case बनाओ, पहला case expansion का, ठीक है, अब देखो, कहानी same है, जो करते हैं, दोनों को साथ मिले लेते हैं, जादा बड़ा column राने, लिखना तो सारा ही बढ़ेगा, है, चलो देख लेते हैं, expansion, ठीक है, मैं diagram नहीं बिना रह तो during expansion, क्या होगा, वोल्यूम विल इंक्रीस, ठीक है, अब बता जब वॉल्यूम इंक्रीस होगा, तो डेल वी का sign कैसा आएगा, positive, तो डेल वी तो होगया, positive, सही है, आगे बताओ, distance क्या होगी, distance between molecules will increase, सही है, बताओ, molecules के जब डिस्टेंस बड़ेगी, तो repulsion पर क्या effect पड़ेगा, बढ़ेगा या कम होगा, बढ़ना चाहिए क्या होता है, बढ़ेगा या नहीं हो, बढ़ेगा, यह होता है, आंसर तो, चाहिए तो फिर वोई डिलेमा आ गया न, कि मुझे समझ में नहीं आ रहा, simple सी बात है, कम होगा, अब दो चीज़ी यह रखें, इनकी बीचे रिपल्चन है, तो मिनको दूर कर दो रिपल्चन क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, इस मतर नहीं इतना सोचना पड़ेगा, तो बताव रिपल्चन क्या होगा, रिपल्चन विल डिक्रीस, बोले या तक समझ में आ रह क्यों? क्योंकि जब रिपल्चन जादा होता है, तो एनर्जी बढ़ती है, हमने क्या हो जब रिपल्चन डॉमिनेट कर रहा है सिस्टम में, तो एनर्जी क्या होगी, बढ़ेगी, तो जो रिपल्चन कम हो रहा है, तो सिस्टम की नर्जी क्या होगी, कम, आपने इसको ऐसे से रिलेट करो दो लोग जिनमें लड़ाई हैं बहुत तेज़ कट्टर दानी दुश्मन हैं दोनों पास पास बैट है तो अब विस्वाद लड़ेंगे चलाएंगे जब दूर चले जाएंगे तो क्या होगा रिपल्शन कम हो गया तो उनकी जो लड़ाई हो भी क्या होती जा तो डेल यू का साइन कैसा होगा रिपल्शन कम होगा तो एनरजी भी सिस्टम की क्या होगी कम जो रिपल्शन बढ़ेंगे तो सिस्टम की नरजी क्या होती है बढ़ती है तो रिपल्शन कम हो रहा है एनरजी कम होगी डेल यू का साइन कैसा होगा नेगेटिव अब आप द आरी बात समझ में तो जब एक real gas के लिए आप compression करवा रहे हो और repulsion's dominate expansion करवा रहे हो repulsion's dominate कर रहे हैं तो del u by del v का sign कैसे आएगा negative आएगा बात समझ में आती है बात समझ में आती है तो हम बनाते हैं second case जब क्या हो रहा होगा compression हो रहा होगा आओ देखते हैं compression के time क्या होगा हाँ जी बताएं compression के time volume क्या होगा टिक तो जब हम compression की बात कर रहे हैं तो volume will decrease होगा अब बताओ volume decrease होगा तो del v का sign कैसा होगा negative सही है बताओ volume decrease होगा तो distance between molecules क्या होगी distance will decrease अब मैं direct लिख रहा हूँ बताओ distance decrease होगी तो repulsion पे क्या फरक पड़ेगा बढ़ेगा repulsion will increase बताओ repulsion बढ़ेगा तो system की energy पे क्या effect पड़ेगा system की energy will increase और बताओ जब energy बढ़ेगी तो del u का sign कैसा होगा positive फिर से देखो यहाँ del u का sign कैसा positive यहाँ पर del v का sign कैसा negative इसका मतलब again del u upon del v at constant t जो होगा वो फिर से कैसा होगा negative अलो समझ में आ रहा है तब जब repulsion's dominate करें तो जब हमने predict किया था वो बिलकुल सही है जब attractions dominate करते हैं तो चाहे expansion हो रहा हो चाहे compression हो रहा हो इस term का sign कैसा आएगा positive और जब repulsion's dominate कर रहे हैं तब चाहे ट्राक एक्सपेंशन हो चाहे compression हो इस term का sign हमेशा कैसा आएगा negative तो जो रियाद रखने वाली बात है वो बिलकुल छोटी सी है कि यह जो मेरा term है झाहे तो बिल U upon बल V at constant T will be positive when attractions dominate whatever be the process either it is expansion or compression it does not matter or similarly it would be negative when repulsion dominate तो case चाहे expansion का हो case चाहे compression का हो इस term का sign fix रहेगा अगर attractions dominate कर रहे हैं तो यह positive है repelutions dominate कर रहे हैं तो यह negative है आपको सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ यह चीज़ याद रखनी है वो सब आपको समझाने के लिए था I hope आपको यह सब समझ में आ गया फोका है अगेन अगर मैं summarize करूँ तो आपको change in energy का एक simple सा formula याद रखना है that is n cv delta t for most of the cases और कुछ cases में आपको n cv dt को integrate करना पर सकता है copy करो एक दो छोटी मूटी बात और करने इसके वारे में फिर आप move करेंगे अपने दो अगले terms पे that is heat and work क्या होते हैं कैसे होने calculate करते हैं बगेर बगेर आप ये box copy करें और बस इसे ही याद रखें हो गया चला एक बहुत छोटी सी और important चीज जो में एक और याद रखनी है आपको और विसकों आगे दुबारा एक और बार प्रूव भी करेंगे हैं जो हम लोग first law of thermodynamics पढ़ लेगे ठीक है तो यह भी बहुत important चीज है बहुत important आप देखो मैंने आपको एक formula सिखाया था कि अगर आपके पास molar heat capacity किसी gas की cm है तो मैंने आपको एक formula सिखाया था heat exchange का याद है हाँ वेरी गुड बहुत अच्छा एन सी एम इंटू डेल्टा टी ठीक है अब अगर हम बात करें कि मुझे किसी की molar heat capacity पता है molar heat capacity ध्यान से सुनना at constant volume तो बताओ constant volume पर cm का में लोग क्या लिखते हैं cv बताओ इस case में अगर मैं आपके सामने formula पोचू heat exchanged at constant volume कौंसा volume constant volume तो बताओ constant volume पर system जो heat exchange करेगा उसका formula क्या होगा वरी गुड वो क्या वन जाएगा n cv delta t अगर हम दिमाग पर थोड़ा सा ज़र डालें यह n cv delta t किसका formula होता है किसका delta u that is change in internal energy का बोलो होता है तो यहां से अगर मैं इन दोनों को relate करूं तो मेरे पास एक बहुत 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 important relation आ गया है that is heat exchanged at constant volume जिसको मैं qv बोल रहा हूं बता हूं हमेशा किसके इक वलाएगी डेड़ ड़क तो यह बहुत important relation है अपने बहुत जादा काम में आएगा कई बार अगर आप कोई चीज़ पता है तभी आप question कर पाऊगे तरवाज़ आप question को हाथ भी नहीं लगा पाऊगे तो कभी भी कोई system constant volume पर जो heat exchange करेगा बताओ वो हमेशा किसके equal होगी उसके internal energy में change के बराबर होगी एक system मैंने ये formula से proof कर दी है next इसको मैं दुबारा proof करके दिखाऊंगा आपको जब हम first law of thermodynamics पढ़नेंगे तो यह आता है तो यह था अपना एक और बहुत ही important term जिसका ना क्या होती हीट कैसे मैं उसे define करते हैं क्या होता है work कैसे मैं से define करते हैं और calculate करते हैं तो अपर heading डाले heat and work और मैं उसमें सबसे पहले आप से discuss करने वादा हूँ heat तो सबसे बेसिक definition heat क्या होती है तो मैं आपको बताया था heat और work दोनों ही क्या है mode of transfer of energy simple it is the mode of transfer of energy energy दो ही forms में transfer हो सकती है either in the form of heat और in the form of work second चलो second point जो आपको धाना रखना हो तो heat क्यों flow होती है concentration में difference क्यों हीट heat कहां से कहां flow होती है तो पड़ा योगा बच्पन से लेकर आश्ट क्या हायर अरे heat कहां से कहां flow होती है तो फिर heat कहां से हाई temperature से हमेशा का फ्लो होती है low temperature गरम चीज से 10 डिजीज में जाती ही हमेशा तो क्या होता है heat flows basically heat flows due to temperature difference यह तो basic चीज है जो आपको पता ही होगी तो रिकॉल नहीं होई है एक्दम से मैं पूछ लिया इसलिए तो यह होता है आप थोड़ा सान क्या पूछले एक दम से खेर यह भी आप जानते हो कि हाई टेम से कहां फ्लोती हीट अमिशा लो टेम से रहा है तो वह मैं यह पर डिसक्स नहीं कर रहा हूं वह यह चीज है कि मैंने आपको यह फॉमले सिखाए थे लिगो हीट एक्सचेंज कोई भी सिस्टम जो हीट ले रहा है या फिर दे रहा है उसका फॉमला क्या होगा है तो हीट एक्सचेंज को मैं बोलता हूं क्यों मैंने आपको तीन तरह की हीट केपैसिटी सिखाई थी अगर आपको थोड़ा बहुत याद हो तो एक तो सिखाइती मैंने C, एक मैंने सिखाइती S और एक मैंने सिखाइती CM बता जो आपको heat capacity पता होती है तो आप heat exchange कैसे calculate करते हो C into delta T यह formula आपको याद रख लिए बस जब सिर्फ heat capacity पता है तो आपको mole source नहीं देखने, mass नहीं देखना simple delta T से multiply करना है बता जो आपको specific heat capacity पता है तब आप heat कैसे calculate करते हो MS delta T अभी कहाँ गया NC delta T और जब आपको molar heat capacity पता है तब आप heat कैसे calculate करोगे n cm into delta T याद है ना तो यह formula भी अभी आपके काम नहीं आएंगे इस chapter में आगे चलके काम में आएंगे मैं तो बार-बार दिखा इसलिए रहा हूँ कि आपको याद हो जाए आपको समझ में आजाए कि कब कौन सा term दिया है कब कौन सा formula आपको use करना है बोले आतक समझ में आता है अब यहाँ पर जो सबसे important चीज़ आपको याद रखने है that is sign convention और वो sign convention आपको पहले से ही आता है बताओ कोई system जब heat release करता है तो आप heat का sign कैसा लेते हो अच्छा दाओ exothermic reactions कौन से होती है उसके लिए आप delta x का sign क्या लेके चलते हो negative negative तो हम बाग करते हैं इसके sign convention की जो की सबसे ज़्यादा important है आपको इस पूरे topic में याद यही रखना है और यह तीन formula में आपको याद करवाई दूँगा sign convention भी use करते करते है वैसे ही आपको याद हो जाएगा तो लेको हम बोलेंगे कि simple अगर heat system release कर रहा है heat released by the system तो released बोल दे rejected बोल दे बता हूँ हमेशा क्या sign रखेगी negative और heat absorbed by the system उसका sign हमेशा कैसा होगा post फिर दो आपके sign convention है जो आपके सबस्यादा यहाँ पर काम मैं आले copy करें फिर हम बात करते है work वो ज़्यादा important है उसका भी एक formula ही बनाओगे उस पर हम लोग और भी discussion करेंगे टिक चलो यह आप copy कर लो फिर हम शुरू करते हैं work के साथ की work क्या होता है कैसे हम उसे calculate करते है फिर देखो next time बात करते हैं about work डबलू तेक तो जोसे heat mode of transfer of energy यह सेम ऐसी work भी कहा है आपका mode of transfer of energy अब देखो और हम जब work की बात करेंगे ना तो यहाँ chemistry में आप दो में तरह के work की बात करते हों जरूनी chemistry में physics में भी वही दो तरह के work होते हैं में लिए बट हम लोग यहाँ पे इंको discuss करेंगे इसलिए हम दो के डिग्रीज में डिवाइट करें एक तुताब का non-pv work कैसा वर्क होता है non-pv work और दूसरा कौन सा वर्क होता है आपका pv work तो कोई भी system basically दो तरह के work perform कर सकता है एक pv work और एक non-pv work अगर आप total work की बात करो जो total work हम कभी भी बोलेंगे तो वो किसके को लोगा बता हो w pv plus w non-pv के बराबर ठीक है अब ठीक है वई क्या होता है p work क्या होता है non-p work तो दूसरा नाम से बता लग रहा है pv work में क्या होता है किसी pressure के against gas का volume या तो बढ़ता है या फिर क्या होता है कम होता है तो जब किस किसी external pressure के against volume change हो तो उसको हम कौन सा work बोलते है pv work जहां पर किसी pressure के against कोई volume change नहीं हो रहा है लेकिन फिर भी work हो रहा है उसे हम कौन सा work बोलेंगे non-pv work तो अगर मैं आपको non-pv work के example दो तो जिस उसे best example है that is electrical work electrical work में क्या होता है एक charge एक given potential की वज़े से move करता है तो electrical work होता है उसका formula क्या होता है q into b तो ना तो है कोई volume change हो रहा है नहीं है यहां पर कोई pressure applied gravitational work MGH इस चौक को मैं इस हाइट से इस हाइट तक ले जाओं कौन सा work होगा gravitational work होगा क्या इस चौक का volume बदला कैसके volume expansion compression कुछ नहीं हो न तो इस तरह के work को हम लोग कौन सा work बोलता है non pv work बोलते हैं वहीं पर जब किसी pressure के against gas का volume बदलेगा उस work को हम कौन सा work बोलेंगे pv work बोलेंगे यहां तक बात समझ में आती है अभी हम लोग initially क्या कर रहे हैं हम यहां पर discuss क्या करेंगे pv work को first law of thermodynamics में जो work use करेंगे वह हम कौन सा work use करेंगे pv work use करके चलेंगे अभी हम non pv work को नहीं कर रहे हैं हम क्या करेंगे या तो gas को expand करेंगे या फिर क्या कर रहे होंगे हम compress कर रहे होंगे इसका पीवी work और mechanical work का नाम भी देते हो कह जगा आपको mechanical work लिखाव भी मिल सकता ठीक है तुम लोग अभी interested है कौन से work के अंदर pv work के अंदर आओ बात करते हैं pv work क्या होता है इसके लिए हम एक formula बनाएंगे और फिर इसको discuss करेंगे अच्छा pv work को discuss करने से पहले मैं आपसे एक sign convention और discuss कर दूँँ वो दोनों के लिए applicable है ना common sign convention है तो यह आप धान रखना कैसा लेकर चलते हैं negative और अगर हम बोले work done on the system उसको हम लोग कैसा लेकर चलते हैं positive तो यह work का sign convention है chemistry और physics यह sign convention वर्क का उल्टा होता है heat का convention तो same होता है लेकिन chemistry और physics के अंदर क्या होता है work का sign opposite होता है वहाँ पर work done by the system को positive बोलते हैं और work done on the system को क्या बोलते हैं negative बोलते हैं तो आपको यह थोगा धान रखना होगा हम इसी convention को use करेंगे ऐसा क्यों कर रहे हैं वो भी मैं आपको थोड़ देर में बताऊंगा जो हम formula derive करेंगे बट हाल फिलाल आप ध्यान रखे work done by the system आप कैसा लेकर चलोगे negative और work done on the system आप कैसा लेकर चलोगे हमेशा positive सही है चलो हम बात करने जा रहे हैं यहां पर pv work की तो pv work को define करने के लिए calculate करने के लिए फिर से हम एक piston बनाएंगे सुरी cylinder बनाएंगे उस cylinder में हम क्या लगाएंगे piston लगाएंगे और यहां पर क्या फिल करेंगे गैस फिल करेंगे तो चलोग वह बीचीज़ में आपको शिखा दो फिर ही मैं पी वक की बात करूँगा आप देखो यह piston है यहां से इस गैस का piston के उपर pressure काम कर रहा होगा जिसे हम लोग क्या बुलते हैं पी गैस ठीक है और बताओ इधर से कौन सा pressure काम कर रहा होगा पी एक्स्टर्पल देखते हैं वही चीज़ हम डिसक्स कर रहा है कि गैस कब कंप्रेस होगी वह condition में डिसक्स करनी है औल्दो आपको आती है लिए एक और इंपॉर्टेंट चीज़ डिसक्स करने है आप सरफ देखते चलो अब मैं दर पसके तीन केस बना रहा हूँ केस नमबर वन इस पी गैस इस ग्रीटर देन पी एक्स्टर्नल बताओ पिस्टन किदर मूव करेगा आराम से सोच समझ को लिए हर बड़ी लिए आउटवर्ट्स राइट साइट मूव करेगा बता राइट साइट मूव करेगा तो गैस का क्या होगा कंप्रेशन या एक्स्पेंशन इस केस में क्या होगा एक्स्पेंशन होगा अब मेरे सवाल का जवाब देना बताओ यह पि पी गस किसके को लिए पी एक्सानल, मतलब जो फाइनल कंडिशन में ये पिस्टन रुके का गास, कब तक expand होगी जब तक P gas और P external दोनों के वाईव क्या नहीं हो चुकी एक्वल यानि at final condition at final condition यह मैं आपका numerical based त्यार कर रहा हूँ यह चीज़ नमेरिकल से में use किया करेंगे final condition बता हो P gas और P external की value क्या हो चुकी होगी जो फॉर्मला बनाएंगे न वापका तब इसको यूज करेंगे बहुत द्यांच से देखना की स्टू इफ पी गैस इस इक्वल स्टू पी external है बताओ क्या होगा इस तन विल नॉट मूफ है न क्योंकि कोई फोर्स है नहीं मूफ करने के लिए तो पिस्टन यहीं पर रुका रहेगा ना तो कोई expansion होगा और नहीं कोई repulsion होगा तो no movement of piston basically mechanical equilibrium में आ चुका होगा system किस में आ चुका होगा mechanical equilibrium में आ चुका होगा चलो बहुत बढ़िया अब बचा तीसरा case तो तीसरा case क्या है कि अगर P gas P external से को मतलब P external जादा है तो बताओ gas का क्या होगा compression लेकिन बताओ compression भी कब तक होगा जब final condition में P gas बताओ किस के equal होचुका होगा P external के जब expansion हो चाए compression हो फाइनल कंडिशन में जब expansion कंप्लीट हो चुका है जब compression कंप्लीट हो चुका है तो P external P gas दुबारा से क्या हो चुके होंगे equal हो चुके होंगे समझ में आ लिए आपको इस बात चलो अब हम इसके बाद work का formula drive कर सकते हैं तो वो भी हम इसी diagram से कर लेते हैं चलो अब हम expansion का case ले रहे हैं ठीक है कि जब expansion हो रहा होगा तो क्या होगा तो हम expansion of gas consider कर लेते हैं उसी के लिए हम work का formula लेखेंगे चलो तो फिर से अपना cylinder और piston गनाते हैं तो यह भी आपकी gas field is के अंदर इंदर से लग रहा है P external और इंदर से लग रहा है P gas और हम condition लेखेंगे चलने expansion मतलब जो आपका P gas है वो P external से क्या है ज्यादा है ठीक है चलो जी बहुती बढ़िया तब देखो क्या हो रहा होगा यह gas इस piston के उपर कुछ ना कुछ pressure लगा रही होगी तो माल लो यह piston move करता है कुछ distance से बाहर के दरफ move करेगा piston ठीक तो माल लो piston यहाँ से चलकर यहाँ पहुँच गया यहाँ पहुचेगा तो बताओ gas expand होगी gas को अब ज्यादा volume मिल चुका expand होगी ठीक है तो माल लो यह gas इस piston के पर कुछ F force लगा रही है कितना force लगा रही है F तो इस F force की वज़े से इस piston के अंदर कुछ displacement हुआ कितना dx छोटा सा displacement हुआ कितना dx ठीक है तो हम यहाँ पर बोल सकते हैं कि इस कितना रही है रहे टाओ नैने पर संट की हैं कितना कितना व supportive टी-एक्स ठीक बताओ वोग्दन कितना होगा डबलू इक्वर्स टू एफ डॉट टी-एक्स फोर्स इंटू डिस्प्लिस्मेंट अच्छ बताओ यहां पर वर्क कौन कर रहा है सिस्टम गैस काम कर रही ना बताओ वोग्दन बादे सिस्टम कैसा होता है पहले से नेगेटिव साइन इंट्डिउस कर यह कैमिस्टरी का कान्वेंशन है अब देखो फिजिक्स में क्या होता है फिजिक्स में ऐसा होता है कि जिदर ओपरेटिंग फोर्स लग रहा है मतलब अगर फोर्स की डिरेक्शन में डिस्प्लिस्मेंट हो रहा है तो उससे हम पर पॉजिटिव लेकर चलते है और force के against displacement हो दो हम क्या लेकर चलते हैं negative लेकर चलते है तो बहाँ पर यह होता है फिसक्स में बोलते हैं gas काम कर रही force की direction इधर है तो उसी की direction में क्या हो रहा है displacement हो रहा है इसलिए physics में क्या होता है कि हमेशा work done by the system कम लोग ऐसा लेकर चलते है positive उनका system absolute है absolute मतलब जिदर force की direction में काम हो रहा है तो क्या होगा उसको वो positive लेकर चलेगा लेकिन हमारा system relative है हम chemistry में हमेशा यह मान कर चलते हैं कि work कौन करेगा system कौन करेगा work system करेगा ठीक अगर इसे आप अभी चल रहे हो अभी system work कर रहा है तो अगर system work कर रहा है तो बता उसके internal energy क्या होगी decrease अगर आप कुछ काम करोगे तो आपके अपने energy क्या होगी decrease तो यहाँ पर chemistry में जो negative sign यह दिखाता है कि अगर आपका system काम करेगा तो उसके energy क्या हो रही है decrease हो रही है तो आप ध्यान रखना relative term है यहाँ पर हम chemistry में हमेशा यह मान कर चलते हैं कि work कौन करेगा आपका system करेगा negative sign यह आपको indicate कर रहा है कि जब system काम कर रहा होगा तो उसके खुद के energy को expand करेगा energy क्या होगी decrease जब system पर काम होगा तो बताब system के energy क्या होगी बढ़ेगी तो इस case में energy store कर रहा होगा इस case में energy क्या कर रहा होगा expand कर रहा होगा energy के expense पर वो work कर रहा होगा energy को खर्च कर रहा होगा तो आप तो जब ध्यान रखें यह आपको ध्यान रखना होगा हम work done by the system को हमेशा कैसा लेकर चलते हैं negative एक और चीज़ बताओ जवाप इस फर्मले को चाहिए chemistry में उस कर रहा हो जाए physics में दोनों से answer exact same है वो भी sign के साथ इसमें आपको चिंता नहीं करनी है ठीक है बढ़ आप यह ध्यान रखें work done by the system हम कैसा लेकर चलते हैं negative work done on the system कैसा लेकर चलेंगे that energy of system will decrease when work is done by the system ठीक यह फर्याब बस करेंगा रिजन दे सकते हैं chemistry में by convention है मान कर चलते हैं कि work हमेशा कौन करेगा आपका system ही करेगा इसलिए हम यह नेगेटिव साइन लेकर चाहिए अब आप देखो आगे बढ़ते हैं हम लोग और मुद्दे की बात पर आते हैं w equal to the minus f dot dx तो हम तो यहाँ पर pressure की बात कर रहे थे बताओ यह पर work किसके against हो रहा है piston के नहीं पी external के इसके against हो रहा है अगर यह होता अगर यह नहीं होता तो होता किस गैस को कुछ work करना पड़ता जब तक यह है तभी तक gas को work करना पड़ रहा है तभी ध्यान देना यहाँ पर पर फॉर्स का फ्रम ला यह गता है pressure पिस्टन लिलो सिंदर की वात है से सणील भी बनेगा क्योंकि यह पिस्टन का क्रॉस सेक्षिन एरिया है जो सिलिंडरा का है फिट है विलकुल सेक्षिन इसक्षिन ठीक है टाफिक कोल टू क्या हो गया पी डॉट ए है इस वाले डॉट एक्स बताओ ए क्या है इसका एरिया डी एक्स क्या है डिस्टेंस एरिया इंटू लिंथ बताओ क्या होती है वाल्यूम तो यह जो आपको चीज मिलेगी यह इसको मैं रेड से बना रहा हूं इस विल बी तो चेंज इन वाल्यूम डी वी पर जब पिस्टन यहां था तो वाल्यूम इतना था यहां आगया तो वाल्यूम इतना बढ़ चुका है तो यह जो क्या होगी एंटू डी एक्स ठीक है अच्छे चीज यहां मिस्टेक कर दी डी एक्स अवांट से घूम रहा है तो वर्क भी कितना और होगा स्मॉल बंडी डी डी तु जब पिस्टन डी एक्स डिस्प्लेस्मेंट से मॉव कर रहा तो स्मॉल वर्क दन कितना है डी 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 अगलू औरि यूज करूं बाटाओ इसको मैं कहा लिक सकता हूं माइनस पी इंटू वी कुट आउट तो यह मेरे पास स्मॉल का फामला बन गया dw is equals to minus p into dv रता हुआ पी की जगह कौन सा प्रेशर यूज करूं पी एक्स्टरनल की वर्क किसके अगेंस हो रहा है पी एक्स्टरनल के अगेंस हो रहा है तो मैं आप लिखूंगा पी एक्स्टरनल इंटू टीभी अगर मुझे ओवर वर्क करना है तो क्या करना पड़ेगा इंटिग्रेट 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 यह था इनिशल वॉल्यूम वीवन एल्टिमेट लिओ जहां तक जाएगा उस वॉल्यूम तक मुझे सुब क्या करना पड़ेगा इंटिगेट क्यों कि वेरियबल कौन है यहां पर वॉल्यूम जैसे से गैस का वॉल्यूम बदलेगा वैसे से वर्क बढ़ता जाएगा आप अ वो कैसा फंशन है पाथ फंशन पात संक्शन को इन्टिग्रेट करो गरें बिलेगा इसकी ओफ़रॉल वैलीव डभू ओश्क का फॉल्यूम जैखा-इंटिगरेशन ऑफ माइनस पी एक्स्टर्नल इंटू डीवी फ्रॉम वॉल्यूम वीवन टू फीटू होगा अगर मानलो पी एक्स्टर्नल वॉल्यूम पर डिपेंड नहीं कर रहा है तो मैं इसको इंटिकेशन से बाहर निकाल लूँगा तब बताओ वर्क देन का फार्मुला क्या बनेगा माइनस पी इंटू वी टू माइनस पी अभी तो नहीं हमने वर्क का यह बेसिक फार्मुला बनाया है कौन सा फार्मुला बनाया है बेसिक फार्मुला अभी हम दुबारा से इस फार्मुले पर आएंगे आगे चलकर हम दो प्रॉसेस डिसकस करेंगे एक का नाम रिवर्सिबल और दू और फामुलेस को और डिफरेंशियेट करेंगे, लेकिन अभी हम जिस स्टेज पर हैं, अभी हम सिर्फ बेसिक टर्म्स डिफाइन कर रहे हैं, तो आज के बाद आपके लिए वर्क दन का फामुला क्या हो गया, माइनस पी एक्स्टरनल इंट्वी टू माइनस वीवन, अगर ये वर्क नेगिटिव आए तो आप क्या बोलोगे, वर्क दन बाइधिस सिस्टम, आपको पहले दिमाग लगाना ही नहीं है, आप तो वर्क की वैलिव निकाल लो साइन के साथ, अगर वो वो नेगिटिव आए तो आप क्या बरो के वर्क इस डन ऑन दिस्टों बुला यहां तक समझ में आता है कोई डाउट है आप यहां तक कॉपी करो फिर एक और चीज मुझे आप से वर्क के बारे में डिसकस करनी है तो हमने वर्क का साइन कनवेंचन देख लिया है हमने वर्क का फॉर्मला भी बना लिया है कि डबलू एक्वल टू क्या बना है माइनस पी एक्स्टर्नल इंटू वी टू माइनस पी बना है ठीक है अब अब हमारे पास देखो दो सिंपल से केस बन सकते हैं और यहां पर इसको में से ध्यान रखें अपने बहुत काम में आएगी चीज पहला बात करता हूँ एक्स्पेंशन की और फिर हम बात करेंगे किसकी कमप्रेशन की आप मुझे बताओ जब expansion होगा तो volume देखो यह standard convention है V1 क्या है मेरा initial volume है और V2 क्या है final volume तो जो expansion होगा तो V1 V2 में क्या relation होगा पर expansion V2 विल भी क्या होगा ग्रेटर देन वीवन होगा बताओ अगर V2 ग्रेटर देन वीवन होगा तो V2 माइनस V1 का sign कैसा होगा positive और अगर V2 माइनस V1 का sign positive होगा तो बताओ work का sign कैसा आएगा समझ मारा बताओ यहां से अपने क्या सीखा work done by system तो ही और कैसी सीखा और कुछ सोचो और कुछ बोल सकते हो statement आप यहां से क्या भी यह नहीं बोल सकते कि expansion का work हमेशा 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 कैसा होगा negative होगा क्यों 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 क्योंकि expansion के लिए final value ज्यादा आएगा तो obviously work हमेशा क्या आने वाला है negative आने वाला है तो अगर मैंने आप से बोल दिया expansion work हो रहा है तो आप क्या बोलोगे work is done by the system या फिर आप से बोलो expansion का work हमेशा कैसा होता है तो आप 500 क्या दोगे हमेशा negative होता है तो अब ध्यान रखना मैं यह statement भी लिख रहा हूँ that is expansion work is always negative यह कि अमरी chemistry में जब भी expansion होगा हम उसके work को कैसा लेकर चलेंगे negative लेकर चलेंगे ऐसे ही बता जब compression होगा तब क्या होगा तब सब उल्टा हो जाएगा तब V2 विल भी क्या होगा less than V1 उस case में V2 minus V1 की value कैसे आ जाएगी negative negative क्या होगी आप positive मतलब work done कैसा आएगा positive और इसका मतलब जब भी expansion होगा work done कैसा होगा तो सॉरी expansion बोल दिया compression so compression work is always positive chemistry में न chemistry में फिलेक्स में तो आप absolute चलोगे महां उल्टा हो जाएगा क्योंकि हमारे पाइस नेगेटिव साइन है तो मुस्कों डिसकुस नहीं करूंगा क्योंकि उस मुद्दे को जितना उठाऊंगा वो तना ही confused होगे तो आप तो chemistry पढ़ रहे हो आप chemistry की बात करो और यह सबस्यादा आपके use भी है आगा आप और थे ज्यादा क्वेशन नहीं पूछ जाते हैं chemistry के लिए बहुत इंपोर्टेंट है तो यह बहुत इंपोर्टेंट चीज़ा सीख लिए आपने expansion का बर खमिशा negative आएगा और compression का बर खमिशा कैसा आएगा positive तो देखो हमने तीन बहुत important term डिसकस कर लिए एक heat, work और internal energy, since internal energy होता energy है, heat और work क्या है, mode of transfer of energy, तो सभी energies है, इन सब की units क्या होती है, same, इन सब की units क्या होगी, same, तो आप जो next time को important discuss करना है, that is units of energy, जो units आप इस chapter के इंदर काम में लेने वाले, ठीक, तो एक तो आप जानते ही हो, SI unit, बताओ SI unit of energy क्या होती है, जूल, तो कोई बताने की जरुद है ही अपने को, उसके लाबा अर्ग भी एक unit होती है, जो CGA system में होती है, और, है न, उसके आप जानते हो कि 1 Joule equal to कितना होता है, 10 to the power 7 अर्ग होता है, शायद, है न, 1 Joule is equal 10 to the power 7 अर्ग होता है, चलो, ठीक है, उसके बाद आपकी बहुत इंपर्टेंट unit से मिलाओ, जो आपके यहाँ chemistry में काम में है, that is called ATM into liter, क्या बोलता हम इसको, ATM into liter, यह unit कैसे आई, यह unit है, वर्क से, बताओ, वर्क का फामला आपने क्या बढ़ा है, माइनस P delta V, तो वर्क की unit और energy unit same होगी, बताओ, अगर मैं pressure को ATM में ले लूँ, और volume को लिटर में ले लूँ, तो यह unit क्या बन जाएगी, ATM into liter, तो यह वर्क के फामले से energy, एक और unit है, energy की, that is ATM into liter, और यह बहुत, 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 बहुत important है, इस chapter में, maximum times आपके यही काम में है, ध्यान रखना, 1 ATM into liter, is equals to 101.3 joule, किसके equal होता है, 101.3 joule के equal होता है, जोड़ा दू, निक्स्ट, प्रेशर की equal entity bar, सुना है, और 180 म और बार में relation भी शायद आपको पता हो, 180 म equal to कितना होता है, है 1.013 bar, तो कभी-कभी आपके एक काम में हती, that is, bar into liter, तीक, तो 1 bar into liter चे होता है, वो 100 joule के equal होता है, किसके equal होता है, 100 joule के equal होता है, convert कैसे करना है, यहाँ ATM की जगा 1.013 bar लिख दो, इसको आप 1.013 से divide करोगे, अपने आप क्या बन जाएगा, 100 joule बन जाएगा, तो यह दो बहुत ही important units हैं, जो आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है, तीसरी, energy की एक और unit होती है, बहुत बार सुनीएं आपने, सुनीएं, बताओ, 1 calorie is equal to कितना joule होता है, 4.18 या फिर आप मुशे क्या एलक लेता है, 4.2, होगा, तो था 1 joule equal to कितना होगा, 1 by 4.2, तो आप 1 ATM into लीटर को क्या करते हो, calories से भी रिलेट कर सकते हो, that would be around 24.3 calories, यह कुछ important units है, जो आपको ध्यान रखनी है, सबसे important है, यह maximum times काम मैंगी, 1 ATM into लीटर कितना होता है, 101.3 joule के equal होता है, और अगर बार into लीटर होगा, 100 joule के equal होगा, clear? कॉपी करो, चलो, तो यह आपके आपके units of energy, energy क्या होती है, यहां चोड़ा सा collection कला है, 24.2 आएगा, 3 नहीं आएगा, 4.18 से डिवाइड करता है, तो फिर वो 24.3 आता है, तो टेंचन मतले हैं, 24.2 से 24.3 कोई भी वैले यूज़ कर लो, आंसर में बहुत बड़ा difference आपका नहीं आने वाला है, तो आप आज के lecture को हम यही पे रोक लेते हैं, आज हमने फिर से कुछ नए important terms define के, थोड़ा सा अपने lecture को हम summarize कर देते हैं, क्योंकि आपने बहुत important चीज़ें सीखी है, लेकिन पूरे lecture में जितना कुछ आपने पढ़ा, उसमें से याद रखने का बहुत ही कम है, क्या-क्या है बहुत कम, बताओ, सबसे पहले आपने सीखा, आज कि एक real gas के लिए हम del u by del v का sign निकालते हैं constant temperature पे, बताओ यह कब positive होता है, जब attractions dominate करते हैं, और यह कब negative होता है, जब repulsions dominate करते हैं, इतना से याद रखना है, चाए expansion हो, चाए compression हो, अगर attractions dominate कर रहे हैं, तो यह positive आएगा, और repulsions dominate कर रहे हैं, तो यह negative आएगा, उसके अलाबा, इसके अदम ने किसको define किया था, heat को Q, तो heat में हम लोगों ने क्या सीखा mainly, मैंने कर बहुत इंपरनेजी सीखाई ती है, आपको heat से जस्ट पहले, QV, what is QV, QV is equals to क्या होता है, delta U के equal होता है, मतलब किसी भी system की constant volume पर heat exchange होती है, वो हमेशा किसके बराबर होती है, change in energy के बराबर होती है, उसके बाद हमने बात की थी, heat की क्यूँ, तो heat में हमने main चीज़ें सीखी हो है, sign convention, heat released by the system कैसी होती है, negative और heat absorbed by the system कैसी होती है, post, फिर मने बात की work की, तो work mainly दो तरह का होता है, एक PV work और दूसरा क्या होता है, non PV work, अभी हम कौन से work से deal कर रहे हैं, PV work से, बताओ PV work का formula, minus P external into V2 minus, खतम, अब से क्या बोला, पूरा lecture याद नहीं रखना होता है, यहीं काम की चीज़, इतनी सी, sign convention बताएं, work done by the system, negative, work done on the system, positive, दूसरी case, अगर expansion हो रहा है, तो work done हमेशा कैसा आएगा, negative, अगर compression हो रहा है, तो work done हमेशा कैसा आएगा, positive, संच महीं, और तीसी चीज़, units, तो बताओ, और 180m into liter कितने जूल के बराबर होता है, 101.3, दिखरा होगा भी तो frame के अंदर ही है, और 24.2 calories भी आप इसे बहुत साकते हैं, और 1 bar into liter किसके होता है, 100 joule के equal होता है, चलो, तो मैंने जब आप से कहा था कि हमेरे 2-3 lecture basic terms को define करने के अंदर निकल जाएंगे, तो हो निकल चुके हैं, निक्स क्लास हम लोग बात करेंगे laws of thermodynamics, किसकी बात करेंगे laws of thermodynamics की जहाँ पर हम zeroth law discuss करेंगे, फिर हम first law of thermodynamics discuss करेंगे और numericals करना शुरू करेंगे, फिर हम दुबारा से आएंगे processes को define करने में, हमारे पास तरह तरह के processes होते हैं, isothermal, isobaric, सुना होगा नाम आपने, उनको हम discuss करेंगे, और फिर उनको analyze करके numericals के अंदर वापस से enter कर जाएंगे, तो मिलते हैं next lecture और यहां से आगे continue करते हैं, हमारी चेप्टर थर्मोडेनमिक्स के अंदर अभी तक हम लोगों ने बहुत important terms को define कर लिया, last class में लोगों ने last two lectures में बहुत दो तीन important terms को discuss किया था, इंटर्न energy, एक heat और एक last class में ने सीखा था कि गर कोई भी system आपके पास एक constant pressure के against expand कर रहा है या उसका volume चेंज हो रहा है, तो उसके लिए पीव और पोता है, इसका formula क्या होता है, अभी हम initial level पर सिर्फ इसी formula को use करेंगे, लेकिन finally बाद में हम लोग क्या किया करेंगे, इसके बहुत सारे forms हम derive करेंगे, अभी हम आगे चलके processes जब cover करेंगे, तो वहाँ पर हम बात करेंगे इसके और forms की बड़, हाल फिलाल अभी हम जिस level पर है, हमें एक constant pressure के against work done का formula क्या क्या रखना है, minus P external into V2 minus V1, last class हमने इनके science की भी बात की थी, एकर work done by the system है, तो वो कैसा होगा, negative, और work done on the system है, तो वो कैसा होगा, आपका positive होगा, similarly हमने heat की भी बात की थी, एकर heat is released by the system, तो वो क्या होगी, negative and heat is absorbed by the system, तो वो कैसी होगी, positive, आज हम बढ़ते हैं आगे, और बात करते हैं, laws of thermodynamics, किसकी बात करते हैं, laws of thermodynamics की, ओवराल हमारे पास total चार laws होते हैं, thermodynamics के, यह सबसे पहला law है, that is, zeroth law, कौन सा law है यह, zeroth law of thermodynamics, देखो, उसको zeroth law क्यों बोलते हैं, क्योंकि इसकी जो discovery थी, हाँ, वो बाकी laws के बाद में हुई थी, और यह fundamental law है, इसलिए इसका नाम ने क्या रखा है, zeroth law रखा है, यह basically thermal equilibrium को explain करता है, यह आपसे बोलता है, कि अगर आपके पास कोई एक system है A, यह कोई दूसरा system है B, और यह कोई तीसरा system है C, तो कहता है कि अगर A और B are in thermal equilibrium, कौन सा equilibrium, thermal equilibrium, thermal equilibrium का मतलब क्या होता है, A का temperature और B का temperature क्या होना चाहिए, same होना चाहिए, similarly A और C, यह दोनों भी किसमे है, thermal equilibrium में है, मतलब A का temperature और C का temperature भी क्या होना चाहिए, same, तो जो आपका B और C है, यह दोनों भी आ पापस में किस में होंगे, thermal equilibrium में होंगे, यानि इन दोनों का temperature भी क्या होगा, same, बस यही क्या होता है, आपका zeroth law of thermodynamics होता है, इसको लिख सकते हैं, simple words के अंदर, कि if, according to this law, according to this law, if two systems, are in thermal equilibrium, thermal equilibrium, with two other systems, तो दो other systems कौन कौन से हैं हैं यहाँ पर, B and C, separately, तो दोनों से यह क्या है, अलग-अलग thermal equilibrium में है, both the systems will also be in thermal equilibrium, sorry, also be in thermal equilibrium, with each other, तो यह सिंपल सा स्ट्रीट्मेंट है, आपके zeroth law of thermodynamics, जब दो सिस्टम अलग-अलग, एक ही सिस्टम से thermal equilibrium में है, तो यह दोनों सिस्टम आपस में भी क्या होंगे, thermal equilibrium में होंगे, टिक, चल्ड, आपसे copy करो, फिर हम बात करते हैं, thermodynamic equilibrium की, thermal equilibrium और thermodynamic equilibrium में difference है, क्या, वो हम discuss करते हैं, अभी देखो, यहाँ पर तो हमने सिर्फ बात कि, कि इसकी thermal equilibrium की, लेकिन अच्चली क्या होता है, आपके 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 सिस्टम के equilibrium में होने के लिए, टोटल तीन टाइप के equilibrium एक्जिस्ट करते हैं, तो जो तीन टाइप के equilibrium है, वो मैं आपके बता हूँ, देखो, एक तो होता है आपके पास mechanical equilibrium, mechanical equilibrium, जो दूसरा type of equilibrium होता है, that is your chemical equilibrium, ठीक, या chemical के जएगा आप इसको रादर material equilibrium बोलो, chemical नहीं बोलेंगे पर इसको क्या बोलेंगे, material equilibrium, तो उसमें सारी type की equilibrium आजाते हैं, और जो third equilibrium होता है, that is your thermal equilibrium, क्या होता है, thermal equilibrium, तो टोटल तीन टाइप के equilibrium exist करते हैं, एक mechanical equilibrium, एक material equilibrium और एक thermal equilibrium, अज़गों नाम से बता लग रहा है, mechanical equilibrium, बता हूँ, mechanical equilibrium क्या होगा, जहाँ पर सारे forces क्या होंगे, balance होंगे, अगर हम हमारे respect में बात करें, तो हम यह पर gases से generally deal किया करेंगे, तो जब system के अंदर सारे pressure same हो चुके होंगे, अंदर का pressure, बाहर का pressure same हो चुका है, तब आपका system कहां पर आ चुका होगा, mechanical equilibrium में आ चुका होगा, तो हम simple से रात बोल सकते हैं, कि when pressure is same, अगर आप simple terms में define करना चाहो, किसी gas के लिए गर हम mechanical equilibrium की बात करें, तो अंदर का pressure और बाहर का pressure जब same होगा, तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, mechanical equilibrium, same इसी तरह ऐसे material equilibrium, जब system के अंदर present substances की, concentrations constant हो चुकी हैं, उनकी concentration आपको further कोई change नजर नहीं आ रहा है, तो ऐसे equilibrium का हम लोग कौन से equilibrium बोलते हैं, material equilibrium बोलते हैं, तो यह अपका second type का equilibrium है, material equilibrium और thermal equilibrium तो आपको देखे रहा है, आपने भी discuss किया, जब आपके temperatures क्या हैं, same, तो जो भी दो system contact में हैं, अगर उनके temperatures same हैं, तो उसे हम कौन सा system बोलेंगे, अलब कौन सा equilibrium बोलेंगे, thermal equilibrium बोलेंगे, तो यह तीन अलग-अलग categories होती हैं, अब, अब अगर कोई दो system को equilibrium में होना है, किसमें होना है, equilibrium में होना है, तो तीनो type के equilibrium क्या करने चाहिए, एक साथ exist करने चाहिए, तभी हम उन दो system को thermodynamic equilibrium में बोलेंगे, बात समझ में आ रही है, अगर तीनो equilibrium एक साथ exist करते हैं, तभी हम दो systems को किसके अंदर बोल सकते हैं, thermodynamic equilibrium में, अगर आप यह सोचो कि एक exist कर रहा है, और बाकि दोनों नहीं कर रहे हैं, तो फिर वो दोनों system thermodynamic equilibrium के अंदर नहीं होंगे, तो छोटी सी condition होती है, अब ध्यान रखना, इसको आप point बना को लिख देना, for two systems, for two systems to be, यह for a system to be लिख देना, for a system to be in thermodynamic equilibrium, all the three equilibria must exist simultaneously, यह must occur simultaneously, तो तीनों टाइप के equilibrium एक साथ आने चाहिए, तभी आपका system किसमें होगा, thermodynamic equilibrium में होगा, तो जीरो तलो से तो आपको इतनी चीज़ सीखनी है, कि thermodynamic equilibrium के तीन टाइप होते हैं, जब तीनों एक साथ exist करेंगे, तभी आपका system किसमें होगा, thermodynamic equilibrium में होगा, और इसके बाद हम move करते हैं, अपने सबसे important, जो आपके बहुत ज़्यादा, सबसे ज़्यादा काम में आने वाला है, और जिसका नाम है, first law of thermodynamics, तो आप heading डाले next पर, that is your first law, first law of thermodynamics, अब आगे, अगले तीन चार लेक्चर तक, हम first law of thermodynamics से ही खेलते रहेंगे, actually अगर मैं आपको बताऊँ, इस chapter के अब हम parts पर आ चुके हैं, इस chapter को में ली तीन parts के अंदर discuss करते हैं, जो आपका पहला part था, वो था basic terms plus first law of thermodynamics, मैं इसे प्यार से FLTD बुलाता हूँ, आप चाहो तो साथ में इसकी short form भी लिख देना, कुछ लोग इसको float भी बोलते हैं, मैं इसको FLTD बोलता हूँ, first law of thermodynamics, कुछ लोग इसको float भी बोलते हैं, तो सब एक ही बात हैं, short form बोलने के लिए, तो हम पहले part में cover करेंगे, first law of thermodynamics और उसके application की, कहां-कहां आपका first law of thermodynamics आपके काम में आता है, उसके बार हम लोग move करेंगे second law of thermodynamics के उपर, जहां पर हम मिलेंगे एक term that is entropy, entropy again एक बहुत important property है, इसको आपको समझना होगा, यूज करना होगा, वो जही के one of the favorite topics के अंदर है, उससे question पूछने के बड़ी खलबली माची रहती है जही के अंदर, और जो third part आप पढ़ोगे, that would be third law of thermodynamics, और यहां पर हम एक और नए टम से मिलेंगे, that is called Gibbs free energy, तो overall इन तीन parts के अंदर में चप्टर को बढ़ेंगे, तीनों ही अपने आप में बहुत important है, और जब advance में question आता है, तो इन तीनों को club करके भी आ सकता है, लेकिन आएगा जरूर, यह तो मैं आपको stamp पर लिक कर दे सकता हूँ, तो बहुत ध्यान से पढ़े, अब हम इस चप्टर के पहले part में अंटर करने जा रहे हैं, that is called first law of thermodynamics, सबसे बात करते हैं, यह law क्या होता है, यह law energy conservation principle पर based है, किस पर based है, energy conservation principle पर based है, बताओ, energy conservation principle क्या कहता है, यह ऐसा कहता है कि energy, ना तो आप create कर सकते हो, ना ही आप उसे destroy कर सकते हो, आप सिर्फ energy को एक form से, किस में convert कर सकते हो, दूसरे form में convert कर सकते हो, तो सबसे पहला statement जो आपको यहां पर इसके और में लिखना है, यह आपको नहीं लिखवा रहा है, वह आप अच्छी तरह जानते हो, मैंने आपको बता भी दिया है, कि energy can neither be created nor be destroyed, यह कोई experimental law नहीं है, यह experience से बनाया गया law है, चीजों को देखकर energy conservation principle को follow करते हुए, उन सब की basis पर इस law को generate किया गया है, तो देखो क्या किया, कैसे generate किया होगा, आप समझने की कोशिश करना, ठीक है, अब हम इसका derivation करने जा रहे है, actually, मालब concept बिल्ड कर रहे है, कि कैसे first law existence में आया, आप देखो, क्या किया जाए, चले मैं अपनी बात करता हूँ, मैं अब यहाँ खड़ा हूँ, तिक, मैं यहाँ खड़ा हूँ, मेरी अभी एक state है, इसको मैं state 1 बोल रहा हूँ, ठीक है, अब मैंने चलना शुरू किया, 1, 2, 3, 4, बता मेरी state चेंज हुई या नहीं, position चेंज हुई तो state चेंज हुई या नहीं, हमारी state का मतलब, मैं यहाँ खड़ा था, तो मैं एक state में था, मैं यहाँ आ गया, तो मैं दूसरी state में आ गया, मल्ला मेरी position चेंज हुई, अच्छा बताओ, जब मैं यहाँ से, और मैं यहाँ पर आया हूँ, तो क्या मैंने कोई work किया, किया, बताओ work मैंने कैसे किया, उस work को कर देने, मैंने क्या चीज यूज की होगी, अच्छा यह podium दिखा दे रहा आपको, नहीं दिखा दे रहा, यहाँ पर एक podium रखा हुआ है, अगर मैं jump करके इस पर उठ जाओ, मैं यहाँ खड़ा हूँ, मैं jump करो और इसके ऊपर आ जाओ, तो आप मुझे बताओ, मैंने इस process में मेरी state बदली होगी या नहीं बदली होगी, बदली होगी, बताओ यहाँ से आप पहुँचे नहीं कुछ work किया होगा, या नहीं किया होगा, किया होगा, बताओ उस work को करने के लिए कुछ energy चाहिए या नहीं चाहिए, वो energy कहां से मिली होगी, अंदर से, very good, कहां से मिली होगी, अंदर से, बहुत अच्छा answer है, बई है क्या, मैं जो भी काम कर रहा हूँ, उस काम को करने के लिए, मुझे energy कहां से मिली ही, अपनी body से मिली है, अपने अंदर से मिली है, इसको हम कहां से energy बोलता है, internal energy बोलता है, तो यह समझने कि आप कोशिश करो, कि जब भी कोई system कुछ भी काम करेगा, जब वो अपनी state को बदलेगा, तो सबसे पहला change किस के अंदर आएगा, उसकी internal energy के अंदर आएगा, अगर मैं यहां से jump करके यहां पहुचता हूँ, तो सबसे पहले मेरी energy change होगी, या तो बढ़ जाएगी, या फिर वो क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, ठीक, आज़ चलो, तो मैं खड़ा हूँ, आपने यहां पह आग लगा दी, बताँ मेरी body temperature बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा, क्यों बढ़ रहा है, क्योंकि मेरी body क्या कर रही ही, heat store कर रही है, बताँ वो जो heat store होगी, जो heat जा रही है मेरी body के अंदर, वो किस form में जाए, किस के अंदर जाकर store होगी, बढ़ा है आप कुछ खाते हो, बढ़ा है ना आप खाते होगी एनर्जी जनरेट होती है, तो एनर्जी चाहती का है, हाँ, वो वापस से यह करते हैं, आपकी intel energy को बढ़ाती है, एक तरी के से आप खा रहे हो, खाने से क्या होता है, फूड का अपनी body के अंदर combustion होता है, उससे heat generate होती है energy, उसका आपरी body क्या करती है, यूज करती है physical work करने के लिए, तो क्या होता है कि, जैसे आपने सीखा है, energy transfer के कितने modes होते हैं, बताओ, heat और work, दो modes होता है, तो जब system के energy बदल रही है, उस case में क्या हो रहा है, इंटर अनर्जी वी ता energy है, तो energy transfer है कितने modes हैं, दो, या तो आप energy work के थूँ transfer कर सकते हो, या फिर किसके थूँ transfer कर सकते हो, heat के true transfer कर सकते हो, तो बुलबात समझ में आ रही है, तो simples of under है कि जब system अपनी state बदलता है, तो सबसे पहला change आपको किसके अंदर observe होता है, उसकी internal energy के अंदर change observe होता है, तो पहले इस बाद के लिखते हैं हम यहाँ पे, कि when the state of a system changes, लिखना शुलू करें आप, when the state of a system changes, its internal energy, short form में लिखना हो में, also changes, तो आप आगे continue करें, कि the change, the change in internal energy, the change in internal energy of the system, that is, आप डेल्टा यू की बात कर रहे है, can be brought about, brought about in two ways, तेक देक, एक system की energy को आप दो तरीके से change कर सकते हो, और वो दो तरीके कौन कौन से हैं, एक तरीका तो मैंने आपको बताया, अब आप देखो, मैं जब उचल के इस podium पर जा रहा हूँ, तो इसके दो तरीके हैं, या तो मैं खुद ग्राउंड से उचल कर इस podium पर रहा हूँ, या फिर कोई मुझे उठा कर इस podium पर रख दे, दोनो ही case में, बताओ मेरे energy change होगी या नहीं, होगी, मेरे state बदल गई है, energy एक state function है, तो energy भी क्या होगी आपके change होगी, तो एक तरीका तो क्या है, कि या तो system खुद वर्क करे, मैं खुद उचल के यहां जाओ, तो system ने वर्क किया, या कोई मुझे उठा के यहां रख दे, तब system के उपर वर्क हुआ, तो पहला तरीका क्या है, either work is done by the system, और on the system, तो या तो system खुद काम कर रहा है, या फिर system के उपर काम हो रहा है, कोई और external agent आके काम कर रहा है, या फिर दूसरा तरीका, दूसरा तरीका क्या है, तो दूसरा mode क्या energy exchange करने का, heat, तो या तो system heat release करे, या फिर system क्या करे, heat absorb करे, तो second तरीका क्या होगा, either heat is released by the system और absorbed by the system समझना रहा है, एक तरीका तो है work, इसको हम डबलू से लिख लेते हैं यहाँ पर और दूसरा तरीका है heat, तो सिंस energy transfer के दो ही modes हैं और हम energy conservation principle की बात कर रहे हैं, इसका अदल हम यह बोल सकते हैं कि system की energy में जितना भी change होगा, the change in energy delta u, बताओ वो किसके equal होगा total heat exchange plus total work done, that is q plus w के equal होगा और यही क्या है आपका first law of thermodynamics है, कौन सा law है? first law of thermodynamics, तो आपके सारी कहानी याद नहीं रखनी है, तो आपको समझाने के लिए था कि कैसे हमने इस law को बनाया, अब आपको simple चीज़ याद रखनी है कि कि किसी भी system की energy में जो change होगा, वो q plus w के equal होगा, बात नमबर एक बात नमबर तो, आप जब भी इस equation को use करोगे, यहाँ पर सारी values with sign use करोगे, कैसे use करोगे, with sign use करोगे, अब आप पॉइंट या note डाल के लिख देना, use all values with sign, बात नमबर दो, और बात नमबर तीन, इस equation को use करने में, आप sign की गलती करो नहीं करो, दो ही गलतीयां कर सकते हैं, एक sign की, उस से भी सबसादे important गलती है, units की, यहाँ पर जितने भी लोग question गलत करके आते हैं, वो इस चीज़ पर करके आते हैं, कि वो units के उपर ध्यान रखना, मैं आप लिख रहा हूँ, जैसे घर के बार लिखा होता है, beware of dogs, वैसे आप यहाँ पर लिखें, beware of units, यह काट लेंगी, तो आपको injection में लख पाएंगे, कि आप answer सिधा क्या करके आओगे, गलत करके आओगे, अगर आप work को जूल में लिख रहे हो, इसे भी दो चीज़ों की यूनिट अलग यूज मत कर लेना, आंचर्स कभी नहीं आएंगे, और यह सबसे common गलती है, जो हम first law of thermodynamics यूज करते हैं, ध्यान रखोगे, कोई दिक्कत है, law समझ में आया, चलब आप इसे copy करो, फिर हम questions के थूरू शुरू करते हैं, एक दू छोटे मोटे question करते हैं, और देखते हम कैसे first law of thermodynamics को use करेंगे, तो तो हम शुरू करते हैं अपने पहरे question के साथ, the question is a system expands from 5 litre to 10 litre against a constant external pressure of 280 ठीक, और आपको क्या करना है, if it absorbs 800 joule of energy यह heat लिखना हूँ रादर में, during the process, calculate delta u, ठीक है, short form में लिखना हूँ, आपको इसके लिए delta u कल्कुलेट करना है, जब, आप calculate करो, जब तक मैं आपके लिए दूसरा question तयार करता हूँ, तो देखो, आपका सिस्टम है, which expands from 5 litre to 10 litre, against a constant external pressure of 2 ATM, देख, तो 2 ATM तो आपको external pressure है, और उस pressure के against आपका system का volume बढ़ रहा है, कितना 5 से 10 litre, यह 5 litre चेंज है, expansion हो रहा है, delta u के लिए positive हैगी, तो तो क्या आप यहाँ से work done निकाल सकते हो, और निका खमला क्या होता है, minus p external into delta v, v2 minus vr, वेजर को minus 2 into delta v है, 5 answer आगे, minus 10 ATM into litre, इस process में system ने कितनी heat absorb की, 800 joule किया, आपको change कालना है, इंटरेजी में, तो delta u is equal to क्या होगा, q plus w होगा, बुलोगा, अब आप मुझे बताओ, q की value, 800, और work आप रख दिया, minus 10, तो answer आगे, आपके पास कितना, 790, यह आएगा, जिस नहीं कर दिया, उसने गलती किया कि, यह ATM into litre है, यह joule है, आप हमेशा जब भी से equation को use करो, एक बार यह चेक करो, कि आपने units change की हैं, या फिर नहीं, जरूरत है या नहीं, तो जरूरत है, देखो, heat तो है 800 J, 800 J, चले लिए, तो के heat कितनी है, आपकी 800 J है, plus, work कितना है, minus 10, अब यह ATM into litre, इसको किसे मदलना पड़ेगा, जूल में, तो बताओ, 1 ATM into litre कितना होता है, 101.3 J, होता है, अब आप देखो, यह value कितनी हो गई, 800 minus, यह कितना हो गया, 101.3 J, calculate करोगे, तो delta U के वहले कितनी हो जाएगी, minus 213 J, समझ में आता है, तो बहुत simple सा question है, सिर्फ आपको values प्लेज करनी है, लेकिन units में आपको खिलाया जा सकता है, units का आप specifically ध्यान रखे, हो गया, कोई डाउट, आओ, बूफ करते हैं अपने अगले question के, तो यह अगला question आपके लिए तैयार है, question में अगभार पढ़ दूँ आपके लिए, क्यों में राइटिंग माशालला है, for a system undergoing a process in which delta U is 300 joule, this is not 800, this is 300, and it absorbs 400 joule of heat, undergoing expansion against 0.5 bar pressure, you have to calculate change in volume, ठीक, ट्राइ करो, तब लेक और question तैयार कर देता हूं, है ना, चलो, answer इसका आ रहा है, 2, अगर expansion है तो plus 2 होगा, compression है तो क्या होगा, आपका minus 2 होगा, अगर sign के साथ आपने निकाला है, तब सिंपल सा question है, delta U is equals to क्या होता है, Q plus 2, delta U आपको दिया है, Q दिया है, W आपने calculate करना है, delta U के लिए है 300 Q, Q कितना है देखो, absorbs है, तो हम plus 400 लेकर चलेंगे, तो यह work done, तो work done का formula क्या होता है, minus P external into, V2 minus 1, that is delta V, आपको एक्स्ट्रीपर से भी दिया है, कितना 0.5 बार, सब यही पर आपके दिमाग की घंटी बच जानी चाहिए, कि यह है बार में, जबकि यह है जूल और यह है जूल, तो है ना, आप यूनिट्स की गलती को अवाइड करने के लिए, क्या गरो, यूनिट्स लिखना शुरू कर दो, into delta V, और यह volume आपका होगा लीटर में, क्योंकि आप से लीटर के अंदर दिया हुआ है, तो यह हो गया, 0.5 into delta V, बार इंटू लीटर, यह जूल, यह जूल, यह बार इंटू लीटर, यह तो बहुत नाइन साफ ही है, मतलब आपको बार इंटू लीटर को किसमें बदलना पड़ेगा, जूल्स में बदलना पड़ेगा, तो आप मुझे बताओ, वन बार इंटू लीटर कितना होता है, वरी गूड, वन बार इंटू लीटर कितना होता है, 100 जूल होता है, इसकी जगा 100 जूल लिख दो, तब देखो, एक्वेशन क्या बना, 300 is equals to, 400 minus, 0.5 into 100 into delta V, सही है, तो 0.5 into 100 कितना हो जाएगा, 50 हो जाएगा, इस टर्म को इधर बेजो, 300 को इधर लाओ, तो 50 into delta V, बताओ किसके equal होगा, 100, 400 में से 300 गया, बताओ delta V की value कितनी आ जाएगी, और उभी plus आ रही है, मतलब क्या हो रहा होगा, यहाँ पर expansion, साफ साफ लिखी रहा है question में कि expansion हो रहा है, तो minus 2 तो कभी आहीं नहीं सकता है, तो अगर आपका minus 2 आया है, मतलब आपने फिर से कोई ना कोई mistake की है, समझ में आ रहा है, तो यह बहुत simple है, first law में बस आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, sign convention, और दूसरा units, फिर आप इसके question में mistake नहीं करोगे, अभी तो इसका basic application देख रहा है, जब हम आगे चलके अलगलग type के process cover कर लेंगे, उनके अंदर दुबारा से इसको हम लोग use किया करेंगे, तो यह तो यह दो variety of questions जहाँ पर आप किसमें mistake कर सकते हो, यूनिट्स में mistake कर सकते हो, मेरे पास अपके आज एक और category of question है, जहाँ पर आप mistake कर सकते हो, although यह category first law के उपर based नहीं है, लेकिन यह work done के उपर based है, अब देखते हैं कौन से questions हैं, जिनमें आप mistake कर सकते हो, तो यह यह आपके पास वो category, question is, identify in which of the following work is done on the system and by the system, आपको इन में से चार option है, मलें single choice नहीं है, आपको बताना है, इस process में system work कर रहा होगा, या system पे work हो रहा होगा, यहाँ पर भी देखना है, यहाँ पर भी यही, यहाँ पर भी यही है, अब आप सोचो, आप यह कैसे देखूँगे, चार खरें डिसकर्स, तो गताओ, पहले वाले case में work done on the system होगा, या by the system होगा, कुछ भी नहीं होगा, क्यों नहीं होगा, तो state change नहीं होगा, अगर state change नहीं होगा, तो उससे क्या होगा, delta u 0, क्यों, नहीं, ऐसे नहीं देखते देखो इन questions को, अच्छा दो, मैंने पर चीज़ सिखाई दी, कि अपके बास दो तरह का work होता है, एक expansion का work होता है, और दूसरा कौन सा work होता है, compression का work होता है, होता है, बताओ, जब system, बिज़े expansion हो रहा होता है, तो work का sign negative आता है, या positive आता है, क्याता है, negative आता है, बताओ, जब work negative है, इसका मतलब क्या होता है, work done on the system, या by the system, by the system, है न, तो इचीज़ हमको पता है, तो आपको यहाँ पर ऐसे ही relate करना है, सेम चीज़, जब compression होगा, work positive आएगा, और जब work positive आएगा, तब work done कैसा होगा, on the system होगा, सही है, सही है, तो आपको क्या करना है, आपको इन options में यही देखना है, कि किस case में volume expand हो रहा है, और किस case में volume क्या हो रहा है, compress हो रहा है, और जहाँ compress हो रहा होगा, वहाँ पर आप क्या बोलोगे, work is done on the system, आप मुझे बताओ, पहले case में expansion हो रहा है, या compression हो रहा है, हम कैसे पता करें? Volume से, कैसे पता रहागा volume? Very good, किसे पता रहागा? Moles से, हमने सीखा है, गैसे के लिए PV कोल टोनार्टी होता है, और constant pressure temperature पर हम volume को इसके proportional वान सकते हैं, Moles, तो बताओ, यहां gases के total moles कितने हैं? 7 plus 4, 11, है? बताओ, यहां gases के total moles कितने हैं? 6 plus 4, 10, since volume gases के moles के directly proportional होता है, तो अगर यहां moles decrease हो रहे हैं, तो बताओ, volume भी क्या हो रहा होगा? Decrease हो रहा होगा, और अगर volume decrease हो रहा होगा, तो बताओ, यहां पर क्या हो रहा होगा? compression हो रहा होगा, और compression हो रहा है, तो W positive आएगा, मतलब work will be done on the system. ठीक, अब आप देखो, अगर system पर work हो रहा है, तो सिस्टम पर work कर कौन रहा होगा Surrounding इसको हम एक और language में बोल सकते हैं Either आप इसे बोलो work done on the system या फिर आप इसे क्या बोल सकते हो और work done by the surroundings कभी-कभी ना confuse करने के लिए ऐसा भी बोल देता है कि बताओ यहां पर surrounding work कर रही होगी या फिर surrounding पर work हो रहा होगा तो अब इसे बाते हैं जब system पर work हो रहा है तो system पर work कौन कर रहा होगा surrounding इसको आप work done by the surrounding भी बोल सकते हो अच्छे चलो अब ता समाज़ गयो concept बताओ second case में क्या होगा यहाँ पर क्या है gases यहाँ पर क्या है liquid gas लिक्विड में convert हो गई है बताओ same condition पर अगर मैं gas और लिक्विड हो compare करूँ किसका volume ज़ादा होगा सबसे अरा volume किसका होगा gas का तो since gas का volume ज़ादा है यह liquid में convert हो रही है मतलब यहाँ पर भी volume क्या हो रहा होगा decrease हो रहा होगा volume decrease हो रहा होगा तो compression होगा और compression होगा तो work done on the system होगा सही है बताओ third case solid और liquid किसका volume ज़ादा होता है liquid तो बताओ यहाँ पर volume क्या हो रहा होगा बढ़ रहा होगा volume बढ़ रहा होगा तो यहाँ पर क्या हो रहा होगा expansion हो रहा होगा तो हम क्या बोलेंगे work done by the system होगा बहुत समझ में आ रहा है लेकिन ये गलत है क्यों ये तो गया जी तो लुचा हो गया देख़ो जी गलत केशी हो गया बताओ क्या लेनी बढ़ेगी heat देनी बढ़ेगी यहां पर भी देनी लेनी बढ़ेगी उससे क्या फरक बढ़ेगा ध्यान से देखो ध्यान से देखो जाद करो उस दिन को जो मैं आपको बताया था कि ये है H2O solid बोले तो ice और ये है H2O liquid बोले तो water क्या आप मझे बढ़ा सकते हो ice और water में से किसका volume जादा होता है दुनिया के सारे solid liquid एक तरफ ice water एक तरफ ice एक ऐसा solid है जिसका volume अपने liquid से क्या होता है जादा बाकि सारे solids का volume अपने liquid state से क्या होता है मेशा कम लेकिन ice का volume क्या होता है water से जादा होता है reason chemical bonding में हम लोग पढ़ चुके है ice की जो open case structure होती है जो hydrogen bonding के थूँ बनती है उसके अंदर vacant spaces होता है जिनके अंदर air fill हो जाती है तो as compared to water उसकी density भी कम होती है और उसका volume क्या होता है जादा होता है अगर ice का volume जादा है आप ice से water में convert हो रहे हो मतलब volume क्या हो रहा है decrease हो रहा है और अगर volume decrease हो रहा है तो यहाँ पर फिर से क्या हो रहा होगा compression और अगर compression हो रहा होगा तो will be work done on the system होगा कहां पर होगा on the system होगा बोला बात समझ में आ रही है same इसी तरह होता हो इस case से बता हो H2O solid, H2O gas इस बार हाँ यहाँ अपने को दिमार नहीं लगाना है obviously gas का volume solid से क्या होता है जादा अगर volume जादा है तो यहाँ पर क्या हो रहा होगा volume increase हो रहा होगा expansion होगा और expansion होगा तो बताओ क्या होगा work will be done by the system आरे यह बात समझ में तो यह कुछ cases हैं जो आपको परिशान कर सकते हैं confuse कर सकते हैं हमेशा जब भी आपको work on the system by the system बताना है तो उसका sign ढूनने की कोशिश करो अन्यापको सिखाया था expansion का work हमेशा क्या होता है negative तो negative आया तो expansion हो रहा है और positive आया तो work कैसा हो रहा होगा आपका compression का work हो रहा होगा बोले यहां तक बात समझ में आती है चरब last lecture में आपको एक और चीज़ सिखाय थी छोटी सी कि constant volume पर कहां पर constant volume पर कोई system जो heat exchange करता है बताओ वो किसके equal होती है भूली भूली होगे वापस बोलो constant volume पर system जो heat exchange करता है बताओ वो किसके equal होती है देखो चीज़ों को रेकॉल करने कोशिश किया करो ठीक है आप पुरान लेक्ट्री चीज़ों भूलते जाओगे तो आगे फिर काम नहीं चलेगा नहीं अभी तो बता दूँगा पेपर में कौन बताने आएगा तो बहुत बड़ा बतान देने कोशिश करो लास्ट क्लास में आपको एक चीज़ सिखाई थी कोई सिस्टम कॉंस्टेंट वॉल्म पर जो हीट एक्स्चेंज करता है वो डेल्टा यू के बराबर होता है मैं आपसे यह भी कहा था कि जब फर्स्ट लॉप पढ़ लेंगे तो मैं इसको दुबारा आपको प्रूफ करके दिखाऊंगा आज हुआ समय आ चुका है कि मैं आपको इस दुबारा से प्रूफ करके दिखाऊं आप बताओ फॉर्म फर्स्ट लॉफ थर्मो डैनेमिक्स तुबारा से प्रूफ करें दिखा रहा हूं या आप तो अपने को है बताओ डेल्टा यू किसके एक्वल होता है क्यू प्लस डब्लू तो मैं अगर बात करूं एट कॉंस्टेंट वॉल्यूम कंडिशन बताओ कॉंस्टेंट वॉल्यूम पर क्यू को तो मैं क्यू भी लिख लेता हूं यह क्या बन जाएगे आपकी हीट एक्सचेंज अट कॉंस्टेंट वॉल्यूम सही है और बात करें डब्लू डब्लू इस वर्क बताओ वर्क दन का फामला क्या होता है माइनस पी EXTERNAL into डेल्टा वी बताओ अगर व्लूम कंस्टेंट है तो डेल्टा व की वैल्यू क्या होगी इट कंस्टेंट व्लूम डेल्टा वी विल बी क्वल टो जिरो होगा और अगर डेल्टा व जिरो हो गया तो बताओ यूू डब्लू किसके इक्वल हो जाएगा के equal आएगा और फिर से वो ही बात जो हम पहले से ही जानते हैं कि कोई भी system constant volume पर जो भी heat exchange करेगा चाहे वो heat लेगा या वो देगा वो बताओ किसके बराबर होगी उसकी internal energy में change के बराबर होगी आई बास समझ में तो एक और statement से मैं आपको proof कर दिया है इसे आप ध्यान रखे यह चीज अपने बहुत जादा काम में आने वादी है इसे आप copy करो इसके बाद मैं आपको मिलवाता हूँ एक और बहुत ही नए important term से that is called enthalpy तो हम इंटरेट जी से मिल चुके हैं heat work से मिल चुके हैं हमने first law पढ़ लिया है अब मैं आपको मिलाना बहुत important term जिसका नाम है enthalpy इसको आप आगे तक यूज करोगे हैं copy करो फिर बाग करते हैं enthalpy की तो शुरू करते हैं अपने बहुत important term से जिसका नाम है enthalpy तेखो आपको enthalpy की कई direct definition लिखियो ही मिल जाएंगी तो इसकी definitions की बात में बात करूँगा पहले हम आपको इसके origin पे लेकर चलता हूँ कि कहां से हम इस function को उठा कर लेकर आए कैसे function बना मुझ डारेक्ट कुस लोग इसके डारेक्ट definition लिख वायते है mathematical definition इसका origin देखो क्या है इसका origin है first law of thermodynamics अगर आप दुबारा से first law of thermodynamics को देखो तो बताओ delta u is equals to क्या होता है q plus w होता है अब मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ constant pressure condition की constant pressure condition की बात कर रहा हूँ constant pressure condition की फड़ा जहान से देखना at constant pressure बताओ work done का formula क्या बन जाएगा minus p into v2 minus p होगा ठीक है तो अब आप देखो जैसे इस value को आप यहाँ पर place करते हो तो बताओ delta u is equals to किसके equal बनेगा q plus q की जगा मैं लिख रहा हूँ qp constant pressure है w जाएक लिख सकता हूँ इसको बताओ minus p into v2 minus 1 होगा तो ध्यान से देखो मैं क्या कर रहा हूँ delta u को तो लिख रहा हूँ u2 minus u1 is equals to qp इसको जैसे लिख सकता हूँ बताओ minus p into v2 minus minus क्या हो गया प्लस ही क्या हो गया p into v1 होगा अब आप देखो इसको इधर बेज़ दो इसको भी इधर बेज़ दो तो बताओ qp की value किसके बन जाएगा एक तो बनेगा u2 plus pv2 बनेगा इसको इधर बेज़ दूँगा तरह से minus कॉमा नागे क्या बन जाएगा u1 plus p into बनेगा अब आप देखो यह जो आपका u2 plus pv2 बना और यहां से हम इसको इन दोनों को मिला कर हमें टर्म बनाते हैं नहां देना इसको में लिख र क्या लिख रहा हूँ यू plus pv और हाँ अब आप देखोगे न अगर मैंने प्रेशर यहां constant रखा हुआ है तो constant pressure पर state 1 लिखू तो वह बन जाएगी u1 plus pv1 और constant pressure पर state 2 लिखू तो बन जाएगी u2 plus pv2 देखो यह सी function को रिप्रेजेंट कर रहा है अब आप हमें क्या है देखो यह term मैं बार बार लिखूँ एक बड़ा term मैं u2 plus pv2 u1 plus p1 इसकी जगा मैंने एक छोटा term लिख लिया जिसको मैंने क्या बोला h तो यहां से मुझे एक नया function विला जो की u plus pv है लेकिन बार बार मैं u plus pv लिखूँ उसकी जगा मैंने इसका एक छोटा नाम रख दिया h और इस h को हम लोगोंने क्या बोला enthalpy function यह क्या है आपका enthalpy function है तो यह आपको याद बाद नहीं रखना है मैं आपको बता रहा हूँ कि कैसे हमने enthalpy का यह formula बनाया कि हम h को क्या लिखा करेंगे u plus pv लिखा करेंगे अगर आप ध्यान से देखो अगर आप ध्यान से देखो बताओ internal energy कैसा function है state function है या path function है बहुत बढ़िया state function बताओ pressure कैसा function है क्यों आपका देखो बने state variable define के दे pressure, volume, temperature, amount of gas और state variables और state functions क्या होते है same तो pressure भी क्या है आपका state function है बताओ volume भी क्या है state function है यह state function यह state function यह state function दोगा enthalpy भी कैसा function होगा state function होगा बोलो बात समझ में आती है नहीं आती है ना तो यहां से हमें एक नए state function की जरुरत पड़ी मैं इस qp को क्या लेख सकता हूँ इसके जाए लेख सकता हूँ h2 माइनस इसके जाए लेख सकता हूँ h1 और h2 माइनस h1 किसके बराबर होगा डेल्टा h के बराबर होगा तो यहां से हमें एक नए state function की जरुरत पड़ी जिसका हमने क्या नाम रखा enthalpy function नाम रखा यह state function क्यों है कि कि इसके अंदर आने वोले सारे टर्म state function है therefore enthalpy भी क्या होगा आपका एक state function होगा और इस relation से बता हूँ हम क्या बोल सकते हैं qp is equal to delta h इसका मतलब क्या हुआ heat exchanged at constant pressure is equal to change in enthalpy of system तो देखो यह h is equal to u plus pb आप जो बता हूँ क्या मैं internal energy के absolute value पता कर सकता हूँ नहीं तो अगर मैं internal energy के absolute value पता नहीं कर सकता हूँ तो मैं से enthalpy की absolute value नहीं बता पाँगा और मैं सिर्फ और सिर्फ इसमें क्या calculate कर पाऊंगा change और वो change कैसे calculate करेंगे constant pressure कर दो constant pressure पर system जो भी heat लेगा या देगा उसे हम लोग क्या बोल देंगे उसकी enthalpy बोलते हैं पंगनारी बात एक चीज़ ध्यान रखना यह enthalpy experimentally major करने का तरीका है क्या होता है यह misconception create कर लेते हैं हम enthalpy को क्या बोलते है heat exchange rate constant pressure is equal to change in enthalpy of system अब student यह बोलते हैं कि जहाँ जहाँ delta h लिखावा गया वहाँ pressure constant होना चाहिए नहीं भाई ऐसा नहीं है मैं आपसे क्या बोल रहा हूँ कि अगर आपको एक system के enthalpy में change पता करना है नापना है major करना experimentally तब आपको constant pressure condition रखके heat निकालनी होगी बाकी चाहे volume constant हो चाहे temperature constant हो enthalpy आप define कर सकते हो उसके दो तरीके होते हैं enthalpy हो calculate करने एक directly तो यह direct तरीका है दूसरे indirect तरीके होते हैं उनको भी हम लोग discuss करेंगे बट पहले हम बात करते हैं enthalpy function की कुछ properties की तो आप इसे copy करो फिर देखते हैं कि extensive property है intensive है state function है यह तो हम लोगों ने प्रूफ करी लिया है फिर हम इसको relate करेंगे किसके साथ internal energy के साथ तो जो relation हो बहुत important होगा पहले आप इसे copy करो कुछ और normal बाते करते हैं enthalpy के बारे में तो देखो next हम कुछ characteristics की बात कर लेते हैं of enthalpy function थिक जो मैं ऐसे आप से बोला सबसे पहली property जो हम discuss कर चुके हैं बताओ यह एक तो कैसा function है state function है enthalpy is a state function और हम इसके लिए क्या कल कर सकते हैं बताओ चेंज डेल्टा इसके लिए किसके एकल होगी h final minus h initial second चीज बताओ second चीज enthalpy कैसी property होती है it is an extensive property मतलब भी किस किस पर depend करेगी size of system पर और amount of matter present in the system पर यह depend करेगी और तीसरी चीज जिसको internal energy से mix करवाते हैं देखो internal energy से थोड़ा resemble करवाते हैं आप लोग ने पढ़ा था कि जो internal energy है उसको हम किसके function के form में लिख सकते हैं दो function के form लिखते हैं यू as a function of volume and लिखते थे हैं दोसे हम internal energy को function of volume and temperature लिखते हैं वैसे हम enthalpy को किसका function लिखते हैं pressure और temperature का enthalpy can be represented as a function of pressure and temperature ठीक है तो बताओ जब उसको internal energy को यू को function of volume temperature लिखते थे तो हमने एक dh का partial differentiation और formula बनाया था बताओ क्या वैसे ही कोई formula आप यहां बना सकते हो तो चलो बनाते हैं change in enthalpy बताओ small change in enthalpy अगर मैं dh निकालू तो उसका formula क्या बनेगा very good del h upon del p at constant t into dp plus del h upon del t at constant pressure into dt अब इसमें क्या लगा सकते हैं cases देखो cases कैसे लगाएंगे हम interested है इस वाले term में थीक है तो मैं इस term को discuss कर लेता हूँ जादा आपन डीटेल में नहीं चलते हैं क्योंकि अपने इसको पहले कबर कर चुके हैं internal energy की form में तो mainly हम कुछ discuss कर रहे हैं हम लोग तो फिर से interested is term के अंदर del h upon del p at constant t अगर मैं एक idle gas के लिए बात करूँ तो एक idle gas के लिए यह जो term है del h upon del p at constant t कितना होता है 0 कितना होता है 0 ऐसा ही term वहाँ पर भी 0 था del u by del v at constant t but वहाँ पर आमने logic भी दिया था this is proven by experiments this is experimentally proved by jule thompson experiment तो यह experiment वैसे मारे jule thompson experiment का idea भी दे दूँगा कि वो क्या है क्योंकि अभी तो आप उसको समझे नहीं पाऊगे क्योंकि हमने adiabetic process discuss नहीं किया है हाल फिलाल तो आप ध्यान रखें idle gas के लिए यह term कितना होता है 0 अब बताओ जैसी यह term 0 हुआ dh का formula क्या बन गया del h by del p at constant t into dp महाँ पे term बना था del u by del v उसको हमने क्या लिखा था sorry लिखने में गलती होगे dh equal to हमने क्या लिखा था del h upon del t at constant p into dt बन जाएगा यह term 0 हो गया अब बताओ जब मनें du का formula लिखा था del h by del t sorry del u by del t का एक term बना था उससे हमने क्या लिखा था cv बताओ इसको हम क्या लिखेंगे constant percentage क्या बोलेंगे cp इस term को हम बोल देंगे cp और यहां से बताओ dh का formula क्या बनेगा cp into dt बताओ overall change निकाले के लिखेंगे आप क्या करोगे इसको integrate from t1 to t2 यह जाएगा h1 से h2 बताओ एक idle gas के लिए change in enthalpy delta h का formula क्या बनेगा n cp into delta t for n moles of gas सही है बताओ delta u का formula क्या था n cv delta t और अब delta h का formula क्या बन गया है n cp delta t into minus t सही है तो बहुत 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 difference आया नहीं लेकिन यह formula अपने लिए बन गया है किसके लिए idle gas के लिए फिर हम किसके लिए बात कर सकते हैं for solids and liquids यह आपके बहुत rarely काम में हैंगा solids liquids का case जब हम solids liquids के लिए बात करेंगे तो हम सर्फ और सर्फ कहां पर बात किया करेंगा at constant pressure condition पे हाँ वोगे पर discuss कर लेते हैं वर इसको divide करेंगे इसके लिए बात करते हैं तो at constant pressure बताओ change in pressure तो कितना हो जाएगा 0 जैसे dp 0 हुआ हमारा यह जो equation है यह वाला इसमें यह term 0 जाएगा फिर से बताओ dh किसके equal आ जाएगा वो ही del h upon del t at constant p into dp sorry dt जिसको मैं cp dt बोल सकता हूँ और फिर delta x निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा इसको integrate n cp dt from t1 to t2 अब यह temperature पर depend करेगी तो जो equation दिया है उसको आप यहाँ पर रख कर क्या किया करोगे इंटिग्रेट किया करोगे बात समय में आ रही है तो exact वैसा ही है बस delta u के जगा delta h आ गया है और cp के जगा क्या आ चुका है अपका cv आ चुका है एक at constant volume और एक at constant pressure जो constant volume होती है वो किसके एकल होती है delta u और जो constant pressure होती है वो किसके एकल होती है delta h अब उसको अपन एक diagram form में भी ले लेंगे बट अभी हमारे पास delta h का एक simple सा formula लाच चुका है n cp delta t तो most of the time हम इसे use किया करेंगे अब दूसरी चीज़ हमने क्या लिखा हमने लिखा है cp किसके equal है बताओ del h upon del t at constant p अगे बताओ ये किसके equal हो जाएगी slope of enthalpy and temperature तो जो आपको enthalpy and temperature के बीच में graph दिया होगा उसकी slope अगर आप निकाल लो तो उसकी value किसके equal आ जाएगी cp के equal आ जाएगी तो ये था अपना एक और बहुत ही important term enthalpy हमने उसको define किया as h is equal to u plus pv लेकिन h is equal to u plus pv से हम उसे calculate नहीं कर सकते हैं हम तो enthalpy में change calculate करेंगे delta h और उसका एक formula आपको दिखरा ये n cp into t2 minus t मुलो कोई doubt समझ में आता है यहां तक चौड़ ये तो इस समझने की बात एक formula आपको ये ध्यान रखना है और दूसरी जो सबसे important चीज़ आपको ध्यान रखनी वो मैं यहां पर लिख लेता हूँ ये तो आपने लिख लिए होगा तो मैं सोड़ा रहा हूँ और अब आप बहुत ही काम की चीज़ पर आएं और इसे ध्यान रखें कि बहुत system जो भी heat exchange करता है हीट एक्सचेंज लेता है या देता है दो ही condition पर देगा आइदर आइट constant volume जिसको हम लोग क्या बोलता है प्यार से QV और जो दूसरी heat पर एक्सचेंज कर सकता है दूसरी condition क्या है एट constant pressure और उसको हम लोग क्या बोलेंगे QP क्योंकि जब temperature constant होगा तब तो heat transfer हो ही नहीं सकती है क्योंकि हमने सुना है सीखा है heat flows due to temperature difference तो temperature difference है यह नहीं तो heat कहां से flow नहीं होगी न अब आप मुझे बताओ constant volume पर जो भी heat exchange होती है वो किसके equal होती है बोलो भई ncv delta t क्या होता है delta u बोलो ना constant volume पर जो heat exchange होती हो किसके equal होती है delta u मुझे पता है मैं इसको याद करवाते करवाते मर जाओंगा लेकिन फिर भी आपसमें गलती करोगी करोगी heat exchange at constant volume delta u के बराबर है जिसे हम कैसे calculate कर सकते हैं ncv delta t से similarly पताओ heat exchange at constant pressure किसके equal होगा delta hk और उसका formula क्या बनेगा ncp into delta t आई बात समझ में है आई है तो आप इसे copy करें चलो तब यह चीज आपको आज के लेक्चर से बहुत important सीखने को मिली है और यह आपको याद रखने है इसके पर आपको बहुत देल्टा यू और डेल्टा है जब यह दो टम जो हमने सीख लिए हम इनको relate करना शुरू करेंगा और वह बहुत important part है वह आपके बहुत जादा काम में आएगा thermodynamics के questions के अंतर तो आज के तरह की equilibrium होते हैं कौन-कौन से mechanical equilibrium, material equilibrium और thermal equilibrium अगर एक system को thermodynamic equilibrium में होना है तो तीनो टाइप की equilibrium एक साथ exist करने चाहिए तिक दूसरों ने बात की first law of thermodynamics की that is delta u is equals to q plus w आप इसमें कुछ याद रखो ना रखो दो चीज़े आपको ध्यान रखने है पहला जितनी भी values रखोगे with sign रखोगे और सबकी units भी क्या होनी चाहिए ये गलती बिल्कुल मत करना उसके गार हमने बात की enthalpy function की enthalpy function hcom define कैसे करते है as u plus pv लेकिन हम इसे यहाँ से calculate नहीं कर सकते हैं हम enthalpy के absolute value नहीं बता सकते हैं तो हम क्या बताते हैं उसके अंदर change ठीक एक change तो हम इस formula से भी निकालेंगे वह भी next class सीखेंगे पर आज आपने enthalpy change का एक simple सा formula पढ़ा है n c p into delta t और यह जा n c p into delta t होता है यह किसके बराबर होता है qp के बराबर होता है next class हम delta h और delta u को relate करेंगे और उनके पर बेस्ट questions को discuss करते हैं मिलते हैं next lecture तब तक आप अपना ध्यान रखें हेलो students देखो हमारे chapter thermodynamics के अंदर अभी तक हम लोगों ने बहुत सारे parts cover कर लिए last class हम लोगों ने बात की थी enthalpy term के और हमें के enthalpy function को हम कैसे define करते हैं कैसे हम उसको use करते हैं कि उसकी properties हैं हमने last class और भी कुछ बात हैं की ती delta h से पहले भी हमने कुछ पढ़ा था इन्थेल्पी को definition क्या पढ़ा था जीरोत लोग और first law अपना इससे हमने discuss किया था जहां हमने सीखा कि delta is equals to क्या होता है q plus w उस equation को शाद मैं आपको use करना भी सिखा दिया था ठीक है फिर हमने बात की थी enthalpy इन्थेल्पी की enthalpy function जो होता है h उसकी फॉर्म उसको जो हम enthalpy function लिखते हो क्या होता है यू प्लस पीव होता है state function है extensive property है हम सिर्फ उसके अदर क्या calculate कर सकते है चेंज calculate कर सकते है न डेल्ट एच की value उसके लिए लोगों ने एक formula भी generate किया तो that was n c p delta t फिर मैं आपसे बात की थी कि हम enthalpy और energy दोनों क्या कर सकते हैं relate कर सकते हैं तो कैसे relate कर सकते हैं और किस तरह की questions आपसे उसके पर पूछया सकते हैं आज हम वो discuss करने वाले यह relation बहुत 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 important है और यह ना आपके आगे तक काम में आएगा अभी आप thermo dynamics पढ़ोगे फिर आप thermo chemistry पढ़ोगे वहाँ पर देखो इसके ना बहुत सारे forms बनते हैं इसमें एक form आगा तो बहुत ही जादा important है लेकिन उसके आप बाकी forms भी पूछे आते हैं जहीं में बदल बदल कर इनको use किया जाता है इसलिए आप धान से देखें और आपको कहना मैं आपको एक form बताऊंगा आपको सिर्वो याद रखना है उससे आप बागी किसी भी form में convert हो सकते हो बताओ हमने इंथेल्पी फंक्शन हो कैसे define किया था बताओ mathematical forms का लिखते कैसे हैं है इस इक्वेशन को बहुत बढ़िया है इस इक्वेशन को डिफेंट किया था लिकिन आपको एच में और यू रिलेशन नहीं ढूलना है डेल्टा एच और डेल्टा यू तो आप क्या करो इस एक्वेशन को लगेशन को डिफेंट करो तो सव्रीट रिख बिच इस तो डिए आपको न सिर्फ और सिर्फ यह रिलेशन याद रखना चाहिए क्याँ डेल्टा एच ही ब्लस डेल्टा पीजिए अभिद गर पर कोई नहीं लगा हैं हमने कोई condition तब को इसको इसी form में याद रखना चाहिए और फिर question में जो condition दी हुई हो उसके साब साब इस form को convert कर सकते हो कैसे आओ start करते हैं सबसेल हम बात करते हैं condition number 1 तो ऐसे वन नमर डाल रहा हूं when pressure is constant चीक है बताओ जब pressure constant होगा आप delta h is equals to क्या लिखोगे delta h is equals to delta u plus जब pressure constant ज़सको आप बहार निकाल लोगे तो बताओ यह क्या बन जाएगा p delta v या फिर आप simple इसको बोल सकते हो कि delta h is equals to delta u plus p delta v की जगा आप क्या लिखोगे v2 minus v1 बन लिखोगे वह समझ में आ रहा है simple जब pressure constant है तो हमने pressure को बाहर निकाल लिया इसी तरह बताओ जब volume constant होगा तो volume को बाहर निकाल लो तो किसको change कर दोगे pressure को तो अलग-अलग conditions अलग-अलग relation अपने आप बनते जाएंगे second when volume is constant the volume constant होगा तो relation क्या बन जाएगा हमारा delta h is equals to delta u plus बताओ ही क्या बनेगा वी delta ठीक है जब एक चीज़ बता दूँ आपको यह हम direct जो आगया मैंने आपको differentiate करके दिखा दिया है हो सकता आप उसमें problem आ जाए कोई लोग वो निकाल देश में कमी तो आपको चीज़ सिखा दू पहला हम क्या करेंगे इसको साइड में differentiate कर लेते हैं तो differentiate करेंगे तो हम क्या लिखेंगे देखो dh is equals to du plus dpv ऐसे हम इसको लिखते हैं तो आपको overall change निकालना है तो आप इसको क्या करोगे देखो integrate करोगे तो यह एक state function है जब एक state function को integrate करते हो तो आपको उसकी overall value में change मिलता है ऐसे ही यह भी एक state function है delta u plus pv भी खुद क्या है एक state function है तो इसमें भी आपको क्या मिल जाएगा delta pv मिल जाएगा यहां से आप यहां पर इस रास्ते से पहुंचते हो ठीक है यह फिर आप चाहो तो इसको इसी form में रख सकते हो d of pv और आप देखो जब pressure constant होगा तो pressure बाहर आ जाएगा dv का integration delta v बन जाएगा तो वह tension मतले ना आप तो direct इस form से form में transition करो और इसका आप डेरेक्ली यूज़ कर सकते हो तो पहला प्रेशर constant तो p delta v दूसरा volume constant तो क्या बन जाएगा वी डेल्टा पी इसी में थर्ड केज बना सकते हैं कि ना तो प्रेशर constant हो वेन प्रेशन एंड टेंपरेचर बोथ आर चेंजी सॉरी प्रेशर एंड वॉल्यूम बोथ आर चेंज सही है तो बताओ जब प्रेशर वॉल्यूम चेंज होगा तो relation क्या बनेगा डेल्टा एच इस इक्वल्स टू डेल्टा यू प्लस अब प्रेशर भी बदल रहा है वॉल्यूम बदल रहा है तो पी वी की वाली पूरी बदलेगी तो डेल्टा पी वी ही हम यूज करेंगे पूरा का पूरा मतला हम इसको इस फॉर्म में लिख सकते हैं ड कंडिशन के साथ या फिर आप एक सिंपल फाम याद रखो और जो कंडिशन आपको दे दी जाए उसी कंडिशन को अपलाए करके आप अपना रिलेशन यूज कर सकते हों बोले यहां तक कहानी समझ में आती है अब फोर्थ और वेरी इंपॉर्टेंट जबके सबसे ज़्या ज़ादा काम में आने वाला रिलेशन है वो हम लोग डिसकस कर ने जा रहे है नितskin ज़र नियोए के सबके सब 안ивает ठीक, इन जनरल देखो, कोई भी जो reaction होती है, आप उनको generally constant pressure temperature पर carry करवाते हैं, तो अगर हम constant temperature condition पर एक gaseous phase reaction ले ले, N1 A gas changes to sum N2 B gas, ठीक है, थोड़ा समझने ही कोशिश करना, आप देखो, जब A gas, B gas में convert हो रहा है, तो temperature हमने क्या रखा है, constant, बतार इस reaction में क्या चीज़ बदल रही है, Moles, very good, A के N1 Moles से B के कितने Moles बन रहा है, N2 Moles बन रहा है, तो जब constant temperature पर gaseous phase reactions carry करवाई जाती है, तो एक substance के Moles, दूसरे Moles में convert होते हैं, मतलब reaction के दौरान Moles change होते हैं, तो हम हमारे relation को थोड़ा सा modify कर सकते हैं, देखो, बता हम delta H is equal to क्या लिख सकते हैं, delta U plus delta PV, क्या मैं यहाँ पर PV is equal to nRT लिख सकता हूँ for gases, अब अब ध्यान देना, हमने यहाँ पर PV is equal to nRT यूज किया है, बताओ PV is equal to nRT सिर्फ और सिर्फ किसके लिए valid होता है, gases के लिए, हम यहाँ पर सबका idle gas behavior मानके चल रहे हैं, ठेके हैं, यहाँ पर आपको real real का concept नहीं लगाना है, simple है, आप जब भी इसको use करोगे, आप सबको idle gas मानकर चलोगे, जब तक उसने question में खुद नहीं बोल दिया है, कि एक real gas है, समझ मेरी बात, जब अब इसको तोड़ा realize करते हैं, बताओ इस reaction में, यह तो R क्या होता है, gas constant, T क्या है, temperature, देखो temperature पहरे से constant है, R constant, T constant, इस दोनों को हम बहार निकाल सकते हैं, बताओ जैसे हम इन दोनों को बहार निकालेगे हैं, पर शिर्फ क्या बचेगा, N, बताओ मोल्स change हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, हो रहे हैं, यह जो आपका relation है, ultimately एक यह simple form में आता है, that is, delta H is equals to delta U plus R और T बाहर, अंदर क्य करेंगे, gases के मूल को consider करेंगे, बोला बात समझ में आ रहे हैं, तो किसी भी gaseous reaction के लिए, constant temperature पर, अगर आपको delta H और delta U को relate करना है, तो आप डारेक्ट इस relation को use कर सकते हो, यहाँ पर आपको delta NG का significance पता होना चाहिए, this is very important, बताओ delta NG किसके एक वाल होगा इस reaction में, N2 minus N1 बताओ N2 क्या है, number of moles of product, रादर आप इसे बोलोगे, delta NG जो होगा, वो होगा number of moles of gaseous products, कौन से products, सिर्फ और सिर्फ आपको कौन से products consider करना है, gas, अगर solid liquid aqueous है, तो आप इसे consider नहीं करोगे, minus बताओ यह क्या बनेगा, number of moles of gaseous reactants, यह सेम चीज हम लोग 11th, हम लोग कोटा में इस topic को 12th class में पढ़ाते हैं, तो इसलिए मैं बार बार बोलना है, हम 11th class में chemical equilibrium chapter पढ़ते हैं, वहाँ पर हम इस term को पहले भी use कर चुके हैं, यहाँ पर यह आपके बहुत जादा काम में आने वाला है, delta NG का significance याद रखें और इस relation को याद रखें, caseous moles of products minus caseous moles of reactants ही आपको consider करने हैं, अपने को रेटने कोशन ना करें, मैं सब पे question करवाने वाला हूँ, तो आपको use करते करते अपने आप याद हो जाएंगे, लेकिन यह relation आपके almost 80% times काम में आएगा, बाकी 20% आपके रिलेशन को use किया कर रहा है, सही है, चलो, यह तो हो गया कहाँ पर, gaseous phase reactions के लिए, कभी-कभी क्या होता है, आपके पास एक single gas होती है, वो gas expand होती है, compress होती है, ठीक, तो आप देखो, मैं 5th condition ला रहा हूँ, 5th condition आप ही मुझे बता दोगे, अपने आप ही, आप सप अंडर के अंदर ये एक piston लगा हुआ है, ठीक है, और इसमें gas filled है, ठीक, अब क्या हो रहा है, कि यहाँ पर temperature बदल रहा है, मानला है, यहाँ पर मैंने इस gas के 5 moles रख दिया, या N moles रख दिया है, ठीक, अब ये piston बाहर के लिए, की तरफ जाएगा, ये अंदर की तरफ आएगा, तो क्या होगा, गैस का temperature चेंज होगा, तो मानलो यहाँ पर gas का temperature बदल रहा है, T1 से कुछ T2 जा रहा है, ठीक, हमने pressure constant रखा हुआ है, तो मानलो आपने heat किया, इस gas का temperature बदला, तो piston expand होगा, तो आप मुझे बताओ, यहाँ पर क्या चीज constant रहेगी, प्रेसर तो मैंने constant रखी रखा, उसके अलावा, मूल्स पर क्या फर्क पड़ेगा, तो प्रेसर वॉल्यूम दोनों बदलेंगे, क्यों क्या होता है, एनर्टी होता है, तो temperature बदला तो PV की वैल्यू भी बदलेगी, बदलेगी, अब आप एक को constant कर बदलो तो फिर सिर्फ वॉल्यूम चेंज होगा, तो हम तो यहां पर बेसिकली रिसकस कर रहे हैं, बताओ, इस गैस का temperature बदलने से कैस के मोल्स बदल जाएंगे, यह सिंगल गैस है न, यह किसी और में convert होई नहीं रही है, तो मैं इसको heat दूँ या heat इस से बाहर निका दो, गैस के मोल्स चेंज नहीं होगे, तो कभी-कभी आपके ऐसी situation भी आ सकती है, जहाँ पर single gas हो, उसका expansion, compression हो रहा हो, उसका temperature बदल रहा हो, लेकिन उसके मोल्स चेंज नहीं हो रहे हो, तो उस case में भी आप इसको use कर सकते हो, उस case में देखो, when only temperature is changing, बहुत rare case है, क्योंकि इस इसको हो फिर P1, V1, V2, 2 सो भी कर सकते हैं, लेकिन, एक मतलब जब ना pressure constant है, ना volume constant है, ना temperature constant है, आप चाहते हैं, है है, जब लिख भी सकते हो, all P, V and T are changing, नहीं रख रहे हैं अपन, वो भी change कर वाए, बल्लब होगा तो फिर वो condition तो महाँ पाई चुकी नहीं है, पहली इस सार constant, तो यह एक specific condition बन रही है, आप इसको सीखो गया आगे, तो उस case में देखो, आप delta H is equal to क्या लिख सकते हो, delta U plus delta PV, ठीक, एक relation तो बन जाएगा, P2 V2 minus P1 V1, जो आपने पहले भी पढ़ा था, लेकिन अगर उसने pressure volume नहीं देखा, सिर्फ temperature में change दिया है, तो देखो फि PV की जगा आप लिखो गया, NRT, आप देखो, moles constant है, R constant है, तो बताओ यह relation किसमें convert हो जाएगा, delta U plus NR delta T, आरिवा समझ में, तो बहुत rare है, कि आप सिर्फ पूछ ले, by chance आपको ऐसा मिल सकते है, लेकिन फिर भी यह important है, और आप सको किसी भी time यहां से बना सकते हो, तो U plus delta PV ध्यान रखना है, question में जो condition दी हुई हो, उसको लगा के आप अपना relation drive कर सकते हो, और since यह अपने सबसे आदा काम में आएगा, यह आपको अपने आप ही याद हो जाएगा, इसके लिए आपको effort मारने की ज़रुरत नहीं है, again, यहां पर अपने relation लिखा है, वहां पर स copy करें, फिर हम लोग इस पर question से शुरू करते हैं, तो देखो यह आपका एक छोड़ा सा question, कि दे एंथालपी change for the reaction of 50 ml of ethylene with 50 ml of H2 at 1.58m pressure is इतना, आपको से एक्शन का delta U calculate करना, तो सलब तो आपको reactions को खुद analyze करना है, ठीक, सबस्क्राइब आपको reaction लिखने आने चाहिए, बताओ reaction क्या बनेगी, ethylene क्या होता है, तो C2H4 gas लिखना चाहो तो, ठीक है, plus आपने इसकी reaction करवाई hydrogen gas के साथ, उससे क्या बनाएगा, C2H6 gas, यह न, ethane बना लेगा, सही है, चाहता हो यह भी लिख सकते हो, क्या यह gas की ज़रत नहीं पड़ेगी, question क्या आप ध्यान से देखो, reaction करवाई गई है, 1.5 ATM pressure पर, इस reaction में pressure तो क्या हो चुका है, constant, बताओ, इसका volume कितना दिया हुआ है, 50 ml, इसका volume भी कितना दिया हुआ है, 50 ml, दिया हुआ है, ठीक है, अब देखो, यह 50 ml, यह 50 ml, आपको है, concept लगाना पड़ेगा, pressure constant है, ठीक है, और temperature दिया है, लेकिन यह reaction जो ओर ही, constant temperature पर ही होगी, तो constant temperature pressure पर gases के लिए जो volume होता है, बताओ, वो किसके directly proportion होता है, moles के, किसके directly proportion होता है, moles के directly proportion होता है, ठीक, अब आप देखो, यहाँ पर आपको थोड़ा सा mole concept यूज करना पड़े कैसे, आप इनको moles की तरहें ट्रीट करो, यह नहीं बोलगा, moles की तरहें ट्रीट करो, limiting reagent का concept लगाना होगा, बताओ, यह और यह जब react करेंगे, इन दोना में से कौन बचेगा, कोई भी नहीं, दोना में से कोई alarm नहीं है, क्योंकि दोना stoichiometric ratio में है, इसके one mole के लिए one mole चा बोले ची समझ में आ रही है, तो देखो यह भी खत्म हो गया, जीरो, यह भी खत्म हो गया, जीरो, बताओ, इससे जो ethane बनेगा, वो भी कितना बनेगा, 50 ml ही बनेगा, क्योंकि one mole से one mole बनता है, तो one volume से one volume बनेगा, तो इसके 50 ml से यह भी कितना बनेगा, 50 ml ही बनेगा, बो बस हो गया equation solve, बताओ, delta H is equal to क्या होता है, delta U plus delta PV, होता है, तो यहां से क्या constant है, pressure, तो pressure को बाहर निकाल लो, तो delta H is equal to क्या है, बन गया, delta U plus P delta V, अब आपको सिर्फ औसर्फ क्या रखने हैं, पर values तो रखो, values, बताओ, delta H की value कितनी, minus 0.31 kilojoule is equal to, delta U आपको calculate करना है, plus, बताओ, delta P, pressure कितना है, 1.5 into, बताओ, delta B की value कितनी आ गई, तो final volume कितना, 50, initial volume कितना था, 100, बताओ, 50 minus 100 कितना हो जाएगा, minus 50, बताओ, क्या मैं यहां से delta U के लिए निकाल सकते हैं, बताओ, delta U के लिए कितनी आ जाएगी, minus 0.31, 1.5 into 50 कितना होगा, 75, 75 को इधर भेज़ दो, कितना हो गया, plus 75, 75 upon, 100, चलो, ध्यान दो, जिन लोगों ने direct कर दिया, वो तो डूब गया है, सिरफ यह relation याद रखना important नहीं, आपको साथ में units से भी deal करना होगा, ठीक है, तो हमेशे unit चेक होगा, अगर नहीं किलो जूल लिखाता, वो तो मैंने ही गलती कर दे, मैं को लिखना ही नहीं चाहिए था, ठीक है, अब अब ध्यान दो, अगर यह किलो जूल है, तो यह तो आप इसको जूल में बदल लो, यह जूल में, तो यह भी जूल में, और यह भी जूल में, ठीक है, अभी आप देखो, यह pressure की unit क्या लिखिया आपने यहाँ पर, pressure दियावाए, ATM में, volume कि इसमें दियावाए, milliliters में, तो पहले तो आप इसको बदलो, ATM into liter में, तो 50 ml को अगर मैं liters में बदलू, तो बताओ क्या करना पड़ेगा, 50 divided by 1000, अब इसकी unit क्या बनेगी, ATM into liter, और हो समझ में आ रहा है, क्या आप ATM into liter को जूल से बदल सकते हो, क्या करना पड़ेगा, into 101.3, 180 में इतना जूल होता है, लेकिन यह जूल में, यह तो किलो जूल में है न, इसको बदल दो किलो जूल में, तो 1000 से और डिवाइट कर, समझ में आया, तो यह 1000 इसके साथ जाएगा, तो यह 0.1013 हो जाएगा, तो ऐसा करते हैं, इसको हटा के, हम इसको लिख देते हैं, इंटू 0.1013, सही है, अब इसको आप सॉल्फ करो, तो माइनस 0.31 किलो जूल, इस इक्वल स्टू डेल्टा यू, अब आप देखो, यह कितना हो जागा, 75 अपॉन 1000, ठीक, तो प्लस 0.075, प्लस के जागा माइनस आजाएगा, माइनस 9 बहर, इंटू 0.1013, यह भी हो गया कि किलो जूल, अब इस टर्म कापी दर भीज़ दो, तो डेल्टा यू के विली कितने आगई, माइनस 0.31, प्लस 0.075, इंटू 0.1013, अब आपको यह वैल्यू मिल जाएगी, किलो जूल के अंदर, तो यह कितना आएगा, यह आप कल्कुलेट करके देख लेना, यह मैं आपको कल्कुलेट करके वैल्यू बता देता हूँ, तो डेफिर आप यह कैल्कुलेट करों, तो यह माइनस 0.302 किलो जूल के आसपास, तिक, और यही आपका correct answer होगा, तो अपना पहला question, simple question, हमने कोई relation याद नहीं रखा, हमने सरफ याद रखा कि delta H is equal to क्या होता है, delta U plus delta PV होता ह है, फिर हमने question में conditions देखी, question में आपको क्या condition दी हुई है, उस condition को apply करके आप आसानी से इस question को solve कर साहते हो, सही है, move करें हम अपने अगले question पे, तो आप पढ़ो अगला question, फिर हम उसको साथ में discuss करेंगे, मेरा pointer का है, दवा दो, चली ना होगा, इस question को आप ट्राइ करें, इसमें भी आप एक बहुत important चीज़ सीखोगे, देखते हैं आप कान से सही आता है, या फिर नहीं, हाँ, delta E enthalpy नहीं, delta E is internal energy, आप बताता है, internal energy को U और E लिखावा मिल सकता आपको, तो कई question में delta E लिखावा मिलेगा, कई question में delta U लिखावा मिलेगा, चला आप ट्राइ करो, फिरम डिस्कस करते हैं, कलिये ट्रा है, इसका answer आप काना चीज़ 75.11 के असपस, ठीक, इसको चोटा सा concept है, अगर आप ध्यान दो, लेको कह रहा है, what is delta E when 2 mol of liquid water vaporizes at 100 degree Celsius, आप पहले water के vaporization की reaction लिखो, H2O liquid, बताओ, vaporize होगा, तो किस में convert होगा, H2O gas, ठीक है, temperature कितना दिया, उसने 100 degree Celsius, that is 373 Kelvin, तो इस temperature पर reaction होगा, और इसने delta H दिया, vaporization of water के लिखावा मिलेगा, ध्यान दो, delta H vaporization कितना लिखा हुआ है, 40.66 kilojoule per mol लिखा हुआ है, कितना लिखा हुआ है, 40.66 kilojoule per mol, बताओ, यहाँ से इस unit से आपको क्या समझ में आ रहा है, इस unit से मतलब क्या है, कि अगर आप एक mol water को vaporize करो, तो आपको जो enthalpy change होगा, वो कितना होगा, 40.66 kilojoule होगा, enthalpy और energy हम generally, joule per mol या kilojoule per mol में लिखते हैं, तो आप इस पर तोड़ा ध्यान दे, कि इस reaction की enthalpy आपको दी हुई है, कितनी 40.66 kilojoule per mol, तो अगर आपको यह per mol के लिए दिविए, तो बताओ आप इहां कितना water vaporize कर रहे हो, 2 mol, बताओ 2 mol liquid water से gas भी कितनी बनेगी, 2 mol, ठीक, तो अगर 1 mol के लिए delta H 40.66 है, तो बताओ इस reaction के लिए delta H के value कितनी होगी, 40.66 into 2, that is 81.32 kilojoule, सही है, कोई डाउट, बताओ यहां पर relation क्या use होगा, temperature constant है, 2 mol liquid से क्या बन रहे हैं, 2 mol gas, बताओ मोल्स बदल रहे हैं या फिर नहीं बदल रहे हैं, नहीं बदल रहे हैं, बदल रहे हैं, यह 2 mol liquid water था, अभी किस में convert हो चुका है, 2 mol gaseous water में convert हो चुका है, मतलब यह gas phase reaction है, मतलब steam में convert हो चुका है, इसके लिए में equation क्या apply कर सकते हैं, delta H is equal to delta U plus delta NGRT, बदो मोल water और दो मोल steam अलग अलग हैं, सबस्टांस ही बदल चुका है, इसका मतलब अभी सबस्टांस convert हो रहे हैं, gaseous phase reaction आचुकी है, delta H equal to क्या लिए अलग है, delta U plus delta NGRT, बताओ delta H की value कितनी है, 81.32 kJ, plus या minus, बताओ या plus sign के साथ लिखूँ या minus sign के साथ लिखूँ, plus क्यों, heat is, released by system तो minus होती है, कैसे पता लगा heat is released by the system, vaporize हो रहा है, तो, तो absorb होई हुँ न, इस reaction को देखके साफ साफ बता है, और आपको liquid water को gas में बदलना है, तो उसको heat देनी पड़ेगी, उससे heat release होगी, गरम करना पड़ेगा न, उसको, तो गरम करोगे, तो heat देनी पड़ेगी, मतलब delta H का sign कैसे आएगा, positive, सब कुछ खुद रिसाइट करना है, एक भी चीज़ नहीं छोड़नी है आपको, delta U तो आपने calculate करना है, प्लस, बताओ delta NG की value कितनी है, पहले coffee पियो, फिर इनो पियो, तू, है ना, तू, बही, delta NG देखके है, आप सिर्फ reaction को मत देखो, जब moles involved है, बही, दो mole liquid से, दो mole gas बन रहा है, जब delta NG निकालोगे, तो gaseous moles of products, 2, minus, gaseous moles of reactant तो है ही नहीं, क्योंकि तो liquid है, तो कितना हो गया, 0, तो 2 minus 0 की value कितनी हो गई, 2, समझ में आ रहा है, तो delta NG के लिए हो गई, 2, into R, R की value कितनी हो गई, बताओ, 8.314, मैंने 8.314 क्यों लिया, क्योंकि ये Joule में है, तो हमें R की value भी 8.314 लेनी होगी, into बताओ, temperature कितना है, 373, ये सब आएगा Joule में, हमें किसमें चाहिए, किलो Joule में, इसको divide कर दो, 1000 से, आपको value भी गई, किलो Joule में, कितना आएगा, ये 2.3 आजाएगा, नहीं यार, जादा आएगा, ये 0.373, 2 into 0.37 भी अगर मैं इसको ले लूँ, तो ये आजाएगा, 0.74 क्या सपास, 5 point something है, 6 point something आना चाहिए, 6 point 2, आंसर से हैं, आंसर से लिखाओ है, तो आंसर से हिसाब लगा लेते हैं, बना है ना, 6 point, 1 आ रहा है ना, 81.32 किलो Joule, is equals to, क्या आगया, तो यहाँ से आप delta U के value निकाल लो, 81.32, minus 6.31, यह 75.01 के असपास आजाएगा, तो वो exact आप पूरा calculate करोगे, तो आपको exact value मिल जाएगा, तो यह भी एक छोटा सा question था, जो आपको परेशान कर सकता है, इनमें करते तो छोटोटे concepts हैं, तो आपको ध्यान देना है, thermodynamics में एक तो unit बड़ा फंसाएंगे आपको, और एक चोटोटी चीज़ें, कि one mole के लिए दिया है, तो आप unit जरूर पड़ें, जब भी आप पड़ें, उसी के इसाब से कामिल है, अगर उमसे ही reaction देखो, इसमें एक और चीज़ें लिखती, अगर वो सिर्फ ये reaction लिखता, ऐसे, H2O liquid, changes to H2O gas, ऐसे बुल देता, बुलता इसका 2 mole है, और ΔH है 40.66, सिर्फ इतना बुल देता, ये लिखने के बाद, तो फिर में इसको 2 से multiply नहीं करता, ये understood है कि वो खुद ही बता रहा है, कि 2 mole के लिए ΔH के लिए 40.66 है, लेकिन इसने क्या बोला कि, ΔH 40.66 किलो जूल पर mole है, ये आप आगे चलकर पढ़ोगे थर्मो के मिस्ट्री में, कि enthalpy of vibration हमेशा पर mole के लिए defined होती है, इनकी units आपको मेशा किलो जूल पर mole मिलेगी, और आपको उसी हिसाब से इनको deal करना होगा, सही है, copy करो, और copy करने के बाद देखो अपना third question, थोड़ा आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा, इसलिए मैं इधर की जिए उड़ा देता हूँ, सरसरी निगाओं से बड़ी मदब, concentrate करके question पढ़े, try करने की कुशिश करें, चब तो देखो एक और चोड़ा सा question, इस question में कोई बहुत जारा दम है नहीं, आपको इसको direct use करना है, देखो आपको इसका delta u दिया है, कितना, यह minus sign है, minus 742.7 दिया है, minus 742.7 किलो जूल पर मूल, reaction दियू हुए आपको, और delta h निकाना, simple है, delta h is equals to, बताओ, delta u plus delta ngrt, तो delta u के लित हो गए, minus 742.7 किलो जूल, अब आप delta nj निकाना, तो देखो आप क्या कि, अगर हो delta nj निकाना, लिक्विड और solid को तो पहले, गायब कर दो, ये count नहीं करना, ये count नहीं करना, ये check कर लेना, कि reaction balanced रहा नहीं, कई बार खेल जाता है, आपको unbalanced reaction देगा, आप बिना देखे, delta nj निकाल लोगे, तो देखो reaction balanced रहाग्या, 2 nitrogen, 2 nitrogen, 1 carbon, 1 carbon, 2 hydrogen, 2 hydrogen, 2 oxygen, 2 and 1, 3 oxygen, मितलब reaction balanced नहीं है, खेल गया ये आपसे, समझे रहो ना, तो आपने जो value calculate कि हो, तो गलत हो गई, क्योंकि अपने ध्यान इंदिया, कि reaction balanced नहीं है, तो हमेशा ध्यान रखना, ये ऐसा game खेल लेते हैं, यहाँ आएगा 3 by 2, इस reaction को balance करना है, सही है, अब आप निकाल लो, इसकी delta NG की value, 1 plus 1, 2, तो प्रोड़ेक के reaction नहीं है, 2 minus 1.5, that is कितना गया है, 0.5 half आगा है, तो delta NG के लिए half, बता आर के लिए क्या use करेंगे, वो ही 8.314 क्योंकि जूल्स में है, temperature कितना है, 298 divided by 1000, इसको आप calculate कर लो, जो भी answer आता है, वो ही आपका correct answer होगा, और आपको delta H की value में जाएगी, तो question आसान था, और देखो मैं आपको बताओ, सही मैं इसी level के questions पूछे जाते हैं, छोटी सी जवलती हो थी, जो आप question में कर पाते हो, कर ही जाते हो, तो दियान रखना, जब भी आप ये questions करो, एक बाद check कर लेना, कि आपकी reaction ठीक से balanced है, या फिर नहीं है, कर लोगे इस चीज़ को, आगे बढ़ें, बहुत सारे question मेरे पास आपके लिए, क्योंकि ये बहुत important topic है, आपको इनके questions से बहुत अच्छी तरह से deal करना आना चीज़, इसलिए मैं आपको कम से कम 7-8 questions इस topic के उपर करवाने वाला हूँ, ठीक है, चलो जी, तो हम move करते हैं वे अपने अगले question पे, चलो इसमें भी आप दिमाग लगाओ, ये भी बहुत अच्छा question है, ये भी आपको एक बहुत अच्छी चीज़ सिखा के जाएगा, चलो, बहुत बढ़िया, हुआ question, नहीं हुआ, चक्कर है, चक्कर गया है, अब आपको देखो, उसने से बहुत compound दे दिया है, बैलेंस भी करने पड़ेगी, और physical states भी खुद ही लिखनी पड़ेगी, देखो, benzoic acid C6, H5, COOH, ये उसने खुद ही बोल दिया, आपको कि solid है, although हमने combustion की enthalpym आगे चलके पड़ेंगे, थर्मोकेमिस्टर, पर इतना आप जानते हो, कि अगर आप एक carbon hydrogen oxygen के compound को burn करो, combustion करवाओ, तो क्या-क्या बनता है, तो combustion किस के साथ होता है, O2 gas के साथ, बताओ, क्या-क्या बनता है, combustion के दो ही product बनता है, एक CO2, CO2 तो gas होती है, plus बच्चाओ water, अब भीए जो water है, ये gas भी हो सकता है, liquid भी हो सकता है, हम कैसे decide करें, ये क्या है, जब दिमाग चलाना पड़ेगा, चलाओ, बताओ, वाटर का boiling point कितना होता है, 100 degrees Celsius, 373, 100 degrees Celsius, 100 degrees Celsius के, उपर water हमेशा क्या होगा, gas, और नीचे हमेशा क्या होगा, तो आप जो कितना है, 300 Kelvin, अभी water कौन सी फेज में बनेगा, liquid फेज में बनेगा, ये मारा सिंपल दा कंसेप्ट होता है, अगर कुछ भी नहीं दिया है, तो आप normal temperature conditions मान कर चलते हो, और water को liquid बनाओगे, ठीक है, बाकी most of the question वो खुद बता कर देता है, आप आगे सीखोगे भी, अभी मैंने नहीं दिया है, तो मैंने इसलिए नहीं दिया है, कि मैं आपको शिखा सकूँ, कि जब आपको water की state नहीं पता है, तो एक बर reaction का temperature देखो, अगर वो 300, sorry, अगर वो 100 degree Celsius से उपर है, तो वो gas लोगे, नीचे है तो आप liquid, अगर कुछ नहीं दिया है, तो आप room temperature condition मानकर, उसको liquid ही मानोगे, अब आपके ऐसी reaction को balance कर सकते हो, 6 and 1, 7 carbon तो 7 CO2, 5 and 1, 6 hydrogen तो 3 H2O, 7 2s are 14, 14 and 3, 17, तो दो oxygen तो ये रहिए, कितना बन जाएगा, 15 by 2, सही है, बस अब हो गया question solved, कह रहा है कि इसके लिए, अब आप question को ध्यान से पढ़ो, आप मुझे पता आपको क्या पता करना है, और क्या दिया हुआ है, आपको delta H निकालना है और delta U निकालना है, delta U क्यों, हाँ सही बोल रहे हो, देखो मैं आपको शिखाया था, कि कोई भी system, दो conditions पर heat exchange करता है, एक constant pressure पर एक constant volume पर, constant pressure पर जो heat exchange करता है, वो किसके equal होती है, delta H और जो constant volume पर करता है, वो किसके equal होती है, delta U, तो आप देखो, question जाँ से बना, for the combustion of benzoic acid at 300 Kelvin and 180 M, 180 M रख दिया ना, reaction का pressure, तो constant pressure है, तो constant pressure पर heat release की, 300 kg जो, देखो heat release की है, इसका मतलब delta H की value कितनी आएगी, laser ने निकलती ही मरी आँखों से, यह ने तो यह उठीश कर देता है, चलो, minus 300 kg जो लाएगा, निकालना क्या है आपको, heat released at constant volume, आपको इसके लिए calculate करनी है, मतलब आपको basically delta U के लिए निकालनी है, तो delta H is equals to delta U plus delta NG RT, बताओ यहाँ से delta U की value कितनी आजाएगी, delta H minus delta NG RT, अब बताओ, delta H की value कितनी, minus 300 kg, minus, बताओ delta NG कितना, 7, यह 7.5, 7 minus 7.5 कितना हो गया, minus half, into, R की value कितनी, 8.314, temperature कितना, 300 divided by क्या कर दोगे, 1000, kilo jool में आगया, आगया, तो यह को value कितनी आएगी, minus 300 plus, यह 2,0 से 2,0 हो गये, यह बन गया, 0.3, इसको 2 से उड़ा दो, कितना हो जाएगा, 4.157, into 0.3, तो कितना हो गया, 73,21, 53,15, 771, 314, और, 4.12, तो यह हो गया, 1.2471 कि लोच, इसमें से आगा कर लो, आपका 1.247 को 1.25 ही लिख देता हूँ, आपको answer कितना मिल जाएगा, minus 2, 98.75 कि लोच, तो यह, एक और बिलकुल छोटो सा question, लेकिन इसमें आपको बहुत अच्छी चीज सिखाई, यह ना यह बड़ा सही तरीका होता है, चुप चाप से बोलके निगल जाओ, चुप चाप से, सूम में निगल जाता है अजिने बोलके, क्या, यह लिए देते लेको चुप चाप से बोल दिया, यह बहुत इंपोर्टेंट चीज है, यह बहुत इंपोर्टेंट चीज है, अब हमेशा याद रखना यह आपके हमेशा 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 काम में आएगे, क्लियर? कोई डाउट? अगले question पर बड़े? चलो, तो हम मूव करते हैं, अपने एक और अच्छे अगले question, अब देखो, आपने इतने question कर लिये हैं, तो आपको अगला question भी कर लेना चीज़िए, मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, मैं जितने भी question दे रहा हूँ, जरूरी नहीं आपसे हो, यह सारे question आपको देई से ले रहा हूँ, कि आपसे ना हो, मैं बोल जाता हूँ, जैसे मैं भी बोल दिया, कि च्यार question होगा, तो fifth question भी आपसे हो जाना चाहिए, वो compulsion नहीं है, वो नहीं होगा, हो सकता ऐसा ना हो, तो मैंने खुदी question ऐसे उठाएं, ताकि आप वो गलतियां करो, जो मैं चाहता हूँ, बस वो एक बार गलती एक बार हो गई, अब वो गलती दुबारा नहीं होनी ची, यही तो सीखने का process होता है, अब आपने ये question देख आज, अब यही गलती आप दुबारा कर दो किसी और question हो, तो फिर इस question हो करने कोई sense नहीं रहा, तो मैं चाहिए आप 5 question कर रहा हूँ, चाहिए 8, हो सकता आपसे line से एक भी question ना हो, हो सकता आपसे कुछ question हो, कुछ question ना हो, लिकिन ये question मैंने लिये, इसलिए design इसे तरीके से हैं, कि आप इनमें गलती करके सीखो, और आगे कभी इस गलती को repeat ना करो, चलो, तो move करते हैं अगले question पे, ज़र इस question को आप try करें, बड़ा ही आसान सा question है, और बताएं इनमें से कौन सा option सही होगा, हाँ हो सकता है, तो इस question में भी आपको कुछ चीज़े देखनी है, पहले तो question देख लो, reaction balanced है क्या, चेकी नहीं किया, है, एक carbon, एक carbon, six hydrogen, six hydrogen, one oxygen, बालेंस लेक्शन, आप देखो, negative है, अब आप देखो, delta H is equal to क्या बनेगा, delta U plus delta NGRT, ठीक है, तो delta H कुछ value होगी, इस reaction के लिए आप delta NG निकालो कितना आएगा, 1 plus 1, 2, minus 4, minus 2 आजाएगा, आएगा, ध्यान देना, delta H is equal to होगया, delta U minus 2RT, इस term को इदर बेजें, तो बताओ, delta U की value कितनी आगई, delta H plus 2RT, होगा, अब आप देखो, ये delta H कुछ value आएगी, लेकिन वो value कैसी आएगी, negative, उस negative value में, positive term एड़ होगया, तो overall value बढ़ गई है, more positive value होगी, मतलब, delta E की value, delta H से ज्यादा आएगी, हाँ, अगर ये magnitude पूछता, तो फिर अपना answer क्या हो चुका होता, delta हो चुका होता, सही है, next जी क्या पूछ रहा है अपसे, work का भी check कर लो, बताओ, इस process में expansion हो रहा है, ये compression हो रहा है, तो देखो, इधर gases के 4 moles थे, इधर कितने है, 2, 4 से 2 जा रहे हो, volume क्या हो रहा होगा, decrease, volume decrease हो रहा होगा, तो compression, compression में क्या होता है, work positive होता है, इसने क्या होला है, negative, ये option सही नहीं है, heat, बताओ, heat तो release हो रही ने process में, तो Q क्यों क्या है ने चाहिए, negative, और कोई option सही नहीं है, अपना A की option बचेगा, option B, समझ में आ रहा है, तो एक और छोटा सा question, जिसमें आपको delta H और delta U को relate करना था, अभी और questions है, ये देखो एक और question, जो आपसे एक नई condition यूज़ करवाएगा, इसे भी आप ध्यान से पढ़े, और solve करे, जिसको तो हम साथ में solve कर सकते हैं, मुझे guide करते जाओ, बता दे जाओ क्या क्या करना है, बताओ, 1 mole idle gas है, 2 ATM 3 liter state 1 से, 2 ATM 7 liter state 2 में जा रहा है, देखो साफ साफ दिख रहा है, 2 ATM 2 ATM, pressure constant है, 3 liter 7 liter, क्या change हो रहा है, volume, बता relation क्या use करेंगे, delta H is equals to delta U, plus P delta V, सही है, चलो, बताओ भई values बताओ, मुझे delta H तो निकालना है, is equals to, delta U कितना है, 30 liter ATM, very good, units का ध्यान जरूर रखें, देखो answer भी liter ATM में देना है, plus pressure कितना, 2 ATM, और change in volume, volume बढ़ गया न, 7 minus 3 कितना हो गया, 4, क्या कुछ convert करना पड़ेगा, कुछ नहीं करना, 30 plus 8, बताओ answer कितना जाएगा, 38 ATM into it, चिलर सा question, सिर्फ आपो conditions रखे, values place कर ले थी, good doubt है, समझ में आ रहा है, चलो, तो यह हो गया, option number B, अपना इसका correct answer होगा, आगे बढ़ें, अभी दो questions और हैं आपके लिए, तो कि बहुत ही अच्छे questions हैं, यह आपको थोड़ा बहुत फंसाने की कोशिश करेंगे, यह तो मेरे साब से बहुत ज़्यादा difficult question नहीं लग रहा है, बट फिर भी, पढ़ो एक बार question, यह तो गैस लिखा हुआ है, ब्रैके टीक से नहीं बनाया, और यह बनाया, अगर 2C, बढ़ो गैस, वेरी गुड, साब साब दिख रहा देगो, in a 10-liter rigid vessel, rigid बोल दिया ना, मतलब vessel का volume तो बदल ही नहीं सकता है, at 500 Kelvin टमचर दिया, initial pressure is 70 bar, and after the reaction it is 40 bar, साफ साफ दिख रहा है, pressure बदल रहा है, बताओ अब हम relation क्या उस करेंगे, delta H is equals to delta U plus V delta P, समझा रहा है ना, तो अलग-अलग variation rating के जरूरती नहीं है, delta H is equals to delta U plus delta P बी दिखान रखो, और condition अपने आप आप बना लोगे, चलो, क्या दिया है, delta H दिया है, कितना, minus 560 kilojoule, क्या निकालना है, delta U plus, volume कितना बताओ, 10 liter, delta P कितना, 70 से 40, minus 30 हो जाएगा ना, final 40, 70, unit के आएगी, bar into liter, convert करना पड़ेगा है, नहीं, करना पड़ेगा, तो ये तो कितना हो गया, minus 300, minus 300, bar into liter को बदलो, Joule में, एक bar into liter कितना होता है, 100 Joule, और kilojoule के लिए क्या करोगे, इसको आप divide by 1000 कर दो, तो देखो, 30 से 30 हो गए, 30 बचा, 30 उदे जागे, plus 30 हो गया, तो delta U की वाले आपको इतने मिल जाएगी, minus 5, 30 Kilo Joule, समझे आ रहा है, तो ये कोरेलेशन अपना काम में आ गया, जब volume constant और क्या बदल रहा है, pressure change हो रहा है, list, दिमाग लगाएं, और बहुत ही अच्छे से आप इस question को solve करें, इसका answer आपके सही आने की probability है, 0.001, कितनी है, 1 by 1000, अब आप मुझे गलत प्रूफ करो, और इस question का सही answer लेकर आओ, आपको answer रहा है तो, इसका answer आएगा B, ठीक है, अब आप इसका सही answer लेकर रहा हूँ, तो बहुत अच्छा question है, आपको कुछ सिखाएगा, इस question को रहा है ना, दो तरीके हैं आपके, परस, तरीका नमबर एक पहले मैं आपको बताओ, देखो, ये आपको reaction लिखकर delta H दिया हुआ हुआ है, minus 3271, बताओ यहाँ पर इस benzene के कितने mol काम में आ रहे है, इसका दलब क्या है कि जब इसका 1 mol काम में आएगा, तो इतनी heat release होनी चाहिए, तिक है, अब बताओ यहाँ कितना काम में आ रहा है, 1.5 mol of benzene काम में आ रहा है, आ रहा है ना, तो बताओ इस reaction की delta H की value आएगी वो कितने आएगी वो आएगी 1.5 into minus 3271 kg ठीक है तो ये value कितने आएगी ये value शायद minus 4906.5 kg जोला जाए वो आप देख लेना ठीक अब आपको delta U निकालना है ठीक है तो बताओ delta H is equals to क्या होता है delta U plus delta NGRT होता है अब ध्यान देना delta U तो आपने निकालना है तो यहां से delta U को आप लिख दो delta H minus delta NGRT ध्यान देना delta H तो कितना हो गया minus 4906.5 kg जूल माइनस अब बताओ delta NG की value कितनी है ये liquid ये liquid भूल जाओ ये 6 7.5 delta NG कितना आ गया minus 1.5 लेकिन ये minus 1.5 कब आ रहा था जब ये खुद कितना है वन मूल ये कितना अभी 1.5 मूल तो अब जब ये 1.5 मूल है तो बताओ delta NG कितना आएगा delta NG for 1.5 मूल बेंजीन C6H6 कितना हो जाएगा जितना एक मूल का आ रहा है उसे 1.5 से और 25 कितना हो जाएगा 2.25 यहां पर लिखो 2.25 माइनस साइन और आएगा साथ में इन्टू आर की वैल्यू 8.314 इन्टू टेंपरेचर 300 इसको डिवाइड कर दो 1000 से ताकि यह किलो जूल में आ जाए वैले निकाल लो आपको अपना आंसर कितना मिल जाएगा माइनस 4900.88 किलो चूल यह है मैथ़ड नमबर 1 मेरे पास आपके लिए मैथ़ड नमबर 2 भी है मैथ़ड नमबर 2 क्या है हो सकता है आपको एग क्लिक ना करेंगा इसको 1.5 से मिल्टिप्लाइ करना है तो आप क्या करो जो नॉर्मल आपने सीखा है वैसे ही करो बहिए डेल्टा H is equal to क्या होता है डेल्टा U plus डेल्टा NG RT इस relation को आप direct use करो डेल्टा U equal to हो गया डेल्टा H minus डेल्टा NG RT डेल्टा H की value कितनी minus 3, 2, 7, 1 किलो जूल minus बताओ डेल्टा NG RT अब डेल्टा NG कितना है विए अपने निकाला minus 1.5 है भूल जाओ नीचे 1.5 मूल भूल जाओ थोड़े देर के लिए into R की value वही 8.314 into temperature कितना है 300 divided by 1000 करोगे किलो जूल में आपको भी value मिल जाएगे तो यहाँ से डेल्टा U की value कुछ आएगी कितनी आएगी मैं आपको calculate करके बता दूँगा अब यह जो डेल्टा U आया यह अपने किस के basis पर लिखा है इस reaction के basis पर लिखा है बताँ यहां बेंजीन कितना काम में आ रहा है 1 mol तो जो 1 mol बेंजीन काम में आता है तब डेल्टा U इतना आना चाहिए तो बताँ आपकी पास कितना काम में आ रहा है तो for 1.5 mol benzene delta u की value कितनी हो जाएगी इस value को आप 1.5 से multiply कर देना तो आप इसे copy करो मैं आपको इसकी value बताता हूँ calculate करके चलो फिर जब value calculate करोगे आपको मिलेगी minus 3267.25 ठिक लेकिन ये value कितने moles के लिए आएगी for 1 mol और जैसे ही आप इसे 1.5 mol के लिए निकालोगे ये वले आपको मिल जाएगी minus 4900.88 के बताता है तो जो तरीका आपको समझ में आता है वो आप use करो कर भी अगर reaction के अलावा कुछ mols दिये हैं तो उन mols को consider करना बिलकुल मत भूलना वो आप भूल गये तो अपना answer गलत कर गया देखो सारी तयारी इस question में आप जो जो possible answers निकाल सकते हो गलती करके वो सब यहां दिये हैं कुछ लोगा answer ये भी आया होगा कुछ लोगा answer ये भी आया होगा और सही answer कौन सा आपका भी जब आप इसके given modes को consider करोगे तो ये था आपके पास relation between delta H and delta U आप सोचो मैंने पूरा lecture आपको सिर्फ ये relation use करने पर spend कर दिया ये सिखाने पर इसलिए क्योंकि बहुत बहुत important है कई बार जहीं में पूछा गया है और कई बार आगे भी पूछा जाएगा इस relation को बहुत अच्छी तरह से use किया जा सकता और बड़ी आसानी से आपको इसके अंदर फंसाया जा सकता है तो इन questions के आप दुबारा practice करें उसके लगा आपके practice sheet में जो questions हैं आप उनकी भी तरीके से practice करें next lecture हम आज की lecture को हम यही पर खत्म कर रहे हैं तो आप समझी गए होंगे अब तो ending का समय आ गया है तो आज हमने क्या सीखा हमने डेल्टा ह, डेल्टा यू दोनों को relate करना सीखा और उनकी उपर based in numericals की practice की next class हम यहां से आगी continue करेंगे और अब हम move करेंगे अपने अगले part पर that is thermodynamic processes हमारे पास thermodynamics में बहुत सारे types of processes होते हैं अब हम उन process को एकक करके analyze करना शुरू करेंगे और जो भी चिकुस हमने सीखा है वो सबका सब वहाँ पर as it is काम में आएगा मिलते हैं next lecture और यहां से आगे continue करते हैं तो देखो last class में लोग ने बात किते about relation between delta H and delta I हमने देखा था कि कैसे हम अलग-अलग conditions के अंदर enthalpy change और internal change को आपस में relate कर सकते हैं आज महीं से आगे continue करने वाले हैं मैंने आपको कल कोई सारे problems कर वाया थे last class जिसे हमने देखा था कि कैसे हम अलग-अलग conditions में अलग-अलग reactions के लिए delta जो delta को relate करते हैं उसी के अंदर एक और type of process है जो आपको परिशान करता है और type of questions होते हैं तो एक और नहीं variety of question में आपको करवाता हूं इसी concept के उपर और example suppose आपको एक question है question is this कि आपको एक reaction दी हुई है say N2 gas plus 3H2 gas it gives you 2 NH3 gas ठीक है और इसके लिए delta है चापको लिखकर दिया हूए suppose कुछ minus 600 kg ठीक है अभी आप से कहेगा क्या calculate calculate change in internal energy change in internal energy when when let's say 6 mol each of N2 and H2 are allowed to react आप 6 mol N2 और 6 mol H2 को आपस में react करवा रहे हो और इनकी reaction से यह reaction होगी इसके लिए आपको internal energy का change बताना है तो अभी तक किसी भी question में आपने इस concept को use नहीं किया है इसलिए मैं आपको यह अलग से question solve कर रहा हूँ फ्रोड़ा ध्यान से देखना इस question को करने के दो तरीके हैं पहला तरीका method number one है ना उसमें आप क्या करो रियक्शन लिखो तो आप देखें यह एंट्टु गैस यह थ्री एच्टु गैस और यह बनाएगा आपके पास टू एनच्ट्री कैस ठीक है इसका डेल्टाइच आपको दिया वह है क्या गीज़ू तो आप किसी भी एकर स्पेक्ट में बात कर सकते हो जों जाया से चाहतो मैं अड़ स्पेक्ट में अस्टु के में या नह-ओन अज़िकन यह तो कि वह आपकी इच्छ masking किह थिसमें बोल दूकी रियक्शन मुझसे क्या करा ही ए कि द्धल नहटंसट कितना है माइनस 600 किलो जूल है तो अगर यहां पर NH3 के मोल्स चेंज होंगे तो डेल्टा-H की वैल्यू भी क्या होगी चेंज होगी तो इसी चीज के उपर हम इस कंसेट के उपर ही इस क्वेशन को लेकर चलेंगे बहुत ध्यान से देखना आप आप देखिए आपको यह नाइटोजन दिया हुआ है और यह हाइडोजन भी दिया हुआ है तो यह हम लोगों ने मोल कंसेट में सीखा ता कि अगर आपको दोनों रियक्टेंट के अमाउंट्स दिये हुए हैं आप पहले पता करोगे कि लिमिटिंग रिजेंट यानि एलार कौन है तो देखो 6 डिवैडेड बाइड बाइवन औ आपको सिखाया अगर आपने नहीं भी पढ़ावा है तो बहुत आसान होता है जो रियक्टेंट दिये हैं उनके मोल्स को उनके कोईफिशेंट से डिवाइड करो जो वैलियो आपको मिलेगी वो ही आपका अलार होता है अब अगर यह एलार है तो देखो यह खत्म हो सीरी मोल के लिए वन मोल, ग्तुस सेम इसी तरह जो इसके थ्री मोल से अमोनिया कितना बनेंगा वोडा आप मूंचर बता इसके सिर्व मोल से के लिए delta H कितना है minus 600 बताओ 4 mol NH3 के लिए delta H कितना हो जाएगा इसका double हो जाएगा कितना हो जाएगा minus 1200 किलो जूल हो जाएगा बोलो यहां तक बात समयाज में आरी बस अब आपको पता लग चुका है कि 4 mol NH3 के लिए delta H इतना है तो बताओ delta H is equal to delta U plus मैं क्या लगा सकता हूँ delta NG RT हम आपको temperature देना भूल गया मानलो 27 degree Celsius पर reaction हो रही है और R की value हमको 8 लेकर चलना है 8 Joule per Kelvin पर ठीक है तब आप देखो delta H तो मिल गया आपको delta U ढूलना है अब बचा कौन delta NG तो यहाँ पर भी आप mistake कर सकते हो क्योंकि आपने delta NG निकालना सीखा है अगर आप इस reaction की शकल देखो और इसके लिए delta NG लिखो तो बताओ delta NG कितना आएगा 2 minus 4 that is minus 2 लेकिन यह जो delta NG minus 2 होगा यह 2 mol NH3 के corresponding होगा किसके को लोगा 2 mol NH3 के और बताओ अपने पास कितने NH3 बन रही है 4 mol तो अगर 2 mol के लिए minus 2 है तो बताओ delta NG 4 mol के लिए कितना होगा minus 4 होगा बोलो बात समझ में आ रही है अब जाके आपने हाँ values रखेंगे अब आप देखो इसको हम solve करते हैं तो delta U की value कितनी बनेगी delta H minus 1200 किलो जूल units का जरूर ध्यान दे यह delta NG उदर जाएगा तो minus delta NG तो delta NG के लिए कितनी है minus 4 R की value 8 temperature है 300 और इसको 1000 से और divide कर दो तो यह भी किलो जूल में आ जाएगा चली solve करें है minus minus हो जाएगा plus 4 3s are 12 12 into 8 9600 upon 1000 तो यह बचेगा minus 1200 plus 9.6 किलो जूल और अगर आप इसे solve करें है तो यहले मिल जाएगी minus 11 990.4 सही ना कर सकता हूं तो देखो एक तरीका तो है यह अब यह थोड़ा क्या difficult तो नहीं है लेकिन यह थोड़ा infusing सा है आपको कई बार change करना पड़ेगा पहले delta h को change करो फिर delta ng को change करो तो हैं आप mistake कर सकते हो तो मैं आपको एक इसका बिल्कुल simple तरीका बताता हूं जहां पर कुछ change नहीं करना पड़ेगा और बड़े आसानी से आप अपना answer भी calculate कर पाऊगे तो देखें क्या है अपना second method आप क्या करो कुछ करो इमन simple जो reaction दी है पहले reaction के लिए सारी values निकाल लो तो देखो N2 gas plus 3H2 gas gives 2NH3 gas ठीक है आपको इस reaction का डेल्टा एच दिया हुआ है माइनस 600 किलो जूल सही है आपको इस reaction का डेल्टा NG भी पता है वो होता है माइनस 2 तो आप तो आराम से reaction का डेल्टा यू निकाल लो तो डेल्टा यू कैसे निकालोगे डेल्टा H माइनस डेल्टा NG RT सही ना तो डेल्टा H के लो निकालो कितनी माइनस 600 माइनस बताओ डेल्टा NG कितना माइनस 2 आर की वैल्यू 8 टेंपरेचर 300 एंड डिवाइड़ेट बाए 1000 किलो जूल में आ जाएगा यह बन गया आपके पास माइनस 600 माइनस माइनस ब्लस 8 टूजा 16 16 3 टूजा 4800 बाए 1000 कितना हो गया 4.8 अगर आप यहां से वैल्यू निकालें तो यह वैल्यू कितने आजएगी माइनस 5 95.2 किलो जूल इतना कर सकते हो बस अब इतना करने के बाद आपको थोड़ा सा ध्यान देना होगा जो हमने शुरू में किया था कि भैस अब यह 6 मूल है यह 6 मूल है यह कितना 0 हो जाएगा LR है इसके 6 मूल से अमोनिया कितना बनेगा 4 मूल बस आपको लास्ट टेप में सब कुछ करना है यह जो डेल्टा यू की वैल्यू आई है यह कितने मूल्स के लिए यह फॉर दो फॉर्मेशन आफ 2 मूल NH3 बोला समझ रहा आप इस बात को अब आपकी पास कितना NH3 बन रहा है फॉर मूल तो बताओ फॉर मूल NH3 के लिए डेल्टा यू के विले क्या हो जाएगी इसकी डबल तो माइनस 595.2 को 2 से मल्टिप्लाइ कर दो तो आपको अपना आंशर मिल जाएगा 4.0911 कैसे भी कर लो आंशर दोनों से सेम आने वाला है लेकिन जैसे आपको भी दिख रहा है ये तरीका ज्यादा आसान है इसमें आपको ज्यादा घूमना नहीं पड़ेगा आज की बात कभी भी आपको ऐसे question मिले मैं आपके लिए DPV डाल रखे हैं से बहुत सार दो तिन कर लो बस ध्यान रखना लास्ट टिप में आपको मोल्स के लिए बदलना पड़ेगा और फिर आप इन questions को आसानी से solve कर सकते हैं सही है चलिए तो copy करें इस question को फिर हम बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं अलग-अलग processes की और उनके analysis की तो देखो ये सब सीखने के बाद ये basic term सीखने के बाद अब हम इनको use करते रहेंगे देखे thermodynamics में आपको लगातार चीज़ों को सीखना होगा जो पीछे आपने चीज़े सीखी है उनको आप लगातार आगे use करते आएंगे thermodynamics थोड़ा ऐसा chapter है जिसके इंदर आपको बार बार practice करनी होगे और उसी के basis पर आप इसको perfect कर पाएंगे तो time to time question करते रहें topics को समस्ते रहें और हाँ खुझ से अपनी dimensions बनाते रहें क्योंकि यहाँ पर क्या होता है लोगों को दिक्कत असलिए आती है कई चीज़े ऐसी होती है statements type की problems बहुत यहाँ पर आती है जिनमें लोग उनको सोच नहीं पाते हैं चलिए वो भी हम देखेंगे कैसे उनको सोचना है अभी हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं वे थर्मो डायनेमिक प्रॉसेश तो देखो क्या होता है थर्मो डायनेमिक प्रॉसेश कैसे हम इनको classify करते हैं तो आप हम बहुत सारे processes पढ़े लेकिन की जो backbone है वो है reversible and irreversible processes कौन से processes reversible and irreversible processes उनकी भी बात करते हैं लेकिन उससे पहला मैं आप से बात करूं कि process हम किसको बोलते हैं तो देखो हमने देखा कि हम system के state को define करते है state 1 है किसे system की और यह है state 2 तो आप state 1 से state 2 गए ठीक है state 1 पर मानलो लोग सा कुछ pressure था P1 volume थ temperature था T1 और आप state 2 पर गए pressure रहा P1 volume हो गया V2 temperature हो गया T2 जब आप state 1 से state 2 गए तो देखो उस पूरे process गवरान अगर pressure constant रहा इसलिए initial और final pressure क्या है आपका से ऐसा भी हो सकता था कि आप यहां से आए और आपने temperature क्या रखा हो से तो देखो system को एक state से दूसरी state में ले जान गोलते है एक thermodynamic process पर एक्जांपल यहां से यहां आने में प्रेशर कॉंसेंट रखा इस प्रोसेस का नाम मैं कौन सा प्रोसेस रखूंगा आईसो पैरिक अगर मैंने temperature constant रखा होता तो आईसो धर्मल अगर मैंने volume constant रखा होता तो मैं इस प्रोसेस का नाम क्या रखता आईसो को प्रोसेस रखता इस तर ऐसे अगर हम एक thermodynamic process को define करें तो बहुत सिंपल है तो पाथ फोलोग तो चेंज थे the state of a system to simple the path followed the path followed to change the state of a system इस कॉल्ड इस कॉल्ड अ थर्मो डाइनेमिक प्रोसेस तो यह तो भी डेफिनेशन की बात कि वह सब थर्मो डाइनेमिक प्रोसेस किसको बोलते हैं वह रास्ता जिससे आप क्या कर सकते हो क्या कर सकते हो एक रियक्षन की स्टेट को चेंज कर सकते हो उसे हम लोग थर्मो डाइनेमिक प्रोसेस के नाम से जाते हैं फिर देखें बहुत सारे थर्मो डाइनेमिक प्रोसेस होते हैं जैसे आईसो थर्मल आईसो बैरिक आईसो कोरिक एडियाबैटिक एक और आप सीखोग कि definition तो आपने लिखी लिए होगी चली कोई नहीं हम यहीं पर discuss करते हैं आप दो कॉलम बनाये अपनी copy के अंदर एक reversible process के लिए और दूसरा होगा irreversible process के लिए कि हम इन दोनों process को सीखते हैं क्या होते हैं साती सात हम इने compare करेंगे इनमें differences को भी देखेंगे यह बहुत बहुत important है मैं इतना stress डाल रहा हूं तो obviously कोई ना कोई reason होगा इसी वज़ाए से मैं इनके उपर इतना stress डाल रहा हूं चली क्या होते हैं reversible process और क्या होते हैं reversible process सबसे पहले हम इनको time के respect में define करते हैं किसके respect में define करते हैं time के respect में तो अगर मैं time के respect में बात करूं तो reversible process क्या होगा these are these are very slow processes and are completed and are completed in a long interval of time. तो जो आपके reversal process होते हैं बहुत slow process होता है उनको complete करने जो time लगता है वो क्या होता है बहुत ज्यादा वहीं अगर आप relatively irreversal process की बात करो यह processes fast processes होते हैं these are fast or sudden processes कभी भी किसी process के आगे sudden process लिखा हुआ है मतलब वो process कैसा होगा irreversible होगा and are completed in a short interval of time ठीक है अब आप देखो यह तो ही बात time के respect में थो इसी बात के basis पर हम एक example को लेते हैं उस example से मैं आपको समझाऊंगा कि reversible और irreversible process में क्या difference होता है और कैसे हम इनको compare कर सकते हैं थोड़ी देर मेरे साथ रहें बहुत ध्यान से देखें मैं आपको example दे रहा हूँ तो गए example समझने के लिए आप थोड़ा side में है ताक कि मैं यहाँ पर comparison लिख सकूँ आप देखें आप सभी ने Olympics देखें होंगे तो मेरे पास एक Olympic lifter है Olympic lifter और मैं आपको इस lifter से मिलवाता हूँ यह है Mr. Chow जो की basically एक Olympic lifter है तो Olympic lifter है तो इनकी body body अच्छी होगी है ना तो इस तरह से हम इन भाई साब की थोड़ी सी body body अच्छी बना लेते हैं ठीक है यह bicep यह chest और यह abs यह abs बना लेते हैं इनके थोड़े से ठीक है तो यह Mr. Chow है अपने चाव तो यह भाई साब एक Olympic lifter है और अभी अभी इन्होंने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया 250 kg का 250 kg का अभी रिकॉर्ड क्या यह जमीन से 250 kg का वेट उठाके ओवरहेड पुश कर देते हैं इतना 250 kg सोच भी मतले ना हमाज लिए तो 25 kg भी बहुत है है ना खेर चल तो इन्होंने 250 kg उठाया है अब आप कहीं घूमने गए और घूमते फिरते ही भाई साब आपको गई भी मिल गए ठीक आपको लगा क्यार यह आदमीने 250 kg उठाया है चलो इसकी strength चेक करते हैं आपने क्या बज़ बता सकते हैं इसको कितनी देर में उठायेगा हाँ इसको यह करके उपर कर देगा कितने second में हो सकता है within a second एक second के अंदर इस weight को हाथ भी लग रहा पड़ेगा उंगली से उठाके उपर कर देगा कर देगा फिर आप बोलो कि अच्छा बहुत उचल रहा है तू यह ले और आपने weight लागए देदिया इसको 255 kg अब बताओ यह इस weight को कैसे उठाएगा क्या इस weight को वापस से एक उठाएगा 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 इस बार क्योंकि यह weight क्या इसकी capacity जादा है लिकने रहा चलते आदमी ने इसको क्या कर दिया है challenge कर दिया है तो अब यह इज्जत की वाद आ गई और जब इज्जत की वाद आती है तो आदमी अपनी इज्जत तो बचाता है बचाता है तो देखो यह क्या करेगा प्रूव करने के लिए कि यार मैं दोस्तों पस्पन के लिए उठा सकता हूँ यह वदन को उठाएगा पूरा दम लगाएगा फिर वो उपर रुख जाएगा फिर वो और दम लगाएगा और फिर उपर रुख जाएगा और इस तरह से धीरे धीरे दम लगा के वो इस वेट को क्या ला रहा होगा उपर ला रहा होगा अगर मैं इन चीजों दोनों प्रॉसेस को अब्सर्व करूँ दोनों जो मेरा process था ये था irreversible क्योंकि ये बहुत चौटे interval of time में complete होगा, sudden process था आपने बोला इतना तो उसमें उठा दिया, इस process में time क्या लग रहा है, ज्यादा इसका मतलब ये कौन सा process है, irreversible, sorry, ये आपका reversible process है, क्योंकि slow process में time क्या लग रहा है, ज्यादा लग रहा है, बात स सलते हैं आगे थोड़ा सा इसकी mechanics को समझते हैं आप ध्यान देना देखो यह irreversible process जो था इसको observe करते है पर इसकी बात करते है इसमें आपने देखा कि यह जो weight है जो mass है इसका force नीचे काम कर रहा होगा mg और यह जो lifter है यह अपना force लगा कर इसको उपर लेकर जा रहा होगा जिसको मैं F lifter बोल सकता हूँ होगा तो आप मुझे बताओ यह weight को यह 1 second में उपर ले गया बताओ lifter का force और mg में क्या relation होगा क्या lifter का force mg के approximately बराबर होगा नहीं होगा ना lifter का force mg के force से क्या होगा बहुत ज़ादा होगा क्योंकि देखो यह force अगर बहुत ज़ादा है इस यह mg force से क्या है बहुत ज़ादा है इसलिए 1 second में lifter ने उठा कर weight को उपर पहुँचा दिया है तो आप देखो इस process को यह force drive कर रहा है इसको मैं इसका बोलूँगा driving force क्या बोलूँगा driving force बताओ यह कौन सा force होगा हाँ यह होगा मेरा opposing force जो इस process को oppose कर रहा है तो यह driving force और जो आपका driving force होता है वो opposing force से क्या होता है बहुत ज़ादा होता है और since driving force opposing force से बहुत ज़ादा है process एक छोटे से interval of time में क्या हो जाएगा complete हो जाएगा बोलूगा अगर मैं यहाँ पर आऊं तो बताओ यहाँ पर driving force कौन है यहाँ पर again driving force तो lifter का force ही है और बताओ opposing force कौन है opposing force अब भी mg है लेकिन अब mass बढ़ चुका है बताओ इस case में जब यह इतने weight को उठा रहा है बहुत दीरे दीर उठा रहा है तो क्या driving force opposing force से बहुत ज़ादा है नहीं है ना क्या है इन में क्या relation हो सकता है आप सोचो वो यहाँ पर है अब थोड़ा सा और दम लगाएगा और थोड़ा सा weight को और उपर उठाएगा इसका मतलब जो driving force है वो opposing force से बहुत ज़ादा बढ़ा नहीं है बहुत ही छोटी सी value से बढ़ा होता है बहुत चटियोली से दोनों almost same होते हैं जब मैंने वजन उठाया मैं रुख गया रुख गया तो driving force और opposing force बराबर हो चुके हैं अब मैं फिर से अपने शरीर से पूरा दम लगाऊँगा थोड़ा सा और उसको पर उठाऊँगा फिर weight थोड़ा सा और उपर उठेगा और फिर रुख जाएगा इसका मतलब इस वाले process के अंदर driving force और opposing force में बहुत ज़ादा difference नहीं है अगर बहुत यह फटाफट से उपर चला जाता फटाफट से उपर नहीं जा रहा है इसका मतलब driving force और opposing force दोनों एक दूसरे के बहुत बराबर हैं हम यह बोल सकते हैं कि driving force opposing force से बहुत थोड़े से amount से ज़ादा है जो बहुत थोड़ा सा amount होता है इस बहुत थोड़े से amount को हम technical language में बोल बोलते हैं infinitely small value तो देखें यह भी आपको technical form में लिखाऊंगा इसलिए आपको समझा रहा हूं कि यहां पर क्यों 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 कि time ज़्यादा लग रहा है मतलब ही reversible है हमारे लिए अगर यह reversible है तो हम यह बोल सकते हैं कि reversible process के अंदर जो driving force है हाँ वो opposing force से क्या होगा बहुत बहुत ज्यादा नहीं होगा बहुत छोटे से amount से ज्यादा होगा जिसको हम लोग क्या बोलते हैं infinitely small value बोलते हैं यहां तक समझ में आगई बात दूसरी चीज़ आप सोचो वह वजन को उठागे यहां तक ले आया अब आपको लगा आप तो शर्त आर रहे हो जैसी वह यहा opposing force को थोड़ा सा और बढ़ा दिया जैसे ही आपने opposing force को थोड़ा सा और बढ़ाया process वापस से कहां पहुँच गया अपनी initial state पर पहुँच गया बात समझ में आ रही हैं तो देखो हम क्या कहते हैं क्योंकि driving force और opposing force approximately क्या होते हैं equal होते हैं अगर अगर आप opposing force को थोड़ी स process का characteristic होता है कि अगर driving force को sorry opposing force को अगर थोड़ा सा बढ़ा दिया जाए तो process वापस से कहां पहुच जाता है अपनी initial state पर पहुच जाता है और इसलिए हम उसे क्या बोलते हैं reversible process बोलते हैं अगर मैं यहाँ पर 5 kilo वजन और बढ़ा दूं तब भी system अपनी initial state पर वापस नही आएगा इसलिए यह process कैसा था irreversible और यह process कैसा था reversible एक बहुत important चीज मैं आपको बोल दूं बता दूं मैं रिखवा भी दूंगा reversible reaction और reversible process दो अलग-अलग चीज़े हैं कृपया इन्हें mix ना करे reversible reactions वो होती हैं जो forward और backward दोनों direction में चलती है reversible process forward backward नहीं चलता, reversible process वो है जिसे आप बीच में से वापस खीच के ला सकते हो समझ रहो, reversible reactions हमेशा दोनों direction के अंदर चल रही होती है तो please reversible process और reversible reaction को आपस में mix ना करें, वो बिलकुल अलग-अलग है चलिए, तो ये olympic lifter भाई साब ने हमें बहुत कुछ सिखा दिया है और अब इन्हों ने हमें जो सिखाया उसको हम अपनी language में यहां पर लिखते हैं और देखते हैं क्या difference होता है एक reversible और irreversible process के अंदर, आएं, सबसे हम बात करते हैं एक irreversible process की तो सबसे हम आपके बताया एक irreversible process में क्या होगा उसके लिए हम फिर से एक diagram बनाते हैं इस बार thermodynamics के term में सब्सक्राइब यह आपके पास एक cylinder है यहां पर आपने gas भरी हुई है और यह एक piston लगाया है ठीक है? यह हमारा piston है यहां पर आपकी gas भरी हुई है ठीक है? और हम मानले expansion करवा रहे है gas का तो देखो अगर expansion करवा रहे हो तो piston बाहर की तरफ move करेगा बताओ इधर से कौन सा pressure लग रहा होगा P external और इधर से कौन सा pressure लग रहा होगा P gas तो देखो अगर expansion होना है तो P gas तो कौन सा force हो गया? driving force क्योंकि piston बाहर की तरफ जाएगा उसको oppose कौन कर रहा होगा? P external तो बताएं process कैसा है irreversible? अभी अभी हमने देखा कि एक irreversible process के लिए जो driving force होता है वो opposing force से क्या होता है? बहुत ज़्यादा बड़ा होता है तो पहले तो आप यह statement form में लिख दें that is लिखना शुरू करें मेरे साथ साथ लिख लें for an irreversible process for an irreversible process the driving force driving force is much greater than is much greater than the opposing force and hence the process is completed in a short interval of time ठीक है तो यह सब लेंगवज आपके काम में आएगी तो आप रिवाइस करोगे इसलिए हम लोग यहाँ पर सब कुस लिख रहा है चलिए अब आप देखो यहाँ पर driving force कौन है P gas और opposing force कौन है P external तो अगर यह एक reversal process है तो जो आपका P gas है उसकी value P external से क्या होगी बहुत जादा होगी क्या होगी बहुत जादा होगी बोले यह बाद आपको समझ में आ रही है तो अब होगा क्या जिसे मान लो यह P gas है 10 ATM तो शुरुआत में पिस्टन का प्रेशर भी कितना रहा होगा 10 ATM अब आपने इसका प्रेशर एकदम से drop करके 180 कर दिया जैसे इसका प्रेशर एकदम से बाहर का प्रेशर 180 आएगा यह पिस्टन क्या होगा बहुत तेजी से बाहर भागे करेगा तो क्योंकि driving force opposing force से बहुत ज्यादा है यह पिस्टन बहुत तेजी से move करेगा और साथ ही साथ क्या होगा gas का expansion भी होगा कुलो बात समझ में आ रही है वहीं अगर हम एक irreversal process पर चले तो हमें फिर से ही diagram बनाना होगा एक irreversal process के लिए तो देखें आप एक irreversal process में क्या होता है यह वो ही आपका cylinder यह वो ही piston यहाँ पर वो ही आपकी gas भरी हुई है यह gas भर रही है तो बताओ इधर से कौन सा pressure लग रहा होगा पी gas और यहाँ से कौन सा pressure लग रहा होगा पी external और बताओ यहाँ पर gas का क्या हो रहा है expansion हो रहा है अब क्योंकि process बताओ driving force तो अब भी कौन है पी gas बताओ opposing force अब भी कौन है पी external अब बताओ process कैसा है reversible बताओ एक reversible process के लिए क्या होता है यह भी हमने सीखा discuss किया कि for a reversible process फ़र मैं language form में लिखा दो फिर explain करता हूँ आप भी सासा लिखलो for a reversible process यह थोड़ा दर technical language आएगी the driving force मैं इसको df लिखरा हूँ is greater than the opposing force मैं इसको of लिखरा हूँ आप पूरा लिखलेना by an infinisumally small amount infinisumally small amount e of a value and if the opposing force is increased and if the opposing force is increased by an infinisumally small amount your small value the process is reversed तो देखो जिसना आपको सिखाया अभी कि reversible process में क्या होता है driving force opposing force से बहुत छोटी सी value से जादा होगा तो आपने यह वाला point लिख लिख लिया होगा इसलिए में इस point को उड़ा जिता हूँ यहां से और मैं यहां discuss करता हूँ बताओ यहां पर driving force कौन है P gas तो इस case में जो आपका P gas होगा वो P external से बहुत ही छोटी सी value से जादा होगा this is infinitely small bond बहुत छोटा इत्तू सा इत्तू सा कि आप P gas को approximately किसके equal लिख सकते हो P external के है तो यह एक reversible process की condition होती है जहां पर driving force approximately किसके equal होता है P gas की equal होता है मतलब हर point पर P gas P external बराबर होगा देखो कैसे चलता है एक reversible process यह बहुत slow process होता है आप क्या करोगे यह gas है आपको इस gas को expand करना है तो आप इसको थोड़ी सी heat दोगे DQ जैसे आप इसे थोड़ी सी heat दोगे DQ इस gas का temperature थोड़ा सा rise होगा DT जैसे इसका temperature DT से rise होगा इसका pressure भी rise होकर हो जाएगा DP थोड़ा सा बड़ा pressure जैसे थोड़ा सा बढ़ा तो देखो अभी P gas P external बराबर है अब इधर का pressure थोड़ा सा बढ़ गया बराबर फिर से piston रुख जाएगा फिर आप इसको थोड़ी सी और heat दोगे ये थोड़ा सा और expand होगा फिर piston थोड़ा सा और आगे move करेगा और इस तरह से धीरे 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 ये piston चलता रहेगा और एक दिन कहां पहुंच जाएगा अपनी final state पर पहुंच तो reversible processes बहुत slow होते हैं बहुत slow carry करवाया जाते हैं समझने आप इस चीज़ को तो इस difference ध्यान रखें एक irreversible process में driving force opposing force से बहुत जादा बड़ा होता है जबकि एक reversible process के अंदर क्या होता है driving force और opposing force दोनों एक दुसरे के क्या होते हैं approximately equal होते हैं इनके वीच में difference बहुत काम होता है driving force opposing force से थोड़ा सा ही जादा होता है और अगर आप driving force sorry opposing force को PXNL को थोड़ा सा और बढ़ा दो ये system वापस से कहां पहुंच जाएगा अपनी initial state पर पहुंच जाएगा और इस लिए इस process को हम कौन सा process बोलते हैं reversible process बोलो बात समझ में आई चली तो आप ये copy करें फ चली लिख लिया चली ये सब आपने लिख लिया तो और बात करते हैं इन दोनों process के आरव में कुछ और points है भी differences जो आपको यहाँ पर ध्यान रखने हैं और काम में लेने है चली next चीज़ बात करते हैं कि और क्या-क्या point of difference is a reversible process के अंद है तो आप reversible process में ज्यादा point से जो आपको लिखने है तो आप लिखें अगला point आप देखें हमने एक reversible process देखा reversible process के अंदर जो gas expand हो रही थी तो जो piston से बाहर का pressure लग रहा था अंदर का pressure दोनों हर point पर approximately क्या होते हैं सेम इसलिए आप इध्यान रखें reversible process में reversible process में system or surrounding कौन-कौन system or surrounding हमेशा almost किस में exist करते हैं equilibrium में exist करते हैं किस में exist करते हैं equilibrium में exist करते हैं तो यह बहुत काम की चीज है that is for a reversible process the system and surrounding are in equilibrium at each stage of the process जब तक process चल रहा है process के हर stage पर यह कहां पर exist करते हैं equilibrium में exist करते हैं जबकि irreversal process में कुछ भी नहीं होता है irreversal process तो ऐसा होता है कि आप उसकी stage को देखी नहीं पाऊगे एक fraction of time में complete होता है तो आप reversal process को monitor कर सकते हैं हम यह साफ साफ बोल सकते हैं क्योंकि PX driving force opposing force almost equal है तो system और surrounding हर point पर किसमें exist करते हैं equilibrium में exist करते हैं दूसरी चीज़ क्या है दूसरी चीज़ क्या है दूसरी यह है कि if in a reversible process if system is restored to its initial conditions then surrounding will also be restored to initial condition यह बहुत काम की चीज़े आप से statement form में पुझा सकते हैं एक reversible process में क्योंकि system surrounding हमेशा equilibrium है तो अगर system अपनी initial condition पर आ गया तो surrounding भी क्या होगा अपनी initial condition पर आ जाएगा जब की irreversible process में ऐसा नहीं है और an irreversible process if system is restored to initial condition surrounding will not be restored ठीक तो reversible में तो system और surrounding दोनो initial state पर वापस आते हैं लेकिन irreversible process में अगर आप system को वापस initial state पर ले आओ तो surrounding वापस initial state पर नहीं आएगा इसी लिए हम इस process को क्या बोलते हैं irreversible भी बोलते हैं देखो इनके actual reversible और irreversible होने का मतलब क्या है वो आप समझे हैं वो मैं अगला point आपको लिखवा भी रहा हूँ बहुत ध्यान से समझना जैसे A से B आप आए ठीक है आप आए reversible process यह अपने बहुत काम की चीज़ है conceptually A से B आप एक reversible process से आए और आपने 100 joule work किया ठीक है फिर आप A से B एक irreversible process से आए मानलो आपने कुछ 90 joule work किया यह कम ज्यादा क्यों होता है कम होगा ज्यादा हो सब देख लेंगे अपना कि वह तो मैं एक्जाम्पल ले रहा हूँ अब आप देखो अब मैंने यह reversible है यह reversible अब मैंने system को restore किया reversible path से ही तो जब मैं इसको restore करूँगा तो मुझे वापस आने में भी कितना work करना पड़ेगा 100 joule work करना पड़ेगा कितना करना पड़ेगा 100 लेकिन अगर मैं यहाँ system को वापस से restore करने लाया तो मुझे यहाँ पर 90 joule से ज़ादा work करना पड़ेगा कितना work करना पड़ेगा 90 joule से ज़ादा यह है irreversibility का funda अगर एक process को वापस से अपने initial state पर लाने पर आपको उतना ही काम करना पड़े जितना जाने पर करना पड़ा था तो process कैसा है reversible लेकिन अगर आपको काम जादा करना पड़ेगा तो वो process कैसा होगा irreversible तो जब हम एक reversible process में system को restore करते हैं reversible path से ही तो आपको उतना ही work करना पड़ता है लेकिन अगर आप एक irreversible process को वापस से store करो restore करो अपने initial condition पर तो आपको work क्या करना पड़ेगा जादा work करना पड़ेगा अलब same state पर वापस आने के लिए आपको extra work की requirement होगी इसलिए in process को हम क्या बोलता है irreversible process बोलता है यह अपने आप में questions हैं जो statement form में आप से पुछे जा सकते हैं तो यह बहुत important है कि reversible process के लिए अगर system restore हुआ तो surrounding भी restore होगा दूसरा irreversible process के लिए अगर आपका system restore हुआ तो surrounding restore नहीं होगा second point जो इंपोटन बापके लिखना यहापर if a reversible process is restored to initial state then state reversibly then same amount of work has to be done तो जितना काम आपने जाने में किया था उतना ही काम आपको वापस आने में भी करना पड़ेगा लेकिन वहीं अगर आपका process एक irreversible process हुआ तो फिर उस case में क्या होगा आपको जादा work करना पड़ेगा more work has to be performed to restore the system in an irreversible process तो ये भी आप point ध्यान रखें एक reversible process को आप वापस से उतना ही काम करके initial condition पर ला सकते हो लेकिन आप एक irreversible process को वापस नहीं ला सकते हो बात समझ में आई तीसरा जैसा कि आपको दिखी रहा है reversible process बहुत ही जादा slow हो रहा है system surrounding सब restore जाते है तो जो काम की बात है वो ये है कि reversible processes imaginary होते हैं क्या होते हैं imaginary ये real life में observe नहीं होते हैं जबकि irreversible process कैसे होते हैं real real life में जितने भी process होते हैं वो सब के सब क्या होते हैं irreversible process होते हैं अगली जो काम की बात है वो simple सी बात ये है कि भाई सहब these are reversible possible, these are imaginary processes, concept process होते हैं, these are imaginary processes and do not occur in real life, जब कि ये, these are real processes, and occur in real life, in general आप जो भी processes देखते हो, वो सब के सब क्या होते हैं, आपके irreversible processes होते हैं, आपको बहुत simple सा example देता हूं, जिसे मैं आप से बोलू, आपकी पास पानी है, जल, अभी 27 degree Celsius पर, आपको इसको गरम करना है, 47 degree Celsius तक, बता है, मैं आपको ये काम दे दू, आप इसको कैसे करोगे, कुछ नहीं करोगे, गास लोगे, थर्मोमेटर लोगे, डालोगे, तब तक heat करते होगे, तब तर टेम से कहा नहीं पहुंच जाता है, 47, सभी बात है, बता है, ये process reversible होगा या irreversible, पता है नहीं sir, कर रहे हैं त तो reversible होगा, लोग ऐसे बोल देते हैं, देखो, समझने हैं कोशिश करो, ये जो आपने किया, अगर आपको इसी काम को reversible करना होता, तो कैसे करते हैं, आप इसको थोड़ी सी heat देते, क्या देते हैं, थोड़ी सी heat, थोड़ी सी heat देके आप इसको पहुंचाते हैं, 27.01 degrees Celsius पे, फिर आप इसको और हीट देते हैं फिर आप इसे पहुंचाते हैं 27.02 इस तरह से 27.03, 0405, 06, 789, 1011, 1213, 1415 पहुंचते हैं आप 27.1 पर पहुंचते हैं फिर 27.1 से आगे चलते हैं इस तरह से एक दिन इसका temperature बढ़ाते हैं आप कहां पहुंच जाते हैं 47 degree Celsius पर क्या आप ऐसा क करें नहीं सकते हैं बुढ़ा जाओगे होग सकता है लुड़क भी जाए एक दूलक तो यह ना तैसा करें नहीं सकते हैं क्यों कि यह process कैसा है reversible आप जो करते हो वो तो कैसे करते हो irreversibly लिया खटाक से इसको गरम किया और 47 पहुंचा के मुझे वापस दे दिया तो यह समझे तो है maximum कितना work हो सकता है और minimum कितना work हो सकता है वो हमें कौन बताता है reversible कैसे वो भी हम सीखने वाले हैं बढ़ आप यह समझें दुनिया में जितने भी गम नहीं गम नहीं दुनिया में जितने भी process है real है वो सब के सब क्या होते हैं आपके irreversible process होते हैं बोलो यहां तक बात Irreversible बहुत slow slow चलता है क्योंकि इसमें driving force opposing force बराबर होते हैं system surrounding हमेशा equilibrium में रहते हैं system को restore करो तो surrounding भी restore हो जाती है irreversible process में driving force opposing force से बहुत जादा होता है system surrounding equilibrium में नहीं रहते हैं system को restore करो तो surrounding का restore होना ज़रूरी नहीं है वो imaginary है जबकि यह सब क्या है real अब आती है काम की बात हमें mainly इन दोनों में compare करना होता है work done बहुत ध्यान से देखें यहां से आप के रास्ते अलग-अलग हो जाएंगे work done को calculate करने के तो देखें कैसे हम एक reversible और irreversible process में work done को compare करते हैं तो हम अलग नहीं करते हैं इनी columns में discuss कर लेते हैं देखो मैंने आपको अभी तक सिखाया की work done का formula क्या होता है minus integration of P external into T अभी तक के episodes में आप यह सारी बाते सीखी चुके हैं चलिए अब मैं वापस से बात करता हूँ reversible बहुत ध्यान से देखना दिमाग थोड़ी देर के लिए खाली कर देना किसी की याद आ रही हो तो उसको याद मत करना यह आपके पास एक cylinder है यहाँ पर एक piston लगा हुआ है ठीक है इधर वो ही आपने gas fill की हुई है इधर से काम कर रहा है P external और इधर से काम कर रहा है P gas सही है बताओ process कैसा है reversible बताओ reversible process की condition क्या थी मालनों मैं फिर से expansion ही कर वा रहा हूँ तो reversible process की condition क्या थी कि जो driving force होता है वो opposing force से बहुत तोड़ा सा जादा होता है मतलब जो P gas है उसकी value P external से थोड़ी सी ही जादा होगी क्या मैं ऐसा बोल सकता हूँ कि P gas P external के approximately equal होगा बोलो हाँ हाँ अभी तो prove किया हमने तो अगर हम P external को P gas के equal लिख सकते है तो बताओ एक reversible process के लिए work done का formula क्या बन जाएगा minus integration of P gas into dV from volume V1 to V2 क्यों क्योंकि देखो यहाँ पर क्या होगा जैसे piston move करेगा gas column थोड़ा सा बढ़ जाएगा तो जो gas का pressure है वो gas के volume के साथ लगातार change होता रहेगा क्योंकि process बहुत ही slow है तो हम इस चीज़ को observe भी कर सकते है कि pressure के साथ gas का volume कैसे change हो रहा है बोलो बात समझ में आ रही है तो हम क्योंकि यहाँ पर क्या होता न gas का pressure variable है लगातार volume के साथ-साथ gas का pressure क्या होता रहेगा change होता रहेगा इसलिए हम यहाँ पर integration का sign लगा रहे है अगर आपको यहाँ पर work निकालना है तो आप P की value V के टांस में लिखोगे और फिर उस equation को क्या करोगे integrate करोगे तो काम की बात जो है वो यह है कि एक reversible process के लिए आज तक आपके लिए work done का formula था minus P delta या भूल जाओ अब आपके पास reversible process के लिए work done का formula क्या होगा integration of minus P gas into dv कौन से process के लिए reversible के लिए और चेक करते हैं क्या irreversible के लिए भी यही formula आएगा यहाँ पर gas को fill करें इधर से pressure कौन सा लग रहा होगा बताओ P gas इधर से फिर से क्या लग रहा होगा P external expansion हो रहा है बताओ driving force कौन है P external अब आप देखें जो आपका P external है वो P gas से क्या है बहुत ज़ादा है path number 1 क्या मैं सही हूँ इतनी दे से यही तो discuss कर रहे है तो मैं बिलकुल सही हूँ दूसरा अब आप देखें यह piston बहुत ही तेजी से यहां से बहार आएगा और मान लो यहां कहीं आके रुख जाएगा सही है तो यह बहुत तेजी से बहार आया अब आप देखना है ध्यान देना जब यह बहुत तेजी से बहार आया तो पी गैस तो चेंज होगा लेकिन पी एक्स्टन क्या रहेगा कॉंस्टन बना रहेगा भई मानना है प्रेशर टैन एटियम था आपने प्रेशर को ड्रॉप करके वन एटियम कर दिया अब क्या होगा जैसे प्रेशर वन एटियम हुआ यह गास बहुत तेजी से एक्स्टन बहार निकलेगा तो पी एक्स्टनल तो वन एटियम ही बना रहेगा बता ओ यह पिस्टन कभ तक मूव करेगा जब तक अंदर का प्रेशर और बाहर का प्रेशर दोनों प्रेशर कितनी हो नहीं हो जाते हैं 180M नहीं हो जाते हैं ये बात आपको समझ में आ रही है अब अब अगर मैं यहाँ पर work done का formula लिखूँ तो देखो w irreversible work done का formula तो वो ही है minus integration of p external into dv from volume v1 to v2 तो आप बहुत ध्यान से समझें जैसे मैंने वहाँ लिखा कि भाई gas का pressure volume के साथ change हो रहा है वो तो यहाँ पर भी हो रहा है लेकिन यहाँ पर आप gas के pressure को volume के terms में represent नहीं कर सकते क्यों? क्योंकि आप एक irreversible process के लिए equation of state define नहीं कर सकते मतलब pressure का volume के साथ variation observe नहीं कर सकते क्यों नहीं कर सकते? बहुत ध्यान से समझना वैसे तो आपके slayvus के beyond है skip कर देते हैं लोग पर मैं समझाओं आपको क्या होगा? जैसे इसका pressure 10 atm से 1 atm drop होगा इधर का pressure बहुत जादा है, इधर का pressure बहुत कम है तो क्या होगा? पिस्टन बहुत तेजी से इधर move करना शुरू करेगा पिस्टन जब इधर बहुत तेजी से move करना शुरू करेगा तो इस gas के अंदर turbulence create होगी क्या create होगी? turbulence turbulence क्या होती है? होगा गया? gas पिस्टन के इस वाले पार्ट पे तो बहुत ज़़ा प्रेशर लगा रही होगी लेकिन पीछे जाते जाते gas का pressure क्या होता जा रहा होगा? कम होता जा रहा होगा मतलब gas का uniform pressure नहीं है piston के उपर इधर प्रेशर बहुत ज़़ादा है और पीछे की तरफ pressure क्या आप जाता है बहुत कम होता जाता है तो हम यहाँ पर यह नहीं देख पाएंगे कि pressure volume के साथ यहाँ पर कैसे vary कर रहा है वहाँ तो piston बहुत दीरे-दीरे move कर रहा था तो हम observe कर सकते थे लेकिन यहाँ पर हम pressure का volume के साथ variation नहीं बता पाएंगे नहीं बता पाएंगे तो हम इसके लिए equation of state define नहीं कर सकते हैं तो हम P gas से तो बात ही नहीं कर पाएंगे हम बात करेंगे P external से बताओ work किस के against हो रहा है external pressure के against और यह पूरे process में क्या बना हुआ है constant बना हुआ है अगर यह constant बना हुआ है तो हम इस constant को निकाल लेंगे बाहर और बताओ W irreversible का formula क्या लेखेंगे minus P external into DV का इंटिक्शन होता है V और V2 minus V1 और यहीं से आपको language भी सीखने है question में अगर आप से बोला है कि एक constant external pressure against expansion हुआ है या compression हुआ है तो यह 200% पक्का है कि वो कौन सा compression या expansion होगा irreversible होगा reversible के लिए तो question में लिख कर देगा अभी हम आगे questions भी करेंगे अभी समझें कि reversible और irreversible में difference क्या होता है कि एक irreversible process में आप pressure को volume के terms में express करी नहीं सकते हो क्योंकि इसके लिए कोई equation of state define नहीं है turbulence इतनी जादा होती है कि आप pressure को volume के साथ relate नहीं कर पाओगे इसलिए एक irreversible process का work done का formula क्या होता है minus P external into V2 minus V1 यह दोनों process differ ही इसमें करते हैं जबकि एक reversible process के लिए work done का formula क्या होगा minus integration of P gas into dV होगा बोलो यहां तक बात समझ में आ रही है तो यह इसका summary है यह इसका सबसे important part है अगर आप इन दोनों को differentiate कर पाते हो कि reversible में work done का formula क्या है और irreversible में work done का formula क्या है तो हमारी बहुत सारी problems तो यहीं solve होने वाली है इस chapter में students को यहीं नहीं पता होता 20% crowd ऐसा होता है जिसको यह पता ही नहीं होता है कि reversible में यह formula लगाते है और irreversible में यह वो तो दुनिया की हर जगाए की formula लगाते है minus P delta V लेकिन आप उनमें से नहीं है नहीं है ना इसी बात आप इसे copy करें फिर मैं आपको सिखाता हूँ कि कैसे हम इन दोनों works को compare भी कर सकते है हाँ इन में से कोई एक ज़्यादा भी हो सकता है कम भी हो सकता है कैसे होगा तो हम लोग देखते हैं एक पर आप इसे copy करें तो चलो यह सीखने के बाद हम compare करते हैं work तो आप heading डालें next comparison of work done comparison of work done in reversible and irreversible processes comparison of work done in reversible and irreversible processes देखें एक चीज़ का आप ध्यान रखें work यह आप physics में भी पढ़ चुके होंगे नहीं पढ़ते ही हो नहीं पढ़ा तो भी ध्यान रखना work क्या होता है work का जो magnitude होता है वो basically होता है area under PV curve अगर मान लो आपने किसी process के लिए PV graph बनाया है इसके under का area निकाल दो यह पूरा area यह area आप निकाल दोगे तो यह area आपको magnitude of work देदेगा क्या देदेगा magnitude sign आपको खुद देखना पड़ेगा तो मैं सिखा चुका हूँ expansion का work कैसा होता है negative और compression का work कैसा होता है positive सही है तो इस चीज का मैं use करूँगा और फिर इसके basis पर मैं क्या करूँगा यहाँ पर work compare करूँगा तो सबसे पहले हम work compare करने जा रहे है expansion के case में कि आपके पास एक gas है और उस gas का expansion हो रहा है तो थोड़ा थोड़ा graph से खेलेंगे हम लोग जैसे माल लो यह आपका PV graph बनाते हैं आपका नहीं गैस का आपका PV graph कैसे बनाएंगे है ना चली तो हम gas के लिए PV graph plot कर रहे हैं यह है pressure यह है volume है आप point A पर थे यह है point A और आप आए इस point B पर अभी आप आए ऐसे तो यह आपका कुछ pressure था माल लो 10 A.T.M. था मैं ऐसे values दे रहा हूँ आपको ताकि आप आसा नहीं सीख पाओ और यह pressure है 180 तो आप A से B आए तो देखो A से B कुछ volume था B का volume जादा A का volume का में अलब expansion हो रहा है ठीक है अब देखो यहाँ पर आप देख सकते हो कि pressure volume के साथ लगातार change हो रहा है तो अगर variable pressure है pressure volume के साथ लगातार बदल रहा है मतलब यह जो graph है यह कौन से process का graph होगा reversible process का graph होगा कौन से process का होगा reversible process का अब आप देखो अगर मैं इसी का irreversible का diagram बनाओ तो मैं irreversible का diagram तो बनाए नहीं सकता graph पे आप irreversible process का PV diagram नहीं बना सकते हो अगर diagram बनाओ ऐसा मतलब पक्का है कि वो एक reversible process होगा हाँ, हम दिखा सकते हैं दिखा कैसे सकते हैं, हम बोलेंगे कि भाई साथ देखो pressure था 10 ATM अगर आपने इस process को irreversibly करवाया होगा पिस्टन पे आपने एकदम से pressure drop किया होगा 180 तक, तो आप इस point पर थे बताओ अगर आपको pressure drop करना है तो आप इहाँ होंगे 180 पर आपने 10 ATM से 180 प्रेशर ड्रॉप किया जैसे आपने 10 ATM से 180 ड्रॉप किया पिस्टन बहुत तेज से भागा होगा और उसका volume बढ़ गया होगा ये आपको लग रहा है दो step में रहागा लेकिन एक step में process है pressure drop हुआ gas expand हुई लेकिन इस paper पे हम उसे दोस्त एक बार में नहीं दिखा सकते अगर दिखा पाते तो हम ऐसा कोई graph बनाते तो देखो दो part में कर रहे हैं लेकिन एक ही process है single stage है इसको हम बोलते है single stage expansion क्या बोलते है single stage expansion इसको भी आगे और use करूंगा मैं term को पढ़ाल फिल आप देखें 10 ATM था मैंने 10 ATM से एकदम से pressure drop किया 1 ATM और 1 ATM pressure drop करती gas का volume एकदम से बढ़ा और वो अपनी final volume पर पहुंच किया अब आप बोलोगे सरी तो धीर धीर बढ़ रहा है ओ भाई यह time थोड़ी नहीं यह तो volume है आपको कैसे पता है यह धीर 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 बढ़ रहा है क्या आपको पता है धीर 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 drop हो रहा है नहीं मैंने time का graph थोड़ी बनाया है मैंने कहा बोला pressure एकदम से drop किया और वो इंकदम से बढ़ गया अब आप बोलो आप ऐसे चोड़े हो जो धीरे बढ़ेगा time नहीं है आप यह ना समझें मैंने आपसे बढ़ रहा ना pressure यहाँ था drop किया, gas आगे भाग गई दोनों process एक साथ हो रहे है लेकिन यहाँ पर हम दिखा नहीं सकते हैं उसको इसलिए दो parts में दिखा रहे है तो देखें यह जो आपको purple color का दिख रहा है यह हमारे concept process को denote कर रहा है irreversible को सही है, ठीक है, इसके समझाने के बहुत साथ तरीके होते हैं, लेकिन यह सबसे आसान तरीका है, मैं इसलिए इसको use करता हूँ अब आप देखो, यह reversible अगर आप reversible के under का area निकालो तो वो area क्या होगा, मैं इसको brown से shade कर रहा हूँ यह पूरा area किसका होगा, reversible का लेकिन अगर आप irreversible के under का area निकालो तो वो सर्फ इतना सा area होगा समझ रहा हूँ तो बताओ किसके under area जादा है reversible के तो अगर reversible के under area जादा है तो बताओ magnitude of reversible जो होगा वो magnitude of irreversible work से जादा होगा समझ सकते हैं आप यह सर्फ magnitude compare करेंगे क्योंकि area reversible का जादा है तो work done भी क्या होगा उसी का जादा होगा तो आज की बाद हमारे लिए एक point बन गया कि किसी भी gas के expansion के लिए जो reversible का work है वो irreversible के work से हमेशा क्या होता है जादा होता है बात समझ में आ रहे हैं चलिए इसको समझ सकते हैं तो फिर हम बात करते हैं compression की किसकी बात करेंगे compression की compression के case में क्या होगा चलो तो रंग बदल लेंगे इधर आपने प्रेशर को इधर ले बॉल्यूम को इस बार आप इस पॉइंट ये से इस पॉइंट बी तक जा रहे हो मानलो इस बार वैल्यूज उल्टा कर देते हैं यह 180 था और इस बार आप 1080 पर जा रहे हो तो देखो अरो बदल गया आप इधर से इधर जा रहे हो तो बत कर वो प्लॉट करूँ तो आप देखो यह पिस्टन आपका अभी दोनों साइड प्रेशर 1 ATM था तो आपने गैस पर एकदम से प्रेशर 10 ATM किया होगा जैसी प्रेशर 10 ATM किया होगा गैस साथ के साथ क्या होगी कमप्रेश हो कि तिस जगह में आ होगी तो आप पॉइंट ये पर हो आपको प्रेशर एकदम से इंक्रीज करना है मताओ से नीचे जाओगे उपर जाओगे ना देखो आपने प्रेशर एकदम से increase किया और जैसे pressure 1080 मा gas का volume decrease होके क्या हो गया यहाँ पहुंच गया बताओ यह process कौन सा process है आपका irreversible बताओ single stage है दो stage में single stage में लग रहा ऐसा दो stage में है कैसा single stage में दो stage का कैसे लगता है वो भी बताओंगा अभी आप समझें अब बताओ किसका area जादा आएगा दिख रहा है साफ साफ यह graph उपर है इसका area जादा आएगा तो अब इस case में क्या है क्योंकि area of आप यह भी लिख देना क्योंकि यहाँ पर area under irreversible area under reversible से जादा आ रहा है तो w irreversible का magnitude रब्लू reversible से क्या होगा जादा यहाँ पर भी लिख देना आप कि यहाँ area under reversible area under irreversible से जादा है तो यहाँ पर reversible के work का magnitude सादा आएगा तो यह बहुत बहुत important है एक gas के expansion के लिए reversible का work हमेशा irreversible work से जादा आएगा magnitude wise और एक gas के compression के लिए irreversible का work, reversible के work से जादा आएगा एक चीज़ जाद रखनी है दूसरी उसकी opposite है तो अगर expansion हो रहा है तो reversible का work जादा है और compression हो रहा है तो irreversible का work जादा होगा तो यह थे आपके reversible और irreversible processes आज का पूरा lecture मैंने आपको छिर्फ यही समझाने में लगा दिया है क्यों क्योंकि बहुत important है अगर आप कोई difference नहीं पता है आगे आने वाले lectures में आप कुछ भी सीख नहीं पाओगे इसलिए यह important है ध्यान दें आज के lecture को समझें आज हम यहीं पे complete कर रहे है next class में आपको बताऊंगा कि यह single stage है तो two stage three stage कैसा दिखेगा और उसके बाद हम बात करेंगे अलग-अलग processes की isobaric process, isocoric process उनके लिए कैसे हम calculation करते हैं उनमें हम कैसे first law को use करते हैं तो मिलते हैं next class और यहां से आगी continue करते हैं करेंगे तो उसका फामला क्या आपकी आपकी देली लाइफ में आप आपकी देली लाइफ में आप उपसर्व नहीं कर सकते हो जो इंपोर्टन चीज मैंने आपको सिखाई थी वह था work done अगर हम एक reversible process के अंदर work done calculate करेंगे तो उसका फामला क्या बनता है minus integration of P gas into dv from volume v1 to v2 वैसे यह P external dv होता है तक मैं आपको सिखाया था reversible process के लिए P external और P gas almost क्या होते हैं equal वहीं अगर हम एक irreversible process के लिए work done का formula calculate करें तो वो formula क्या था minus P external into v2 minus v2 था further मैंने आपके भी सिखाया था कि हम reversible और irreversible work को compare कर सकते हैं तो हम case compare करेंगे अगर expansion का तो अगर किसी gas का expansion हो रहा है तो बता मैंने क्या बताया था very good reversible work क्या होता है irreversible work से ज़्यादा और अगर आप compression की बात कर रहे हो तो उल्टा हो जाएगा compression के लिए क्या होता है irreversible के work का magnitude reversible के work से क्या होता है ज्यादा यह चीज़े मैंने आपको last class सिखायी थी last का lecture में आपने जो भी कुछ पढ़ा यह उसका सार है उसकी समरी है इतने सी चीज़ आपको याद होनी चाहिए और यह बहुत सार चीज़ आपको बताई थी कि एक reversible process के लिए system और surrounding हमेशा किसमें exist करते हैं equilibrium में exist करते हैं अगर हम एक reversible process में system को restore करें तो surrounding भी साथ में क्या होती है अपनी initial condition के उपर restore हो जाती है चलिए आज बढ़ते हैं आगे और एक और बहुत ही important चीज़ सीखते हैं जैसा कि मैंने आपसे कहा कि real sorry reversible जो प्रोसेस होते हैं वो imaginary होते हैं ठीक तो हम उनको daily life में observe नहीं कर सकते हैं हम एक irreversible process को क्या कर सकते हैं reversible process के अंदर convert कर सकते हैं कैसे तो वह आप समझने के कोशिश करें देखो मैंने last class भी आपको diagram बना के सिखाये थे जैसे मान लो हम pv diagram बनाते हैं ठीक है तो यह p है और यह v है तो आपको point a से इस point b पर आना है ठीक है तो point p का कुछ अपना pressure था p1 यह point a है और इसका volume था v1 similarly इस point का pressure है p2 b का और इसका volume कितना है v2 तो देखो अगर मैं यहाँ पर reversible आता हूं तो reversible तो मैं ऐसे आता हूं ठीक और अगर हम irreversible आ रहे हैं तो मैं आपको सिखाया था हम क्या करेंगे यहाँ पर एकदम से pressure drop करेंगे जैसी pressure drop करोगे gas का volume expand होगा और इस तरह से आप यहाँ पहुंचाओगे तो लगने में आपको लग रहा है दो step में हैं लेकिन यह कैसा होता है single stage होता है इसको हम लोग क्या बोलते है single stage expansion अब देखो जरूरी नहीं है मैं single stage करवा हूँ मैं इसी process को दो stage में भी करवा सकता हूँ तो देखो अगर same process दो stage में करवाया जाए तो आपको यह कैसा दिखाई देगा इधर आपका P इधर है volume V फिर से वही आपके दो points point A और point B यह तो आप आए reversibly ठीक अब अगर आपको यहीं पर इर्रिवर्सिवल आए दो stage में तो देखो आप शुरूरू वे pressure P1 पर आप सीधा P2 pressure पर मत पहुंचो आप क्या करो बीच में कहीं एक pressure पर रुख जाओ ठीक है यह प्रेशर है P1 डैश अब यहाँ पर क्य दो final pressure तक pressure तो यह हो गई आपकी दूसरी stage तो देखो यह हो गया आपका two stage expansion कौन सा expansion हो गया two stage expansion समझ में रहा है ऐसे ही आप चाहो तो इस process को तीन stage में करवा सकते हो तो फिर से आप यह PV diagram बनाएं ठीक वोई point आपका A और B यह तो आप आप आए reversibly यह reversibly अगर आपको तीन stage में आना है तो कैसे आओगे यह one यह two और यह आपकी third stage तो यह कितने stage का expansion हो गया three stage expansion हो गया बोलो करवा सकते हैं तो इस तरह से आप एक irreversible process को कितने भी stages में करवा सकते हो अब जो काम की बात है हमीं सब क्यों discuss कर रहे हैं हमीं सब इसलिए discuss कर रहे हैं कि अगर आप एक irreversible process को ऐसे stage में बांटते चलो और आप इसको बहुत सारे steps में break कर दो बहुत large number of stages के नगर आप इसे complete करवा हो तो देखना आपको pv diagram कैसा दिखेगा यह तो आपका वो ही reversible process एसे लेकर b तक अब आप यहां से आ रहे हो irreversibly और process को एक large number of steps में करवा रहे हैं देखो कैसा होगा कुछ समझ में आ रहा है क्या समझ में आ रहा है यह समझ में आ रहा है कि अगर हम एक irreversible process को बहुत सारे steps में करवाएं तो वो किसके similar बन जाएगा एक reversible process के similar बन जाएगा मतलब आप एक irreversible process को reversible में convert कर सकते हो अगर आप उसे large number of steps के दिनर carry करवाओ तो मैंने आपको कहा कि reversible process imaginary होते हैं लेकिन एक irreversible process को अगर आप बहुत धीरे-धीरे carry करवाओ तो बिलकुल किसके similar हो जाता है? reversible process के similar हो जाता है reversible के बराबर तो यह आपको limit देता है कि expansion के case में maximum work क्यों कौन करेगा reversible बताओ compression के case में minimum work कितना हो सकता है? reversible के बराबर तो यह भी आप ध्यान रखना कई बार आपसे question में पूछ लेता है कि यह process गया से यहां से यहां गई बताओ maximum work कितना होगा? तो अगर expansion है तो maximum work कौन से path पर होगा? reversible path पर अगर compression है तो maximum work कौन से path पर होगा? irreversible path पर होगा तो यह चीज अपने घूम फिर के questions के इंदर काम आती रहेगी आप इसे जरूर ध्यान रखें अगर expansion में maximum work पूछ रहा है तो वो reversible का होगा? और compression में maximum work पूछ रहा है तो वो irreversible का होगा? तिस तरह से आप भी graph बनाएं और यहां पर statement लिखें that is if an irreversible process if an irreversible process is carried out in a large number of steps in a large number of steps it will become similar to a reversible process जो कि आपको इस graph से भी दिखाई दे रहा है और एक point आप साथ में आप और आड कर दें है ताकि आपके यह काम में आता रहे कि although reversible processes reversible processes are imaginary we deal with them as they give the limit of minimum and maximum work ठीक तो यह आपको minimum और maximum work की limit देते हैं इसलिए में इंसे deal करते हैं तो आपको शिखाया for expansion तो बताव एक्सपैंशन के लिए maximum work कौन करता है जो maximum work होगा वो किसमें होगा reversible process में होगा similarly अगर आप बात कर रहे हो compression की यह सब काम में आएगा देखना है मैं आपको याद दिलाओंगा वापस से तो फिर आपका minimum work कौन सा होगा irreversible में हो और maximum work किसमें होगा irreversible compression में होगा तो कई बार आप उसे question मिलेंगे कि gas दो ATM pressure पर पात से दस लिटर पर expand हुई maximum work बताओ expand हुई ना तो maximum work कौन से पात से होगा reversible से compress हुई तो maximum work कौन से पात से होगा irreversible पात से होगा आई बास समझ में तो यह थे आपके reversible और irreversible processes और इनके बारे में important information चलिए अब बढ़ते हैं आगे और analyze करते हैं अलग-अलग thermodynamic processes को अलग-अलग-अलग नेक्स्ट analysis of various thermodynamic processes ठीक इसमें सबसे पहला process पढ़ने जा रहा है that is an isobaric process कौन सा process है? isobaric process देखें क्या होता है isobaric process आप जानते तो इस तरह से ऐसा process जिसमें pressure throughout constant रहे पूरे process में अगर pressure constant रहे तो उसमें लोग उसे कौन सा process बोलते हैं isobaric process simple formula देते हैं P constant throughout the process तो पूरे process दोरान आपका pressure क्या बना रहता है? constant बनाता है अब देखो pressure constant है तो change in pressure क्या होगा? 0 ठीक है? चलिए अब अगर हम बात करें work done की तो देखो work done is equals to क्या होता है? चाहिए आप reversible देख लो चाहिए irreversible देख लो अभी मैं simple formula देख लो minus P dv ठीक तो बता हो pressure क्या है आपका? constant है limit लगाओ V1 से लेकर V2 तो P को आप बाहर निकाल लो work done क्या बन जाएगा? यहाँ पर प्रेशर क्या बना रहेगा? constant बना रहेगा work done का simple formula बन जाएगा minus P external into V2 minus समझे रो? तो यहाँ reversible work का significance नहीं है क्योंकि दोनों का form आपके पास क्या आने वाला है? same ही आने वाला है pressure तो constant है तो बहार निकल जाएगा तो यह तो वह work done का formula second, first class अगर हम बात करें from Fltd, तो देको Fltd क्या बोलता है? कि delta U is equals to Q plus W, क्या होता है? delta U is equals to Q plus W, W की जगा आप यह बहले लिख दो, delta U is equals to Q plus W की जगा लिख सकता हूँ minus P into V2 minus V1 क्योंकि isobaric है, P external, P gas दोनों ही क्या रहेंगे? आपके constant बने वे रहेंगे, same रहेंगे तो आप यहाँ परे equation लिख सकते हो, इस term को इधर बेजो, तो देको QP बोल रहा हूँ मैं इसको क्योंकि हम constant pressure condition पे बात कर रहे हैं, बताओ QP is equals to क्या बन गया? delta U plus P delta V, बना? और आपको याद हैं, relation बढ़ा था, delta H is equals to क्या होता है? delta U plus delta PV और अगर आप constant pressure पर हो, at constant pressure, तो देको P यहाँ से बाहर आ जाएगा, delta H is equals to क्या बन जाएगा? delta U plus P delta, क्या यह आपको याद है? बेखो, इस term को मैं किस से replace कर सकता हूँ? delta H से, मतलब QP is equals to क्या होगा? delta H, तो यह कोई नई चीज नहीं है, यह हम पहले भी प्रूव कर चुके हैं, that is, heat exchanged at constant pressure, heat exchanged at constant pressure, बताओ, वो हमेशा किसके equal होता है, delta H के, जो पहली सीखने की बात है, वो है यह, दूसरा, हम यहाँ पर PV diagram बना सकते हैं, तो PV diagram बहुत ही आसान है, बताओ, PV graph अगर मैं इस process का बनाऊं, तो वो कैसा बनेगा? इधर pressure, इधर volume, constant line बनेगी, युकि pressure तो आपका constant है, सिंज यह graph constant pressure पर बनाया गया, इस graph को हम लोग क्या नाम देते हैं, isopar, तो यह पहली information, जो आप isoparic process के लिए collect कर सकते हो, कि constant pressure पर जो भी heat ली गई या दी गई होगी, वो हमेशा किस के बराबर होगी? enthalpy change के बराबर होगी, ध्यान रखना, यह सब पर valid है, चाहे real gas हो, चाहे idle gas हो, चाहे solid हो, चाहे liquid हो, कोई भी system, constant pressure पर अगर heat ले रहा दे रहा है, तो वो हमेशा किस के बराबर होगा? delta h के बराबर होगा, चलिए, next, जो हैंपर काम की चीज़ आपको discuss करनी है, वो है work done, isobaric process में कई तरह के cases बनते हैं, जहाँ पर आपको work calculate करना होता है, तो बहुत ही ध्यान से देखना, heading डालें, work done in isobaric process in different cases, यहाँ से बापका numerical part शुरू हो रहा है, जिन में आपने जो भी कुछ सीखा है, उसका बाब apply करना शुरू करोगे, ठीक, चलिए, सबसे पहला हम बात करते हैं, work done in an open container, for a gaseous reaction, ठीक, तो यह आप देखें, ध्यान से, देखो, open container के अगर मैं आप से बात कर रहा हूं, open container में क्या होगा, तो यह container है, this is open to atmosphere, तो अगर यह open है container, तो बताँ, open end पर हमेशा कौन सा pressure काम करता है, atmospheric pressure काम करता है, which is generally 180 हैं, अगर कुछ नहीं दिया है, तो अब बताओ, इस container में कोई reaction होने से, क्या बाहर के pressure पर कोई फर्क पड़ेगा, नहीं पड़ेगा ना, मतलब यहाँ पर pressure में से क्या बना रहेगा, constant बना रहेगा, अब मालो, मैंने इस container में CACO3 solid को लेकर heat करना शुरू किया, बताओ, अगर मैं CACO3 solid को heat करूँ, तो heat करने पर यह क्या बनाएगा, CAO solid plus CO2 gas बनाएगा, तो देखो, यहाँ पर जो, यह convert होगा, into CAO solid plus CO2 gas, तो देखो, यह solid, solid में convert होगा, solid तो उड़ना जानता ही नहीं है, solid तो यहाँ बैठ जाएगा, बताओ, उड़ेगा कौन, gas, यह CO2 gas यहाँ से बाहर निकलना शुरू होगी, अब बताओ, जब यह CO2 gas बाहर निकल रही होगी, तो situation कुछ ऐसी होगी, कि यह एक, आप imaginary piston मान सकते हो, जिसके उपर pressure लग रहा है, जब CO2 gas बाहर निकलेगी, तो इस piston को धक्का मारेगी, basically CO2 जब बाहर निकल रही होगी, तो वो atmosphere को धक्का मारके बाहर निकल रही होगी, इसका मतलब इस pressure के against CO2 gas यहाँ से बाहर निकल रही है, जितनी CO2 gas बाहर निकलेगी, उतना ही यह piston ऊपर shift हो चुका होगा, मतलब उसका volume क्या हो चुका होगा, change हो चुका होगा, तो जो भी यहाँ पर volume change हुआ है, बताओ वो किसकी वज़ेसे हुआ है, CO2 gas की वज़ेसे, तो इस reaction के लिए, अगर मैं volume change निकालू, volume change delta V, volume of CAO solid, plus, plus, volume of CO2 gas, minus volume of CACO3 solid, सही है, यह तो आप सभी जानते हो, कि अगर हम same conditions पर बात करें, same pressure and temperature पर, तो यह तो गाओं का बच्चा अच्चा जानता है, कि volume of solid जो होगा, वो volume of gas से क्या होता है, बहुत कम, इसे चौक है, यह छोटा सा है, solid है, मालने इसका महां से 3 gram, अभी यह room है, इस room में इसने इतना volume occupy के वाए, अगर मैं इसकी जगा, 3 gram gas ले लो, इसी room में, बताओ क्या वो भी इतने से volume में confined होगी, नहीं, वो तो पूरे room के अंदर क्या हो जाएगी, अगर आप same conditions पर एक solid और gas के volume को compare करो, तो gas का volume, solid के volume से बहुत ज़ादा होता है, मतलब इस equation में जो आपने solids के volume लिखे हैं, उन्हें आप क्या कर सकते हो, neglect, that is, volume of solid can be neglected as compared to volume of gas, बोलो सही बात है, अगर आप solid के volume को neglect कर सकते हो, तो बताओ, यहां से delta V की value किसके एक वाला गई, volume of CO2 gas के लिखे, सही है, बस अगर यह सही है तो अपना question solve हो चुका है, बताओ, work done का formula क्या होता है, isobaric process है, minus P delta V लिखोगे, तो minus P into delta V, बताओ, delta V किसके को लोचुका है, volume of CO2 gas के, तो या तो आपको pressure पता हो, और volume of CO2 gas पता हो, और यह नहीं पता हो, तो कोई बात नहीं, बताओ, gas के लिए PV equal to क्या होता है, NRT, तो आपके पास formula का रहें गया, minus W moles of CO2 into RT, तो जो data दिया हो, उस data से आप क्या कर सकते हो, अपने question को solve कर सकते हो, बात समय नहीं आ लिए, तो पहला case, जब आप एक gaseous reaction करवा रहे हो, gaseous reaction क्यों हो, मानले एक solid के decomposition से, या liquid की reaction से gas बन रही हो, अगर एक gase बन रही है, तो आपको सोचने नहीं है, उस gas के moles into RT, वहाँ से आप क्या कर सकते हो, work done calculate कर सकते हो, चाहो तो यह form direct use कर सकते हो, इसके ज़रत नहीं भी दूसरा बताऊंगा, वो याद रखना, आप तो simple देखो, delta V निकालो, P delta V का formula लिखो, solid liquid, यहाँ liquid होता तो उसके volume को भी क्या कर सकता था, आसानी से निगलेक कर सकता था, यह जो topic है, यह आपको एक question के दूर समझ में आएगा, तो आप इसे copy करो, फिर मैं आपको इसके ओपर एक question करवाते हैं, तो देखो एक question, question is कि one mole of of aluminum metal is dropped into an aqueous solution containing HCl in an open container at 300 cal, if 95 calorie of heat is released during the process then calculate W, delta U and delta H आपके पास एक mole aluminum का एक metal piece है, जिसे आपने drop किया है, एक solution में, जो कि HCl का है, temperature है 300 Kelvin, open container में, इस process में 95 calorie of heat release हुई है, आपको Q, W, delta U and delta H sub calculate करने हैं, चलिए, try करें question को, आसान सा question, चलो, करें discuss, चली, देखें, क्या करना है आपको, aluminum metal है, आपको उसने, आपको उसने नहीं, आपने उसको, HCl में drop किया, तो आप reaction को balance करके लिखें, reaction की balancing यहाँ पर बहुत important है, क्यों वो आप थोड़ी देर में समझ जाओगे, तो देखें, साथ ही physical states लिखें, 3 by 2 H2 gas, देखें, solid, aqueous solid, इसको तो भाड़ में जाने ले, ना, क्योंकि इनका volume, gas के volume में, comparison में क्या होता है, negligible, तो यहाँ पर जो delta V होगा, वो basically volume of H2 gas के ही बराबर हो जाएगा, यह आप समझ रहे हैं, चलिए, question में कहा गया है, कि यह reaction एक open counter में करवाई जा रही है, इसका मतलब pressure क्या हो चुका है आपका, constant which will be 180, होगा, और इस process में 95 calorie heat release हुई है, तो बताओ, constant pressure per system में से जो भी heat release होती है, वो किसकी बराबर होती है, delta H, आपको पहले से ही delta H पता है, which is minus 95 calories, sign convention बहुत important है, अगर आप अपना आँसे 95 दोगे तो वो गलत है, सही है, चलिए, next work done, तो work done मैं आपको शिखाया, open container है, work done या तो minus P delta V लिखो, T, तो देखें, आपने one mole aluminium का piece लिया था, बताओ, one mole aluminium से hydrogen कितनी बनेगी, three by two mole, ये बहुत important है, तो आप यहाँ पर moles कितने लिखोगे, three by two, into R, calorie में देते हैं, work की value तो R की value two, और temperature है three hundred, तो देखो two से two cancel, work कितना आजाएगा, minus 900 calories, आएगा, यह आगे W, delta H और Q दोनों बराबर है, तो first law लगाएं, बताओ, delta U is equals to क्या होता है, Q plus W, होता है, delta U is equals to Q की value minus 95, work की value minus 900, तो delta U की value कितनी आजाएगी, minus 995 calories, कर सकते हो, तो कभी भी, इस तरह की reactions आपको मिलें, तो आपको solid liquid volume को neglect करना है, और आपको सिर्फ gas के volume को consider करना है, या फिर आप चाहो तो directly work done का formula, minus N gas into RT लगा सकते हैं, कोई कत, नहीं, अभी यह जो आपने case देखा, इसमें सिर्फ एक gas involved है, क्या हो, क्या हो अगर reaction में एक से जादा gases involved हो, आप उस case को भी cover कर लेते हैं, देख लेते हैं कि उस case में क्या होगा, तो इसी का आप second cases बनाएं, second case बनाएं, sorry, if two or more gases are involved, या more than one लिख तो simple, if more than one gas is involved, तो देखें, उसमें कोई बहुत बड़ा काम नहीं है, यह जाब formula सीख रहो, it is applicable for both open and closed container, closed का मतलब हमारा non-rigid से, कौन से container से है, non-rigid, अगर rigid हो गया, तो फिर तो क्या होगा, work done zero हो जाएगा, क्योंकि rigid container के अंदर volume क्या हो जाता है, constant, अभी देखेंगे अगला case, जब हम iso-correct की बात करेंगे, तो यह जो आप form सीखने जा रहे हो, यह formula भी, अभी क्याने container open है, तो 180M pressure है, जब वो closed होगा non-rigid, तो उसके पड़ जो pressure लग रहा होगा, मुशी को count कर लेंगे, लेकिन अगेन वो NRT की equally आएगा, क्योंकि PV is equal to क्या होता है, NRT होता है, अभी देखना question करेंगे जब, आप देखो, suppose आपके पास यह एक piston है, sorry, एक cylinder है, इसमें piston लगा हुआ है, इदर से pressure लग रहा है, P external, ठीक है, यहाँ पर एक reaction हो रही है, जिसमें N1 A gas, plus N2 B gas, react hook करके, इसमें convert हो रहा है, N3 C gas, plus N4 D gas, तो यह पूरे process के दौरान, आपके यह P external क्या बना हुआ है, constant बना हुआ है, ठीकि, maintain रहेगा उतना ही, तो अब देखो reaction क्या होगी, N1 A gas, plus N2 B gas, gives, N3 C gas, plus N4 D gas, होगा, चलिए, अब अब अगर मैं इस process में work done calculate करना चाहता हूँ, तो work done, during the reaction, तो पहरे देखें, work done का formula क्या होगा, ये gases, इस pressure के against piston को push कर रही होगी, तो work done का formula क्या बनेगा, minus P external into delta V, बनेगा, अब बात करतें, delta V की, तो आप देखें, इस reaction के लिए, अगर मैं delta V निकालू, तो delta V किसके को लोगा, volume of C gas, plus volume of D gas, ये इसमें convert हो है न, तो final volume, minus initial volume क्या होगा, volume of A gas, plus volume of P gas, है न, ये complete reaction हो रही है, तब बात करें हम लो, तो incomplete होगी, तब भी हम final volume, minus initial volume कर लेंगे, वो भी हम questions के दूख देख लेंगे, अब तो आप देखते वे चलो, बुला, आपको समझ में आ रहा है, इस value को उठागे, यहां रख दो, तो जैसे अब इस value को यहां रख दो, बताओ, work done का formula क्या बनेगा, minus P external है, P लिख रहा हो मैं इसको अब, ये क्या बन जाएगा, volume of C gas, plus volume of D gas, minus volume of A gas, plus volume of B gas, लिख सकता हूँ, क्योंकि सारी gases बना pressure सेम काम कर रहा है, P external के बराबर, तब आप देखो, इस P को अंदर भेज दो, तो ये बन जाएगा, PV into C gas, plus PV into D gas, minus, P into VA gas, plus P into VB gas, बताओ, gases के लिए PV equal to क्या होता है, NRD, होता है न, तो बताओ, आप P, V, C की जगा क्या लिख सकते हो, N, C, R, T, बताओ, PV, D की जगा क्या लिख सकते हो, N, D, R, T, इसकी जगा, N, A, R, T, इसकी जगा, N, B, R, T, इन सब में से, R, T तो आगया common, तो minus R into T, है न, मैं direct लिख रहा हूँ, बताओ, तो यह क्या बनेगा, Moles of C, Plus Moles of D, Minus Moles of A, Plus Moles of B, बोलो बनेगा, यह क्या हो गए, Gaseous Moles of Products, कौन से मोल सरफ, Gaseous Moles, Solid Liquid O'Count, तो यह क्या हो गए, Gaseous Moles of React, और इस Value को, आप पहले ही सीख चुके हो, इस Value को, हम लोग क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं, Delta NG, बोलते हैं न, तो मैं इसकी जगा, अगर Delta NG लिख दू, तो बताओ, इस Gaseous Reaction में, Work Done का फरमला क्या बनेगा, Minus Delta NG RT, अब matter ही नहीं करता, कि यह Reaction, Close Container में है, या फिर Open Container में, क्योंकि किसी भी कंटेनर में हो, अगर Pressure Constant बना हुआ है, तो सारी Gases पर सेम Pressure काम कर रहा होगा, तो हम डिरेक्ट फरमला लगा सकते हैं, क्या, Minus Delta NG RT, तो आज की बाद ध्यान रखें, अगर Constant Pressure पर आपकी पास यहीं कोई भी Reaction हो रही है, तो उसके लिए Work Done का फरमला क्या होता है, Minus Delta NG RT होता है, इससे पहला वाला जो केस किया, उस पर भी Applicable है, इन पर भी Applicable है, कॉपी करें, इनके उपर दो Variety of Questions करेंगे, जिनसे आपको एक Concept और अच्छे समझ में आएगा, सही है, चरिए, कॉपी करें हम इसे फिटापट से, पहला Simple सा Application Reviews Question का, Question is, Calculate the work done in the complete decomposition of PCL5 gas at 27 degree Celsius in a Closed Non-Rigid Container ठीक तरपास एक Closed Non-Rigid Container है, उसमें PCL5 का Decomposition हो रहा है, 27 degree Celsius पर, और आपको answer भी Calories में देना है, तो देखो, Simple सा Question, आपको Decomposition of 1 mol PCL5, इतना और लिखिए, तो देखो, PCL5 की Decomposition की रेक्शन क्या होती है, PCL5 gas Decompose होकर क्या बनाएगा, PCL3 gas Plus CL2 gas बनाएगा, अब आपको यह बताना है, कि इस प्रसेंस work done कितना होगा, तो देखो, 1 mol PCL5 है, 27 degree Celsius पर, Decompose हो रहा है, अभी तुम आपको से formula अप्लाई करना सिखा रहा हूँ, माइनस डेल्टा एंजी आर्टी, तो माइनस, बताओ, या 1 mol के जगा 5 mol PCL5 बोलता, तो क्या difference आता, बस, बई 1 mol के लिए डेल्टा एंजी बन आ रहा है, तो 5 mol के लिए डेल्टा एंजी कितना आ जाएगा, 5 आ जाएगा, बोल आपको यह बात समझ में आती है, बहुत बढ़िया, अगर आपको यह बात समझ में आती है, तो अगला question लिखे, लिखे, 6 mol each, 6 mol each of N2 and H2, react in a closed non-rigid container, at 27 degree celsius, calculate the work done in calories, same question है, थोड़ा सा twist है, let's see, आप इस question को कर पाते हैं, या फिर नहीं कर पाते हैं, यह चलो, इस से पहले मैं आपको देखे, दूसरा question लिता हूँ, यह तो फिर आप करना, यह थोड़ा सा अलाग है, इसको बात में करना चलो, एक और question लिखो, इसके लिए जगह छोड़ दो, अब आप एक और question लिखो, पहले उससे solve करो, question is this, T, 5 mol of N2H4 liquid, undergo complete decomposition, at 127 degree Celsius as, यह आपका N2H4 liquid है, यह decompos हो कर बना रहा है, 4NH3 gas, plus N2 gas, यह 27 degree Celsius पर, what you have to do is, you have to calculate, work done, और calories में निकालना, पहले आप यह question solve करें, उसके बाद आप यह पीछे वाला question solve, साहिए, चलो, try करो, फटाफिट से, तो यह simple सा question, कोई बड़ी बात नहीं, आप देखो, यह 3N2H4, ठीके, क्या बना रहा है, 4NH3 gas, plus N2 gas, ठीके, बताँ रेक्शन के लिए, डेल्टा NG कितना है, पूछ रहा हूं, डेल्टा NG देखो, यहां पर लोग मिस्टेक करें, यह लीक्विड है, इसका हम काउंट नहीं करेंगे, तो 4 plus 1, कितना है, 5, सही है, अब डेल्टा NG के लिए 5, प्रोड़क्ट माइनस रियक्टेंट, तो रियक्टेंट नहीं जी 0 है, तो प्रोड़क्ट का कितना हो जाएगा, 5 है, तो डेल्टा NG इसका 5 है, बिल्कुल सही है, अब आप आगे बढ़ो, वर्क दन का फाम्मला तो क्या हो जाएगा, अपने लिए, माइनस डेल्टा NG RT, लेकिन ये जो डेल्टा NG 5 है, ये कितने मोल के लिए है, फॉर 3 मोल N2H4, यहाँ पे काम में आ रहा है, तो बताओ अगर 3 मोल के लिए 5 है, तो बताओ हमने कितना मोल लिया है, 5 मोल N2H4 लिया है, तो 3 मोल N2H4 के लिए, डेल्टा NG कितना है 5, बताओ 1 mol के लिए कितना होगा 5 by 3 तो 5 mol के लिए कितना होगा 25 by 3 यह तो आप ऐसे कर सकते हो यह फिर आप चाहो तो इसको एक और तरीक से कर सकते हो भाई आपने इसका 5 mol लिया है 3 से बनता है 4 1 से बनेगा 4 by 3 तो 5 से बनेगा into 5 similarly यह बनेगा 5 by 3 दोनों को add कर दो तो यह total mols हो गए 25 by 3 तो 10 minus 10 यह तो लिक्विडस को count नहीं करेंगे तो delta NG के लिए कितना जाएगी 25 by 3 रख दे values तो minus 25 by 3 R की value 2 और temperature कितना है 127 यानि 400 Kelvin इसको solve कर लें आपको अपना answer calories में ने जाएगा तो यह सेम पहले question के जैसा ही था बस आपके आप मोल्स बदल दी गए और बढ़ते हैं अपने बीच वाले second question की दरफ जो मैंने hold करने को आप से कहा था बताओ इस question को कैसे solve करेंगे समझना यह important है इनमें आप mistake कर सकते हैं यह कहा रहा है 6mol N2H2 आपने लिया है तो देखो N2 plus 3H2 gives 2NH3 तीनों की तीनों gas है इसलिए लिखनी रहा हूं मैं यह मैं आपको पहले में सीखा चुका हूं जबने delta H equal to delta U plus delta NG RT वाला relation पढ़ा था वहाँ पर हम इस चीज को सीख चुके हैं क्लास क्लास ही चीखा था हम लोगों नहीं तो आप देखो इसने 6mol लिया है यह और 6mol है यह तो अभी आपको LR concept लगाना है तो बताव LR कौन हाइड्रोजन हाँ यह कितना हो जाएगा 3 से 2 बनता है ना तो 6 से कितना बन जाएगा 4 अब है तो वही gaseous reaction non rigid closed container है बताव work done का formula क्या बनेगा minus delta NG RT लेकिन बात है delta NG कि तो है delta NG निकालने यह कई तरीके हैं जो मैं आपको सिखा चुका हूँ पहले भी पहला तरीका सबसे आसान तरीका जो मैं use करता हूँ पहले मैं वही बता रहा हूँ आप तो इस reaction के लिए delta NG निकाल लो सिरफ तो बताव इस reaction का delta NG कितना आएगा 2 minus 1 plus 3 which is minus 2 आएगा लिकिन यह जो minus 2 है यह कितने moles के लिए 2 moles के लिए तो अगर 2 moles के लिए minus 2 है तो बताव 4 moles के लिए delta NG कितना हो जाएगा minus खतम value यहां रखें तो minus minus 4 R की value 2 temperature है 300 कितना अगया 2400 calories positive work आ रहा है आना भी था gases के moles decrease हो रहा है तो volume भी decrease हो रहा होगा मतलब compression हो रहा है अगर compression हो रहा है तो work कैसा आएगा आपका positive आएगा आ गया एक तरीका delta NG निकालने के और भी कई सारे तरीके है delta NG total final moles 4 plus 4 minus total initial moles 6 plus 6 minus 4 आ जाएगा delta NG निकालने के एक और तरीका है कितने moles formed कितने हैं 4 minus total moles used तो used moles कितने हैं 6 इसके और 2 इसके फिर से कितना आजाएगा minus कैसे भी निकालने लो value same आनी है मैं recommend करता हूँ यह बड़ाए आसान होता है पहले यह देख लो कि इस reaction के लिए कितना है उसमें कितने moles काम में आ रहे हैं और फिर आपके पास जितने moles बने उसके हिसाब से आप अपनी value को constant हो जाता है ठीक है यह तो दा chemical reaction के लिए कई बार वो आप से work पूछ लेता है phase transformation के अंदर किसके अंदर phase transformation और discuss करते हैं अपना अगला topic तो देखू third case that is work done during phase transformation इसमें कुछ special नहीं करना है तो मैं सिर्फ topic बना के पढ़ा रहा हूं आप इसे topic की तरह ना समझें सिंपल एक procedure है तो phase transformation क्या होता है जैसे मान लो fusion हुआ ठीक तो fusion में क्या होता है एक solid होता है जिसे x solid है बताव यह melt होगा और किसमें इसमें करनवर्ट होगा एक्स लिक्विड में यह process कहां पर होता है इसके melting point होता है ठीक अगर जनरली क्या होता है जनरली क्या होता है जनरली क्या बताव डेल्टा वी में किसको count करोगे volume of x liquid माइनस volume of x solid है अब आप बोलो क्या मैं यहां पर volume neglect कर सकता हूँ solid liquid है केस में volume है different बहुत बड़ा नहीं होगा gas होती तो मैं क्या कर सकता neglect इसमें बात करूँ आपसे vaporization की vaporization है ना तब बताव vaporization में क्या होगा vaporization में एक liquid किस में convert होगा gas में होगा यह process कहां पर होता है boiling point पर अब अगर मैं इस process के लिए work done निकालू तो बताव यहां work done का formula फिर से क्या बनेगा minus p into delta v तो delta v में आप किसको count करोगे volume of x gas minus volume of x liquid तब आप देखो आप volume of x liquid को क्या कर सकते हो neglect कर सकते हो तो neglect कर सकते हो अब work done बताओ किसके इकुला जाएगा minus p into volume of x gas और हम pv equal to क्या लिख सकते है n rt तो जो हमने भी थोड़ देर पहले सीखा वो यह चीज़ यहां पर applicable है सेम इस तरह sublimation के case में भी वही होगा solid किसमे convert होगा gas में और अब वहाँ पर भी w equal to minus ngrt लगा सकते हो है ना चलो तो इस पर छोटा सा ऐसे question करते हैं कि यूज़ करने के लिए एक चीज़ सीखो गया आप उससे question is calculate the work done during vaporization of 2 mol H2O liquid ठीके 2 mol H2O liquid at its normal boiling point H2O liquid के normal boiling point पर आपको क्या करना है उसके vaporize होने के लिए work done calculate करना है करो तो देखो simple question है main चीज़ आपको ध्यान रखने है normal boiling point यह हम लोग पहले भी सीख चुके हैं और वैसे भी आप ध्यान रखें normal boiling point का मतलब क्या होता है कि आपका जो external pressure है वो कितना हो चुका होगा 1 ATM हो चुका हो ठीक है करके जरुत नहीं पड़ेगी आपको भी तो आप देखें H2O liquid किस में convert होगा H2O gas अब यह आपको खुद को पता है कि normal boiling point वाटर के अतना होता है 100 डिग्री सर्चेश इन्हें temperature दिया नहीं है आपको पता है पहले से बस बताओ work done का formula क्या बन जाएगा वही minus delta NGRT यहां तो gas है ना liquid volume को तो नगलेट कर दूँगा तो बताओ 2 mol liquid water से आपको कितना H2O gas मिलेगा 2 mol ही मिलेगा तो NG की value हो गई 2 R मानलो calories में निकालना है temperature हो गया 373 इसे आप solve कर ले आपको calories अगर जूल में पूशता तो हम R के लिए कितनी use कर लेते 8.314 कर सकते हो तो यह था आपका पहला process that is called isobaric process isobaric में अलग-अलग तरीके से आपसे क्या पूच सकता है work done calculate कर सकता है isobaric के और हम सबसे important चीज़ यह थी वो यह थी कि अगर आप एक isobaric process में हो तो Q हमेशा किसके equal होगा delta H के equal होगा सही है चलिए तो इसी बात पे move करते हैं अपने अगले process पे जिसका नाम है isocoric process कौन सा process isocoric process बहुत simple सा और बहुत ही छोटो सा process है that is an isocoric process तो चलिए तो यहां पर पूरे process में volume क्या बना रहता है constant तो अगर throughout the process volume constant है हम ऐसे process को क्या बोलते हैं isocoric process बोलते हैं अगर मैं इसका pv diagram बनाऊं बताओ pv diagram कैसा बनेगा एक constant line बनेगी जो की v constant को दिखा इस graph को हम isocore बोलते हैं आइसocore नहीं बोलते हैं क्या बोलते हैं isocore बोलते हैं दूसरी चीज क्योंकि यहां पर volume constant है तो बताओ change in volume dv कितना होगा 0 और अगर change in volume 0 है तो बताओ w कितना होगा 0 तो यहां पर जो मैं आपसे पहले भी repeat कर रहा था कई बार आपको लिखाओ मिलेगा rigid container कौन सा container rigid container तो अगर container rigid है तो बताओ volume कैसा होगा constant देखो अगर उसमें सिर्फ closed लिख दिया है तो closed rigid भी हो सकता है और non rigid भी हो सकता है तब तो फिर आपके दोनों case possible हो सकते हैं लेकिन rigid बोल दिया तो volume constant है और volume constant है तो work done कितना होगा 0 तो अगर कभी भी कोई process rigid container में करवाया गया है तो उसका work done हमेशा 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 कितना आएगा 0 अगर work done 0 है तो हम बात करते हैं first law of thermodynamics से कौन से लो से first law of thermodynamics से तो first law of thermodynamics के हिसाब से बताओ delta u is equal to क्या हो जाएगा qv यहां पर qv का मतलब क्या हो गया heat exchanged heat exchanged at constant volume तो constant volume पर system जो भी heat लेता देता है उस heat को मलब वो जो heat होती है वो किसके और आवती है delta u तो यह चीज़ हम पहले भी देख चुके हैं जो हमने delta h delta u पढ़ा था दुबारा सा हम एक और बार ही देख सकते हैं कि constant volume पर exchange की गई heat हमेशा delta u के बराबर होती है और constant pressure पर exchange की गई heat हमेशा किसके बराबर होती है delta h के बराबर होती है तो isocoric process में और कोई ज़्यादा details नहीं है बस यही होता आपका छोटा सा process that is called an isocoric process तो देखो आइसो बारिक आइसो कोरिक पढ़ने के बाद अब हम move करते हैं isothermal process तो देखो तो third process which is our isothermal process अब देखो सबसे पहले चीज तो आप समझे आइसो थर्मल process क्या होगा isothermal process वो process होगा जिसमें throughout the process temperature क्या बना रहता है constant so temperature is constant throughout the process एक चीज अब अगर throughout the process temperature constant है तो बताओ change in temperature कितना होगा अब एक चीज पर आप ध्यान दे dt0 है कई बार आप से ऐसे question पूछ लेता है ऐसे वो लेगा क्योंताओ एक process के लिए delta t0 है अगर delta t0 है तो वो आइसो थर्मल होगा या नहीं तो देखो अगर किसी process के लिए delta t0 है तो जरूरी नहीं है कि वो iisotermal हो समझने कोशिच करना iisotermal है तो ये पक्का है कि delta t भी 0 होगा लेकिन अगर किसी प्रोसेस के लिए delta t0 है तो उसका Isotermal होना जरूरी नहीं है तो आपके statement लिखूं कि for a process for a process if delta t is equal to 0 the process must be isothermal तो यह कहना गलत है वो isothermal हो सकती है हो जरूरी नहीं है लेकिन अगर मैं लिख दू for a process if dt is equal to 0 the process must be isothermal तो यह बिलकुल सही है क्योंकि dt क्या होता है छोटे छोटे चेंज होता है एक point से अब हलका सा move किया आपने छोटा सा change तो अगर छोटा छोटा चेंज आपका 0 है तो process कैसा होगा आईसो थर्मल होगा यह आपको सोड़ा अजीब सा लग रहा होगा सुनने में लेकिन देखो फर एक गैस है 1 ATM 2 L 300 Kelvin पर मैं बीच में आया इसका temperature मैंने 500 Kelvin किया और फिर वापस से 300 Kelvin गिरा दिया तो देखो यह initial state और यह final state यहां से यहां के बीच में इसका delta T 0 है इस से इस point के लिए लेकिन देखो बीच में तो temperature चेंज हो रहा है मतलब हर point पर dt के लिए 0 आ रही होगी तो process आपका कैसा होगा isothermal होगा तो सबसे पहली चीज़ आप इस point पर गौर करें इसमें आप mistake मत कर देना अगर process isothermal है तब तो यह पक्का है कि delta T 0 होगा लेकिन अगर delta T 0 है तो process ज़रूरी नहीं कि आपका isothermal हो सही है चली बहुत ही बड़ी है बात तो अगर delta T 0 है तो हम यहाँ पर बात कर रहे है for compression or expansion of an idle gas बहुत ध्यान से देखें यह पर छोटी छोटी चीज़ें हैं जिनमें आप mistake कर सकते हैं अभी हम जो कुछ भी discuss कर रहे हैं अभी हमने isocoric भी discuss किया isobaric भी discuss किया वो सब हम एक idle gas के expansion या फिर compression के लिए discuss कर रहे हैं तो देखो किसी भी idle gas के लिए delta U का formula क्या होता है Ncb delta T पढ़ा है हमने और बताओ delta H का formula भी क्या होता है Ncp delta T होता है तो since delta T 0 है तो बताओ delta U की value भी कितनी होगी 0 और आपका जो delta H होगा उसकी value भी कितनी होगी 0 लेकिन ध्यान दें ये चीज सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ किस के लिए valid है idle gas के लिए क्योंकि idle gas के लिए ही delta U Ncb delta T और delta H Ncp delta T के बराबर होता है वहीं अगर मैं आपसे बात कर लूँ एक real gas के लिए यहां बात करते हैं जगे ज़्यादा है हमारे पास real gas तो मैंने आपको सिखाया था real gas के लिए अगर आप change in energy निकालना चाहते हो du तो उसका formula क्या बनता था del U upon del V at constant T into dV plus del U upon del T at constant V into dt del U upon del V at constant T into d सब्यें अब आप देखें एक real gas के लिए constant temperature पर यह term तो कितना होगा 0 लेकिन यह term कैसा होगा non-zero होगा इसका मतलब एक isothermal process में real gas के लिए delta U की value कैसी होती है non-zero होती है तो यह आपको theoretical statement में फंसा लेते हैं बार बोलेगा कि एक isothermal process है बताओ delta H हमेशा 0 होगा बिलकुल गरत delta H 0 होगा सिर्फ तब जब system कौन है idle gas अगर कोई real gas हुई तो फिर उसके लिए delta H कैसा होगा non-zero होगा delta U सेम चीज जब हम delta H का formula लिखेंगे तो वो बनता है cp dt plus del H upon del P add constant T into dP again constant temperature पर ये term 0 है लेकिन ये term कैसा होगा non-zero तो यहाँ पर delta H की value भी क्या होगी non-zero समझे रहो तो आईसो थर्मल प्रोसेस में ये बहुत important है भूलना मत delta H, delta U 0 होता है लेकिन कौन सी gas के लिए होता है idle gas के लिए होता है real gas के लिए नहीं होगा बहुत यहाँ तक चीज clear है चलिए अगर आपको यहाँ तक चीज clear है तो हम और आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा आपको ये भी doubt आएगा कभी ना कभी देखो for a reaction for a reaction क्योंकि doubt साते में आपको यहीं पर clear करता हो चल रहा हूँ for a reaction at constant temperature ठीक है तो मान लो एक reaction है जिसमें कोई substance है ए इसको भी मैं gas form में ले लेता हूँ ये भी एक gas A gas से B gas बन रहा है और दोनों ही idle gas behavior show कर रही है बताओ अगर reaction constant temperature पर है इस reaction की जो enthalpy होगी मैं delta R लिख रहा हूँ मतलब reaction की enthalpy या फिर इस reaction की जो energy होगी बताओ वो 0 होगी या नहीं at constant temperature बताओ होगी नहीं, नहीं होगी ऐसा आपको लग सकता है आज नहीं तो कल आपके दिमाग में एक question आएगा क्योंकि इतना time होगी मेरेको हर कोई student यह पूछता ही पूछता है मुझसे कि सर्फ constant temperature पर इस reaction के लिए भी delta जो delta U 0 होना चाहिए नहीं होगा ना भाई, देखो temperature constant है, ये भी idle gas है ये भी idle gas है, बिल्कुल सही बात है अच्छा बताओ, enthalpy कैसी property है intensive या extensive लेकिन एक reactant A दूसरे product B में convert हो रहा है बताओ, A और B की enthalpy same होंगी या अलग-अलग होंगी अलग-अलग होगी मानते हो, तो अगर इन दोनों की enthalpies अलग-अलग होंगी तो बताओ, इस reaction का enthalpy change किसके बराबर होगा enthalpy of B minus enthalpy of A इसका मतलब ये value 0 नहीं होगी, same thing constant temperature पर अगर कोई reaction हो रही है, तो उसका internal energy change भी 0 नहीं होगा, तो आज की बाद दुबारा आप मुझसे question नहीं पूछें, कि सरेक reaction के लिए constant temperature पर delta H और delta U 0 होना चाहिए नहीं होगा, delta H और delta U constant temperature पर 0, सिर्फ और सिर्फ किस के लिए होगा, idle gas के लिए होगा, और किसी substance के लिए वो 0 नहीं होगा पहली, सबसे important चीज जो आपको एक isothermal process के लिए सीखनी है, copy करें फिर हम बढ़ते हैं, आगे चलो तो ये basic से चीज़ सीखने के बाद, अब और चीज़ों से deal करते हैं, जो आपको isothermal process के बारे में पता होना चाहिए, है ना तो इस सब आपने copy करे लिया होगा मैं वापस यहीं पर आ जाता हूँ, घूमफिर के तो हम अभी सारी चीज़ें वापस से discuss करेंगे, एक idle gas के लिए, ठीक है, तो हमारा system है एक idle gas और इस idle gas के लिए आपने देख लिया है कि यह delta u की value कितनी होगी 0, ठीक है अब अगर delta u 0 है, तो आप बात करो first law of thermodynamics से FLTD FLTD क्या बोलता है कि delta u is equals to होता है q plus w तो अगर delta u 0 है तो बताओ q की value किसके equal होगी minus w के equal होगी सही है अब यह तो सही है दिख रहा है q equal to minus w लेकिन यह q equal to minus w का आपको theoretical significance पता होना चाहिए मतलब क्या होता है ना thermodynamics में कई बार statements मिलते हैं जिनसे आपसे question पुछ जाते हैं, तो अगर आप खुच से theory बना theory form में नहीं समझ सकते हो इसको देखो, चीज़े रटन ही नहीं होती है आप हर एक चीज़ को समझे है अपने language में लिखना सीखे तो यह आपको लिखना आना चाहिए, क्या लिखना आना चाहिए ध्यान से देखना तो मैं आपसे यहाँ पर बात करू q equal to है minus w अब दो case बना लेते हैं if work is done by the system तो यहाँ पर आपका system work कर रहा है तो बताओ work done by the system होगा तो w की value कैसी होगी? negative और बताओ अगर w negative होगा तो q कैसा होगा? positive होगा? इसका मतलब जब system काम करेगा तो heat क्या होगी? absorb होगी generally बताओ कौन सा work negative होता है? expansion का work तो since expansion का work mostly negative होता है तो बताओ q की value कैसी आएगी? positive that means during during isothermal expansion during isothermal expansion of an idle gas कौन सी gas? idle gas heat will be absorbed तो जब किसी idle gas का isothermal expansion होगा तो बताओ heat हमेशा क्या होगी? absorb होनी भी है देखो delta u 0 है अगर gas को expand होना है तो उसको बाहर से heat चाहिए होगी तभी gas क्या होगी आपकी expand होगी तो यह q equal to minus w का significance है same चीज़ अगर आप यह देखो कि work is done on the system work is done on the system तो बताओ अब अगर work on the system हो रहा है तो w की value कैसी आएगी? positive और अगर w positive आएगा तो बताओ q की value कैसी आएगी? negative तो q negative होने का मतलब क्या है? that is during compression क्योंकि compression का work ही positive आता है तो during isothermal compression during isothermal compression of an idle gas of an idle gas heat will be released तो यह चीज़ आपको ध्यान रखनी है delta u 0 होने का significance क्या है? कि जब system work करेगा तो heat absorb करेगा जब system पर work होगा तो फिर उस case में heat क्या होगी? release होगी तो अब आप यह बोलोगे कि सर्थ देखो अगर heat release हो रही है तो temperature change होना चाहिए पर यह अपने temperature को maintain करने के लिए तो heat release कर रहा है अगर यहाँ पर system heat release नहीं करता तो उसका temperature क्या हो जाता? बढ़ जाता अगर यहाँ वो heat absorb नहीं करता तो उसका temperature क्या हो जाता? down हो जाता मैं आपको एक और चीज़ बता दूँ आप इसमें भी confused रखते हो एक isothermal process कैसे करवाया जाता है तो देखो जैसे यह cylinder है ठीक है? इससे आपको clarity भी आ जाएगी थोड़ा process का feel भी आता रहेगा यह piston है यहाँ पर gas है यह एक diet thermic container है इस diet thermic container को हम एक water bath में डाल देते हैं तो यह मेरा water bath है और इस water bath का temperature मैं constant बना के रखता हूँ तो देखो जो temperature water bath का होगा same वह temperature किसका बना रहेगा gas का भी बना रहेगा समझे आप इस चीज़ को अब जब gas expand होगी या compress होगी तो बताओ वो process कैसा process कहलाएगा एक isothermal process कहलाएगा समझे रहे इस चीज़ को तो देखो क्योंकि delta u 0 है तो w negative है तो q positive होगा जब system काम करेगा अगर यहाँ पर heat वो absorb नहीं करेगा जब system काम करेगा तो अपनी energy खर्च करेगा तो उस case में उसका temperature क्या होता decrease वो तो होई नहीं सकता है क्योंकि delta u के विल्यू कितनी है 0 इसलिए system को heat क्या करने पड़ेगी एब्सॉब करने पड़ेगी तो यह था आपका आईसो थर्मल process का basic theoretical analysis कि delta u 0 का मतलब क्या है और उससे आप theoretically क्या information collect कर सकते हो सही चलिए अब हम इसको पढ़ते हैं दो parts में divide करके एक reversible आईसो थर्मल और एक irreversible आईसो थर्मल तो heading डालें आप next reversible आईसो थर्मल process तो process चाहे reversible आईसो थर्मल हो चाहे irreversible आईसो थर्मल हो बताओ delta u और delta h की value तो कितनी होगी 0 सही है अब अगर आपसे q बोले तो चाहे आप q reversible बोलो q reversible की value minus of w reversible की बराबर है ना मुझा जो q होगा minus w की बराबर होगा important चीज है work done तो देखो मैंने आपको सिखाया भी था जबने reversible की बात की थी last lecture कि reversible process के लिए work done का formula क्या होता है minus p gas into dv यादे ना from volume v1 to v2 क्योंकि p gas है तो p gas p external के बराबर होता अब आप देखो अगर आप icotermal की बात कर रहे हो और system हमारा idle gas है तो बताओ हम p gas को कितना लिख सकते हैं n r t upon v बताओ लिख सकता हूँ जैसे आप इस value को यहां रखोगे बताओ w reversible का formula क्या बनेगा minus integration of n r t upon v into dv from volume v1 to v2 बनेगा तो देखो n r t temperature constant बाहर निकाल लो v का integration क्या बनेगा ln v तो एक reversible isothermal process के लिए work का formula क्या हो गया minus n r t ln v2 upon v1 या फिर अगर आप natural lock को lock the base 10 में convert करो तो यह आपकी पास direct formula है w reversible is equals to minus 2.303 n r t lock the base 10 v2 upon v1 या फिर आप चाहते से natural lock की form में याद रखें minus n r t ln v2 upon v1 तो यह बहुत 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 important formula है reversible isothermal और ध्यान रखना यह सिर्फ और सिर्फ concept पर valid है reversible isothermal पर गलती से भी इसे irreversible पर apply मत कर देना और जितना w आएगा उसका minus times आपको क्या मिल जाएगा क्यों मिल जाएगा एक और चीज़ यह है n r t ln v2 upon v1 क्योंकि isothermal के लिए p1 v1 is equals to क्या होता है p2 v2 है ना अभी मैं आभी रहा हूँ उस point पर भी तो क्योंकि p1 v1 is equals to p2 v2 होता है तो बताव v2 by v1 के जगा और क्या लिख सकते हो n r t ln p1 upon p2 भी लिख सकते हो चाहे v2 upon v1 लिख लो या फिर p1 upon p2 लिख लो दोनों से ही आप work done calculate कर सकते हो तो यह बन क्या है आपके पास एक reversible isothermal के लिए work done का formula minus n r t ln v2 upon v1 या फिर minus n r t ln p1 upon p2 सही है चलो इसके बाद एक बहुत important चीज जो मैंने लिखा भी है यहाँ पर उसको discuss भी कर लेते हैं और हम यहाँ पर एक graph भी बनाते हैं तो देखे किसी भी isothermal process के लिए for an isothermal process ठीक है हम idle gas की बात कर रहे है बताओ idle gas के लिए pv is equals to क्या होता है constant by pv equal to n r t है t constant तो n r t भी constant तो यह हो गया isothermal के लिए equation of state क्या बोलते हैं इसको हम equation of state तो देखो अगर हम एक isothermal process के लिए pv diagram बनाएं pv graph ठीक किस के लिए reversible isothermal के लिए तो देखो p inversely proportional to v आएगा आपका graph कुछ इस तरह का बनेगा तो जब भी p और v में इस तरह का hyperbolic graph बन रहा है तो ये कौन से process को denote कर रहा होगा isothermal process को और कौन से isothermal को reversible क्योंकि मैं आपको बताई चुका हूँ irreversible के लिए हम equation of state define नहीं कर सकते अगर pressure के साथ volume इस तरह से vary कर रहा है तो ये पक्का है कि ये graph कौन से process का होगा reversible isothermal का होगा since ये graph constant temperature पर बनाया गया है इसलिए इस graph को हम isotherm भी बोलते हैं क्या बोलते हैं isotherm भी बोलते हैं एक चीज़ दूसरा देखो work graphically जो work होता है मैंने आपको last class भी बताया था कि graphically work का जो magnitude होता है वो क्या होता है area under PV graph होता है अगर कभी आप से graphically work पुछे तो आप area से भी work calculate कर सकते हो मतलब अगर मैं इस graph के अंडर का area निकाल दूँ तो वो ही मुझे work done की value देगा या अगर मुझे work पता है तो मैं इस graph के अंडर का area लिख सकता हूँ बात समझ में आ रही है अभी ये था आपका reversible isothermal process जिसके लिए अपने graph बनाया ये ध्यान रखना भी बहुत important है अभी हम आगे चलके graphical questions भी करेंगे P और V में इस तरह का graph बन रहा है मतलब वो process कैसा process हो सकता है reversible isothermal हो सकता है clear है? चलिए copy करें इसके बाद discuss करते हैं irreversible isothermal को और फिर दोनों के उपर बेस्ट questions करेंगे जहां से आपको इनके बीच में real difference पता होगा ये ना? चलिए copy कीजिए फिर देखो अगर process आपका irreversible isothermal हो तो क्या difference पड़ेगा? बहुत difference पड़ेगा देखो हमने सीखा था कि heat और work कैसे functions होता है path functions होता है तो reversible path और irreversible path अलग-अलग है तो बताओ work और heat दोनों के value भी क्या आएगी? अलग-अलग आएगी तो पहली चीज़ चाहे process reversible हो चाहे irreversible isothermal हो delta u की value तो क्या होगी? 0 है अगर delta u 0 है तो इस बार भी q irreversible किसके equal होगा minus w irreversible के देखो मैं आप पर naming क्यों कर रहा हूँ उधर मैंने q irreversible लिखाता है यहां q irreversible लिखाता है हम अभी से अपना base बनाते हुए चल रहे है जो हम second law पड़ेंगे महाँ पर कई बार आपको q irreversible निकालना पड़ेगा इसलिए मैं आपको पहले से सिखाता हो चल रहा हूँ कि देखो भाई साब ऐसे q irreversible निकालते है तो अगर एक isothermal process के लिए आपको q irreversible निकालना है तो वो minus w irreversible किराबर होगा और यह तो गाउं का बच्चा बच्चा जानता है कि एक irreversible process के लिए work done का formula क्या होता है बता है integration तो गार ही नहीं सकते क्या होता है formula मैंने बता है था ना irreversible process है साफ साफ सी बात है कि expansion एक constant pressure के against हुआ होगा और उसके लिए formula क्या बनता है minus p external into v2 minus v बनेगा अब ज़रूरी नहीं कि हर बार वो आपको volumes दें वो कभी-कभी आपसे खेल सकता है तो खेलने दो बताओ हम कौनसी gas से deal कर रहे है idle gas तो minus p external बताओ constant temperature पर मैं v2 को कहा लिख सकता हूँ nRT upon p2 minus nRT upon p2 तो ये आपके पास irreversible isothermal के work done का formula है तो difference देखें अगर आप reversible process का work done लिखो तो वो कितना था मैं तो भूली किया formula हाँ very good क्या था nRT ln v2 upon v1 या फिर minus nRT ln क्या बन जाएगा p1 upon p2 तो गलती से भी ये गलती आप जरूर करोगे ध्यान देना गलती से भी ये formula irreversible मतलगा देना यही difference है जो आपको सीखना है फिर दम भी नहीं बचेगा question में एक बार आपने identify कर लिया कि ये reversible है और ये irreversible है उसके बाद इसके question आपड़े आसानी से solve कर लो तो अगर irreversible निकाल ला है तो सिर्फ ये याद रखो ये भी याद नहीं रखना V2 को लिख देना NRT upon V2 माइनस NRT upon P2 अब ये बहुत ही काम की चीज़ है क्या कई बार तो वह आपको P external लिख कर देगा ठीक है कैसे देगा इसे बोलेगा कि एक gas थी उसका pressure था 1 ATM या ऐसा कर लो 10 ATM था और temperature था 300 Kelvin और उसका 1 mol था आपने gas को 1 ATM pressure के against expand किया कब तक जब तक final pressure कितना नहीं रहता है 2 ATM 300 Kelvin और gas के मूल्च रहता है तो देखो यहापे आपको P1 दिया है यहापे आपको P2 दिया है और यहापे आपको P external दिया है तो कई बार तो आपको वह initial pressure, final pressure, P external सब लिखकर देगा, लेकिन कई बार नहीं देगा जो वह नहीं देगा तो आपको क्या करना है समझना, बैस सेम चीज़ लिखो 10 ATM 300 Kelvin 10 ATM है 300 Kelvin है 1 mol है एक constant pressure के against expansion किया पर बताया नहीं pressure कितना है और final pressure इसका 1 ATM हो गया temperature 300 Kelvin हो गया और gas के moles हो गये फन तो देखो, जब उसने final pressure दे दिया है और external pressure नहीं दिया है तब हम क्या करेंगे तब हम दिमाग लगाते हैं सीखते हैं क्या करना चाहिए आप देखो, इस case की बात कर रहा हूँ कि मेरे पास ये एक cylinder था उसमें मैंने एक piston लगा रखा था ठीक है piston का pressure था इधर gas का pressure था initial 10 ATM तो बाहर का pressure भी कितना था 10 अब मैंने क्या किया बाहर के pressure को drop करके 1 ATM कर दिया बताओ ये piston क्या करेगा बाहर के तरफ move करना शुरू करेगा बताओ ये piston कब तक move करेगा हाँ जब तक अंदर का pressure और बाहर का pressure क्या नहीं हो जाता है सेम सही है बताओ बाहर का pressure कितना है 1 ATM तो अगर बाहर का pressure 1 ATM है ये मानलोग को पता ही नहीं बाहर का pressure कितना है आपको तो ये पताए कि final pressure 1 ATM हो चुका है तो बताओ अगर ये final pressure है तो ये piston रुख चुका होगा और अगर piston यहां कर रुख गया है तो अंदर का pressure और बाहर का pressure क्या हो चुका होगा से इसका मतलब P external की value भी कितनी हो चुकी होगी 1 ATM हो चुकी होगी बोलो बात समझ में आ रही है तो अगर अगर आपको question में P external नहीं दिया है तो आप उसे किसके equal लेकर चल सकते है final pressure के equal लेकर चल सकते हैं मैं questions में और समझाओंगा इस चीज़ को आपको बट अभी आप समझे theory form में अगर किसी question में initial pressure दिया है final pressure दिया है और external pressure नहीं दिया है external pressure हमेशा किसके बराबरोगा final pressure के good out तो यार फिर मुझे यहाँ एक लोचा नजर आ रहा है क्या लोचा है देखते हैं आपको भी नजर आता है क्या कि सब ये लीजिए ये वोई piston सिलेंडर सौरी ये वोई piston आपका ये वोई initial gas का pressure है 10 ATM और इसमें साफसाफस ने बोल दिया है कि P external 1 ATM है तो बताओ ये piston कब जाके रुकेगा जब फिर से अंदर का pressure बाहर का pressure कहने जाए इसका मतलब gas का final pressure कितना होना चाहिए 1 ATM ही होना चाहिए तो ये क्या चक्र है ये 2 ATM कैसे हो गया external pressure 1 ATM है और gas का final pressure 2 ATM हो रहा है वो सकता है गया बिलकुल हो सकता है कैसे हो सकता है देखो ऐसे मैं इस piston को यहाँ तक आने ही नहीं दूँ मैं क्या करूँ यहां पर एक stopper लगा दूँ क्या लगा दूँ stopper अब पिस्तन यहां तक आएगा और इसके आगे move नहीं करेगा तो देखो इस condition पर यहां का pressure मान लो हो जाएगा 2ATM और यहां का pressure कितना हो जाएगा समझ रहो बात को तो अगर आपको final pressure दिया है P external दिया है initial दिया तो आपको कुछ करना ही नहीं लेकिन अगर question में आपको final external pressure नहीं दिया है तो फिर यह clear है कि जहां तक gas expand हो सकती है वहां तक होई होगी और last stage में P external P final क्या हो चुके होंगे equal हो चुके होगे सही है तो यह थे आपके दो process एक reversible isothermal और एक irreversible isothermal और दोनों में work done की value दूसरा हम दोनों के work को compare कर सकते हैं यह चीज़ में आपको last class पहले ही पढ़ा चुका हूं कि अगर बताओ gas का expansion हो रहा है तो किसका work जादा होता है तब उस case में reversible के work का magnitude irreversible के work से क्या होता है जादा यह भी हम प्रूव भी कर लेंगे और अगर gas का compression हो रहा हो तो बताओ उस case में reversible के work का magnitude irreversible के work के magnitude से क्या होता है कम होता है तो इस तरह से हम isothermal, reversible और irreversible के work को compare भी कर सकते हैं आप यह copy करें इसके राद हम लोग स्टार्ट करते हैं question से और देखते हैं कैसे हम numericals के अंदर isothermal, reversible और irreversible को differentiate करते हैं चली शुरू करते हैं पहले simple से question के साथ question आपके पास calculate Q, W, delta U and delta H in calories for और के अब लेको वन, वन के अब लेको ने लेकता हैं में तू मोल अफ एन आइडल गैस आर एक्स्पंडेड फ्रॉम 5 ATM या 10 ATM to 5 ATM at 27 degree Celsius तो 27 degree Celsius पर आपने एक आइडल गैस के 2 moles को expand किया है ln 2 की value आपको 0.7 linear है और यह एक्स्पंडेड रिवर्सिबली एंड आइसो थर्मली तो देखो अभी ताजा ताजा पड़ा है आप चीज़ें अप्लाई कर दोगे पर आप समझें अभी तो देखो question में साफ साफ बोल दिया है reversibly अगर process reversible है तो 99% question में वो बोल देगा कि reversible है लेकिन इर रिवर्सिबल में बोलेगा नहीं आपको पहचानना होगा कैसे वो भी सीखते हैं अब अभी तो दिखे ना reversible है बताओ अगर reversible process है और isothermal है 300 Kelvin 27 degree Celsius पर तो पहली चीज़ तो delta U और delta H की value तो कितनी हो जाएगी 0 बताओ reversible process के लिए work done का formula क्या होता है minus N RT ln P1 upon P2 होगा क्योंकि हम volume नहीं दिया है किसके डंस में दिया है pressure के डंस में तो रखें values moles कितने 2 calorie में answer देना है R की value भी 2 temperature 300 ln P1 था 10 P2 है 5 तो आप देखें minus 1200 into 0.7 तो यह हो गया minus 840 calories यह आगया work done अब बताओ अगर work done इतना है तो since delta U 0 है Q reversible किसके को लोगा minus W reversible के तो यहां से बताओ Q reversible की value कितनी आ जाएगी plus 840 calories कर सकते हैं चली कर सकते हैं तो बढ़ते हैं अगले part पर और अगले question को solve करते हैं तो देखो अगले question, question is 2 liters of N2 gas at 0 degree Celsius and 5 ATM pressure are expended isothermally against a constant external pressure against a constant external pressure of 1 ATM until the volume of gas reaches 10 L I think इसमें कुछ मिस्टेक है the until the with like though external pressure of 180 until the pressure of gas reaches 180 take what you do is you have to calculate how much heat will be absorbed or released या आपको यह बताना है कि heat absorb होगी या फिर release होगी और कितनी absorb या फिर रिलीज होगी समझें question को परता मुझे question को पढ़के बताओ कि यह process reversible है या फिर irreversible है बस यही आपको identify करना सीखना है उसके question में कुछ नहीं बचा है देखो क्या कहीं पर भी reversible लिखा है यह लिखा ना एक language आपको हमेशा मिलेगी अ कॉंस्टेंट external pressure बोल देगा कि इतने pressure के अगेंस्ट expand किया अगर कभी कोई process constant external pressure के अगेंस्ट हो रहा है तो वह हमेशा कैसा होगा इर reversible process होगा पस आपको यह language repeat करना सीखना है एक बार आपने language repeat करना सीख लिया आप कभी भी identify करने मात नहीं खा सकते इसका मतलब यह reversible आइसो तर्मल प्रोसेस है इनिशल वॉल्यूम टू लिटर था इनिशल प्रेशर फाइफ एटीम था ठीक है पी external आपको दिया हुआ है 180 और पी final भी कितना हो रहा है 180 तो आप देखो यहां तो कुछ करना ही नहीं है P1 V1 P2 दिया है तो यहां से आप V2 निकाल लो इसो थर्मल है PV constant होगा तो P1 V1 is equals to P2 V2 तो final volume आपको 10 लिटर मिल जाए मिल गया बस हो गया solve इस irreversible process में जो Q होगा वो minus W irreversible के बराबर होगा अब देखो volume बढ़ रहा है मतलब expansion हो रहा है तो work done आने वाला है negative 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 positive Q कैसा आएगा positive तो पहली चीज़ तो हम साफ साफ बोल सकते हैं कि heat will be absorbed इस process में heat क्या होई होगी absorb होगी कितनी निकाल लो work done minus P external into V2 minus V कितना आ गया minus 8 आ गया तो धन देना एक चीज़ अभी हम W निकाल रहे है W होता है minus P external delta V तो 2 minus आएंगे ऐसे वाले तो minus minus क्या हो जाएगा plus अब सबसे important चीज़ चेप्टर की that is unit अभी तो आप values से खेल रहे हो आदट डालने इस chapter में unit लिखने की क्या आप उसे बता सकते है उसकी unit क्या आएगी देखो pressure था ATM में volume था लीटर में ये बनेगा ATM into liter काम नहीं चलेगा आपको अंसर्किस में देना पड़ेगा जूल में तो अगर जूल में देना है तो 1 ATM into liter केतना होता है 101.3 जूल इस chapter में हो सकता है values calculate करने में गलती ना करो लेकिन आप unit में गलती जरूर करोगे so always beware of units उसके बिना आप इस chapter में आगे नहीं बढ़ पाएंगे चलिए इसी बात पर मैं आपको एक और question करवाता हूँ जो की आपको कुछ और नई चीज सिखाएगा ठीक है तो देखें अपना अगला question चलिए लेकें question की मैं थोड़ा चोड़ा करता हूँ question को करा कि one mole of an idle gas है at 27 degrees celsius with a volume of 24.6 liters ठीक है और the pressure is increased the pressure is increased to 1.5 atm to compress the gas against constant external pressure of 1.5 atm ठीक है तो इस gas के ओपर आपने pressure 1.5 atm बढ़ा के कर दिया है ताकि आप इस gas को क्या कर सको compress the gas isothermally इतना है compress the gas isothermally ठीक है यह आप से पूछ क्या रहा है पूछ रहा है आप से calculate the maximum and minimum possible work देखें यह आपके पास एक और नई language आगए यह इनी questions को सीखने के लिए यह अपसे कर रहा है कि गैस को आपको 1.5 दिया हुआ है सबसे पहला काम आप यह करो कि initial pressure कितना होगा तो देखो gas के moles है वन ठीक volume कितना है 24.6 liters temperature कितना है 27 degree नहीं 300 Kelvin अच्छा आपको यहाँ पर R की value 8.3 लेकर चलनी है Joule पर Kelvin पर Mol अगर जरुरत पड़े कहीं पर तो यह 8 ले लो ऐसा अगरो आसान हो जाएगा तो पहले तो आप यहाँ से क्या गरो gas का pressure निकालो P equal to nRT upon V से तो आप निकाली लोगे इसका जो initial pressure आएगा वो आएगा 1 ATM दिख रहा है 1 ATM 300 Kelvin पर किसी भी gas का volume 24.63 लीटर आता है तो यह pressure कितना जाएगा 1 ATM तो gas का initial pressure 1 ATM था आपने इसको external 1.5 ATM pressure के against expand किया बताओ gas कब तक expand होगी जब तक gas का खुद का pressure कितना नहीं हो जाता है 1.5 ATM नहीं हो जाता है पुरो बात समझ में आ रही है तो अभी इस question की language पढ़ें बताओ यह process आपको reversible दिखाई दे रहा है या irreversible irreversible रहा है ना constant pressure के against हो रहा है अब यह कह रहा है maximum और minimum work बताओ तो आप मुझे बताओ यहाँ gas का compression हो रहा है बताओ compression के लिए किसका work ज़्यादा होता है compression के रिए irreversible के work का magnitude reversible के work से क्या होता है ज़्यादा तो देखो maximum work तो कौन सा होगा irreversible वाला और minimum work कौन सा होगा reversible वाला तो अगर आप maximum work calculate करना चाहते हैं तो आप irreversible का work calculate करें बताओ w irreversible का formula क्या होगा minus p external into v2 minus v1 होगा अब आपको v1 तो पता है v2 नहीं पता तो वही p1 v1 is equals to p2 v2 लगा लो तो बताओ p1 even कितना 1 into 24.6 तो v2 के वेली कितनी आ जाएगी 24.6 upon 1.5 तो तो ऊपर 2 आ जाएगा इसको आप solve कर लो 8.2 into 2 कितना आ जाएगा यह 16.8 liters होगा compress कर रहे तो देखो volume कम ही हो रहा होगा सही है कर सकता हूँ इस चीज़को चलिए यह 16.8 आ गया तो work done का formula क्या बनेगा minus p external है 1.5 जिसे मैं 3 by 2 लिख रहा हूँ into v2 की value 16.8 minus v1 की value 24.6 तो difference देखो यह कितने का आ गया 8 7.8 ना 3 by 2 into 7.8 ठीक है इस score solve कर लो 236 3.9 into 3 7 11.7 यह आएगा ATM into liter और अगर आपको जूल में लिखना है 11.7 into 101.3 जूल बाकी calculation आप कर लेना मुझे उसमें को लिक करते हैं मुझे तो आपको समझाना था कि maximum work यहां कैसे calculate करोगे अब बताओ minimum work तो minimum work किसमें होगा minimum work होगा reversible में होगा नहीं होगा होगा ना तो अगर आपको minimum work चाहिए तो अब आप reversible का work calculate करो बताओ reversible isothermal के लिए work done का formula क्या होता है minus n r t ln v2 upon v1 या फिर आप चाहो तो p1 upon p2 लिख लो है ना दिखी रहा सब कुछ है मोल से 1 r की value 8 temperature कितना है 300 ln p1 की value है 1.5 और p2 के लिए कितनी थी 1 इससे अब solve कर लो आपको अपना अंसर मिल जाएगा 1.5 को लिख लो 3 by 2 तो ln 3 minus ln 2 हो गया तो देखो ln 3 1.1 ln 2 0.7 या याद रख सको तो अच्छा है वरना आपको values दी होई होगी तो 1.1 में से points बन गया तो 0.4 बचेगा तो या बचेगा minus का है ना कुछ गलत लिख दिया कि बन पी 1 था 1 और p2 है 1.5 ये उल्टा हो गया या पी 1 1 है तो ये 2 by 3 बन जाएगा तो ln 2 minus ln 3 बनेगा तो minus 0.4 minus minus plus 8 into 300 into 0.4 तो देखो 840 32 एक point से एक 0 उड़ा दो 32 into 3 960 Joule है तो देखो ये आपका maximum work और ये क्या हो गया आपका minimum work हो गया अगर यही पर अगर यही पर gas expand हो रही होती तो कहानी बदल चुकी होती expansion में reversible का work ज़्यादा आता है तो फिर reversible वाला work maximum होता और irreversible वाला work क्या होता आपका minimum work होता कर सकते हैं यह था आपका isothermal process और उसके उपर पूछी जाने वाले कुछ questions और concept अलग अलग तीन question में आपको करा हैं मैंने आपको पहचानना सिखाया maximum time reversible लिखावा देगा ही देगा अगर यह लिखावा है कि constant pressure का against expansion हो रहा है तो process कैसा होगा irreversible और यह टाइप जहां पर आपको एक given process के लिए minimum और maximum work calculate करना पड़ सकते हैं तो आज के lecture का हम ही पर खत्म करते हैं आज हमने अलग-अलग process का thermodynamic analysis किया जिसमें मैं आइसो कोरिक isobaric और आपको isothermal process को सिखा है next class हम बात करेंगे adiabatic process की कि adiabatic process में हम कैसे work वगरा calculate करते हैं फिर हम लोग isothermal और adiabatic को compare करेंगे और और बहुत सारी बाते करेंगे ठीक हम लोग मिलते हैं next class और यहां से आगी continue करते हैं